जो द्रड राखे धर्म को तीही राखे किर्तार जो जाप करे इन मंत्र रो वो मेवाडी सिर्दार महरणा प्रताप की इस त्याग की संगर्स की स्वाभिमान की इस मीरा की धरती से मैं आरस राठोड कॉंसेप्ट परिवार के इस यूट्यूब चनल पर आप सभी का स्वागत सबी एक बार क्लास को लाइक कर दो सेर कर दो क्लास से जल्दी-जल्दी जुड़जाओ वई राधे-रादे मधू प्रजापत अनिता मिना महंद्र कुमार बेर्वा विषाल सेन कैसाओ प्रिया द्यवेंद्र डामोर राज लक्ष्मी साहू सभी का स्वागत है बही अनुज मीना दोसा ममता चोदरी जी राज लक्षमी साहू विकास मकडासर आयूस वर्मा निसा यादव सभी का स्वागत है जै स्री कृष्णा राधेरादे जै जोहर तो आज जैसा कि आपको पताएगी आज की क्लास के अंदर जो है हम वैसे तो मतलब थंबनेल के अंदर आप देख चुके हो कि जूनियर अकाउंटेंट और जो असिस्टेंट प्रोफेसर है उन दोनों को टार्गेट करते हुए जो है आज की अपन मेराथन क्लास जो है वो प्लान किये अपनने लेकिन यह जो राजस्थान का इतिहास है या सभी विसेई जो हम मेराथन के लिए प्लान कर र प्रडूप में जो मेंन में बाते हैं पॉइंट पॉइंट जो हूँ आज की क्लास के अंदर आपन देखेंगे सीमा चोदरी भिलवडा अहम अनिता मीना सभी का स्वागत है सभी को राम राम चलिए तो आज की घर्थी से संबंदित हैं तो यह त्याग शंग जबलिदान सा समर्पन और स्वाविमान की इस धरा से मीरा की इस धरा से वीरों की इस धरा से जो है वह अपन जो है प्रारम करेंगे हमारे मेवाड का इतिहास क्यूंकि देखो मेवाड के बारे में कहा जाता है कि वह होतों नहीं हिंदुवान होतों नहीं मेवाड तो होती नहीं हिंदुवा किसी ने रक्सा की है तो वो हमारा मेवाड है तो हम मेवाड के महान सासकों के बारे में आज हम पढ़ेंगे हम पढ़ेंगे कि महाराना प्रताप महाराना कुंबा महाराना संगा महाराना राज सिंग जैसे वीर युद्धाओं के बारे में एक बार क्लास को लाइक कर दो सेर कर करेंगे मेवार का इतिहास तो अपन बात करेंगे देखो बई मेवाड के अंदर जोयना किस वंस का सासन था तो मेवाड के अंदर जोयना गुहिल वंस का सासन था और मेवाड में जो गुहिल वंस का सासन था अपन बात करें यह जो आपका गुहिल वंस है इस गुहिल वंस का संस्तापक कोन था तो इस गुहिल वंस का जो संस्त इस्वके अंदर अपन बात करें सबसे लंबे समय तक सासन करने वाला को यदि राजवंस है तो वो कौन सा है आपका मेवाड का गुहिलवंस है हम बात करें मेवाड के गुहिलवंस के बारे में हमें सबसे प्राचिन जानकारी देने वाला जो अभिलेक है वो है आपका सामोली अबिलेग 646 इस्वीका है और इससे गुहिलवंस का समय निर्धारन करने में अपने को सहाइता मिलती है फिर अपन बात करें आपके तो एक चीज और आपको याद रखनी है कब ही के मेवाड में गुहिलवंस का संस्तापक तो गुहिल है लेकिन अगर आपसे पूछ ले वास् संस्तापक बोल सकते हैं या फिर अपन इसको प्रतम प्रतापी सासक बोल सकते हैं तो मेवाड के अंदर गुहिलवंस का जो है आपके प्रतम प्रतापी राजा या प्रतम प्रतापी सासक या पहला सक्तिसाली राजा अपन किसको कहते हैं तो वो अपन बपा रावल को बोलत पपारावल का वास्त्विक नाम क्या है फिर अपन बात करेंगे भ advised कि ये जो आपका बपारावल है इसके गुरु Unidos को न है ये एच ओजा साब कहते हैं कि यह जो आपके बप्पा रावल है इनका वास्त्विक नाम जो है काल भोस था अब अपन बात करें इनके गुरु कौन थे तो इनके जो गुरु थे उनका नाम था हारीत रिसी क्या नाम था इनका हारीत रिसी अब देखिए राज प्रसस्ति के अनु अधिकार करता है कब तो आसिरवास से जो है ना वो आपके चितोड को जीतता है चितोड पर अधिकार करता है तो चितोड पर अधिकार करता है यह आपके 734 इस्वी में कब करता है 734 इस्वी के अंदर करता है और अपन बात करें तो किसको अरा देता है चितोड के अंदर त तो उस मोर्य सासक मान मोरी को पराजित किया ठीक है तो इस मान मोरी को हरा करके यह चितोड के अंदर जो है अपना राज्य सामराज्य जो है वो स्थापित करता है ठीक है अब आपन बात करें तो अब और सुनना भई अब यह आपके चितोड का राजा बन जाता है फिर अपनी एक तो यह राजदानी किसको बनाता है एक तो यह चीज ध्यान रखना है राजदानी किसको बना देता है और पन बात करें तो यह मंदिर कौन सा बनाता है तो यह ध्यान से सुनो भई यह जो सारी सारी बाते है न यह चारों की चारों बाते जो मैं बता रहा हूं वो इंपोर् बाझदानी बना देते हैं ठीक हां जी चोदरी साब आज प्रसवल नहीं है अपन मैन मैन बाते जो वह देखेंगे प्रसंअ के रूप में फिरी के रूप में देखेंगे जो जो मेंन बाते हैं वो सारी इन्होंने मंदीर बनाया था और मंदीर किसका मंदीर यह बन शेutta और ये केलास पूरी आपके कहां पर है उदेपूर के अंदर है और अपन बात करें एक लिंगनाज जी का ये जो मंदिर है ना ये आपके लकुली संप्रदाई का मंदिर है कि संप्रदाई का मंदिर है लकुली स देखो भगवान सिव का 28 और अंतिम अउतार माना जाता है लकुलीस या फिर पासुपत जो एक प्रकार का सेव संप्रदाई है किस प्रकार का संप्रदाई है सेव संप्रदाई है तो मतलब अपन कह सकते हैं कि भगवान सिव का जो अवतार है लकुलीस उस रूप में जो है यह आपके मंदिर है हम बात करें आपके जो एकलिंग नाज प्रतिमा जो कले lange मर्थ करें न Cherry आपके एक्लिंग नाच्जी के मंदिर में भगवान सिव की anterior Aah किस प्रकार की प्रतिमा च 힘 प्रतिमा है काले संग्मर्मर की पथर की पPPर है वो काफी मनमोहक है बहुत ही सुंदर बहुत ही खुब सुरज जो है वो प्रतीमा लगती है हम जाते हैं एक बार अगर प्रतीमा को देखते हैं ना तो मतलब उस प्रतीमा से अपनी नजर हटने का नाम ही नहीं लेती है ठीक है ना फिर अपन बात करें तो मंदिर हो गया यह आपके एकलिंग नाच जी का जो कि केलासपुरी उदेपुर के अंदर हैं और इस मंदिर को जो अपन बात करें कि इस मंदिर को वरतमान स्वरूप किसने प्रदान किया था तो यह जो आपका मंदिर है ना एकलिंग नाच जी का इस एकलिंग नाच जी के मंदिर को वरतमान स्वरूप अगर किसी ने प्रदान किया था तो व तो मेवाड के अंदर सबसे पहले सोने के सिक्के किस ने जारी किये थे तो बपारावल ने जारी किये थे तो मेवाड में सबसे पहले सोने के सिक्के जो है ना बपारावल ने जारी किये थे और एक सिक्का होता था 115 ग्रेन का फिर अपन बात करें आपके तो ये जो आपके बपारावल के बारे में अपन बात करें तो इस बपारावल की उपादियां कौन कौन सी है तो बपारावल की उपादियों के बारे में यदि अपन बात करें ना तो एक तो इनको क्या कहा जाता है तो एक तो बपारावल को कहा जाता है आपके हिंदुवा सूरज क्या कहा जात साथ दिकर्त होता है चारों दिसाओं को जीतने वाला चकवे का मतलब क्या होता है चारों दिसाओं को जीतने वाला ठीक है नहीं तो चारों दिसाओं को जीतने वाला और अपन बात करें ना तो इनकी तुल्ना की जाती है चार्स मार्टेल से बपारावल की तुल्ना चार्स मा तो यह लो भई आपके बप्पा रावल से रिलेटेड सारी इंपोर्टेंट बाते हो गई हम पढ़ रहें मेवाड का इतिहास मेवाड में गुहिल वंस का सासन था और गुहिल या सिसोधिया वंस जो है इसके बारे में अपन बात करें तो संस्तापक था गुहिल जिसने 566 इस में स्थापना की थी विश्व में सबसे लंबे समय तक सासन किया था आपके गुहिल वंस ने आजादी तक मेवाड के क्षत्र में गुहिल वंस का सासन रहा था इदरे लंबे समय तक सासन करने का रिकोर्ड पूरी दुनिया में और किसी अन्यराज वंस का नहीं है अपन बा किसका दिवान मानते थे एक लिएग नाजी का दिवान मानते थे हम बात करें तो इस बपřारावल कावास्तुग नाम जीएच ओजा के अनुसार काल नीज़ कार अधिकार आ जाता है फिर अपन बात करें तो राजदानी नागदा को बनाता है जो मेवार की पहली राजदानी है और एक पर्वाड में सबसे पहले सोने के सिक्षिक स statement ने चलाए ठ було diva Prime इतना सकती सालिता कि उसने जो नागवत प्रतिहार था ना भीनमाल का सकता प्रतिहार प्रतेपन और जो आपका पृतिहार सा सकता उसके साथ मिल करके इन्हों इन्होंने मिल करके जो है हमारे जो अरब आकरांता थे उन अरब आकरांताओं को बहरत से बाहर खदेड़ने का काम किया था बिल्कुल सिदार सिंग चारण जी बिल्कुल जैमता जी की हाँ जी ओके तले आगे बढ़े लो भी अब अब अपन बात करेंगे आपके मेवाड के अंदर दूसरे सबसे महतोपूर्ण सासक तो दूसरे महतोपूर्ण सासक है आपके अलट कौन है बही अलट अलट के बारे में अपन बात करेंगे तो मेन मेन बाते अपन बात करें तो एक तो अपन देखेंगे कि आपके इनका अन्य नाम क्या था फिर अपन बात करेंगे कि इ यह जो है इनकी जो आपकी रानी जो थी न वो कौन थी भई और एक चीज आपको ध्यान में रखना है कि यह जो आपका अलट है ना इस अलट के बारे में special क्या है विसेश क्या है क्यों हपन इसको इतना पढ़ते हैं क्या कारण है कि अलट मेवाड का एक महतोपूर्ण सा सके तो लो भई आजाओ अन्य नाम तो इसका है आलूरावल पता नहीं या तो था या फिर खाता था पता नहीं क्यों इसको आलूरावल कहते थे तो एक तो इनको क्या बोलते थे आलूरावल बोलते थे फिर अपन बात करें राजधानी कौन सी है तो इन्होंने राजधानी बन क्रिछा मंदीर भगवान विष्नु का अवतार निर्वान करवाया अधिवरा मंदीर न भगवान विष्नु का एक वर अवतार तो वह मंदीर बनाया था प्र यह गूर प्रतिहार सेली का मंदिर है कि सेलिका है गुर्जर परतिहार सेलिका मंदिर है और इनकी राणी थी आपके हरिया देवी कौन थी भई हरिया देवी और यह जो आपकी हरिया देवी जो है ना यह आपकी हूण वंस की राजकुमारी थी यह वोजए से इस हरिया देवी को राजस्तान की पहली विदेशी भू माना जाता है क्या मांते हैं इसको अपन राजस्थान की पहली विदेशी बहु जो एना वो अपन मानते हैं भारत की जो पहली विदेशी बहु वो तो अपन हैलन को मानते हैं लेकिन अपन भारत की बात नहीं कर रहे हैं अपन बात कर रहे हैं राजस्थान की तो राजस्थान की पहली जो विदेशी बहु है न लटन किसने किया था तो मेवाड में सर्व परतम नोकर साही का गठन जो आप agriculture किया था आपके अललत ने किया था लॅकर साही का गठन आपके अल लटने किया था तो यह चीज आपको ध्यान में रखना ठीक ठीक है न है तो इनमें से एकजाम के अंदर एक तो यह पुछा जाता है पर एक हे मंदिर तो यह दो बाते आपको ध्यान में रखनी है तो एक बार अगर स्क्रेंशॉट लेना है तो ले लो जल्दी से िरूं। इस च्रиновंट ले लो भी जल्दी अब अपन बढ़ेंगे अगले वाले राजा की तरफ तो लो भी अगला जो महतोपूर्ण राजा आया आपके वो को ने अगले आपके महतोपूर्ण राजा तो जो अगले महतोपूर्ण राजा आये उनका नाम है आपके जेत्र सिंग जेत्र सिंग जिनका सासनकाल रहा आपक इल्ट उत्म इसको भेंकर तरीके से कुटा था तो एक युद हुआ था आपके और वो युद कोन सा वा था आपके तो उस युद के बारे में यद्यदिए अपन बात करें तो इस युद का नाम आपके बूताला का हुआ था और यह बुताला का युद किस-किस के बीच में हुआ था तो यह युद हुआ था आपके एक्तो था आपके जैत्र सिंग कौन था भई जैत्र सिंग और यह जैत्र सिंग तो आपके मेवाड के सा सकते और दूसरे आपके कौन थे इलतुतमिस दूसरे आपके कौन थे किसे मिलती है ठीक है ये युद्ध हुआ था ना वो जानकारी देने वाली किताब जो है वो आपके कौन सी है तो सबसे पहले तो जानकारी के बारे में बात करेंगे तो जो जानकारी देने वाली जो पुस्तक है उसका नाम है आपके हमीर मद मर्दन क्या नाम है उसका हमीर मद मर्दन और इस किताब के बारे में यदि अपन बात करें तो इस किताब का लेखक कोन है तो हमीर मद मर्दन का जो लेखक है ना उसका नाम है आपके जे सिंग सूरी और इस किताब के अंदर अपन बात करेंगे हमीर किसको कहा गया तो ध्यान से सुनना भई अपन बात करेंगे यदि तो यह जो आपके जेत्र सिंग और इलतुतमिस जो दिल्ली का सक्ति साली सुल्तान था इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ था कहते हैं कि इस युद्ध के अंदर जेत्र सिंग ने इस इलतुतमिस को भेंकर तरीके से कूटा था और यहां से यह जूते हाथ में लेकर भागा था तो यह यहां से भाग जाता है तो अब बात करेंगे अपन तो इस युद के अंदर जो है ना इस आपके जेत्र सिंग ने इल्टुतमिस का गमन तोड़ दिया था तो इस किताब के अंदर जो है ना इस पुस्तक में इल्टुतमिस को क्या कहा गया तो इस किताब में इल्टुतमिस को जो है वो ध्यान से सुरना भई इल्टुतमिस को जो वास्ताओं मैं अमीर कहा गया होगा क्योंकि जो है आपके दिली सल्तनत के अंदर ये अमीर वर्ड जो है वो चलता है ज बिल्कुल सुनिल मेगवाल جी पसुपरिचर के लिए भी समानरूप से उपाई होगी है तो देखो अमीर कहा गया या अमीर से हमने अमीर लिख लिया अब देखो अमीर का मतलब तो क्या हो गया इलतुतमिस मद का मतलब क्या हो गया गमंड और मर्दन का मतलब क्या हो गया तोड़ा तो किसने इलतुतमिस का गमंड तोड़ा जेत्र सिंग ने तो ये इलतुतमिस हार गया था इस और मेवार की राजदानी जो थी आपके नागदा, उस नागदा को क्या कर देता है, नश्ट कर देता है, तो फिर ये जत्र सिंग जो है न, अपनी राजदानी किसको बनाता है, तो जत्र सिंग जो है न, परमारों को हरा करके, अपनी जो राजदानी जो है न, वो किसको बना देते हैं चितोड को बना देते हैं राजदानी किसको बना देते हैं चितोड को बना देते हैं और इनके जो सेना पती हुआ करते थे तो इनके मुख्य मुख्य और सक्तिसाली सेना पती कौन थे और इनका जो सासन काल जो है न वो आपके क्या कहलाता है तो ये तीन और इंपोर परमारों से चीन करके चितोड को किस से चीना तो परमारों से चीना और इन्होंने चितोड को अपनी राजदानी बना दिया था फिर इसके बाद अपन बात करेंगे सेना पती इनके कौन-कौन थे एक तो था आपके मदन और दूसरा आपके कौन था भई बालाक अपन बात करे इनका जो सासनकाल जो है ना मध्यकालीन मेवाड का इतिहासकार दसरत सर्मा इनके सासनकाल को क्या बोलते हैं मध्यकालीन मेवाड का स्वर्नकाल तो ये ध्यान रखना है कि ये जो जेत्र सिंग का जो सासनकाल जो है ना इसको इतिहासकार दसरत सर्मा ने क्या कहा मध्यकालीन म मेवाड का स्वर्णकाल तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है किसके सासनकाल को कहा जैत्र सिंग के और किस ने कहा था दसरज सर्मान तो लो जल्दी से कर लो रिवीजन जैत्र सिंग के समय एक जाम के अंदर सबसे अधिक पुछा जाने वाला जो है वह आपके बुताला का युद्धे 1227 में हुआ था इलतुतमिस को हरा दिया था इस युद्ध के बारे में जानकारी हमीर मद मर्दन से मिलती है इसका लेखक जैसिंग सूरी है इस किताब के अंदर इलतुतमिस को हमीर कहा गया तो इस किताब का अर्थ क्या हो गया कभी हमीर बोले तो इलतुतमिस का और मद मतल की तीसरी राजधनी के रूप में स्थापित हुआ था हम बात करें सेनापति इसके मदन और बालाग थे और इस जत्र सिंग के सासनकाल को प्रसिद इतिहासकार दसरत सर्मा ने मध्यकालिन मेवाड का स्वर्णकाल कहा है चलें लो भई अब है आपके रावल रतन सिंग कौन है वही रावल रतन सिंग जो है वह आगे अब वेरी वेरी इंपोर्टेंट रावल रतन सिंग ठीक है तो भई हाँ बिल्कूल पुनम सारंग देवोथ जी अब अपन बात करेंगे रावल रतन सिंग तो इनका जो आपके सासनकाल था वह अपन देखेंगे 302 से लेकर 303 इसवी तक रावल रतन सींग का सासनकाल रहा था रावल रतन सींग के बारे में अपन बात करेंगे तो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे तो रावल रतन सींग के एक तो अपन देखेंगे कि डेड़ी कौन थे इनके डेड़ू फिर अपन बात करेंगे इनके ब्रो कौन थे और अप से बताओ देखे भई फिर अपन बात करेंगे क्या इनके बाई का नाम कुम्ब करन था क्या और यह जो कुम्ब करन जो है ना इन्हों क्या किया था तो इन्होंने जो है ना नेपाल में गुहिल वंस की राणा साही साखा की स्थापना की थी तो यह स्थापना करने का काम किया था आपके कुम्ब करण में और इसकी जो राणी थी ना वो थी आपके पदमीनी कौन थे भई राणि यह जो पदमीनी यह आपके सिंगल द्वीप की राजगोमारी थे किस लीप की राजगोमारी थे सिंगल ड्वीप का मतलब क्या हो गया स्री cop so इस विंगल द्वीब की जो यह ना यह राज preliminary ती और अपन बात करेंगे बस्क्रीप रसरता के बारे में बताया कहते हैं कि पर सौने का अभी और पिंजरा लेकिन नहीं रहता है परादीन कोई भी नहीं सकता है हमें चाहे सोने की जेल के अंदर रख दिया जाए तो भी हम सोने की जेल में या सोने के बिस्तर पर नहीं सो सकते हैं हमें खुली आजादी चाहिए और खुली आजादी केवल मनुश्य को ही नहीं चाहिए सोतंतरता पसुपक्षियों को भी चाहिए इसलिए हमें उनको पिंजरे बंद नहीं करना चाहिए वो तोता भाग जाता है और वो तोता जो है कहते हैं कि सिकारी के हत्ते चड़ जाता है शिकारी को लगता है कभई के यार ये तो कीमती है तो वो सिकारी एक व्यापारी को बोल देता है और व्यापारी को बेचता है तो व्यापारी उसको भारत के अंदर बेचने के लिए आता है और वो व्यापारी जो है स्री लंका से पूरे दक्षिन भारत को गुनते हुए जो ह चलता चलता मेवाड तक आ जाता है मेवाड में जैसे ही आता है और मेवाड के अंदर चारों तरब जो है वह एक खबर फेल जाती है कब ही के एक बहुत स्वांदार पोपट आया हुआ है और वो जो ही रामन तोता बहुत अच्छे से बोलता है रामन तोता क्या करता है बहुत अच्छे से बोलता हूँ बहु इंसान की नकल कर देता मेवार के बारे में तो कहा जाता है कि अपने यहां पर तो अगर कोई साब बेचने भी आ जाई तो भी अपने वाली लुगाईयां खरीद लेती है तो अपने राजस्तान की और मेवार की जो महिलाएं होती है ना इनको सोपिंग करने का बड़ा जोरदार वड़ा सोक होता है तो अब देखिए अब यहां पर जो है वह खबर फेलती है तो रतन सिंग के पास चली जाती है औ तोड़ा गमंड ज्यादा था और वो हमेसा जैब भी मेकप करती थी काच के अंदर अपना चेहरा देखती थी पर अक्सर पूंसती थी कमें कैसी लग रही हूं अब रोज रोज जो है तोते के सामने उस प्रकार की बाते होती थी एक दन रतन सिंग भी था वो दाशया भी थी और तोते के पास जो है वो खड़ी ओकर के दरपनी के तरब चेहरा देखते वे रानी अपनी दाशयों को पूंसती का मैं कैसी लग रही हूं तो वो कहते रहे बहुत शांदार लग रहे है वो शांदार जांदार फिर वो कहती है का अच्छा मेरे जितनी एंटिक और कोई लग सकती है क्या मेरे जितनी खूबसरती संसार में और कोई होई नहीं सकती है तो तोते से अब नहीं रहा गया तोते नहीं आप ने तो खूब सुन लिया होगा आप तो उसकी दासी के भी लाइक नहीं हो ऐसा सुनते ही रानी एकदम क्रोधित होती है और उस तोते की तरब दोड़ती है उसको मारने के लिए लेकिन रतन सिंग बीच में आता है बीच बचाओ करता है रहे सोरी सोरी के दिया होगा जल कूल डाउन थोड़ा चिल करो अब भ पखान इस प्रकार से करता है कि पदमिनी की सुंदरता की कहानी सुनते सुनते जो है उसको प्यार हो जाता है रतन सिंग को और रतन सिंग उस्तोते को लेकर उस पदमिनी के पास सिंगल द्वीब चला जाता है सिंगल द्वीब जाकर के स्रिलंका जाकर के जो उस पदमिनी से वो विवा कर लेता है और विवा करके यहां पर ले करके आ जाता है तो इस प्रकार की कहानिया जो है वो तो आपके मलिक मुहमत जाय सी के पदमावत के अंदर है बाकी अगर अगर अपन बात करे राजस्थान के पॉइंट उप यू से तो हमारे राजस्थान के अंदर राजस तो देखो एक जो है ना एक रागव चेतन करके जो है ना रागव चेतन करके एक आपके रतन सिंग का एक दोस्त था ये रागव चेतन जो है ना रंग में थोड़ा सा काला था बड़ा भेंकर सा दिखता था भुंडी सी सकल थी इस वज़े से इस रागव चेतन को क्या बोल द और अब अब आपन बात करें आपके तो यह रागव चेतन जो है यह रागव चैतन के बारे में यदि अपन बात करें तो यह मतलब बुरी नजर से उस पड़ीनी को देखता है तो पड़ी ने रतन सिंग को बुलाया और कहा कि वो आपका एक दोस्त है न का कौन है वो एक काड़ा सा हाँ हाँ बिल्कुल बताओ का उसकी नजर सही नहीं लगती है। रतन सिंह कहा रहा है वो तो दिखते ही है सही है सकल ही ऐसी है इसलिए तेरे को ऐसे ही लग गया होगा बाकी आदमी बुरा नहीं है वो मेरा best friend है वहाव ये पदमीनी क्या कहती अब रतन सिंग के गर पर रोज आना जाना रहता था एक दिन रतन सिंग दरबार में थे और उसकी हिम्मत दिन बद दिन इतनी बढ़ती जा रही थी कि वो रागव चेतन पदमीनी के महलों के अंदर पहुंच गया जैसे ही वो पद चेतन गयल ओकर दडाम से नीचे गिर जाता है रतन सिंग वहाँ पर आता है और दो तिन जापड मार करके उसको होस में लाते हैं फिर उसको पदमीनी केती कि मैंने आपको पहले ही बोला था कि ये बे लखना है इसकी नियत मुझे ठीक नहीं लगती फिर रतन सिंग को गुस आपके रिखी के सामने कुछ नहीं है वो नहीं पहले आना चाहता है बाकि पत्मीनी आपके आपils कोये इतना मतलब इतना इतनी सुंदर है क्या का और मेरे पास भी आना चाहती है क्या कहा बिलकुल आना चाहती है तो चलो ठीक है फिर अब वो जो है और भी बहुत सारे कारण थे मेवाड के उपर आक्रमन करने के तो कहते हैं कि वह अलावदीन खिल जी जो है वह अलावदीन खिल जी फिर मेवाड के उपर आक्रमन कर करता है तो अलावतewijn खिल जी का मेवाड पर आकरमन और यह मेवाड पर आकरमन करता है तो मेवाड के उपर ाकरमन करता है जब किस razem और गें बावजूद को नहीं करता है तो तो हमेसा की तरह ये छल कपट का सहारा लेता है और ये रावल रतन सिंग के पास संदेश विजवाता है और कहता है कि मैं आपसे मित्रता करना चाहता हूँ. देखें, राजस्थान के जो राजा महराजाते हैं, हम राजस्थान के लोग मितृता हो या सत्रूता दोनों हम खुले हातों से उसको स्विकार करते हैं और दोनों को बहुत ही अच्छे से निभाते हैं तो रतन सिंग ने उसको बुला लिया और वो अलावदिन खिल जी जो है वो चितोड के अंदर गया महलों तक गया था दो चार दिन जितने भी वहां रहा होगा कुछ समय तक वहां पर रहा भी था अलावदिन खिल जी देखिए कुछ जगे पर आप देख लेते हो यह वो मीर अंदर जो है रतन सिंग ने अपनी राणी पदमीनी का चहरा उस अलावदिन को दिखाया था यह सरासर जूट है इस प्रकार जो है ना कभी पोसिबल है ही नहीं हम आज के समय बात कि रहे हमें कह दे कोई का आप इस प्रकार से किसी विधर्मी को किसी अलग व्यक्ति को जो ह अपनी पतनी का चेहरा बताओ ऐसा कहने वाले का पर मता नहीं पोड़ देंगे अरे वह रजस्तान है जहां पर हमारी विरांगना है हमारी रानिया जो है वह जोहर रत का अनुष्ठान कर देती है अपने मान सम्मान सील सतितु और स्वाभिवान की रक्सा के लिए जो है अब हमारी आपन बात करें तो अब ये वापस से निकलता है तो जब वह वापस से निकल रहा था तो रतन सिंग को ड्रोप करने नीया हो महमान को लेने بھی जाते और चोड़ने भी जाते रतन सिंग छोड़ रहा था उसी दोरान अलावदिन खिल जी के सेनिकों की तरफ जा गिरा अलावदिन खिल जी का सडेंतर पहले से ही रचा हुआ था रतन सिंग को गिरपतार कर लिया जाता उसके गरदन पर तलवार लगा दी जाती है अलावदिन खिलजी के सेंग मेवाडी वीरों को कहते हैं कि यदी किसी ने भी आगे बढ़ने की कोशिस की तो तुमारे महराना का सिर्कलम कर दिया जाएगा मेवाडी फोज पीछे की सक जाती है अलावदिन खिलजी रतन सिंग्ग को बंदी बना करके अपने शिवीर सजाती है और अपने वीर योदधाओं को जो है महिलाओं के रूप में वहां तयार करती है महिलाएं बनाती है और उनको ले जाकर के जो है वो जब सिवीर के अंदर जाती है तो वापस से गहरा बादल जो है उनको ले करके आते ठीक है भृई तो यह शीज ध्यान को कब होता है तो 25 26 अगस 1330 को होता है और इस समय अपन बात करें ना तो किस ने किया था तो इससमय आपके का अक्रमन जो करने वाला था ना वो कौन था भई तो अलावदीन खिल जी था अब अपन बात करेंगे कि इस समय जो है ना अपन बात करेंगे कि हमारे जो केसरिया किस ने किया था फिर अपन बात करेंगे जो हर व्रत का अनुष्ठान किस ने किया था तो एक तो जो हर किस ने कि पर यान जो ती तुत हैं ना जो थी हमारे मेवार की मातापदमीनी तो माता पदमीनी के नित्रतु में जो शोडासो विरांगनाए जो थी offset विरांगनाओं के दोरा क्या कर दिया गया था जो खर व्रत का के सरिया किया गया कहते हैं कि राणी पदमिनी ने अपने स्वाभीमान सील सतित्व की रक्षा करने के लिए सोडा सो विरांगनाओं के साथ जो है अगनी के जोहर की जौला के अंदर धदकते हुए उस कुंड में जो है अपने सरीर को बस में भूत कर दिया अपने सरीर को स्वाहा कर दिया उस पवित्र दे को पवित्र अगनी के सुपूर्द कर दिया था इसलिए तो कहा जाता है कि ना से नहीं डरती है नहीं गवराती है कहते हैं कि अब अपन बात करें तो इसके बारे में अपने को जानकारी किसे मिलती है तो इस जोहर के बारे में जो अपने को जानकारी जो मिलती है ना वो जानकारी के बारे में यदि अपन बात करें तो एक किताब एक खजाइनूल फुतु इस खजाइन उल्फुतुए से अपने को जानकारी मिलती है और ये खजाइन उल्फुतुए किसने लिखी थी तो ये लिखी थी आपके अमीर खुसरों ने किसने लिखी थी अमीर खुसरों ने और अलाउदीन ने यहां पर कितने निर्दोस हिंदूओं का कतले आम करवाया थ चितोड का नाम बदल कर क्या कर दिया खिजराबाद और दाइवी पीर की जो दरगा है ना दाइवी पीर की दरगा के लेक में जो है ना चितोड का नाम क्या मिलता है तो दाइवी पीर की दरगा का जो लेक है ना उस दाइवी पीर की दरगा के लेक में चितोड का नाम खिजराबाद मिलता है थीक है फिर अपनबात करेंगे तो मेवार के अंदर जो दूसरा साका हुआ था यह दूसरा साका कब हुआ था तो दूसरा जो साका हुआ था यह उए था आपके 8 मार्च को कब हुआ था 8 angry 35 इसवी को हुआ था और इस समय diferença किस ने किया था तो आकर्मन किया था आपके गुजरात के सासक ने और उस गुजरात के सासक का नाम था बहादुरसा क्या नाम था बहादुरसा तो उस गुजरात के सासक बहादुरसा ने आकर्मन किया था हम बात करेंगे जो हर जो हर उरत का अनुष्ठान जो है वो किसके ने Systems कि में कि लिए तो हारी राणी करमाहतिक लिए अनुष्टान किया गया था केशरिया जो है न वह आपके बाघ सिंग्री नीतरतूं में किया गया बार सिन longer ओन देवलिया दिवान मानते हैं और बाघ सिंग के नित्रतु में किया गया तो हाडी राणी के नित्रतु में जो है ना तेरा सो विरांगनाओं ने किया था और बाज सिंग जिनकी छतरी आपके पाडन पोल में है कहां पर है पाडन पोल जो आपका चितोड के अंदर है तो इस पाड़न पोलची तोड़ के अंदर यहाँ पर बाज सिंग जो है वो सहीद हो जाते हैं लड़ते हुए काम आ जाते हैं हम बात करें भई तो इस दोरान जो इसके बारे में जानकारी किस्से मिलती है तो पुर्त आमरपत्र से हमें जो है इस जोहर के बारे में जानकारी मिलती है ये वही आडी रानी थी जिनोंने साहिता के लिए हुमायू के पास जो है राखी बेजी थी तो हुमायू के पास जो है राखी बेजी थी महाराना सांगा की धर्म पतनी थी महाराना उदेशिंग की माता थी हाडी रानी करमावती जो है न इन हो ने यहाँ पर जो हर रत का अनुष्ठान किया था तो यह आपको ध्यान रखना है फिर मेवाड का जो तीसरा साका जो है न यह हुआ आपके 24 फरवरी 1568 इसवी को कब हुआ 24 फरवरी 1568 इसवी को हुआ था आकरमन किस ने किया था तो अपन बात करेंगे आकरमन किया था इस समय अकबर ने किस ने किया था हम बात करेंगे इस समय जो है आपके जोहर वृत का अनुष्ठान किस ने किया था तो फूल कवर के नितरतों में 700 विरांग नाउने किया था तो फूल कवर के नितरतों में कितनी विरांग नाउने किया था 700 हम बात करेंगे केसरिया किसने किया था तो एक तो आपके केसरिया किया था केते हैं कि उदेश सिंग इस समय मेवाड के सासक थे और उदेश सिंग चितोड की जिम्मेदारी थी चितोड के किले की चाबियां थी इनको सौप करके उदेश सिंग कहां चले जाते हैं तो उदेश सिंग चले जाते हैं आपके गिरवा की तरब कहां चले जाते हैं गिरवा की पिछा करने के लिए जो है हुसेन कुलिखा को बेजता है किसको बेजता है हुसेन कुलिखा को बेजता है लेकिन हुसेन कुलिखा इनको नहीं डूंड पाता है फिर अकबर को लगता है कि मैं तो इनको प्रोलोभन देकर भी इनसे ले सकता हूं जेमल का चितोड थोड़ना है कहते हैं कि अकबर कहता है कि ये ये मेरतार का राजा बना दूँगा तो तेरा तो फिर अपन बात करें तो इसका जवाब देता है जेमल मेरतिया कहता है यह गड मारो हूं दनी असुर फिरे किमान कूचया जूं चित्र कूट री दीदी मोही दिवान यह दुर्थ यह गड मेरा है इसका मालिक मैं हूं क्योंकि दिवान ने अर्थात महाराना उदेश सिंग ने इसकी चाबियां अर्थात इसकी रक्षा की जिम्मेदारियां मुझे दी है अब मेरा है और तेरे जैसे असुरों को मैं यहां नहीं बटकने दूगा अकबर को लगा कि साइद ओफर में कमी रह गई अकबर एक और लेटर लिखता है और वह कहता है कि देख मैं तुझे म जाटा मेरा कुछ नहीं जाता तो इसलिए तू यह स्विकार कर ले तो कहते हैं कि वापस से इस पत्र का जवाब देता है और यह जैमल कहता है अकबर को कि भूग नमेटे मेट तो नमेटे नागोर और रजवट भूग अनोखडी मर्या मिटे चितोड कि मेरी भूग नागो हाले लोक देता कहलाते है क्या कहलाते है चारहतो वाले लोक देता क्योंकि अकबर की संग्राम बंदूग से जो है न और फिर जो है ना कल्ला के कंदों पर जो है कल्ला के कंदों के उपर जो है वो बेट करके ये लड़े थे तो कल्ला के कंदों पर बेट करके इन्हों ने क्या किया था युद किया था ठीक है इसलिए कल्ला को क्या बोलते हैं चार हातों वाले लोक देवता क्या बोलते हैं चार किनागड किले के बाहर जहिमल और पत्ता की गजारूड पासान मूर्तियां स्थापित करवाई थी यह याद रखना तो यह राजस्थान है राजस्थान के रनबांकुरे अपने हातों से अपनी बीवी बच्चे माताय बहनों को जो है वो पवित्र अगनी के सुपूर्द कर लड़ते थे लड़ते थे छो तो इसका जो आपको अगर लेना है तो जल्दी से यह वाड़ा श्क्रिन स Clarट पले लो अ अगले था झांक अब राजाके बारे अपन बात करेंगे तो महराना हमीर किसके बारे में अपन देखेंगे अब तो अब अपन देखेंगे महराना हमीर के बारे में महराना हमीर के बारे में अपन बात करें तो 1326 से 1364 इस्वी तक इनका सासन रहा था महराना हमीर के बारे में बात करेंगे तो देखो भई एक तो ज यह आपके गुहिल वंस की जो है ना गुहिल वंस की राणा या महराना साखा का संस्तापक माना जाता है तो मेवाड में गुहिल वंस की राणा या महराना साखा का क्या माना जाता है तो राणा या महराना साखा का यह संस्तापक माना जाता है कौन माना जाता है तो हमीर माना राणा या महराना साखा का संस्तापक, राज समन्झ में सिशोधा एक जगे पढ़ती है, वहाँ से आया, ये तीर्या तेल हमीर हट वड़ा नहीं है सचिन चोधरी जी, वो रनथंबोर का अमीर है, ये मेवाड का अमीर है, अपन इस अमीर के बारे में बात करें, तो इस अमीर का जो युद्ध इसने किया था ना ये सिंगोली का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था तो सिंगोली का युद्ध हुआ था एक तो आपके हमीर हमीर के खिलाप जो थे न वो था आपके मुहमद बिन तुगलक कौन था भई MBT मुहमद बिन तुगलक तो आपका जो मुहमद बिन तुगलक जो है न उसके खिलाप ये युद्ध करता है और केवल युद्धि नहीं करता है, इस मुहमद बिन तुगलक को ये पराजित और कर देता है, अपन बात करें, तो इसने एक तो अपन देखेंगे कि निर्वान क्या करवाया था हमीर ने, फिर अपन बात करेंगे, तो ये जो आपका हमीर इसकी उपादियां क्या है, तो लो अपन बात करेंगे, और ये इनको क्या कहा जाता है, तो ये तो इनको जें स्टोड कहता है परबल हिंडु, क्या कहा जाता है? प्रबल हिंदु और प्रबल हिंदु कोन कहता है जेमस्टोड कहता है कोन कहता है जेमस्टोड दूसरा इनको कहा जाता है विसम गाटी पंचानन और ये उपादी अक्सर एक्जाम में पुछी जाती है कौन सी वाली विसम गाटी पंचानन ये विसम गाटी पंचानन की जो ये इनको आपके कुंबलगड प्रसस्ती में दी गई है किसमें दी गई है कुंबलगड प्रसस्ती में वैसे टेंथ वाली बुक के अंदर कीरती स्थम प्रसस्ती लिखा हुआ है और दोनों प्रसस्तिया 1460 इस्वी किये तो कुछ इतिहासकार कहते हैं कि कुंबलगड प्रसस् तो यह द्यान रखना अत्री और महस है और इस कुंबलगड का को अने भई तो इसका लेखक है आपके महस तो यह द्यान रखना है कुंबलगड प्रसस्ति में इसको विसम गाटी पंचानन अर्थात जो कटीन से कटीन परिस्तितियों में विकट से विकट परिस्तितियों में भी नहीं गबराए और सेर के समान चाती टेक कर युद्ध के मैदान में दहाड़े वो युद्धा था हमीर और अपन बात करें तो इनको क्या कहा गया वीर राजा और वीर राजा किसमें कहा गया तो आपके कुंबा की टीका रसिक प्रिय सेवियर ओप मेवाड मेवाड का उद्धारक एक तो इस हमीर को भी कहा जाता है और मेवाड का उद्धारक जो है ना इसके अलावा यदि अपन बात करें तो मेवाड का उद्धारक और किसे कहा जाता है तो मेवाड का उद्धारक जो है ना वो और कहा जाता है ध्यान से सुनन बामा सा को भी किसको बोलते हैं बामा सा को भी बोलते हैं ठीक है तो ये ध्यान रखना और इनमें सबसे अधिक पूछी जाती है यह आपके विसम गाटी पंचानन तो यह हमीर हो गया कीर्थिस्तम प्रसस्ति पूछते हैं इसके लेकर अत्री और महाश है महारणा कुंबा की उपाजियों का बारे में अपने को पता चलता है और अपन बात करें कुंबल गड़ प्रसस्ति इसका रचेता को ने महस है 1460 की दोनों प्रसस्तियां है और यह विसम गाटी पंचानन पूछी जाती है और 1326 के अंदर जो है बनवीर या जैसा सोनगरा को प्राजित करके मेवाड में गुहिलवंस की राणा साखा की स्थापना की इन होने ठीक है भई चले अगले वाड़े प्रस्ण की और चलो भई हाँ मेवार के पहले राणा रावल साखा का जो अंतिम जो ठीक है भई चले अलो भई अगले वाड़े प्रस्ण की और बढ़ेंगे अपन तो अगले वाड़े प्रस्ण की और जो है वो आजाई यह बइस आप आपन बात करेंगे महराणा लाखा महराणा लाखा के बारे में अपन बात करेंगे देखो भी लाखा के बारे में आपको दो तीन चीजे याद रखना है मेवाड के अंदर महराणा लाखा होए थे ना इनके समय एक तो आपके जो जावर खान है ना जावर खान उस जावर खान से चान्दी निकलना प्रारंब हुई थी मारणा लाखा के सासनकाल के अंदर एक वर बहुत ही महत्मोण गटना गटित हुई थी वो कोन्सी थी भई तो वो गटना थी आपके ध्यान से सुनना भई एक गटना देखेंगे उसके पहले अपन देखेंगे पिछोला लेक कौनसी लेक देखेंगे पिछोला लेक तो पिछोला जील जो है ना वो भी आपके पिछोला जील का निर्मान भी इसी राणा लाखा के समय में जो है ना एक बंजारे ने करवाया था जो चित्तर बंजारा अगताना तो बंजारे दौरा जो है ना लाखा के सासंकाल में निर्मान करवाया गया था और अपन बात करें इस पिछुला जील के इस आपके नटनी का चबूत्रा है खीकर है यह बहुत ही जो है आपके कहाणी इस से जुड़ी हूई है ठीक है बिल्कुल विल्कुल अक्सडжеinजी जोगरोपी और कलास संस्कृति भी लेकर तो इसके धर इंदर खुब समय के लिए उस class में और में भी पढ़ाऊंगा ठीके ने अब अपन बात करें कहानियां फिर बाद में देखेंगे क्योंकि अभी कहानियों में आ समय गई तो मतलब बहुत ज़्यादा ओ जाएगा ठीके न अब देखिए भी अब अपनबसे नमें इनसे एक आपके नकली बूंदी की कहानी चुछणी हुई він की बुंदी काहनी जूडी है नकली बुंदी की काहानी जूडी इंदर बुंदी में साध्यosid और बुंदी की राणी आयी थी और एक दीने व никто करते वे अपनी राणी पुछा राणी सा आपका मन तौ लग गया ना उदेपूर के अंदर तो राणिसा ने दीरे से ऐसे ही मुँ उतारते हुए का कहा पिल्कुल लग गया ऐसे कैसे मतलब जो है आप मुँ उतार के के रहे हो को लग गया अरे आपके बुंदी से कहीं गुणा अच्छा और बढ़ा है हमारा चितोर राण नहीं नही ही है चितोर से खुब सूरत है हमारा पुंदी कारे नहीं अभी आप गुम ही नहीं दाशों का गुमा के लओ फिर बताना आप कल बात करेंगे अपन दाश्या गुमा के लाई अगले दिन साम को वापस खाने पर बैठे सेम क्वेस्चन पूछा तो सेम आंसर दे दिया अच् तरह बात करेंगा मिट्टी में नहीं मिला दुगा तब तक अन्य जलोग रहन नहीं करूँ गा कर और गुछ से वह गुष्य को देख अजाते हैं तो एक दम से अपने पती कि किसी ने नहीं किया हम करेंगे आक्रमन तो किसके उपर आक्रमन करेंगे कर बुंदी पर सेना पतिन आपका दिमाग तो खराब नहीं है अभी तो वहां पर आपने तोरण मारा और अभी कह रहे हो कि तीरे तलवारे भाले बर्ची मारो बिल्कुल अब जो है वो कहते हैं कि से कुम्बा अधा वहां पर गया के खेखेगी कॉम्बा हडा का एक छोटा सा 12-15 साल का ऐक साड़ा था पहले ऐसे ओलंदीर ओलंदे आया करते थे अपनी बहनों के साथ मसलत्स चले जाता है हुआ कि तो लाखा ने का सच में साड़ा है कारे साड़े जी एसे क्या कररे हो एसे तो आपकी जी विद्वा हो जाती तो कहता है कास यही होता कि लिए थीक तो एट उमारा कि यस बिलकुल ठीक है मेरा जाओ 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 और खेलो कुदो मस्त रहो का नहीं इस इस बुन्दी को आपह गिरा सकते हो इसको हुल और है लरस ले जाओ इसको जिजिड़ के लेकिन माना ऊवह काके हाडा के होते वह बुंदी को नहीं गिरा सकते का रे नकली यह असली कया ए का कि कुछ भी हो असली हो यह नकली ओ फून्दी फून्दी जब अजब तक में हुना जब तक एक हाडा के सरीर में जो है एक रखत का कत्रा है कत्रे कत्रे तक में लड़ूँगा। क्याते हैं कि वो युष नंकली बुंदी की रखशा करते हुए अब अब आम बात करेंगे तो एक आपके मारवाड की जो है आपके हनसा भाई थी ध्यान से सुनना भई एक मैं आपको और बता दू इनके समय की महतोपूर्ण गटना तो देखो भई एक तो अपन बात करेंगे जैसे आपके मेवाड हो गया एक अपन बात करेंगे जैसे आपके मारवाड हो गया मेवाड का जो सासक था उसका नाम था आपके लाखा और मारवाड का सासक था उसका नाम था आपके राव चुंडा क्या नाम था राव चुंडा लाखा के जो बेटा था उस बेटे का नाम क्या था तो उसका नाम था आपके चुंडा और इसके एक बेटा था और एक बेटी थी तो बेटी का नाम था हंसा भाई बेटी का नाम क्या था भई हंसा भाई यह तो थी आपके बेटी और बेटा था इसका रनमल क्या नाम था भई बेटे का रनमल ठीक है अब देखो इस हंसा भाई का प्रस्ताव विवा प्रस्ताव आया तो था इस आपके चुंडा के लिए लेकिन जैसे पंडी जी दरबार में आये और लाखा को कहा कभी हम आपके लिए जो हैं विवा का प्रस्ताव लेकर क यह नहीं है यह मतलब यह जो है ना आपके बेटे के लिए हैं तो दरबारी ठाका लगाते हुए असे और दरबारियों ने कहा कि रहे यार पेर कबर में हैं लेकिन भी दिल है की मानता नहीं डोकरे हो गए बुड़े हो गए और बुड़ा पे में ब्याव कर रहे हैं देखो इन्होंने का कि सद्धी होगी लेकिन अब डेडी से हंसा भाई हमारे गर में आएगी मेरी मम्मे बनकर फिर कहते हैं कि हंसा भाई का विवा लाखा के साथ हुआ हंसा भाई का विवा किसके साथ हुआ तो हंसा भाई का विवा जो है ना वह आपके लाखा के साथ हुआ था ठ इसको कहा जाता है और इस चुंडा ने अपने पिता की खुशियों के लिए अपने राजपाट को अपना सब कुस त्याग दिया था कितना मतलब पित्र भक्त ये पुत्र रहा होगा आप कल्पना कीजिए क्या आप और हम अपने पिता की कुशी के लिए ये सब कर सकते हैं क्य तो ये बात याद रखना है तो लाखा के समय तो जावर से चांदी निकलना प्रारम हुई एक आपके बंजारे ने पिछोला जील का निर्मान करवाया तेरा सो सत्यासी एठासी के सम्तिंग पिछोला जील में नटनी का चबूत्रा बना हुआ है और इस लाखा से नकली सच कभी मेवाड के सासक नहीं बनेंगे और यह जो आपके हंसा भाई और लाखा से जो भी संतान उत्पन होगी वह मेवाड के अगले सासक बनेंगे हाँ जी बिल्कुल रादे रादे किरन देवडा निती अदो जैपूर जी बिल्कुल गुडियूनिंग प्रियंका जी तो अच्छा लाखा किसमत वड़ा था चलो वह स्क्रिंसोट लेना हो तो ले लेना तो कहते हैं कि देखिए अपन बात कर रहे हैं आपके तो मेवाड का बिस्म जो है वह इसको कहा जाता है और वह बिस्म भी इनको इसलिए कहते हैं क्योंकि उन्होंने सब कुछ ने अच्छ ठीक कोन आगे महराणा कुंबा आगे महराणा कुंबा का सासनकाल याद रखना 1400-1368 इसलित गजो है इनका सासनकाल रहा था अब अपन महराणा कुंबा के बारेमें मेन मेन बातें देखेंगे तो एक तो याद रखना बै един याद रखोगे आपके आवल बावल की संदी कौनसी संदी देखोगे भई आवल बावल की संदी ये जो आवल बावल की संदी है ना ये किस-किस के बीच में हुई थी तो आवल बावल की संदी हुई थी आपके 1453 इस्वी के अंदर और ये संदी हुई थी आपके ध्यान से कुंभा और जोधा के बीच में किस-किस के बीच-मा वी थी तो कुंभा और जोधा के विच में वी थी ठीकर नहीं जोधा जो eficIES जोधा और पुरका के बीच में आवल बावल की संदी वी थी एक चीज्ज़ा आपको ध्यान में रखना है बैए अ कि रंणमल जो है न अभी हमने अंसाभाई का बाई देखा था रंणमल की हत्या 1438 इसवी के अंदर जो है मेवाड के सामन्तों ने उसकी प्रेमी का भारमली की साहिता से कर दि थी रंणमल की अत्या के बात जो है immune के सामन्त धून्ट रहे थे वो के सेर की तरे पिछे लगे हुए थे जोधा के लेकिन जोधा उस समय आउट ओप चितोड था और जब वो चितोड के अंदर प्रवेस कर रहा होता है उसी दोरान एक जो चारन था चानन खीडिया जो दरवाजे के उपर खड़ा था और उसने एक दोहा बोला और कहा अब कर दोहा है तो भाग जा अच्छा नीतु जी कह रहें कि चारो ठिकाने हाँ चारो ठिकानों के बारे में यदि अपन बात करें तो एक तो एक आपका देवगड एक आपका आमेट एक आपका सलुमबर और एक आपका बेगु ठीक है ने तो यह ध्यान रखना भई नीतु जी आप जो चार ठिकाने पूछ रहे हो ना चार ठिकानों के अंदर जो है ना वहां जी सर कमेंट भी देखो ना अरे हां बिल्कुल तुलसा जो सी जी कमेंट देख रहा हूं न अभी नीतु जी को मैंने आंसर भी दिया है कभी एक तो आपका सलुमबर है देवगड है आमे करेंगे तो अब इनके बीच में संदी हुई थी क्योंकि मंडोर इसके अधिकार में था तो यह संदी हुई थी और इस संदी के तेत मंडोर वापस जो है कुंबा ने जोधा को दे दिया था ठीक है यह चीज़ ध्यान रखना है तो यह वर्स पूस्ते और संदी किस-किस के छोगें बीच में यह पूस्ते फिर एक और देखते हैं अपन तो इंके बीच में आहिके संदी कुमबा के समय उभा सारंग पूर और सारंग वर्तमान के अंदर जो है ना आपके एंपए क्ब यह यद दुब हुआ था तो यह 243 Daisy इस में कब हुआ था 1437 इसवी के अंदर वुआ था यह सारंग पुर के वीच में वुआ था एक तो आपन जानते हैं मारणा कुम्बा और दूसरा एक के महमूद खिल जी और ये जो आपका महमूद खिल जी जो था ना ये कहां का था भई तो ये महमूद खिल जी था आपके मालवा का कहां का था महमूद खिल जी प्रथम मालवा का था और इस युद का कारण क्या था अगर आप से कोई पूच लेकर इस युद का कारण क्या था तो बही के इस महमूद खिल जी द्वारा जो है ना महमूद खिल जी द्वारा इस कुमबा के डेड़ी थे मोकल, मोकल के अत्यारों को सरण देना जो आपके मोकल थे ना तो मोकल की अत्या हुई थी 1433 इस्वी के अंदर जीलवडा की नाल नामक स्थागे तो उनके अंदर जो है न अपन बात करें तो मेरा चाचा को तो इन्होंने मार दिया लेकिन महपा और चाचा के पुत्र एक का तो महपा और एक का उन दोनों को सरण किसने दे दी थी महमूद खिल जी ने महमूद खिल जी के पास मेसेच करवाया लेकिन महमूद खिल जी ने उ हाँ बिल्कुल टोड़ा राई सिंग रमेश कुमार राम राम स्वागत है आपका हाँ अपन बात करें आपके तो देखो इस युद के अंदर जो है ना कुमबा जीतता है और जीत की याद में यह क्या करता है तो इस युद में जीत की याद में जो है ना जीत की याद में राध्य थे ना भगवान विष्णु तो भगवान विष्णु के निमिद जो है ना भगवान विष्णु के निमिद जो है इसने किसका निर्मान करवाया तो भगवान विष्णु के निमिद जो है ना भगवान विष्णु के निमिद जो है चित्तोड के अंदर जो है ना च इस जीत की याद में करवाया था तो इसे नो मंजीले विजयस्तंब का निर्मान जो है इन होने आपके इस सारंगपुर युद में जीत की याद में करवाया था चलें आगे बढ़ें चलिए अब अपन बात करेंगे तो और कौन सा युद हुआ था इनके समय तो इनके समय दे इस्वी में कब हुई थी 1457 इस्वी में हुई थी ये संदी किसके बीच में हुई थी तो ये संदी हुई थी एक तो आपके कुटुबुदी इंसा कौन थे बई कुटुबुदी इंसा ये कुटुबुदी इंसा आपके कहां के थे तो ये तो थे गुजरात के और दूसरे थे कभी के दोनों मिलकर कुमबा को हराएंगे तो दोनों मिलकर जो है ना वो अपन कुमबा को हराएंगे तो दोनों मिलकर कुमबा को हराना जो है ना वो इस संदी का उद्देश्य था अब ये संदी हुई इस संदी के तहट युद्ध हुआ था और जो युद्ध हुआ था ना वह वह आपके बदनोर का युद्ध बदनोर जो है ना अब आपके ब्यावर जिल्य के अंदर आता है और ये जो आपका बदनोर का जो युद्ध हुआ था ये उवा था आपके 1457 में कब हुआ था 1457 के अंदर ये युद्ध हुआ था और ये जो बदनोर का जो युद्ध हु जी कौन था भई महमूद खिल जी यह जो आपका महमूद खिल जी प्रतम जो है न यह आपके मालवा का था और दूसी तरफ अपन बात करेंगे महाराना कुमबा थे कहते हैं कि महाराना कुमबा ने अकेले अपने दम पर इन दोनों सेनाओं को दूर चटा दी थी नेस्तना बदनोर का युदध हुआ था और फिर अपन बात करें तो अब अपन देखें मना कुमबा को क्या बोलते हैं तो राजस्तान में envakका क्या का जनक किसे माना जाता है तो राजस्तान में स्तापत्यकला का जनक माना जाता है इस कुम्बा को कुम्बा ने जो निर्मान कारिय करवाए ना देखो वीर विनोध जो है ना एक आपके वीर विनोध जो है ना एक किताब है और इस वीर विनोध के जो लेखक है ना इसके लेखक है कवीरास कमल दास कहते हैं का मेवाड के अंदर जो है और टोटल चोर्यासी दुर्ण है का मेवाड के अंदर मेवाड में टोटल कितने दुर्ण और 408 आप खोले कुम्बा ने बनाए किसने बनाए कुम्बा ने 32 दुर्गों के अंदर अपन यदि बात करें तो कौन कौन से हैं तो इन 32 दुर्गों के अंदर अपन बात करेंगे जैसे एक तो बनाया इन्हों ऐसे कुम्बल गड़ का दूरक कोन सा बना दिया था कुम्बल गड़ paid क postal जो आपके रास हमद के अंदर है यह वही कुम्बल गड़ जिसके बारे में कहा जाता है कि जाल कटाया जाली मिले तो रंक कटाया राव कुंबल गड़रे कांगरे माचर हो तो आओ केते हैं कि इस कुंबल गड़ का निर्मान मूलते मोर्य सासक संप्रती ने करवाया था किस ने करवाया था मोरिय सासक संप्रती ने करवाया जैसे चितोडगड का निर्मान मूलते अपन बात करें तो चितोडगड का निर्मान जो हैं वो मूलते किस ने करवाया था तो चितोडगड का निर्मान मूलते आपके मोरिय सासक चितरांगद मोरिय ने करवाया था उसी प अपन लेते हैं इसी प्रकार से अपन बात करें न तो इनोंने जर्णोधार करुआए के छिर्णोधार करुए 1452 के सम्थिंग इनोंने च Reynolds को जीता थह और फिर अच Lazowlt का जिर्णोधार कर वाया वास्तों इद्स में अचות का किल्ला नियर्मान करवाया किसका बेराट दुर्ग करवाया और यह आपके बडनोर के पास कहां पर बडनोर के पास तो यह चीजान रखना इसमेश जो हैं कुछ मंदिरों का निर्मान करवाया था तो यह तो ओगे दुर्ग अब आगे बड़े अपन अब अपन बात करेंगे तो इस कुंभा के समय जो है ना कुंभा के समय जो है आपके मंदिर भी बने थे मंदिर के अंदर अपन बात करेंगे ना तो एक आपके कुंभ शाम या फिर अदर तो अपन बात करेंगे सब से महतोपून भगवान विष्णू का जो मंदीर ना कुम्ब शाम मंदीर वो तो यह चित्तोर घड़ ठीकन एंगे इन्होंने बनाया आपके कुम्बलगड में भी कुम्ब शाम मंदीर कां बना दिया था कुम्बल गड़ के अंदर भी और एक tua मंदिर बनाया था एक ये ना योने अधर इसंगा देन एक लिए बड़ए ना यह लिकी के लें नाची के पास यह कहां पर है तो केलास पूरी के अंदर जो है ना एक विश्णु मंदिर का निर्मान करवाया जिसे मीरा मंदिर कहा जाता है और इनके समय जो है ना इनके समय जो है रनकपुर जेन मंदिरों का निर्मान हुआ था जो आपका पाली के अंदर रनकपुर जगे पड़ती है ना जो आपके रनकपुर जेन मंदिर जो है ना इनका निर्मान हुआ था आपके 1449 इस्वी के अंदर और इनका जो निर्मान जो करवाया था ना कुंबा के सासनकाल के अंदर तो इसका जो निर्माता था उसका नाम था आपके जेन व्यापारी था जो जेन स्रेश्टी था उस जे शिल्पी था आपके देपाख कौन था इसका सिल्पी देपाख था और अपन बात करेंगे तो फंबे किसकी हैं वह मूर्थी किसकी है तो मूर्ति जो एना चो मुखा मूर्ति ये और भग्वान आधिनाथ की मूर्ति ние एकिस की एविए तो घवान आदिनात की जो कि न या आपके इसके अंदर ज इसको किन-किन नमों से जाना जाता है स्थम्भों का अजयब गरिया स्थम्भों कह वन भी इसको कहा जाता है और य espa किए और करकेते हैंव तो त्रेलोग के मैद भी कहते हैं क्या बोलते जो है ना कुम्भा की पुस्त के very very important आजकल अक्सर एक्जाम के अंदर जो है ना यहां से प्रस्नप पूछे जाते हैं तो कुम्बा की जो बुक्स है ना वो बुक्स कौन कौनसी है भई तो कुम्बा के द्वरा जो आपके किताबे लिखी गई थी तो उन किताबों के बारे में अपन बात करेंगे एक तो एक आपके सुधा प्रबंद या फिर सूड प्रबंद कौनसी किताब लिखी गई सुधा प्र संगीत मिमान सा कौन सी लिखी थी संगीत मिमान सा लिखी थी एक इनोंने लिखी थी आपके संगीत क्रम दिपी का और एक इनोंने आपके लिखी थी कामराज रतिसार कौन सी लिखी थी कामराज रतिसार और यह जो कामराज रतिसार है ना इस कामराज रतिसार के साथ भाग है क संगीत राज के जो doesnना पाँछ भागों कितने वाग्गए इस संगीशन ही राज के जो पाँच भागए वो कोन-कोन से हैं तो इस संगीत राज के जो पाँच भागए पाँच कोश थो करेंगे तो एक आपके पठे रत्न कोश थो भाग का मतलब क्या हो जाएगा कोस और अपन बात करेंगे भई वाद्य रत्नकोस एक और इसका जो भाग है वो है आपके निरत्य रत्नकोस कौन सा है भई निरत्य रत्नकोस तो निरत्य रत्नकोस है और और कौन सा है भई भाग तो और यदि अपन भाग के आप देखो वे जैसे अपने पास कुछ भी है ने जैसे अपने पास कुछ भी है पढ़ने के लिए तो हम सब से पहले क्या करेंगे उसको पढ़ेंगे अब उसको अपन पढ़ेंगे ना मज़े ले लेकर पढ़ना देखो पढ़ना है तो फिर तो मज़े लेकर ही पढ़ेंगे तो गीत गागा करके पढ़ेंगे अब किसी भी चीज को अगर गीत गागा करके पढ़ेंगे तो और मजाएगा अपने को अब गीत गाएंगे तो फिर तो डीजे बजने ही चाहिए अब गीत गागा करें भी पढ़ रहे हैं और डीजे भी बज रहा है तो अब भई DJ अगर बजेगा तो फिर तो बाबू नाचेगा अरे DJ बजेगा तो फिर तो नाचेगा तो अब हम क्या करेंगे डांस करेंगे तो फिर अपने को क्या आएगा मजा आएगा क्या आएगा अपने को मजा आएगा मजा बोले तो रस मजा बोले तो क्या है रस तो य परबारी विद्वानों के अंदर अपन बात करें एक तो आपके नाथा ठीक है इस नाथा की पुस्तक कौन सी है फिर अपन बात करेंगे तो एक और था आपके गोविंद इस गोविंद की पुस्तक कौन सी है ठीक है एक बार जो है ना अपन इन दोनों को देख लेते हैं इन तो लिखी आपके द्वार दिपीका कौनसी लिखी थी द्वार दिपीका एक इनोंने लिखी थी उद्धार दोरीनी कौनसी लिखी उद्धार दोरीनी एक लिखी इनोंने कला निदी कौनसी लिखी थी भई कला निदी और एक और लिखी इनोंने सार समुचे तो ये जो किताब यह सारी किताबे किस ने लिखी थी द्यान से सुनना ये किताबे लिखी थी कुम्बा के जो आपके पुत्र था सोरी कुम्बा के जो प्रदान सिल्पी था मंडन मंडन के बेटे गोविंद ने लिखी थी फिर अपन बात करेंगे आपके मंडन कुम्बा का प्रदान सिल्पी थ घोविंद मंडन का बेटा था और इसनाथा की जो किताब हैं न, वह अंदर पूछी जाती है, तो मंडन की किताब के बारे में अपने को यह जो है ना जानकारी देती है तो यह याद रखना रूप मंडन अक्सर एक्जाम के अंदर पूछी जाती है रूप मंडन वेरी वेरी इंपोर्टेंट एक है आपके देव मूर्ती प्रकरन को रूपावतार भी कहा जाता है क्या बोलते इसको कीद्रिया घूलतर बातार के नाम से भी जाना जाता है इन्हों के एक PDF किताब का नाम क्या है और ये पेली डबल स्टार थिपल स्टार तो इनहों ने आपके किताब लिखी जैसे वास्तु सार एक इनोंने किताब लिखी आपके वास्तु मंदन एक इनोंने आपके किताब लिखी जैसे प्रशाद मंदन ठीकन है और इनोंने कौन सी किताब लिखी थी आपके तो एक लिखी थी इनोंने आपके साकून मंदन कौन सी लिखी थी साक निर्वान के बारे में जोए ना यह किताब आपके जानकारी देती है ठीक है तो यह सारी किताबे जो एंदर उस किताब का नाम है एक्लिंग महातम्य यह एक्लिंग भासा के अंदर लिखी थी किस वासा में संस्कृत भासा के अंदर ये किताब लिखी गई था राज-वर्णन और ये जो राज-वर्णन जो है न ये कुंबा ने स्वयम लिखा था किसने लिखा था to यह राज वर्णन जो हैं ना यह कुंबाने स्वयम लिखा था तो यह ध्यान रखना हे कि इस एकलिंग महातम्य का पहला भाग कहलाता है राज वर्णन इस एकलिंग महातम्य जो है इन्होंने फिर इसको पैसे दिये तो यह कुम्बा का वीतनिक कवी था। किस प्रकार का कवी था स destructive कवी था सैलरी दुपॐिट था वेतनिक कवी था इसको पैसे टके दिये और फिर यह लिखवा दिये थे ठीक है चलें अब फिर इसके बाद अपन आगे बात करेंगे आपके लास्ट कुम्बा के बारे में तो उपादियां को भी महारणा कुम्बा की उपादियों के बारे में यदि अपन बात करें तो कुम्बा की उपादियां तो कुम्बा की उपादियां आपन देखे और अपन बात करें तो इनको कहा जाता है आपके राणो रासो क्या कहते हैं राणो रासो और यह सहित्यकरों का आश्रीद आता है इसलिए और इसको क्या कहा जाता है तो राणो रासो के अलावा अपन बात करें तो इनको क्या कहा जाता है हाल गुरु क्या कहते हैं हाल और इनको क्या बोलते हैं तो चाप गुरु और इनको क्या कहते हैं तो इनको कहते हैं आपके दान गुरु और इनको क्या कहा जाता है तो इनको कहा जाता है आपके सेल गुरु और इनको क्या कहा जाता है तो हिंदु सुर्तान क्या कहा जाता है इनको हिंदु सुर्तान और इन प्रसश्ति के अनुसार कुम्भा वीनाव जाता था इसलिए इनको वीनावादन प्रविनेंग Field और अपन बात करें तो इनको जो एना और क्या का इसने कौन सी उपदी धार्न की थी युझेधा आदिवरा की उपादी भी इन्होंने धर्ण की थी और अपन बात करेंगे तो इनको परम भागवत भी कहा जाता था और इनको क्या कहते थे तो इनकी उपादियों के बारे में अपन बात करें तो महराजा दिराज भी इनको जो है ना महराजा दिराज भी इनको कहा जाता था एक अपन बात करेंगे तो इनको राने राई भी कहा जाता था क्या कहा जाता था राने राई भी कहा जाता था राव राई भी इनको कहा जाता था और भी इनको बहुत सारी उपादियां जो हैं और अपन बात करें आपके तो यह आधिवरा है और गुजरपरतियार से ग्रहन की यह परवगवत यह इस परकार की उपाधियां अक्सर एक्जाम में पूछी जाती है कुमबा के बारे में बात करें तो कुम्बा की अत्या जो है ना 1468 इस्वी में जो है ना 1468 इस्वी में कुम्बा की जो है ना अत्या हुई थी और कुम्बा की अत्या कहां पर हुई थी तो कुम्बलगड दुर्ग में कहां पर हुई थी कुम्बलगड दुर्ग में और ये जो कुम्बलगड जो दुर्ग है ना इस कुंबलगड दुर्ग में हुई थी मामा देवकुंड के पास, किस कुंड के पास? मामा देवकुंड के पास इनकी अत्या हुई थी और इनकी अत्या किस ने की थी? तो उदा ने की थी, किस ने की थी? उदा ने अत्या की थी, ये बेटा था, इसलिए इस उदा को क्या बो जो है आपको ध्यान रखना है रिना जांगिड के रहें किसे याद कर लेते इतना मैं तो उपर को श्री आवत जात ते शिल पर पड़त निसान हम बार-बार प्रेक्टिस करते रहेंगे, कोसिस करते रहेंगे, एक दिन जरूर अपने को सफलता मिलेगी, कहते हैं ने, कवो एक छोटी सी चिटी जो है, वो दाना लेकर के उपर चड़ती है, चड़ती है, गिरती है, वापस चड़ती है, गिरती है, तब तक नहीं रुपती जब तक जो है वो उपर नहीं चड़ जाती है ठीक है बिलकुल विशाल से आपको जो है न वो screenshot लेने दिया जाएगा क्यों नहीं भई ठीक है न तो लेओ भई screenshot अराम से screenshot लेओ जल्दी से लेओ screenshot ठीक है तो लेओ भई screenshot लेना है तो वो screenshot भी ले लो हाँ एक बार जो है पानी के अंदर डाल दो वो ठीक है तो ले लिया होगा आपने सबने screenshot तो अभी तैयारी करो देखो देखो चासोग खटे कह रहे हैं कि मेरा साथ जनवरी को assistant professor का exam है सर क्या इसलिए class उसके लिए भी उड़ी होगी है हाँ बिलकुल असोग जी ये class आप ही के लिए जो है वो लगाई गई है आपके assistant professor का exam है तो बिलकुल ये आपके लिए है चलो बड़े अगले वाले प्रस्ष्ण की और अगले वाले राजा की और लो बई अब अपन बात करेंगे महराना सांगा तो महराना सांगा के बारे में अपन देखेंगे बई कब ये जो आपके मेवार के महराना सांगा थे मेवार के महराना सांगा जिस प्रकार से अपन महराना कुंबा को एक महान निर्माता कह देते हैं उसी प्रकार से इनको क्या कह सकते महान युद्धा कह सकते हैं तो सांगा के बारे में अपन पढ़ेंगे तो युद्ध ही देखेंगे तो सांगा क्या झो एना अपने भाई वी ने साथ संगर्स हुआ और दूसरा आपके जैमल से संगर्स क्यों हुआ था क्योंकि देखिए जब भी बच्चे का जर्म होता है तो माता पिता उसकी कुंडली बनाते और पंडिजी हर बच्चे का जब भविश्य लिखते कुंडली बनाते हैं तो वो सब के राजयोग बताते चोटा-मोटा योग कि तो साल इसके क्यों है भई ये तो राजयोग अपने होना चाहिए तो कहते हैं कि वो दोनों भाई जो है जब भी ये सांगा अकेला काई मिलता है इसको खौपचे में लेते इसको कूटते इसके साथ दुर्व्यवार करते इसको मारने का पूरा प्रियास करते थे तो इनके बीच में एक दन सारंग देव आता है और वह सारंग देव कहता है रहाई से क्या कुत्ते मिल्यों की दिरे लड़ते हो राज कुमारों की त decisively का गलती significantly più जब नहीं मिलकर शोटे से बाइग से प्रकार पिटाई की जाती तो कहते हैं उन दोनों भाईों ने कहा कि देख आज योग प्रबल इसके बता रहा है इसलिए हम इसको मार रहे हैं कि ना रहेगा बास और ना बजेगी बांसुरी का यार ऐसे कैसे हो जाएगा ऐसे कैसे मार दोगे किसी ने जूट बोल दिया हो तो ऐसे नहीं भई एक बार जो है वापस बविश्यवानी करवाते हैं तो दे अंडिजी ने कही थी कहा का प्रबल राजियोग सांगा का है और सांगा एक मेवाड का ही नहीं अपितु भारत का एक बहुत ही महान और सक्तिसाली राजा बनेगा ऐसा सुनते ही पर्थ्वी राज जो गुस्से का तेज था उड़ना राजकुमार कहलाता था अपनी तलवा सांगा की चली गई थी इसी दोरान इसी लिए कहा जाता है पीथल खग हाता पकडवह सांगा की ये बार सारंग जेले सीश पर उनवर सांग उबार तो ये चीज आपको ध्यान रखना है अब देखो भई ये जो आपका प्रथ्वी राज जो है ना इसके बड़ा भाई था लेकिन इसको इसके जीजा जगमाल देवडा ने जो है मतलब जहर की एसी कुछ गोलियां बनाई और वो देदी कहा कि जब भी आपको रेष्ट करना आओ तो ये गोलियां ले लेना ये बहुत अच्छी है तो कहते हैं कि ये रेष्ट करने के लिए बेटते हैं और वो गोलि जो है आपके जो सोलंकी राजकुमारी थी तारा उसको पाना चाता था और उसको पाने के चकर में तारा के लिए सितारों की दुनिया में चला गया था इसकी भी मृत्ति हो जाती है नहीं सोलंक्यों के खिलाफ लड़ते हुए मारा जाता आ ये ठीक है भी अब आपके कौन बच गया तो सोलंकियों के खिलाब जो है ना सोलंकियों के व्यूद लड़ते हुए मृत्यू ठीक है ने अब इसके कोई बचे ही नहीं तो भायों के साथ संगर्श जब तक चल रहा था ना तब तक तो इसने जो हैं आपके स्री नगर के अंदर सरन लेथी तो आपके अजमेर के यहां पर इसने क्या ली थी तो करमचंद पमार के यहां पर जो है ना इसने आपके सरण ली थी अब देखिए भई इसने करमचंद पमार के यहां पर सरण ली थी स्री नगर के ठीक है और फिर इसके बाद जो है यह राजा बन जाता है और राजा बनने के बाद जो है ना ज सांगा के समकालीन सासक देखो भई सांगा जब मेवाड का सासक बना उस समय भारत में सक्ति के चार के अंद्र थे एक मेवाड था दूसरा आपन बात करेंगे दिल्ली था तीसरा आपन बात करेंगे आपके मालवा था और चोथा आपन बात करेंगे गुजरात था तो सेंटर पावर जो है ना उसमें इंडिया में चार थे तो मेवार से तो आपका सांगा था और दिल्ली से कौन था जब सांगा का रज्जा रोहन उवा उसमें सिकंदर लो दी था कौन था भई सिकंदर लो दी था मालवा के अंदर कौन था तो नासीरुदीन था कौन था नासीरुदीन मालवा का ना सिरु दिन खिल जी था और दिल्ली का सिकंदर लोद्धी था ठीक ये चीज ध्यान रखना है स्क्रिन सोट लेना हो तो जल्दी से स्क्रिन सोट ले लो भई हाँ पिल्कुल पिंकी सेखावज जी मैं आट अंड कल्चर के अंदर भी आऊंगा और लूंगा पिल्कुल ख्लास हाँ जी ले लिया स्क्रिन सोट हाँ जी आकास बिल्कुल राम राम स्वागत है आपका अब अपन बात करेंगे तो अहां संगा के समय ऑप युद्ध हुए थे तो एक तुपन बात करेंगे जैसे आपके खातोली का युद्ध यह जो खातोली जो वर्थवान में कोट जिल्ले में हैं युद्ध हुआ उस समय बुंदी रियासत में में आ था लेकिन दोनों के बीच में एक और युद्ध हुआ था यह जातो प्हक्तस today in और वो जो युद्ध व благ पर आपके वह जो उआ बाड़ि का युद्र ऑर ये बाड़ि कहां पर है आपके द्तो पर के अंदर है और ये जो आपका बाड़ि वाला जो युद्ध हुआ आपके जलावार के अंदर जगे आती है और जल दूर गये गागरोन जानते हो ना तो गागरोन का जो युद्ध हुआ था आपके ये हुआ आपके गागरोन वड़ा युद्ध 1519 इसवी में और ये युद्ध किस-किस के बीच में हुआ था तो ये गागरोन वड़ा युद् मालवा का और इसने क्या कर दिया था माराना सांगा ने मेदनी राई को सरन दी थी और कहते है कि मेदनी राई जो है इस महमुद खिल जी का उस समय दुस्मन था मेदनी राई को वापस से सुपूर्द करने के लिए इस महमुद खिल जी ने कहा लेकिन सांगा ने जो है इसे नह मेहमूद खिलजी को जिंदा पकड़ कर लाएगा उसको मैं अधा मेवाड का रजा बना दूँगा कहते हैं कि हरिदास सारण ने इसे क्या कर लिया तो हरिदास सारण ने इसे अरेश्ट कर लिया था गिरपतार कर लिया था कि एन्दर लेकर के आते हैं लेकिन इन फ्रीदास सारण को गिल्टी फिल होती है जब ये सोस्ते यार कि मैने इसलिए इस महमूत खिलजी से युद गिया क्योंख मैं आदे म्यवाड का सासक बना चाहता इसका मतलब मैं स्वार्थी हूँ मैं इस महान मेवाड की धरा के लिए जो है निस्वार्थ भाव से नहीं लड़ पाया बहुत गिल्टी फील होती है सांगा को कहते है प्लीज मुझे माप कर दो मुझे आदा मेवार नहीं चाहिए लेकिन सांगा ने कहा कर नहीं मैंने कह दिया मतलब कह दिया इसलिए अब आपको लेना पड़ेगा तो फिर सांगा के बार बार कह जाने पर इसने कहा कि चलो आप मुझे केवल बारा गाउन दो तो फिर जो ना बारा घांवन लिए तो संगा Towardsे ये संगा ने इनको बारान दिये्व और इस युद के अंदर कौन जीत गया था यह साफके महारणा संगा जीत गये switching हम बात करेंगे इसी प्रकार से तो आपके उप्रवरी 1527 सोजा फरवरी Caesar 1137 इसiva को उवा था और इस बयाना के युद्द के अंदर जो है न अपन बात करेंगे कोण-कोण लड़ रहे थे तो सांगा और सांगा के खिलाब जो है ना बाबर के सेनिक थे और इस युद्द के अंदर जो है ना बाबर का सेना पलगे चोंता जो सुल्तान मिर्जा रक्षा के अंदर मेंदी खवजा लगा हुआ था ठीक हैं तो ये चीज ध्यान करना रखना और इस युद्ध के अंदर जो है न सांगाने चित्क यहां शुक ट्रों अब अपन बात करेंगे आपके तो अब अपन दोन ONE से एक बताओ कोन सी है ना बताओ देगे जल्दी से युद कब हुआ था क्या आपके सोडा मार्च को हुआ या सतरा मार्च को हुआ तो अपन बात करेंगे तो यह जो खानवा का जो युद है ना यह किस-किस के बीच में हुआ था यह भी आपके सांगा और बाबर के बीच में किस-किस कि रूपवास तेसिल में गंबीर नदी के किनारे पर जो है आपका ये मैदान पड़ता है इस मैदान के अंदर युद्ध हुआ था कहते हैं कि जब बयाना के युद्ध के बाद बचे कुछे मुगल सेनिक यहां से भागे थे उन्होंने जाकर के बाबर के सेनिक जान ठेरे सेनिकों में हमारे राजस्थान के रणवांकुरों की उनकी वीरता के बखान वहां पर किये उन्होंने का कि जब राजस्थान के योद्धा युद्ध के मैदान में आते हैं ऐसा लगता है कि साक्षात काल भेरो जो है युद्ध के मैदान में आकर मौत का तांडव मचा रह जैसे गादर मूली काटएं जैसे तिनके को उच्छाल रहे हो जब वह गरस्ते तो ऐसा लगता है कि जैसे बादल घर जाओ जैसे बिजनी कॉंदी हो जब वह युद्ध के मेडान में इस प्रकार से चोकडियां भड़बर करके दोड़ते हैं तो उस दोरान ऐसा लगता है कि म आजपूत्यों धाओं से ऐसे राजस्थानी वीरों से हम सामना नहीं कर सकते हम युद्ध नहीं कर सकते बड़े बहंकर और बिशन प्रहार जो है वो करते हैं तो जो मुस्लिम सेनिक थे जो मुगल सेनिक थे धूजगे और उन्होंने हत्यार डाल दिये फिर बाबर ने उनको स किसा देखी तो जो काबूल के जोतिसी थे मुहमद सरीफ उनके अनुसार जो है वहां पर विश्यवानी हो गई थी बाबर की हार की और बाबर के सेनिक जो है वो अतियार डाल देते हैं तो फिर बाबर सारे सेनिकों को इखटा करता है और खड़ा होता है और बाबर कहता है क ये लड़ाई इसलाम और सनातन के बीच में है क्या तुम नहीं चाहते हो इन काफिरों को समाप्त करना अरे क्या तुम नहीं चाहते हो भारत के अंदर हिंदुस्तान के अंदर इसलाम की स्थापना और परचार परसार करना यदि तुम इसलाम का परचार परसार करना चाहते हो तो इसलाम के लिए जो है जीने के साथ साथ मरना भी सीखो, कुछ करना सीखो, त्याक करोगे, तभी तुमें परिणाम मिलेगा, फल मिलेगा और उसने का कि यदि तुम मेरा साथ देते हो, तो आज के बाद हम कभी सराब नहीं पिएंगे सराब पिने के किमती बरतन जो हैं, वो तुडवा करके फिकवा दिये थे, गरीब मुसलमानों में बटवा दिये, तमगा कर अटा दिया और फिर सेनिकों को जिहाद की गोषना की इसने किसकी गोषना की थी इस समय जो है ना इसने जिहाद की गोषना की थी तो ये जिहाद की गोषना की थी जिहाद का मतलब होता है धर्म युद क्या होता है जिहाद का मतलब धर्म युद तो धर्म युद की गोषना की बापर ने ठीक हैने यह तो दर्मयुद की गोशन की और मुसलिम व्यापारियों पर लगने वाला जो है ना आपके तमगा कर अफ़ान यह तो हिए बात भी ध्यां दखना इन्होंने मुस्लिम व्यापारियों पर लगने वाले तमगाकर को क्या कर दिया था, हटा दिया था, ठीक है ने, और अपन बात करेंगे, तो फिर इन सांगा ने क्या किया, तो सांगा जो है ना, सांगा ने पाती परवन लिखा, सांगा ने भी पाती परवन लिखा था, मतलब बाद के धंडे तले जो हैं अनेक सासक लड़े थे राधस्थान में ऐसी एकता कभी भी नहीं देखी गई थी बिल्कुल बेरुलाल गादरी जी स्वागत आपका नमस्ते राम राम गुडी उनिंग हिते सेंजी रीट दिनेश अहिर तिलिस्वा महादेव बिल्कुल राम राम वहां जलो भई अब देखो अपन बात करेंगे जैसे वह आमेर से जो ना वो कौन आया सब राजाओं को इन्वाइट किया था फिर अपन बात करेंगे सल्वार dois sempre साद़ी है साद़ी बोले थो बड़ी साद़ी अब अपन बात करेंगे आमेर से आया था प्रतवी राज कछषवाच हो अबसे आ राव गांगा यू और विकानेर से क्यान है था किल इनको पुर देनीरी confusion 59 कोन तुमन तरफे संब भ्लयां म्लैं ऑनल्याक रड़िः चैनDiens साध्य चाहता लड़ने के लिए बाहर निकले थे उस दोरां जो है न इन्होंने सांगा का राचिन और छत्र धारन करके जो है वो युद का नेतरत्त व किसी ने किया तो वो करने वाला कौन था तो बड़ी क्या बात है विराट सेनी तो क्रिकेट चला रहे हैं यहीं पर थोड़े भई अब टी-ट्वेंटी मोड में चल रहे हैं अपन थोड़ा फास्ट चलना है अपने को कि चले आगे लो भई फिर अपन बात करेंगे आपके तो और अपन बात करेंगे भई तो जैसे एक तो आपके उपरमाल से कोन आया था इसके अंदर इसकी तरफ से लड़ने के लिए फिर अपन बात करेंगे का भई आपके जो नागोर से कोन आया था और आपके राइसीन जो MP के अंदर है वर्तमान के अंदर यहां से कौन आया था लड़ने के लिए फिर अपन बात करेंगे मेवात से कौन आया था लड़ने के लिए ठीक है ने तो मेवात से कौन आया था तो उपर माल से तो है ना वो कोन आया था असोग परमार कोन आया था असोग परमार जो है ना इस युद में लड़ने आया था नागोर से आया था आपके खान जादा कोन आया था खान जादा और राइसीन से आया था सलहदी तुमर कोन आया था सलहदी तुमर और इन दोनों न सांगा के साथ विश्वास गात किया इन दोनों ने क्या किया था इन दोनों ने सांगा के साथ वह आपके विश्वास गात किया था तो यह चीज़ ध्यान रखना है सांगा के साथ इन्हों पर आया था मेहमूद Lodhi और ये मेहमूद Lodhi जोए ना वह आपके इब्राही版 Lodhi का ब्रोह था इब्राहीम लोदी का जोए ना यह तब इसकी तरफ से लड़े थे इस युद के अंदर आपन बात करें सांगा Gail हो गए थे और फिर Gewाई सांगा का इलाज जो說 कए Portal के किताब उनके अनूसार झो है ना इनकी मृत्यु भी यहीं पर हो जाती है और इनकी मृत्यु होती है यहां के तीस और इनकी जो चत्री जो है ना यह चत्री कहां पर है तो इनकी चत्री आपके मांडलगड में है कहां पर है मांडलगड में है आठ खंबो की यह आपके भीलवाडा में ठीक है ने मांडल अलग है मांडल के अंदर 32 खंबो की चत्री जो जगनात कछवा की यह वह भी बीलवाड वहां मांडलगड में सांगा की चत्री है और मांडल के अंदर जगनात कछवा की 32 कंभों की चत्री है ठीक है तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है फिर अपन बात करेंगे तो इस युद को जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपादी दारन की ती किसकी गाजी की और सा पारावल ने ग्रेन की हिंदुवा सुरज की उपादी से सबसे ज्यादा फेमस महाराना प्रताप हुए मेवाड का हर्चासक हिंदुवा सुरज के लाता था लेकिन पहले भपारावल थे सबसे फेमस महाराना प्रताप थे और हिंदु सुर्तान जो है वो महाराना कुमबा फिर हिंदु पत आपके सांगा थे हिंदु पत सांगा इंदु सुर्तान कुम्भा ये याद रखना और इनको जेमस्टोड ने क्या कहा सेनिको का बगनावसेस किसने कहा था तो इनको सेनिको का बगनावसेस कहा था आपके जेमस्टोड ने इसलिए कहा था असी गाव लगे थ तन पर फिर भी व्यथा नहीं थी मन पर इसलिए गाजी का मतलब होता है धर्म योद्धा चले आगे अगले वाले प्रस्ण की तरफ अगले वाले राजय की तरफ बड़े हैं मेवार के और इनको कौ नहीं जانता है माराना परताप ऐन यह राजा बनते हैं अब अपन बात करेंगे सीदा एक तो इनका जो आपका प्रतम रास्तीक जो है वह आप के प्रत्थम राज्जा विश्ग ना वहां किस परिश्थिती के अंदर वां था किस परिश्थित के अंदर वद है फिर पैसे आपको बता दूंए-एप तो 28 112- 22śli i prevention तो फंधांत को क्या हुआ था तोल के दिन के दिन उनकी दोगुंदा गोण्ता के अंदर उनकी मत्यों गई थी अ राजा के मृतियू के बाद जो भी केया उत्रादिकारी होता था वो अंतिम संस्कार में नहीं अता राजदानी में रहे करके रास्तिलक की तयारियां करवाता था और बाकी वाले बेटे आते और मुखागनी देते मारणा प्रताप जेश्ट पुत्र थे मुखागनी देने आये जब तक मुखागनी नहीं दी गई थी तब तक तो सब लोग चुप थे लेगिन जैसे ही अंतिम संस्कार और महादेव बावडी के पास जैसे ही सारे लोग इखटे हुए और वहां पर जो है खुसर खुसर चालू होती है करते कि मारणा प्रताप यहां कैसे हैं तो लोगों ने कहा कि उदेशींग ने प्रताप के स्थान पर जो है जगमाल को उत्रादिकारी गोशिप तर दिया ज कि वनसज जो सलुम्बर का सामंत्य होगा आठात मैं लूंगा अगला सामंत्य कौन होगा ने वाड की जनताब ही महारना प्रताप को चाहती थी राजा के रूप में मारणा प्रताप जनता के अंदर बहुत लोग प्रीय heiß थे कहते हैं कि वहां पर भैंकर हुटिंग होती है और मेवाड की जनता जो है जिस प्रकार से बहुबली मुवी के अंदर जब भाहु बली को सेना पती बनाया जाता है तो बलालदेव को राजा बनाते हैं उस उतिने उठिंग नहीं होती उससे कहीं उठिंग जो है भलाल देव के बाद उसको जब बहु बलीगो राजा चिहनफति बनाते तब होती वुति थे तो उस दोरां जो है इतनी भेंकर उठींग resh ignor जनता मौन प्रताप के जयकारे लगते हैं तो जो है जन भावनाओं के अनुरुप जो है लोगों ने उनको को चुण गर राजा बनाया था थीगे तो बहुत के दिन महाधेव कर्षन कर्थ किया गया था कुंबल गड़्टग में और इस फंक्शन के अंदर महारवाड का राव चंदर सेन भी आया था तो यह भी आपको ध्यान तो ऐμαरणाप्रताब के पास थे कि उसमें इंदुस्तान का बादशा हवा करता था मुगल्सा संक्वर अकबर पूरे इंदुस्तान का सहंसा बनने का सपना देख रहा था इंदुस्तान के सारे राजे महराजे रजवाडे को जो है अपनी मितरता संदी और दोस्ती के अधीन जो है वो ला रहा था सब उसके अधिनस्त बनते जा रहे थे इसी सिलसिले में वो महारना प्रताप के पास भी ओफर बेजता है महारना प्रताप को कहता है या तो आप अधीन हो जाओ या फिर मैं आपको जबरन अधीन करूँगा महारना प्रताप के पास उस समें दो विकल्ब थे एक तो था संगर्श का रास्ता और दूसरा था सांती विकास, संपनता और खुशिओं का रास्ता केते हैं कि स्वतंदृता प्रेमी स्वाभी मानी महारणा प्रताप ने दूसरा विकल्प नहीं चुना, उन्होंने पहला विकल्प चुना संगर्स का, उन्होंने संगर्स का चैन किया, उन्होंने स्वाभी मान का विकल्प चुना और उन्होंने मुगलों के दात खटे करने का पूरा पूरा जो है काम किया था अकबर जो है इनको समझाने के लिए चार सिष्ट मंडल भेजता है कितने सिष्ट मंडल भेजता है चार सिष्ट मंडल भेजता है तो जो चार सिष्ट मंडल जो भेजता है न वो चार सिष्ट मंडल कौन-कौन से हैं तो अपन बात करेंगे ज जलाल खान कोड़्ची को मैं मैं तो दूस्रे नंबर पर आया था मान सिंग तीसरे नंबर पराया था भगवंतदास कोन आया था भगवंतदास और चोफे नंबर पर आया को बिसके 10 लेकिन महारणा प्रताप ने इनकी एक नहीं सुनी महारणा प्रताप ने संगर्ष का रास्ता चुना ठीक है भई स्क्रिंशोट लेना आओ तो जल्दी से जो है स्क्रिंशोट लेलो भई लेलो लेलो जल्दी जल्दी स्क्रिंशोट लेलो फटापट से लेलो भई हाँ जी ले लिया अच्छा देवेंद्र जी कह रहे है रेल्वे स्टेशन से नमस्कार क्या बात है वेल डन लो भी चाला लो भी अब अपन बात करेंगे तो लेखो भई हल्दी गाटी का युद्ध हुआ था कौन सा युद्ध हुआ था अब यह जो आपका युद्ध हुआ था यह कब हुआ था बताओ देखे बैए यह युद्ध कब हुआ था किस किस के बीच में हुआ था तो अपन बात करेंगे यह युद्ध जो है ना एक तरफ तो आपके कौन थे बैए और दूसी तरफ कौन था बैए तो दूसी तरफ जो है आपके अकबर था अपन बात करेंगे तो आण देखे बैए सबसे पहले तो अपन बात करेंगे भई का भई के सेनापती कौन थे सबसे पहले क्या बात करेंगे अपन सेनापती तो मारणा प्रताप का जो सेनापती था ना वो इस युद में कौन थे तो एक तो थे आपके हकीम खासूर कौन थे भई हकीम खासूर और इनके साथ में थे आ प्रताप के अंदर एक तो आपके अकीम खा सूर थे पिर अपन किरेंगे क्रश्णदास सुंडावत थे ठीक है फिर अपन बात करेंगे भई तो एग आपके थे रावत सांगा एग थे आपके रामदास राठोड कौन थे भई रामदास राठोड एग थे आपके भीम सिंग डोडिया कौन थे भई भीम सिंग डोडिया ये सारे लोग जो है इनके अरावल का नित्रत्व कर रहे थे अकबर के अरावल का नित्रत्व कोन कर रहे थे तो एक तो कर रहा था आपके सेयद हासीम बरहा कोन कर रहा था सेयद हासीम बरहा और अपन बात करें तो और कोन कर रहा था आपके जगनात कच्छवा कोन कर रहा था जगनात कच्छवा ये दो लोग थे ठीक है अब अपन बात क करेंगे चंदावल का नित्रत्व कोन कर रहे थे तो मारना प्रताप की जो सेना थी ना उस सेना के चंदावल का नित्रत्व कर कौन थे बई कारण जेसा एक थे आपके जैमल महता और पर उधर बात करें तो इधर कौन था गड़ा के महत्तरखा और अपने बात करें के मादोसिंग कच्छवा कौन था भई मादो सिंग कच्छवा तो मिहत्तर खा और मादो सिंग कच्छवा यह इदर नित्रत्व कर रहे थे तो यह द्यान रखना है हैना प्रताप वाले जो चीज़े ना वह अक्सर एक्जाम में पुछी जाती है तो इनको याद रखोगे आपके इनको पूछो याद र लो वह आगे बढ़ते हैं अपन अब देखो और आपन बात करेंगे तो शेना का अन्तिम पढ़ाओ है ना सेना का क्या देखेंगे बई अब आपन बात करेंगे अगले पोईंट में कभई के आपके सेना का अंतिम पढ़ाओ जो एना वो दोनों तरफ से कहां कहां पर था फिर अपन बात करेंगे सेना के अंतिम पढ़ाओ के बाद अपन क्या बात करेंगे तो सेना के अंतिम पढ़ाओ के बाद अपन देखेंगे कभई ये जो आपके सेना का अंतिम पढ़ाओ था फिर इसके बाद अपन बात करेंगे कि युद की योजना जो है ना वो आपके कहां पर बनाई गई थी युद की योजना देखनी है फिर इसके बाद अपने को देखना है कि इनका जो आपके सस्त्रागार जो है ना दोनों पक्सों का वो सस्त्रागार कहां हुआ करता था तो सस्त्रागार जो है ना वो भी अपने को ध्यान में रखना है फिर अपन बात कर लेंगे दोनों तरफ से जो है ना अन्य योद्धा और कौन-कौन थे तो दोनों तरफ से जो अन्य योद्धा थे ना उनके बारे में देख लेंगे अपन तो लो भई अब अपन देखना चा प्रताप ने बढाई थी आपके मेगजिन दुरौ में पर सस्त्रागार के बारे में बात करें तो यह जो सस्त्रागार जो है ना कहां पर हैं तो यह माईरा की गुफा जो है ना यहां पर इन्होंने सस्त्रागार रखा था और इनका सस्त्र अपने पास ही रखते थे अन्य युद्धा के अंदर अपन बात करें ना तो एक तो थे आपके राम सा तमर या फिर राम सा तमर और यह आपके राम सिंग तुमर तुमर यह ग्वालियर के थे कांगे थे इन्होंने मारणा प्रताप को पहाड़िक शत्र के अंदर छापामार प्धदिती उद्ध करने की सला दी थी और अपन बात करें राम साथ अवार अपने तीन पुत्रों सालीवाहन प्रताप और भवानी के साथ मा भारती के लिए मेवाड के इस पावन धरा के लिए जो है सहीद हो जाते हैं देश के लिए हमारे मेवाड के लिए जो है इन्होंने अपने प्राण त्याग दिये थे इस परकार से सहीद हो गए थे और अपन बात करें बई तो और कौन थे तो और जो है न और थे आपके जा किया था तो प्रताप जत्र बितालाप के जंद ना वह खेलाओ कर सो उपके हैं सित्य श्जरिइंद मेड़न होगे सितिक प्रताप आज सकता थी को तो युदि के मैधान में नहीं रह सकते कहते हैं कि ये सादरी का को कैता है ठीट पीचेछ करो, मेरे वाले कपड़े आप परेंड़, आप वाले कपड़े और मुझे को पता है आप गो में हो थिकना इस प्रकार से उन्होंने छत्रदारन किया और अपन बात करें तो बामासा और उसका भाहितारा चंद तो बामासा और और इनका भाहितारा चंद यह भी मारना प्रताप की तरब से थे बामासा जो एना इन्होंने चूलिया नामक स्थान पर जो एना मारना प्रताप की आर्थिक सहाइता की थी तो आर्थिक सहाइता कि अंदर इनोंने 20,000 रुपे और इनोंने स्वर्ण असरफिया दी थी तो बहुत बड़ी आर्थिक सहाइटा की थी इसलिए इनको भी मेवाड का उद्धारक कहा जाता है दो लोगों को मेवाड का उद्धारक कहा जाता है एक तो अमीर को कहा जाता है जो अपन देख चुके ह भामा सा को कहा जाता है ठीक है भैई तो यह ध्यान रखना और इधर से लोग का जले को बह? जाल watt अज्जा तो संगा के समय और जाला मान या बीदा मानना प्रताप के समय जो हैं इसे डीपी चेंज करते हैं और युद का नत्रत्व करते ठीक है तो अब अपन बात करेंगे आपके तो अभी अल्दीगाठी का युद्ध ववा भेंकर और कहते हैं कि अकबर ने इस जाला अज मुगल सेनिकों ने इस प्रकार की गटना को देखा हर मुगल सेनिक यहां से बाग खड़े वे यार ऐसे भी कोई मारता है क्या बड़े बहंकर तरीके से जो है उनको मार दिया यहां पर ठीक है नहीं अब उनको मार दिया और सेनिक यहां से भाग जाते हैं जब सेनिक यहां से भाग करके बादसा भाग की तरब चले जाते हैं तो फिर विस्विसन युद्ध होता है अकबर का जो मुख्य सेनापती था मान मान सिंग मान सिंग और महाना परताप के बीच में जो है इस बार युद्ध होता है कहते हैं कि इस युद्ध के अंदर महाना परताप का जो घोड़ा था चेतक वह इस प्रकार से उच्छा ले मार रहा था कि वह अरी मस्तक पर पेर रख रहा था और उसने मान सिंग के मरदाना प्रताब का प्रहार थोड़ा चूक जाता है प्रताब का अचूक निसाना जो है सही नहीं लग पाता है और मान सिंग होदी में दुबग जाता है और जो मान सिंग का जो आपके क्या कहते हैं उसको जो महावत था उसको पार करते हुए होदी को पार करते हुए भाला इधर से उदर निकल गया अब आप सोचो महालणा प्रताप ने कितना भीषन प्रहार किया होगा आप समझ सकते हो ठीक है भई तो यह चीज जो है आपको ध्यान में रखनी है अब आपन तो यह जो आपका युद्ध हुआ था इस युद्ध के अंदर अपन बात करें तो इसको अन्य नाम और क्या क्या है तो इस युद्ध के अन्य नाम यदि आपसे कोई पूछे तो अल्दीगाटी युद्ध के अन्य नाम एक तो इसको क्या कहा जाता है तो इस अल्दीगाटी कहा जाता है गोगुंदा का युद्सुन, आपके बादसा बागउ सबसक्चा का युद नियुक क지만 बासा बाटकर के विशन को कहा जाता है तो क्iao इस को ठीज भी को जाता है तो इस उल्धी कर्ट activities एंद को जो है कहा जाता है तो इसको जो है आपके मेवार की थर्मोपोली कहा जाता है क्या कहा जाता है मेवार की थर्मोपोली कहा जाता है और इसको रखत तलाई का युद और हातियों का युद भी कहा जाता है क्या कहा जाता है रखत तलाई का युद और हातियों का युद भी कहा जाता है अब आपन बात करेंगे कि ये कहे कौन रहे हैं तो सबसे पहले तो आपन बात करेंगे खमनोर का युद जो है ना प्रसिद इतियासकार अबूल भजल ने इसको क्या का अल्दिगाटी के युद को क्या कहा गोगुंदा का युद कहा क्या कहा गोगुंदा का बादसा बाग का युद जो है ना आदरसी लाल स्री वास्ताओं ने कहा तो आपके जो एल स्री वास्ताओं ने जो है ना इसको क्या कहा था तो एल स्री वास्ताओं ने जो है इसको आपके बादसा बाग का युद कहा जिहाद जो है वह आसप खा या आसिप खाने इसको कहा था फिर अपन बात से आती थे यान तो मान सिग अब अपन बात करेंगे मारना परताब की तरब से एक तो था आपके लूणा ठीक है और दूसरा कौन था गजराज एक था आपके गजमुकता एक था आपके रणमदार एक था आपके मर्दाना मांसिंग सुयम बैठा था मरदाना के उपड़ केते हैं कि इस युद्घ के अंदर अकबर इस राम प्रसाद आती को पकड़के ले जाता है और अकबर इसका नाम अकबर ने अकबर ने पीर प्रसाद कर दिया इसका नाम रखकर क्या कर दिया बदल कर पीर परसाद कर दिया तो अकबर ने इसका नाम आपके क्या कर दिया था पीर परसाद कर दिया अकबर ने इसका नाम क्या कर दिया पीर परसाद कर दिया था लाग कोशिसों के बावजूद भी किते हैं कि इस स्वाभीमानी इस स्वामी स्वामी भक्त राम प्रसाद ने अकबर के वहां पर तरण जल जो है वो ग्रहन नहीं किया था ना तो गास खाई ना केले खाए ना गन्ने खाए ना पानी पिया क्यते हैं कि यह वहीं पर जो है अपने प्रान त्याग देता है इसी लिए अकबर को साइद ये बात उसी समय लोगों को वहां के सासक को हिंदुवा सुरज को नित्य सिरोमनी प्राते वंदनी हिंदुवा सुरज मेवाड के स्री मारना प्रताप को कैसे अपनी अधीनता स्विकार करवा सकता दन्य है यह मेवाड धरा दन्य है यहां के लोग दन्य है यहां के पसु जो इतने स्वामी भक्त हुए कजल दाधि जी थिएक लेगी आज है ना तो यह धियान रखना ना तो स्क्रिंसोट लेना हो तो लिलो भी इस्क्रिंसोट लेलो हां और भी में कुछ बता दूं आपको तो अल्दि गाटि युद के बाद जो ओनना एस था राज़दा नो किसे बनाया था झाल कि वेल्डन अन्नु चोदरी आवर गड़को जो है ना मारणा प्रताप ने एस थाई राजदानी बनाया था किसको बनाया था भलदी गाटी युद के बाद मारणा प्रताप ने आवर गड़को जो है ना अपनी एस थाई राजदानी बनाया था ठीक है भई तो यह चीज अक्पर उधयपूर का नाम क्या कर देता है तो बताओ नहीं कि और यहां का प्रसासक किसे नियूखत करता तो जो जगनात कच्वा जो था ना उस जगनात कच्वा को यहां का क्या नियुक्त कर देता है प्रसासक नियुक्त कर देता है ठीक है चलो बहुत बहुत आभार बहुत बहुत धन्यवाद पुनम सारंग देवोद जी अब अपन बात करें तो अब अपन देखें के भी के फिर क्या हुआ तो एक मुगल सेनापति था सहाबाज खा यह जो आपका सहाबाज खा जो है ना इसने कुंबलगड के उपर तीन बार आक्रमन किया तो तीन बार इसने आक्रमन किया था तो तीन बार इसने आक्रमन किया था तो तीन बार इसने आक्रमन किया था तो तीन बार इसने नतंथर और अठंन तर और झाइस सीा स स्केडिक isवेर का एतं ятंतर और उनिया शी तीन बार किया था थीक अने फिर अपन बाद करेंगे आपके तो दिवेर का युद्ध कब उवा था तो जो घुद्द जय नँ का युद्ध था आपके पंदरासो बर्यासी इस्वी में कब हुआ था दिवेर का युद्ध पंदरासो बर्यासी इस्वी के अंदर हुआ था यह हुआ था आपके मेवाड के महारना प्रताप और दूसरी तरफ था आपके अकबर देखो अकबर की तरफ से जो है ना सुल्तान खान जो है इ बुक्तियार था और प्रताप की तरफ से लड़ रहे थे इनके सुपुत्र अमर सिंग कहते हैं कि अमर सिंग ने एक ऐसा बाले का बिशन प्रहार किया कि इस सुल्टान खा को जो है गोड़े समित गाड़ दिया था ठीक है तो यह चीज भी ध्यान रखना है तो इसके अंदर यह जीद गया था कौन जीद गया तो यह जीद गया था और इसका अन्य नाम क्या है तो इस आपके दिवेर के जो अन्य नाम है ना वह आपके मेवाड का मेरा थन क्या है इसका अन्य नाम मेवाड का मेरा थन और मेवाड का मेरा थन इसको किस ने कहा तो जेम्स टोड ने कहा तो ये भी आप ध्यान रखोगे फिर इसके बाद अपना आगे बाद करेंगे तो देखो भई मारना प्रताफ के समय जो यह मारना प्रतापके शमय और क्या हुआ था तो मारना प्रताफ के समय ध्यान से ce किस देते हैं जए चावनड को अपनाण याप से क्या बनादेते हैं घर अगर कि कमНबल में वाड की संकट कालीन राजदानी और आप योब गई हमारे हमारे महारना प्रताब की संकट काली राजदानी कौन sık तो क्या बताओगे तो माराना प्रताप की संकट कालीन राजदानी है ना वो ध्यान रखना भई माराना प्रताप की संकट कालीन राजदानी जो है वो कौन सी थी आपके चावण दोनों अलग लगे मेवार की संकट कालीन कुम्बल कट माराना प्रताप की संकट कालीन चावण चावन्ड जो है ना 28 वर्स मेवार की राजदानी रहा थि को राजदानी बनाया 1585 मं तुह चोर्बेंगे महार अमर सिंग की رाजदानी रहा तीयोख यह चीज आपको ध्यान में रखना फिर इसके बाद अपन बात करेंगे तो मारणा प्रताप के दर्बारी विद्वान या मारणा प्रताप की उपादियां एक बार देखे अपना तो मारणा प्रताप को क्या बोलते हैं तो मारणा प्रताप को एक तो बोलते हैं राज महलों क क्रांति का जनक जो है ना वह मारना प्रताप को कहा जाता है और अपन बात करें तो मारना प्रताप को और क्या कहा जाता है तो इनको हिंदुवा सुरज और आपके मेवाड केसरी कहा जाता है क्या कहा जाता है मेवाड केसरी कहा जाता है और इनको क्या कहा जाता है तो इनका ज चक्रपानी मिस्र जो था ना की पुस्तके कौन कोन सी फिर उन्हों ने लेकती आपके राजया भी सेख पदति और नहों कों सी लेकती और मुहृत Market Mai मुहुर्त माला लिखी थी एक इन्होंने लिखी थी आपके विस्व वल्लब जो उद्यान विज्ञान के बारे में होल्टी कल्चर के बारे में जानकारी देती है और इन्होंने कौन सी बुख लिखी थी वियवहार आदर्स कौन सी लिखी थी भई वियवहार आदर्स नाम की जो है न इन्होंने आपके किताब लिखी थी फिर अपन बात करेंगे तो मारणा परताप जो है न मारणा परताप की जो आपके मृत्य हुई थी वो कहां पर हुई थी फिर अपन बात करेंगे मारना प्रताप जो है ना इनकी छत्री कहां पर है और ये जो आपके मारना प्रताप है इनका स्मारक कहां पर है तीगन है अब सबसे पहले तो अपन बात करेंगे तो मारना प्रताप की जो मृत्य हुई थी ना ये मृत्य हुई उन्नीस जनवरी को कब उई थी तो 19 जनवरी 1500 सत्याण में इस्वी को और यह उई थी आपके चावंड के अंदर काँ पर उई थी तो चावंड के अंदर जो है ना इनकी मृत्ति हुई थी फिर अपन बात करेंगे इनकी छत्री जो है न वह आपके है बाडोली या बाडोली है ने तो यह आपके जो बाडोली के अंदर जो है ना इनकी छत्री है और यह जो छत्री जो है ना केजड़ बांध के पास है किसके पास है तो केजड़ बांध पर है और यह जो आपकी छत्री है ना यह कितने कि लिए कि जो है आपके मोति मगरी नमकेस्थान पर उनका इनका समारक जो है वो विक्सित खिया गया ठीक है बिल्किल LSA वाला सायर बिल्कुल गुटीवनिंग तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है तो यह यह महारणा प्रताब के बारे में आपको मेन मेन काम काम की बाते जो हैं वो ध्यान रखनी है चला आगे लो भई अब आपा बात के रहां महारणा राज सिंग देखो भई माना राज सिंग के जो पिता थे जगस सिंग प्रतम इन्होंने सर्व प्रतम मुगल मेवार संदी का उलंगन किया था जगस सिंग प्रतम ने उलंगन किया और उस काम को इन्होंने भी जारी रखा और इन्होंने भी चितोड के लिए की मरमत करवाई थी तो इन्होंने भी अप वो आपके सादुल्ला खां को 30,000 सेनिक देखर के बेजा था अब आपन बात करेंगे तो देखो राज सिंग यह एक एसा सासक था जिसने टीकादोड प्रतियोगी था कि बहाने 1658 में खोब सारे मुगल क्षत्रों को जीत लिया था इन्हों ने ए प्रतेक्स रूप से मुगल बॉतरादिकार संगर्थ में औरंग्ढेव का पक्स लिया था इस औरंग जेब ने चयाल का मनसब्दार बनाया था इस राज सिंग को कितने तक कच दारम बनाया साजा ट्यूंगर पूर बासवाडा और गयासपूरा के परगने दिये थे डुंगरपूर बास्वाडा और जो गयासपुरा परगने जो एना तो ये ध्यान रखना भई डुंगरपूर बास्वाडा और जो आपके गयासपुरा के जो परगने एना ये किस ने दिये थे तो इस औरंग जेब ने दिये थे अब बही ध्यान से सुनने बही औरंग्जेब ने लगा दिया था जजिया कर कोन सा कर लगा दिया था औरंग ह्या गरांग्जेब ने जजिया कर राज सिंग ने क्या किया था तो 1689 इस्वी के अंदर 1689 इस्वी में पत्र लिखकर के जो है इस जजिया करका क्या कर दिया था तो पत्र लिखकर इस जजिया करका जो है इन्होंने विरोध किया था तो यह बात ध्यान रखोगे भई आप ठीक है ने तो पत्र लिखकर के जजि अगर बात करें यह आपकी रूपनगड़िया किशनगड़िकी राचकुमारी थी टी इसको लेकर के औरंग जेब और राज सिंग के बीच में जो है वह लड़ाई हुई थी देखो अब आपन बात करें तो लड़ाई क्यों हुई थी देखो आपके एक बार की बात एक महिला थी कोई बन जारा काश्ट की महिला थी और महिला जो है मतलब अपनी चीजे बेस्ति-बेस्ति जो है वह अपने राजस्थान के अंदर आती यह किसंगढ रूपन-गढ वालेक शत्र के अंदर तो जो राजकुमारी थी उस राजकुमारी का नाम था चारुमतिग वहां तक जाती है और उनको पास जाकर के उनको अच्छी-ची पेंटिंग्स बताती है उनको चीजरेसे दुकानदार बताते वेसे बता रही थी यह देखो यह सैंसाह हिंद मूगले आजम यह अकबर है यह लो शांदार ये लो उमायू ये लो कोई फोटु पसंद नहीं अपने को दुकांदार बताते वेसे बता रही थी कभी ये देखो ये सहंसा हिंद मुगले आजम ये अकबर है ये लो शांदार ये लो उमायू ये लो कोई फोटु पसंद नहीं आई कोई पेंटिंग पसंद नहीं आई तो फिर इनों ने कहा कभाई ये देखो अब जो है न आपको एंटिक पीस दिखाती हूं सबसे संदार वाली पेंटिंग दिखाती हूं आपको देखते ही पसंद आ जाएगी और आप कहोगे यार के ऐसा दुल्ला तो आप के होना चाहिए और ऐसा कहते हुए उसने पेंटिंग निकाली और कहा कि ये जो है न ये पेंटिंग जो है वो सहंसा हिंद मुगले आजम औरंग जेब की हैं और संसार में दुनिया में उन से ज़्यादा खुबसूरत और कोई भी नहीं है उस राजकुमारी ने उस औरंग जेब की फोटू को देखा औरंग जेब से वह नफरत करती थी और उसने अपना हाई हील सेंडल निकाला और कि वह राजकुमारी बहुत खुबसूरत है पर मैंने उसको कहा था कवही के राजकुमारी जी आप जो है और जेब से विवा कर लो आपके लाइक इस भारत में वही है लेकिन राजकुमारी बड़ी गमंडी थी पता नहीं आपको ऐसी भुंडी-भुंडी गालेया निकाली कि मा आपको कुछ बता नहीं सकती इसलिए प्लीज आप जो है उसको सुधारो उसके लखन बहुत ज़्यादा बिगड़ रहे है और जेब को गुस्सा आया कहा कि पता करो कोन है तो पता किया कर पता चला कि उसका ब्रो था है कि मान सिंग वहीं पर काम करता है तो राज अरण सिंक को पकड़ के लाया उनका मा कि मारे सिश्टर की साथि कृएwać कि अब हमाई अपना जीजू समझो तो अब जो है मान सिंग दुखी होकर के आता है और साधी की तयारियां प्रारंब करता है गरवादे बात कर रहे होते हैं तब उसी दोरान राजकुमारी वहाँ आती है और चारुमती कहती है कि आप किस से पूछ करके जो है मेरा विवा उसके साथ करवा रहे हो तो भाइना का कि तुने किस से फूँच करके उसके जर्बे मारे थे तुने भी तो बीना पूचे एक कूड दिया था अब क्या करें पर फिर का कि देखो तुम चिंता मत करों मैंने गलती किये तो मैं सुधार करूँगी और मैं किसी भी किमत पर मर जाऊंगी लेकिन जो है मैं मुगलों से मैं औरंग जैब से मैं विधर्मी से विवाद नहीं करूँगी कहते हैं कि राजकुमारी रात को सोती है लेकिन नींद किसको आती है राजकुमारी मन ही मन सोच रही थी को मैं किस सहायता मांगू कौन है इस भारत के अंदर राजस्थान के अंदर जो मेरी सहायता कर सके एक एक राजा को वो क्लिक कर रही थी सब उसके दिमाग में आ रहे थे एक एक करते करते उसके दिमाग में महराना राज सिंग के खयाल आया और उन्होंने एक दम से वो उठी और अपनी जो है मसाल जलाई मोरपंक उठाई और दिल की कलम से जो है वो प्यार के कागज पर लिखने लगी उन्होंने लिखा मेवाड के स्री हिंदुवा शूरज नित्य सिरोमनी प्यात्य वंदिनी है महरणा मेवाड महरणा राज सिंग के चरणों में किसनगर के राज़कुमारी चारुमती की साधर नमन शाधर प्रनाम स्विकार करे वो कहती है कि आप हिंदुवा सुरज हो आप हिंदु धर्म और संस्कृति के रक्षक हो औरंग जेब मेरे धर्म को नश्ट करना चाहता आप मेरे बच्पन के हीरो हो मैं आप से सुरू से ही मैं आप जो को बहुत पसंद करती आई हूँ लेगिन दुर्वाग्य है मेरा कि वो दुष्ट दुर्थ औरंग जेब की कुद्रिष्टी मेरे पर पड़ गई है इसलिए प्लीज आप जो है मेरी रक्षा कईजी मैं आपको बच्पन से अपना रोल मोडल मानती हूँ अपना हीरो मानती हूँ मैं आपसे प्रेम करती हूँ मैं आपसे विवा करना चाहती हूँ आप प्लीज आईए तारनहार बनिये और मेरे साथ जो है विवा रचाईए मेरे धर्म की रक्सा कीजिए मेरे कुल के गोरव की रक्सा कीजिए मेरे हिंदु धर्म को बचा लीजिया पिर अगले पिर अगर आप में लिखती है यदि फिर भी आप मेरी रक्सा नहीं करते हो, मुझे नहीं बचाते हो ध्यान रखना मेवाड़ की महरानी का अप्मान होगा जैसे ही ने पर अपने रतन सिंग चुंडावत को भेजा औरंग जेब को रोकने के लिए ये जो रतन सिंग चुंडावत सलfunded का था रतन सिंग चुंडावत की अभी जो नई नई सद्धी हुई थी और इसकी जो राणी थी उसका नाम था आपके हाडी राणी इसकी जो राणी थी उसका नाम क्या था इसकी जो राणी थी उसका नाम था हाडी राणी जो हाडी राणी थी ना उस हाडी राणी का नाम था आपक प्रकार से बुला दो कि याद करो किस प्रकार से तुम्हारे गोर्वसाली वैभवसाली दो कि मान मरियादा के लिए तुम्हारे पूर्वजों ने जो हैं वह अपने जान की बाजी लगा दी थी और तुम एक पत्ने के लिए, मतलब त्यार के लिए, मेरे लिए, तुम सब को छोड रहे हो, अपने कर्टवये से विमुक और हो? रद हनु सिंग कहता है कि नहीं, तुम मेरे लिए सब को छोड छाड का आईये, मैं तुझे कैसे छोड सकता हूँ? तो हाडी राणी उसको जवरदस्ती बगाती है, काया कि चूडियां पहन लो, मुझे सरम आती है, आप नहीं जाओगे तो मैं जाओंगी फिर लड़ने, चुपचाप निकलो तो अपने कर्तव्य को पूरा करो, ऐसी विरांगनाय रादस्थान के अंदर होती है, रदन सिंग युद के मेंदान में तो जाता है लेगिन उसके दिमाग में, उसके दिल में केवल और केवल राणी ही चल रही थी, बार-बार अपने मेसेंजर को बेज बेज कर निसानियाð उमंगवा रहा था, केहते हैं कि फिर उस राणी ने सोचाह, अगर ऐसा ही चलता रहा तो मामला बिगड जाएगा इस बार जो निसानी मांगने आया तो रानी ने अपना सिर्काट करके बिद्वा दिया इसलिए कहा जाता है कि सतरी सेनानी चाही समर सलुंबर दीस चुडामन मेली सिया इन धन मेलियो सीस चुंडावत मांगी सेनानी सिर्काट देदी योग शत्रानी तो यह इस कविता के लेखक थे आपके मेगराज मुकुल हमारे जितने भी कवी समयलन होते हैं उनकवी समयलनों में सबसे अधिक बोली जाने वाली कविता कोई है तो वो है आपकी सेनानी ठीक है बई चला आगे और अपन बात करेंगे आपके रासेंग के बारे में इन्होंने आपके कुछ जो हैना मंदीर बनवाये थे इन्होंने ओरंग जैब मूर्तियों की रक्साियर मंदीर कौन-कौन से बनाए थे उद्यपूर के अंदर अंबा-माता का मनदीर बना दीया था तीगन अंबा माता का मंदीर बनाया इन्होंने और इन्होंने क्या कर दिया था तो अंबा माता के मंदीर के अलावा अपन बात करें तो इन्होंने जो है ना आपके द्वारीका दीस का मंदीर बनाया कांकरोली के अंदर यह जो द्वारीका दीस मंदीर जो है यह कहां पर है आ करवाया था और अपन बात करेंगे तो नाद्वारा के अंदर स्रीनाज जी का मंदिर बनाया था और स्रीनाज जी का मंदिर इसने बनाया नाद्वारा जिसको प्राचिन नाम क्या है इसका प्राचिन नाम कभी सिहाड हुआ करता था क्या हुआ करता था सिहाग स्वडा सो बैतर इस्वी के अंदर मत्रा से जो है न ये मूर्तियां जो है न वो आपके गोविंदास और दामोदर्दास लेकर के आये थे तो मूर्तियां कौन लेकर के आये थे एक तो लेकर के आये आपके गोविंदास और इनका सयोगी था दामोदर्दास तो गोविन दास और दामोदर्दास गोसाई जो थे ना ये मतुरा से जो है ना ये ले करके आये थे ठीक है ने तो ये जो है आपके मूर्तिया मतुरा से ले करके आये थे वर वल्लब संप्रदाई का मुख्य मंदिर है कौन सा है बैइ वलनव संप्रदायी का जो है मुख्य मंदिर है ये भी आपको ध्यान में रखना है फिर अपन बात करेंगे इन्होंने आपके कुछ आपके जील नहीं भी बनाई थी जीलों के अंदर अपन बात करेंगे जील कोनसी बनाई थी तो जील बनाई इन्होंने आपके रासमन जील कौन सी जील बनाई भई तो रासमन जील इन्होंने बनाई थी। जगनात राई प्रसस्ति इन तीनों के अंदर हल्दी गाटी युद में मालना प्रताप की जीद बताई गई किसकी जीद बताई गई मालना प्रताप की जीद बताई गई ठीक है तो राजप्रसस्ति और किसने लिखी थी तो रन्चोड बट तेलंग ने लिखी थी किसने कि यहां उतरते थे उतरते थे पाकिस्तान वर्तमान पाकिस्तान से भांगलादेश जाते तो रास्ते में यहां पर फ्यूल जो है वह भरा जाता था कहां इस जील के अंदर अकाल हथकार्य के तहट इस जील का निर्मान हुआ था अपन बात करें एक त्री मुखी बावडी या फिर जया बावडी है त्री मुखी बावडी या फिर जया बावडी है तो इस त्री मुखी बावडी या जया बावडी का निर्मान देबारी के अंदर जो एना रासिंग की रान निर्मान करवाया था और अपन बात करें तो और जो है ना और आपके बड़ी तालाव या जना सागर है ने तो जना सागर का निर्मान जो है ना वो किसने करवाया था तो इसे जना सागर का निर्मान जो है ना राज सिंग की मता जना देने करवाया था किसने करवाया था तो जो राज सिंग की जो माता थी जिनका नाम था आपके जना दे राठोड तो जना दे राठोड ने इसका निर्मान करवाया था तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है ठीक है नहीं अब अपन बात करेंगे तो अच्छा वह संदी जो ना पांच फरवरी 1615 है कुछ लेट और जहांगीर के बीच में संदी हुई थी और जहांगीर की तरब से जो प्रतिनीदी आया था वो आपके खुर्रम आया था ठीक है नहीं तो यह जो है ना आपको ध्यान रखना है अब अपन बात कर ले इस राज सिंग के दरबारी विद्वान ठीक है नहीं तो राज सिंग एक अपन बात करेंगे जिसे आपके सदासिव एक अपन बात करेंगे कवी मान या कवी मान सिंग एक देखेंगे अपन गिर्धर आश्या एक बार जो है ना इनके अपन नाम देखेंगे तो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे किसोरदास ने लिखी राज प्रकास और इस किताब में बताया गया कि अलदीगाटि के युद में मारना प्रताब जीत गये और इस राज प्रकास से जो है अल्दिगाटि यूदि के बारे में जानकारी मिल जाती है सदा सिव ने लिखी आपके राज रतनाकर कौन सी लिखी थी भई राज रतनाकर लिखी थी और कवी मान ने लिखी राज विलास इस राज विलास से उदेपुर सहर की स्थापना के बा लंगन ने एक किताब लिखी थी अमर काविय वंसावली तो इन्हों ने एक तो लिखी आपके पुस्तक ठीक है और एक लिखी इन्हों ने आपके प्रसस्ती ठीक है ने तो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे आपके पुस्तक के बारे में तो पुस्तक इन्हों ने कौन सी लि तो यह तो अपन देखी चुके हैं राज व्रसस्ति किसका लेखा के यह तो राज व्रसस्ति का लेखा के ठीक है अब आपन लाश्ट बात करें तो राज सिंग की उपादियां तो राज सिंग को क्या क्या उपादियां दी जाती है क्या क्या कहा जाता है तो राज सिंग की और एक आपके हाइड्रोलिक रूलर इनको कहा जाता है ठीक है भई तो एक बार जो है ना यह देख लो भई राज सिंग की रानी थी ना त्री मुखि बाव डी आप ऊच्रे वोन क कर्या में की बताया है बहुत भी राम रस देख बात बिंद व्यवधि एसी ना वता हैस्ट्ध ले लो स्क्रीन सोट लेना होतो हाँ जी आर बी एरसी ओनलाइन क्लास एज 45 मैठ स्टेडी क्या बड़ा नाम है यार प्रणाम बिल्कुल राम राम स्वागत है आपका राज सिंग की मां का नाम जना देरा ठोड था रानी राम रस्दे थी और मदर जोए वो जना देरा ठोड ठीक है ना चलो बैए आं क्रिश्ना कमर क्रिश्ना कमर विवाद क्या था बढ़ाओ देखे बढ़ाओ देखे बढ़ाओ राजस्तान की तीन बड़ी रियास्ते हैं एक तो अपन बात करेंगे आपके महारवाड रियास्त एक आपके महारवाड के एक राजा हुआ करते थे और महारवाड के जो राजा थे उनका नाम था महराजा बीम सिंग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग सवाई जगत सिंग सेकंड उसका नाम था तो सवाई जगत सिंग सेकंड जो है ना इसका नाम था आपके जेपुर के राजा का मेवाड के मानना भीम सिंग जी के एक पुत्री थी और उसका नाम था आपके एक कृष्णा कुमारी और कृष्णा कुमारी जो है ना इनकी सगाई हो जाती है और कृष्णा कुमारी की जो है वो आपके प्रथम सगाई जो है वो किसके साथ हो जाती है मारवाड के भीम सिंग क के साथ लेकिन ही साधी से पहले इनकी मरत्य हो जाती है और इधर महरवाड का राजा बना जाता है तो मसे ना वह मान सिंग जो है वह भीम सिंगं ना वुह कहां कर दी तो इसकी दूसरी सगाई एना वह जेपुर कर दी इधर अब यह लड़ पड़ता है मानसिंग कहता है बह्म सिंग आह गया overlap के सींगरेसों के साथ सब्सक्षास को इसके साथ जोदब कर सिंगसन के साथ दो ना योड़ कर आजाएं से खाली थोड़ना ये दो गलत है थे तौन्हों के बीच में युध्वा और युध्यकॉम सा χुष टूसवे था तो दोनों के बीच में था अपके गिंगोली का युद्वर प्रबसर के पास एक जगे प्रतिए आपके गिंगोली तो ये आपका गिंगोली का युद हुआ था against seven 107 इस्वी के अंदर जो है ये गिंगोली का युद्फ हुआ था और यी जो युद्द हुआ था ना यूद्ध हुआ था और इस यूद्ध के अंदर जुए न हितं संग जीज जिए गया था तो जगश जीद गया था जगश जो है वह आपके जीद गया था जगस गया और फिर मान सिंग जो है ना बदला लेने के लिए बड़ी तयारी करता है भयंकर तयारी अंतलती है और ऐसा लगता है कि पूरा का पूरा राजस्थान बारूद के धेर पर बेठा हुआ था यह बारूद का धेर जो है जैसे चिंगारी लगेगी और फटेगा और पूरा राजस्थान स्वाहा हो जाएगा तबा हो जाएगा नेस्तरा बूद हो जाएगा खतम हो जाएगा सब डरे हुए थे इस युद्र को रोकने के लिए इस संकट को टालने के लिए अमेर का पिंडारी आता है अमिर कापिंडारी के दबाव की वज़े से जो है 21 जुलाई 1810 इस्वी को कृष्णा कमर को जहर दे दिया जाता है और ये जो है ना 21 जुलाई 1810 इस्वी को जो है ना जहर पिकर के इन्होंने आत्म हस्तिया की थी तो जहर जो है ना जहर इनको दे दिआ गया क्या दे दिया गया जहर दे दिया गया तो यह बात अब करेंद कछित आपने अपने पिता को कभी दुखी नहीं देख सकती है तेरा जनवरी 1818 को भीम सिंग ने अंग्रेजों के साथ साइक संदी की थी बिल्कुल वैल्ड बहुत अच्छा तो यह ध्यान रखना भई लो भई मेवाड के मेन मेन राजा अपन ने देख लिए अब अपन जो ना अब अपन लेंगे आपके 1867 की क्रांती अगला जो अपन ट निक्छाउनियों की संख्या कितनी थी तो अपन बात करेंगे 6 कितने थे भई से निक्छाउनिया 6 से निक्छाउनिया थी ठीक है अब यह जो 6 से निक्छाउनिया थी इनको याद कैसे रखेंगे तो एनानी ब्याव देख कैसे याद रखेंगे अपन एनानी ब्याव देख अब अपन बात करेंगे कैसे है भई कैसे इनको एनानी ब्याव देखके रूप में अपन याद रख रहे हैं तो ध्यान से सुनना भई देखो भई ऐसे तो अपन बात करेंगे एरिनपुरा सेनिक चावनी कौनसी सेनिक चावनी एरिनपुरा जो है ना एरिनपुरा सेनिक सब्सक्राइबकाइब पिर अपन बात करें तो। ना। ना से अपन बात करेंगे आपके नसीराढ़ यह तो आपके अजमेर के अंदर आती है, राजस्थान ही नहीं अभी तो देज कि सबसे 1180 सबसे नशिराबाद चावनी एग अंग्रेजJust adikari वह रहrel है और जिसका नाम था डेवीड-ॉक्टरलोनी तो यह आपका डेवीड उक्टरलोनी जो था दना एक बार इस में मर्राठों से किसकी रक्षा किति दिंली की तो मुगल तो करते हैं ऑपने आपको नसीर कहता था तो नसीर ने उस से विरां इस फां को आबाद किया था इस लिए उसका नाम क्या भगया नसीराबाद क्या हो गया नसीराबाद ठीक है फिर अपन बात करेंगे नी से आपके निम्मच और यह निम्मच जो है ना वर्तमान में आपके कहां पर है तो वर्तमान में आपके MP में है और ब्याव से है आपके ब्यावर क्या है ब्याव से ब्यावर देखो ब्यावर का संस्तापक को ने बई तो जो ब्यावर जो है ना इसे ब्यावर का संस्तापक है आपके दिक्षं कौन है भै डिक्षंच दिक्षं दिक्षं की स्थापना की थी दिक्षं ने ओर डिक्षं जो एना एक स्थावनी स्थापित करता है मेर यहां पर बड़ा उत्पात मचा रहे थे तो मेरों से जन्साधारण को बचाने के लिए उनकी सिक्रिटी के लिए एक चावनी इस्तापित की और चावनी के बाहर लिखा और यहां आप जानते हो अपन राजस्तान वाले लोग अपनी अंग्रेजी कितनी भहंकर होती है तो हमने इस बीवेर को जो है ना क्या कर दिया दीरे ब्यावर ठीक है ऐसे ब्यावर हो गया फिर इसके बाद अपन बात करें आपके देश से आपके देवली यह आपके टॉंक जिल्ल्च के अंदर आती है और खेस्से आपके खेर्वड़ा जो कि आपके उद्पुर्चिल्ले के अंदर आता है यह त्छे सेनिक झावनिया थी इन 6D when i on a जो एना क्रांती नहीं हुई थी तो दो जो सेनिक चावनिया थी एक तो अपन बात करेंगे ब्यावर और दूसरी अपन बात करेंगे खेरवाडा तो यह जो ब्यावर और खेरवाडा जो सेनिक चावनिया जो थी ना इन दोनों सेनिक चावनियों में क्रांती नहीं हुई थी चलें आगे बढ़ें चलो भैइ अच्छा बॉफरिंग हो रही है क्या अब आपन बात करेंके तो फिर अपन बात करेंगे विविन र्यास्तों के पॉलिटिकल एजैंट esos तो थें कुछ मेन मेन री के बारे में अपन बात कर लेते हैं जैसे अपन एक तो करेंगे उदेपूर उदेपूर जिसको क्या बोलते हैं अपन मेवाड बोल सकते हैं अपन फिर बात करेंगे भई उदेपूर के अलावा यदि बात करें अपन तो एक आपके है जोदपूर जिसको क्या बोल सकते हैं और बात करेंगे आपके जैसे कोटा हो जाएगी फिर अपन बात करेंगे तो जैसे आपके सीरोई हो जाएगी और अपन देखेंगे भई तो सीरोई के अलावा आपन बात करेंगे जैसे भरतपूर हो जाएगी और यह आपके जेपूर तो यह जो कुछ मुक्य मुक्य रियास् और जीलों के अंदर जैंने जो वर लेते मतलब हैं पडते नहाते हैं तो जीलों की नगरी के नंदर पानी खूब यहां आध जाओं उद्वूर जाओं पूर पिर अपन बात करें जोदपूर जोदपूर के अंदर जोए ना बेशन से निर्मिर्ची जे बड़ी फेमस है चाहे वो नमकीन हो चाहे मिर्ची बड़ा हो तो सुर्या नमकीन जोए जोदपूर के अंदर उसके भी मिर्ची बड़े बड़े फेमस है तो बेशन मेशन कहां पर पूरा नाम इसे सी एल सावर सने से याद रखने की आउशकता बिलकुल नहीं है फिर अपन बात करेंगे सिरोई सिरोई के अंदर जो है ना वह आपके माउंट अबू है और माउंट अबू दूर दूर से लोग घुमने आएंगे अकेला तो नहीं आएगा बहुत सारे 257 दोस दोस्त आएंगे माउंट अबू घुमेंगे रात यहीं रहेंगे रात रहेंगे चुटे कमरे में प थो दोलपूर की तरफ यसे ही बोलते हैं कि तेरे ऑं सोब बहूरा यह जो न वह प्लिटिकल एजंट कौन था आपके विलियम इडन कौण जाओंगे तो सावर लोगे तो सौवर सापके पॉच्छा जाता है तो यह याद रखना बरी चला आगे लोगो है अब आपन बात करेंगे आपके तो करांती के समय रियास्तों के राजाओं के नाम अपने को याद रखना यह बड़ा भयंकर प्रश्म हैं तो यह क्ज़र को आता रहता है फिर बात करेंगे और आप देखेंगे जैसे आपके जेपूर रियासत है फिर अपन बात करेंगे यानि की मेबार रियासत पिर देखेंगे अपन जोद बेखिए नाम के शेकर उंका नाम था आपके राम सींग कौन थे नाम क्या था उनका नाम था आपके रांसिंग सेकंड क्या नाम था नामасть ठूपर हो रही है क्या एक बार उनको वोल देना से कि राम सेहेठी गोई वैगा बूंदी जेपुर कोल यह तीन रियास्तें अलग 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 मतलब जो राज्जा ना वो आदमät अलग लगे लेकिन संयोग वस नाम एक है ठीक है ने फिर अपन बात करें बासवडा बासवडा और सापुरा यहां दोनों अलग-लग रियास्ते हैं और राजा भी अलग-लग है लेकिन संयोग वस इनके भी नाम सेम है लक्षमन सिंग तो लक्षमन बासा ऐसे बता देना क्या है भई तो उदेपूर के थे आपके महराना स्वरूप सिंग और जोधपूर के कौन थे तो जोधपूर के थे आपके महराजा तक्त सिंग जोधपूर के कौन थे बई तो जोधपूर के थे आपके महराजा तक्त सिंग तो यह चीज आपको ध्यान में रखना एक जाम के अंदर जो सी रियास्ते हैं भई तो और अपन रियास्तों के बारे में यदि अपन बात करें ना तो अपन देखेंगे भई का जैसे अपन बात करेंगे भई कभी का विकानेर रियास्त है अपने ठीक है ने विकानेर रियास्त है फिर अपन बात करेंगे आपके विकानेर के बाद तो बएए बंपन बात किरेंगे जैसे आपके करोलि रियास्ते विकानेर उंप में भरतपूर आपके तो ब्रतफु 시 mutual के बाद जैसे अपन बात करें आपके टॉ моей शशाथ कोई से बिखतेольно है बिखानेयर के अंदर कों थे तो महराजा सर्दारjaब थे दोलपूर के अंदर कौन थे तो महराजा बगवंत सिंग थे दोलपूर में कौन थे महराजा बगवंत सिंग थे करोली के अंदर थे महराजा मदनपाल कौन थे महराजा मदनपाल बरतपूर के अंदर कौन थे तो बरतपूर के अंदर जो है ना महराजा जस्वंत सिंग थे तो और अपन देख लेते हैं भई तो और अपन बात करेंगे तो जैसे आपके जो सीरोई रियासत है ना वहाँ के राजा कौन थे भई ठीकन है तो सीरोई के राजा कौन थे और अपन बात करते हैं आपके तो आपके जो है ना जालावाड के राजा कौन थे भई तो शिरोई के कौन थे जलावाड के कौन थे तो शिरोई के राजा के बारे में अपन बात करें ना तो शिरोई के राजा थे आपके सिव सिंग कौन थे भई सिव सिंग जलावाड के जो राजा थे उनका नाम था आपके राज राना प्रत्वी सिंग क्या नाम था राज राना प्रत्वी सिंग ठीक है यह मेन मेन जो है ना एक आपके यह विकानेर इंपोर्टेंट है यह आपका दोलपूर इंपोर्टेंट है करोली इंपोर्टेंट है ठीक है और यह आपका डुंगरपूर इंपोर्टेंट है और यह एक टोंक याद रख लेना ठीक है नहीं तो यह यह स्क्रिन्सोट लेना चाहूं न तो एक बार इसका वाला आप अराम से ले लो भी स्क्रिन्सोट ले लिया क्या अरे भाई हो गया स्क्रिन्सोट चला आगे लो भाई अब आपा अग्या चला लो भाई अब है अपन एक एक छावनियों को पढ़ेंगे तो नसीराबाद छावनिया ने अब नसीराबाद चला पढ़ेंगे ये बहुती सकती साली चला ने थी अंग्रेजों की एक बहुती ससक्त और पावरफुल जो आप अपने चाहँनी के अंदर सब्सक्राइब की तोको इनके इस दो राण जो एना कितने अंग्रेज अगरेज का प्रदेगात से मृत्यू जए वह आपके कितने अंग्रेज दिकारीओं की उए थी और फिर अपन बात करेंगे भई कभई के इस दोरां जए ना गायल कितने अंग्रेज दिकारी हुए थे यह कुछ दो तीन मेजर मेजर बाते जो है इस नसीराबाद च्छावनी की अपने को देखनी है तो इनमें से क्रांती के प्रार्म की बात कि तो यह उई थी आपके 28 मैं 1857 को प्रांती का प्रारम को उई थी और यह क्रांती किसके द्वारा प्रारम की गई थी तो पंद्रवी बंगाल नेटिव infring Gunda उयुक्रान बोलि ना यह क्रांती की गई थी और राजस्थान में सबसे पहले क्रांती कहां पर हुई थी तो राजस्थान में सबसे पहले जो आपके क्रांती हुई थी ना तो वो आपके स्थान कौन सा है तो राजस्थान में सबसे पहले क्रांती हुई नसीराबाद में कहां से हुई थी आपके क्रांती नसीराबाद के बिल्कुल वेल्डन शेखावाटी ब्रिगेड के अंदर डूंग जी रिसालदार थे अब अपन बात करें अठाइस मैं एडराथ सप्ताउन को पंदरवी बंगाल नेटिव इनफेंट्री ने की राजस्तान में सबसे पहले करांती कहा हुई थी नसीराबाद में नेतर तो किस बटारं सिंहें नमगें सेनिक ने कि था किस ने किया था अब अपने बात करेंगे तो यहां पर जो है हमारे करांतिकारियों ने की थी तो एक तो था आपके השब्सिट कौनसा वाड़ा वड़ था और ये तापके नियू बरी कौनसा वाला बरी नियू बरी इन दोनों से बापना डरप गया डरप गया और पेनी को पेन हुआ और अटेक आ करके मर गया था हम बात करें तो दो जो है ना दो अंग्रेज अधिकारी जो है ना दो अंग्रेज अधिकारी क्या हो गए थे तो दो अंग्रेज अधिकारी इसके अंदर जो है आपके गायल हो गए थे तो अब exam oriented बात एक तो पहली वाली लाइन याद रखना है दूसरी वाली और तीसरी वाली तो यह जो आपके जो तीन जो शुरुवात वाली जो लाइन है ना यह exam oriented है यहां से प्रस्ण पूछा जाएगा ठीक है और फिर इसके बाद जो नसीराबाद के जो सेनिक है ना यह किदर निकल जाते हैं दिल्ली की तरफ जितने भी सेनिक है सारे के सारे सेनिक जो है वो दिल्ली की तरफ निकल रहे हैं ठीक है ने तो यह बात जो है आपको ध्यान में रखना है चला लो भई बढ़ा आगे आप अब लो ले लिया ना स्क्रिन सोट तो अब आपन बात करेंगे नि अपन बात करेंगे तो यहां पर जो है ना एक अंग्रेज अधिकारी था यहां पर कौन था एक अंग्रेज अधिकारी था और यहां पर जो एक अंग्रेज अधिकारी था ना उस अंग्रेज अधिकारी का क्या नाम था तो द्यान से सुनना भई उस अंग्रेज अधिकारी का नाम था आपके करनल एबोट क्या नाम था उसका करनल एबोट यह जो करनल एबोट नाम का जो अंग्रेज अधिकारी था ना यह अंग्रेज अधिकारी जो सभी सेनिक थे उनको अपने पक्स में रखने के लिए अंग्रेजों के प्रतिवफादारी जो है बनाए रखने के लि भी अपन बात कर लेते हैं, तो उस मुस्लिम सेनिक का नाम क्या था, तो द्यान से सुनना भई, उस मुस्लिम सेनिक का जो नाम था ना, वो क्या था, तो मुहमद अली बेग जो है ना, वो उसका नाम था, अब देखो भई, ये करनल एबोर्ड जो है ना, ये जो है सेनिकों को गीता और कुरान की कसम दे रहा था तो गीता और कुरान की कसम दे रहा था और इधर अपन बात करें तो मौमद अली बेग ने इसने वफादारी की प्रतिग्या लेने से अंग्रेजों के प्रति वफादारी की प्रतिग्या थी ना तो वफादारी की प्रतिग्या लेने से क्य वह यह क्या बात हुई हम वेसे ही कह रहें और हमारी जुबान की हमारे लिए सबसब महत्वपूर्ण वेल्यू है हमने के दिया मतलब कह दिया हम आपके साथ हमेशा हैं लेकिन इसने कहा कर नहीं मैं कैसे विश्वास कर लूं करनल अबोट ने कहा कर कुरान की कसम खा जा अल्ल से इमानदारी की बात कर रहे हो आप वही हो ना जिन्होंने कहा था कि हम अवद का विलेई जो हैं अंग्रेजी सामराज्य में नहीं करेंगे लेकिन फिर भी तुम जो हैं दूल खा गए वो भी दोबे बरबर के खाई है दूल और तुमने जो हैं सब का विले कर लिया किया क लुड़ किया तुमने दो कैसे अवद का विले जब तुम अपनी बात पर तुम अपनी जुबान पर कायम नहीं रह सकते हो तो फिर हम क्यूं रहे तो फिर उसको तो दो तारिक को तो कैसे लोड केनिंग था ठीक है रिया प्रजापजी बिल्कुल वेल्ड़न बहुत बढ़िया आपने बताया है किसी को ऐसी लोग थी अच्छा रीट का पीड़ी ते ब्यरती भी बता चुके हैं वेल्ड़न भई शांदार हएमister फिक मित तो यह चीज जो है आपको ध्यान रखना है तुब फ अब देखो मोमद अलीथ जो न इन्मोंने क्या किया मोमद ऑली वफ़ादारी के प्रति प्रतिया लेने से क्या कर दिया इनकार कर दिया था ठीक है अब अपन बात करेंगे भई तो अब सबसे पहले तो अपन बात करेंगे को हुआ था 3-18-57 को जो ईना रात को 11 बजे इस निमत चांवनी के अंदर कांती होती है निमत चांवनी को धुआ धुआ कर दिया जाता है। दुआ कर दिया जाता है तो यह चीज ध्यान में रखना नहीं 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 यहां पर आपके कांती और फिर निम्मत चावनी को जला दिया गया था दुआ कितने अग्रेज भागे तो सुना गया से यहां से हैं यहां के तो सब्सक्राइब में जाना के लिदिया डूंगवा किसान ना에 किसान इनको क्या देता है सरण देता है रुगा राम इनको क्या देता है सरण देता है तो रुगा राम ने जो है ना रुगा राम ने इनको क्या दी थी सरण दी थी अब यहां पर थे फिर इनको यहां से जो है ना सावर्स जो है इनको यहां से मेवाड लेकर जाता है तो साव जग मंदिर महलों में रखा जाता है काहां पर रखा जाता है जग मंदिर महलों के अंदर जो एना गोकुल चंद महता की देख रेक में जो एना इनको रखा जाता है तो जग मंदिर महलों में जो फिर यहां जो निम्मत के जौ आपके शावनी के चांवनी के ते निम्मत चांवनी के सेनिक निकलते हैं तो रास्ते के अंदर यह एक जगे पर जाते हैं और जिस जगे पर ये जाते हैं ना वो आपकी जगे कौन सी है तो वो जगे हैं आपके सापुरा वो जो आपकी जगे है ना वो जगे आपकी कौन सी है भई सापुरा अब ये कहां पर चले जाते हैं सापुरा चले जाते हैं और जो सापुरा के जो महारावल थे ना लक्षमन सिंग्, सापुरा के साथ कोन थे भई, लक्षमन सिंग्, लक्षमन सिंग् इनको क्या देते हैं, रसद सामगरी प्रदान करते हैं, कौन सी सामगरी प्रदान करते हैं, रसद सामगरी, फिर ये जो है ना, सापुरा से ये करांतिकारी कहां पर पहुंचते हैं, तो दे रखना है तो बहुत हो मैं कि निमत और देवली के विड्रों कर देंगरते हैं और फिर आपके निमत और के विड्रों के विद्रों थादा था उसके सरकारी खजान को मानेंको लूट लिया एक लाग चबईस जार नौ सो रुपई उसके उन्होंने निकाल ले थे और उन्होंने जो आगरा के अंदर जो केदी खाना था जो जेल थी उस जेल के अंदर जो केदी थे उनको भी छुड़ा दिया और फिर सारे करांतिकारी किदर चले गए थे दिल्ली चले गए थे ठीक है न तो एक जाम ओरियंटेट जो बाते है न एक तो आपके ये ये कंति काम प्रारंभ वी और 40 अंग्रेज काहां काहां भागे कहां काहां गए और लक्ष्मन सिंगी ने जो एसना रसत सामगरी दी ये वाली बात भी थीक है न तो ये वाली बाते आपको ध्यान में रखना है इंप्झेज बातता आपके यही है ठीक है छलेंगे अगले व उसके बाद बात करेंगे कभई के नेत्रत्व जो है ना रा और जोदफूरोग जो Hers से निक वह आपके के पूर्बिया सेनिक माउंट अभू कहां पर गए थे माउंट अभू के अंदर जो है ना 21 अगस्त 5857 को उन्हों ने क्या कर दी थी और किस ने किया था तो नेत्रत्व कर रहे थे एक तो आपके मोति खांब एक आपके सितल परसाद और एक थे आपके तिलक राम है ने तो मोती खाँ तिलक राम और सितल परसाद तो एक तो मोती खाँ थे एक आपके तिलक राम थे और और कौन थे आपके तो सितल परसाद थे ठीकर ने तो यह क्या कर रहे थे भई यह मोती खाँ तिलक राम और सितल प गाउं पड़ता है और उस गाउं नाम के में ऊस्थान का यहां पर यहां पर यह आपके खुसाल सिंग्चाप Taoổ आने विडिव अवाख जो करते हैं और कुसाल सिंग चापावज जो है इनका नेत्रत्व स्विकार करते हैं कहां पर खेरवा के अंदर ठीक है तो यह तीन बाते जो है ना इस एरिनकुरा की आपको याद रखनी है तीनों की तीनों इंपोर्टेंट है अब अपन बात करेंगे तो आववा में विद्रो तो आववा के बारे में तो कहा जाता है कि भरो से कुसाल सक्ति विडण संभियो सगला सात रे आजाद हिंद करवा उमंग निडर आववा नात रे ठीक है तो यह एल्लेसे वाला साहर यह कौन है तो यहां आप इस प्रकार से पुछे जा रहे हैं यह चीजें आ जाएगी थोड़ी तेर बात सबर करो अगर आप सांती रख सकते हो तो सारी चीजें आ जाएगी सारी चीजें पढ़ा दी जाएगी अभी मैं मतलब आववा पढ़ा रहा हूं आववा के अंदर जो कांती हुई थी व पिल्कुल भी ना करें अगर आपको ज्यादा आता है तो मस्ती के साथ आप वेसे ही पढ़ सकते हो आप पधार हो तो ऐसे दूसरों को भी डिश्टर्ब करते हो और मेरी भी नेदर पढ़ती है तो फिर मैं भी डिश्टर्ब होता हूं यह पढ़ाते पढ़ाते ही ठीग है अब अपन बात करेंगे तो अववा के अंदर विद्रो है तो भैं अब देखो भैं के अंदर गांती का केंद्र था ना Сुगाली माता मंदिर था और यहां पर आपके क해 प्लानिंग वह कि जाती थी और विठोड़ा का यह कब हुआ था तो यह वह था आपके 8 सितमबर अठरा सो सत्तावन को जो एना आपके भिठोड़ा का यूद्ध यूआ था और यह जो आपके भिठोडा का जो यूद्ध वहा था किस किस के भीच में हुआ था तो एक तो अपन बात करेंगál जीस आपके कुसल्रास सिंग्भी जो कि आपके जोदपूर गभी तरफ आंगरेंए अन्ग्रेज अदिकारी सब्सक्राइब हर ऌपन बात करें आपके तो आपके जोदपूर का किलेदार मारा गया था तो जोदपूर के किलेदार का नाम था आपके ओनार सिंग क्या नाम था तो जोदपुर के किलेदार का नाम था ओनार सिंग कभी कबार जो है ना इस ओनार सिंग का नाम जो है ना अनार सिंग भी आ जाता है क्या आ जाता है अनार सिंग भी आ जाता है ठीक है न तो तो जोदपुर के किलेदार जो है ना अनार सिंग पवार सहीच जो है ना कीथ इसके बाद क्या होता है तो अब क्या होता है तो आपन बात करेंगे भई अब कुछ समय बात जो है एक और भेंकर युद्ध होता है और वो होता है आपके चेलावास का युद्ध किस पर कौन सा युद्ध होता है चेलावास का युद्ध यह जो चेलावास भी पाली के अंदर जगें हैं और यह वाला युद्ध होता है आपके पहले वाले राजस्थान के अजेंट तो गवरनर जनरल जोर्ज पैट्रिक लोरेंस। कौन थे बहू है जोर्ग फेट्रिक लोरेंस। और इनके साथ में थे महड़के पूलटिकल एजेंट। यहां नाम था उसेयलिये कहा जाता है कि मेट मेशन को सिर काटन और इसका सिर काट करके जो है ना अवा के दरवाजी के बाहर जो एना लटका दिया जाता है निस इत्वल और इसके सिर्द काट करके जो है ना अावा के दरवाजे के बाहर जो है लटका दिया गया तो और इसकी जो कब्र अवा के पूझा करते हैं, आपके राइका रेबारी या देवासी समुदाई चे जो लोग होते हैं ना वो और अपन बात करें इस युद्ध का अन्य किया है तो यदी को पूछे कहacas को आपको काले गोरे का युद्ध कहा जाता थल गाभाना थीख impressed क्योंकि एक तरफ ये दोनों गोरे हैं जोर्थ पेट्रिक लोरेंस और मेक मेसन और एक तरफ कुसाल सिंग चापावत अर्थात इंडियन मतलब राजस्तानी और अपने को अंग्रेज जैसे अपन अंग्रेजों को गोरे बोलते हैं भूरे बोलते हैं फिरंगी बोलते हैं उसी चलो विचले आगे चलो तो अब अपन बात करेंगे आववा का युद है अब देखो भई तो आववा का युद जो है न यह आववा पाली के अंदर है अपन देख चुके हैं और आववा का युद कब होता है तो यह होता है आपके 20 जनवरी से 24 जनवरी 1858 तक होता है तो 20 जनवरी से लेकर 24 जनवरी 1858 तक जो है न वो आपके आव्वा का युद्ध होता है इस बार जो एना आव्वा के युद्ध के अंदर अपन Tonight करें तो हैं अपन्रWA WhatsApp और कुसाल सिंह चाप आवत कुसाल सिंग चापावत रेगुलर लड़ता है और 23 जनवरी को अवा की जिम्मेदारी किसको सौफ कर चला गया था तो अवा की जिम्मेदारी जो है आपने छोटे भाई परत्वी सिंग को सौफ कर चला गया था ठीक है न है keep on dancing stबeg में points… स्वाभ्वा की जिम्मेदारी, जो है, च्छोटे बाई प्रत्वी सिंग को स्वाप कर ठीक है तो उसका छोटा जो भ라고 था उसका नाम था प्रत्वी सिंग उस प्रत्वी सिंग को सोंप कर जो है रए यह कहां पर चला गया तो प्रत्वी सिंग को सोंप कर जो है यह आपके जो है मेवाड चला गया ठीक है ने मेवाड चला गया था और मेवाड के अंदर जो है ना इसको सहाइता कहां कहां से मिली थी तो मेवाड के अंदर जो है ना इसको सहाइता कहां कहां मिली थी तो एक तो अपन बात करेंगे कोठारिया कोठारिया से जो है ना जोद सिंग ने इ के जो आपके केसरी सिंग थे ना इन्होंने भी इनको साइटा दी ठीटेए यह दोनों याद रखना भई मेवार्ड के सामन थे जिन्वन ने इस आपके जो है कुसाल सिंग चापावत को साइटा परदान की थी कोठरिया वाले जोज सिंग का नाम तो आपको धंग से याद रखना ही है ठीक है अब आपन बात करें आपके आगे तो देखो इस युद के अंदर जीत गए आपके चोई जनवरी को जो है ना ध्यान से सुनना भई चोई जनवरी 1858 इसवी को कब भई तो चोई जनवरी 1858 इसवी को जो है आववा पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था अंग्रेजों का अधिकार हो गया तो अंग्रेजों का अधिकार हो गया तो अंग्रेजों का अधिका सुगाली माता की जो मूर्ती थी जो आपकी जो मूर्ती यह तो थी आपके काले संगमरमर की किस प्रकार की मूर्ती थी तो काले संगमरमर की जो है यह मूर्ती थी इस मूर्ती के अंदर जो देवी के सीर कितने हैं तो सीर है दस और देवी के जो है आपके हाथ कितने हैं तो नाम जो है वो क्या है आपके देवी के तो क्रांतिकारियों की प्रेरख देवी क्या बोलते हैं क्रांतिकारियों की प्रेरख देवी तो क्रांतिकारियों की प्रेरख देवी यह 1857 की क्रांति की देवी और जो है आपके आववा के ठाकुर कुसाल सिंग चापावत की जो है अर लिए निए प्रिक दिया गया तो यह बी आपको ध्यान में रखना है फिर इसको पाली और में रख दिया गया तो जनवरी को अधिकार हुआ था अंग्रेजों का आउवा के ऊपर तो यह भी आपको ध्यान में रखना है ठीक है बई चलना पुसाल सिंग चापावत 1760 के अंदर नीमच में सरेंडर करते और फिर इनके जाज के लिए जो है टेलर आयोग का गठन किया जाता है टेलर आयोग जो है वह इनको निर्दोस जो है वो करार देता है और फिर 1864 इस्वी के अंदर उदेपुर में ही इनकी क्या होती है मृति हु अब आपन आगे बात करेंगे आपके कोटा में जन विद्रो तो कोटा में जन विद्रो कब हुआ था तो कोटा में जन विद्रो हुआ आपके 15 अक्टूबर 1857 को कब हुआ था तो 15 अक्टूबर 1857 को हुआ था ठीक है ने और कोटा के अंदर जो है ना अपन बात करेंगे ये जो विद्रों हुआ था ना एक तो अपन देखेंगे बैई कि इस विद्रों की अवदी कितनी थी और फिर अपन बात करेंगे बैई और अपन बात करेंगे कि इस विद्रों का नेत्रत्व किस ने किया था तो देखो बैई विद्रों की अवदी के बारे में यदि अपन बात क तो विद्रो की आउदी जो एना लगबग 6 महीने थी लगबग 6 महीने थी तो मतलब जो एना राजस्तान में सबसे लंबे समय तक विद्रो कहां चला था तो राजस्तान में सबसे लंबे समय तक जो एना वह आपके विद्रो कहां चला था तो राजस्तान में सबसे लंबे समय तक जो विद्रो जो है ना वो आपके कहां पर चला था तो वो चला था कोटा के अंदर नेत्रत्र किया था आपके जैदयाल ने ये जो जैदयाल जो है ना ये आपके मथुरा के थे और ये कोटा राज्ये के अंदर वकील के पदपरतेनात थे और और कौन थे भई एक थे आप के महराब खां कौन थे बई महराब खां और यह महराब खां जो एना यह कहां के थे बई तो यह आपके करोली के थे और यह सेना के अंदर जो एना रिसालदार पद पर तेनाद थे किस पद पर तेनाद थे रिसालदार के पद पर जो एना यह तेनाद थे तो यह भी आपको ध् सालदार थे यहां पर विद्रो हुआ था अब अपन बात करेंगे तो यहां का जो आपके पॉल्टिकल एजेंट जो है न वो पॉल्टिकल एजेंट कौन था विद्रो का केंदर तो मतुरादीश मंदिर था कौन सा था मतुरादीश मंदिर जो मतुरेश जी का मंदिर है न कोट नाम था भ跑 मेजर बॉन विद्रोहीयों ने इसका भी गला काट दिया और बपर के जो दो बेटे थे उन दो बेटों को भी सलटा दिया एक तो नाम था आप के फ्र Moi और दूसरे का नाम था और थर इन दोनों को मार दिया और फिर अपन बात करेंगे तो इसका जो आपके डोक्टर था डोक्टर का क्या नाम था भई तो डोक्टर का नाम था आपके कॉंटम और एक आपके था सर्जन सर्जन का क्या नाम था तो सेल्डर क्या नाम था भई तो राम सिंग सेकंड का जो नाम प्रतिनिदी इनका जो प्रतिनिदी था ना उसका नाम क्या था आपके देविलाल ठीक है इन सब की जो नाम इन सब की क्या कर दी गई हत्या कर दी गई इन सब की जो ना हत्या कर दी गई विद्रोयों ने कांतिकारियों ने इन सब की क्या कर द ठीक है अब चला आगे तो फ्रेंक ओर्थर कॉंटम सेल्डर देविलाल इन सब की जो है ना इन विद्रोयों ने क्या कर दी थी हत्या कर दी ती स्क्रीन सोट लेना हो तो आप जल्दी से ले लो भई ठीक है अब अपन बात करें तो इनकी यहां पर क्या हो गई थी हत्या हो अब ता था आपके राम सिंग सेकंड था क्या नाम था वही राम सिंग सेकंड है ना तो राजा का जो नाम था आपके राम सिंग सेकंड था क्या नाम था राजा का नाम राम सिंग सेकंड था ठीक है ना और इनकी तोपों की सलामी की संख्या को क्या कर दिया गटा दिया था तो आजाओ चाय पीलो सभी ठीक है ना तो इनको जो तोपों की सलामी दी जाती थी ना उस तोपों की सलामी की संख्या को गटा दिया था करोली के राजा मदनपाल जो है न उन्होंने इनको विद्रोयों के चंगूल से मुक्त करवाया था फिर जहिदयाल और महराब खान जो थे उन दोनों को फासी दे दी गई थी रोबर्ट्स जो है 30 मार 1458 को जो है इस कोटा सहर को विद्रोयों से मुक्त करवाता है कोन रोबर्ट्स ठीक है भी तो यह चीज ज्यान रखना है पई बिल्कुल अरे पधारो प्रेलाज जाठ नागसाज क्यूट वेबी अब भी आजाओ चाई टीओ मस्त बढ़िया चाहिए हाँ बिल्कुल मिनाकसी जी पधारो चाह मान सिंग मैधा के रहें पीलो अच्छा भावना जी के रहें पीनी है तो बिल्कुल आजाओ ना अरे आजाओ अन्नु जी बिल्कुल पधारो चाह नहीं सर जी कोफी लाओ अच्छा मतलब कोफी पीनी है मज़ा तो चाह में आता है यार कोफी में तो क्या मज़ा आता आपको हाँ बिल्कुल बिल्कुल पधार हो आजाओ वेल्कम हाँ बिल्कुल मदुपरजापजी पधारो ना आजाओ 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 सभी आजाओ ने आप आओगे तब ते खत्म नहीं हो जाएगी क्या अच्छा बटर और ब्रेड भी चाहिए क्या बात है प्रतिहार मीना के रहें के ब्रेड का भी चलें तो अब अपन बात करेंगे आपके दोलपूर तो दोलपूर के अंदर एक तो अपन बात करेंगे भई दोलपूर के अंदर विद्रोही कौन-कौन थे ठीक है न भई दोलपूर के अंदर एक तो अपन देखेंगे विद्रोही कौन थे फिर अपन बात करेंगे दोलपू विद्रोई थे एक तो आपके देवा गुजर कौन थे बई विद्रोई देवा गुजर थे एक थे आपके राव राम चंद्र कौन थे बई राव राम चंद्र और कौन थे आपके हीरा लाल कौन थे बई हीरा लाल और यहां के जो राजा थे उनका नाम था बगवंत सिंग्ग क्या नाम था बगवन इंगं उनोंने विद्रोईव और और विद्रोईगार कर लिया था। और पहर के हैं तो बैद फिर बात बात trees टा चला से सेना मंगवाता है और जो है दोलपूर के अंदर जो आपके जुन्होंने कबजा कर रखा था उनको वापस से हटवाता है ठीक है भी तो यह दोलपूर के बारे में याद रखना है कि टॉंक के अंदर जो है ना नवाब कौन था तो टॉंक के अंदर जो है ना अपन एक तो बात कर लेंगे भई नवाब कौन था और फिर एक अपन बात कर लेंगे कि विद्रो किस ने किया था और इसके बारे में विसेश क्या है चलो तीनों बाते देख लेते टोंप के विद्रों के अंदर बड़ी संख्या के अंदर जो एना वह आपके महिलाव ने भाग लिया था तो यह भी आपको ध्यान में रखना ठीक है चले तो फिर अपन बात करेंगे आपके तो अमर्चंद बाठिया अमर्चंद बाठिया जो एना यह आपके मूल रूप से विकानेर के थे कहां के थे भई तो यह आपके मूल रूप से जो ना वह बिकानेर के थे और अपन बात करेंगे तो इनको आपके फासी वी थी ठीक है फासी क्यों हुई थी क्योंकि इन्होंने आपके 28 शत्ताओनें के अंदर गॉालियर कें अंदर गॉयार मेशा जासी की राणी लक्स्मी by शीना तो जासी की रानी को इसलिए जो है ना इनको दुती वह मासा भी कहा जाता है क्या कहा जाता है दूसरा वह मासा ये 1817 की किरांति की बहार हमा सावी इनको कहा जाता है इन्होंने 2090 को वित्ति साहेती धी इसलिए अंग्रेजह syamira 22 आपके अमर्चंद बाठ्या को बारत में सबसे पहले मंगल पांडे को वी थी इसलिए अपन इनको क्या बोल देते हैं ऀनको प्राच्जान का मंगल पांडे क्या किया ये जीज आपको ध्यां रखना है जुन छरका नहीं हाँ विलकुल विलकुल लक्σιमीजी इसी को बोलते हैं मंगल पांडे ठीक है अब अपन बात करेंगे तात्या टोपे तात्या टोपे का वास्त्विक नाम जो है ना वो था आपके रामचंद्र पांडुरंग क्या नाम था इनका तो रामचंद्र पांडुरंग जो है ना इनका नाम था और यह तात्या टोपे जो है ना तात्या टोपे दो बाहर राजस्तान आये त तो यह तात्या टोपे जो ना दो बार राजस्तान आये थे तो दो बार राजस्तान आये थे तो एक तो अपन बात करेंगे पहली बार कब आये थे फिर अपन बात करेंगे कि आपके सेकंड बार कब आये थे पहली बार तो आये थे अगस्ट अठावन इस्वी में कब आये थे पहली बार कहां आये थे तो पहली बार आये थे ये आपके मांडलगड के अंदर जो की बीलवडा में है कहां पर आये मांडलगड में और ये मांडलगड कहां पर है तो पहली बार ये आपके राजस्तान में बीलवडा के अंदर आये थे और दूसरी बार ये कहां पर आये सोटे के अंदर आये थे उन्हों ने को ठरी का युद्द किया था कोंसा वह युद किया था पर ठरीकाane को यह भूष हमयिंव को इन pus अंग्रेज ओधिकारी तो इन्गरेज और एक जडिकारी का आम था आपके तो यह नाम्, रोबर्ट्स इसके नाम था Roberts तो तात्या टोपे की बीड़त हुई थी अंग्रेज अधिकारी Roberts से किस से हुई थी Roberts नाम के आपके अंग्रेज अधिकारी से हुई थी और इसके अंदर जीत गया था कौन जीत गया था लूबर्ट जी गया था फिर इसके बाद जो है न पिर इसके बाद अपन आगे बात करेंगे तो फिर अपन आगे देखेंगा आपके तो अब देखो भई ंअ और देखते कैंल अ अब क्या हुआ तो यह जो आपके तात्या टोपे जो है ना तात्या टोपे अपन बात करें तो एक तो जालावाड पर इन्हों ने अधिकार किया था जालावाड और इसके अलावा इन्हों ने बासवाडा पर भी अधिकार किया था तो जालावाड और बासवाडा रियास्तो पर उनों ने अधिकार किया था ठीक है इनु diu आदिकर कर लिआ ठीक है किस ने किया तत्यय टोपे ने किया था एक बात और याद रखना तत्य टोपे के के बारे में बात करें कष़ींग एक गश59-6 gibt esports ये उसे अफन बाद करेंगे के सिंह नहीन Самें वह इनको परदान कीजिड़ वह सोब्राइब और पर बात करेंगे स्ट अपल्छ Single वह सुटारियां की दो येक्षींग ओर ऐन 무대 और जो है आपके जो हैù बिखान्य के साय ना झैन हो भी घृत तो इन्हों ने वो भी दी थी और उन है करें आपके तो Com song के साथ धोख्षा किसने क्या थ सुभाण इसने चीट किया तात्या टोपे के साथ तो तात्या टोपे को जो है ना धोका जो दिया था उसका नाम था आपके मांसिंग नरुका यह जो मांसिंग नरुका जो है ना आपके ग्वालियर के पास एक जगे पढ़ती है नर्वर यह ग्वालियर के पास है तो MP के अंदर है यह दोस्ट था केते कि ये दोस्ट दोस्ट नहीं रहा और इसने जο ए गिर्पतार करवा लिया था इस वज़े से ऑ सब्स्याव और ये फासी कभ मेंगी थी और फिर अपन बात करेंगे इस एलोचना किस अंग्रेज वह अदिकारी ने की थी तो एक तो whई ने की तो तो फासी हुई इसको 18 अप्रेल 1869 इस वी को और जो आपके सी यल सावर्स नाम के जो अंग्रेज अधिकारी थे ना मेवाड का पुलिटिकल एजेंट तो इस सावर्स नामक अंग्रेज अधिकारी ने जो है इसकी आलोचना की थी सावर्स ने कहा कि इतिहास में ताट्या आपके जन जाती आंदोलन अब कौन सा अंदोलन देखेंगे अपन अब अपन देखेंगे आपके जन जाती यह और आदुलन के अंदर आपन बात करें तो जन जाती यह अंदर अपने को देखना एक प्रारंब कहा से वा था और फिर अपन बात करें गर किस ने किया था ठीक है ने तो लो भई अब अपन बात करेंगे तो ये जो बगत आंदोलन जो है ना वागड क्षेत्र से प्रारंब हुआ है ना वागड क्षेत्र बोले तो डुंगरपूर और बास्वाडा किस शेत्र से प्रारंब हुआ था तो डुंगरपूर और बास्वाडा तो वागड क्षेत्र जो है ना वागड क्षेत्र की बील जंजाती द्वारा किस जंजाती द्वारा बील जंजाती द्वारा जो है ना यह आपके प्रारंब किया था वागड क्षेत्र की और नेत्रत्व किस ने किया था तो नेत्रत्व किया था आपके गोविंद गुरु या फिर गोविंद गीरी इनका जन्म वहा था बेड़सा के अंदर और यह बेड़सा के अंदर और पंचायत में और डुंगरपूर जिल्ले के अंदर यह स्थान आता है और इनका जन्म हुआ था 20 दिसंबर 1858 इस्वी को कब हुआ था 1858 इस्वी को और किस जाती के अंदर इनका जन्म हुआ था तो इनका जन्म हुआ था आपके बंजारा परिवार के अंदर किस परिवार में बंजारा परिवार के अंदर जो है ना इनका जन्म हुआ था और इनके जो आपके गुरु मारास इनके गुरु कौन थे तो इनके गुरु थे आपके राजगीरी कौन थे वह राजगीरी जो कि आपके बुंदी अखाडे के महंत थे तो इनके क्या थे गुरू थे अब बात करें इनके जो आपके प्रेणा स्त्रोत जो थे ना इनके प्रेणा स्त्रोत थे आपके स्वामी दयानन सरस्वती दयानन सरस्वती की प्रेणा से इन्होंने मेवाड वागड और सीरोई क्षत्र के अंदर जो एना स्वदेशी आंदोलन चलाया थ तो यह आपके मेवाड वागड और आपके मतलब डुंगरपूर बास्वाडा सीरोही वाड़े क्षत्रों के अंदर जो है ना यह इन्होंने स्वदेशी आंदोलन चलाया था इन्होंने चलाया था एक बार स्क्रीन सोट लेना हो तो यह ले लीजिए थोड़ा सा यह लिग लि अब अपन बात करेंगे तो यह आपके जो गोविंद गुरु है ना गोविंद गुरु के बारे में एक चीज याद रखना भई इनके द्वारा स्थापित संगठन कौन कौन से थे तो गोविंद गुरु ने जो है ना कुछ संगठन स्थापित किये थे तो इनके द्वारा स्थापित संघठनों के अंदर एक तो है आपके संभसभा कौण सी सवा बई संप सभा और यह जो वैंट करना उसιά सवा नहीं दक्रूम कभई के मेवाड है वागड है और कौन सा है तो मेवाड है वागड है मालवा और गुजरात के अंदर जो भील और गराशा जनजाती के लोग थे उनके बीच में एकता स्थापित करने के लिए जो है ना इन्होंने संपसभा की स्थापना की थी एक एसा ही इन्होंने और स्थाबित किया था और उसका नाम रखा कि बगत पंत गुरुश्य के जो भी अन्य hm Biya उते थे ना जन जाती का बेड़सा के अंदर जाते हैं 1911 इसुविं में और पहले ये गुझरात की तरप चले गए थे तो गुझरात से वापस अपना गतिवीदियों का जो मेन केंदर जो है ना गोविंद गुरु की गतिवीदियों का मुख्य केंदर है ने तो गोविंद गुरु की गतिवीदियों का जो आपके मेन केंदर था वो गतिवीदियों का जो आपके मुख्य केंदर था वो कौन सा था भई तो मुख्य केंदर आपक यह गोईंद गुरू की चानी मगरी बेड़सा गाओं के अंदर जो इनका जनमस्तल है ना वह इनका कर्मस्तल भी है तो अगर आप से पूछे गोईंद गुरू की कर्मस्तली कौन सी तो क्या बताओगे चानी मगरी अब इसके इनके समय जो है ना एक बहुत भेंकर कांड हुआ था तो क्या यह 17 नवंबर 1913 को हुआ या फिर अपन बात करें किसी और समय में हुआ देखे बताओ देखे भई अब अपन बात करेंगे तो मानगड के अंदर जब बीलों की सभा चल रही थी ना उस बीलों की सभा के उपर जो है ना फाइरिंग की गई थी तो फाइर वेलेजली राइफóc के दोरा जो ना व आपके лежए थी ओर अपन बात करेंगे तो एक आपके जट रेजीमेर्ट थी तो तो र्लेजिमेंट के द्वहां पर क्या कर दी गई थी तो इन सैनिक टुकडियों द्वहां इना फाहिरिंग की गई थी तो सप्न संथ पर जो हilities पर जो है ना कैप्टन स्टोक ले मेजर एस बेले और हैमिल्टन है ना इन्होंने यहां पर जो है आपके क्या कर दी थी हाँ बिलकुल भावना जी पेनोर्मा बन रही है चानी मगरी के अंदर है ना तो अभी एपन बात करें तो इन सेनिक टुगिजो दोरा फाइरिंग की गई थी और इस फाइरिंग के अंदर यदि एपन बात करें ना तो कितने किसान सहीद हो गए थे एक तो आपको यह याद र हो गिक पेल नजाति के पंद्रासों से भी अधिक लोग सईध हो गे थे और इसको क्या कहा जाता है राजस्थान का जलियावाला पाग अत्याकांड तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है गोविंद गुरु को गिर्पतार किया एंहम्दाबाद जेल के अंदर गोविंद गुरु को रखा गया था और फिर प्रारम में तो इनको जो है मर्चुदन की सजा हुई लेकिन फिर उसको जो है उम्रकेद में बदला और फिर कहते हैं कि जैल में अच्छे व्यवार के करण मात्र साथ वर्स बाद 1920 में इन्हें रिहा कर दिया गया और ये अपना सेंस जीवन जो है गुजरात के कमबोई गाउं में यतीत करते हैं और ये अपने भगत भीलों को जो है उपदेश दिया करते थे तो ये बगत भीलों को जो है आपके गुजरात के पंच महल के जालोद नामक स्थान पर जो है क्या दिया करते थे उपदेश दिय करें तो इस एक की आंदोलन का नेत्रत्व किस ने किया था तो इस एक की आंदोलन का नेत्रत्व किया था आपके मोतिलाल तेजावत में किया था यह जो मोतिलाल तेजावत जो है ना मोतिलाल तेजावत के बारे में अगर आपन बात करें तो इनका जन्म कहां पर हुआ था फि उधेपूर के अंदर है और 1887 इस्वी के सम्तिंग जो है ना इनका जन्म हुआ था और इनका जो जन्म जो है ना वो हुआ था आपके ओस्वाल परिवार के अंदर है ने तो ओस्वाल परिवार में इनका जन्म हुआ था और अपन बात करेंगे तो ये जेन होते हैं क्या होते ह सब्सक्राइब और निकल गये तो बाद में पर्चून का काम करने लग गये पर्चून का इत Mercado का काम करने लगे थह तो यह चीज आप כा दियान जो इन आ नहीं को अप्साँ दिया था थे जो Вलोतर आप किसी सापने सब्सकों दर्टॉया उश्य केस상 है किसे गई-एकम अब सबक्राइब कैंगी एकटनी मांगे इस इस गती टो permit ने वाडर की पुकार कहते हैं क्या बोलते हैं मेवाड की पुकार बोलते हैं इन 21 में आतरा मांगे मांगे कितनी नहीं तीं आधी यह तो आपन बात करेंगे यह उपन बात करेंगे जैसे बही आपके बेट बेगार कौन सी थी बही बेट बेगार कौन सी बात नहीं मानी तो भी बेट बेगार एक थी आपके वन संपदा और एक थी आपके सूवरों से समंदित यह तीन मांगे जो है यह आपके नहीं मानी इसलिए जो है यह आंदोलन जो है और ज एख्यत्र जиляाता था तो नीमड़ा के अंदर जैना अत्याकांट हो गया था और यह अत्याकांट हुआ हैters कि सथ मार्च 1922 को कब हुआ था यह जो आपका ना जो अत्याकांट ना इस नattend के बारें कि तोटल लोग कितने सहीद हुए थे और फिर अपन बात करेंगे कई इसको अत्याकांड को और किस नाम से जाना जाता हैस सबसे पहले तो अपन बात करेंगे फा cerning जो है ना वह कि थी आप डास। dol hèara gethan si нашего सुटांड की थी सूटन ने सुटींग करवा दी थी तो 12 solely राजस्ठान का दूसरा जलियावाय बाग उत्या काण कर औश को के अब गुजरात के इसको क्या कहा एं तो गुल देते हैं गुजरात का जलिया वाला भाग हत्याकांड जो है न वो इसको बोल देते हैं ठीक है ने तो ये चीज भी आपको ध्यान में रखना है ठीक है ने गुजरात का जलिया वाला भाग हत्याकांड अपने इसको कह देते हैं ठीक है ने स्क्रिंसोट लेना हूँ तो जल्दी से लेल लेलो भाई अगर लेना है स्क्रीन सोट तो लेलो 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 जल्दी से चलो ले लिया गया चलो ओके कि अब अपन बात करें तो यह तो अपन बात करें कि मोतिलाल तेजावस जोन एना यह मतलब भाग गए थे और फिर इनके उपर जोए नवाग गए थे तो इनके उपर एक अवाज दो नहां कितना रखा गया था फिर इनों ने आत्म समर्पन जो ए वो वो आपके कब किया था और कहां पर किया था फिर इसके बाद अपन बात करेंगे कि यह आपके किस जेल के अंदर रहे थे फिर अपन बात करेंगे कि यह आपके रिहा कब हुए थे ठीकन है और फिर अपन बात करेंगे इनको खर्चे के लिए बत्ता कितना दिया गया था अब समर्पन कभ किया 1929 इस्वी में किया था 1929 इस्वी के अंदर इडर रियासत के खेड़ ब्रह्मा नामकस्थान पर और किसके कहने पर तो खेड़ ब्रह्मा नामकस्थान पर जो एना गांदी जी के कहने पर इन्होंने सरेंडर किया था किसके कहने पर तो गांदी जी के कहने पर थीक्ये ने तो ये चीज ध्यान रखना आए गान्धी जी के कहने पर इन्मोंने सरेंडर किया था जेल जो मनिलाल कोठारी के कहने पर मेवाड का सुप्रियम कोड था तो मेवाड के सुप्रियम कोड मेहंद्र राज सभा ने तो मेवाड के जो सुप्रियम कोड जो एना उसका नाम था आपके मेहंद्र राज सभा तो मेहंद्र राज सभा ने इन्हें रिहा कर दिया ठीक है ने और अप में रखना है चले हैं चलो वैं आपन बात करेंगे आपके सबसे पहले आंदोलन किया था ठीकन है लेकिन फिर भी अपन बात करें कि जहाजपूर क्षेतर जो है इस जाजपुर्क शत्र के मिनाव ने अड़ा सो चोपन से अड़ा सो साथ तक जो है खुब आंदोलन कर दिये थे लेकिन वास्तों में 1924 इसवी के अंदर जो एना एक कानून बना था फिर 1930 इसवी के अंदर जो एना एक और कानून बना था फिर अपन बात करेंगे 1923 इसवी क के अंदर जो है ना यह अंदोलन समापत हुआ था एक बार जो है ना मेन मेन बाते देखिए 1924 इसवी के अंदर जो है ना भारत सरकार ने जराइम पैसा अधीनियम जो है ना वह पारित किया इस जराइम पैसा अधीनियम में राजस्थान की मीना जंजाती को जो है ना सम्मि प्रिटिस इंडिया द्वारा पारित किया गया और मीना जन्जाती को सामिल किया और फिर 1903 में जेपुर रियासत द्वारा जराहिम पैसा आदिनियम वह आपके पारित किया था और इन दोनों कानुनों से मीनाओं ने आंदोलन किया 1933 में मीना क्षत्री सवा की स्थापना होई थी और अपन बात करेंगे 1944 के अंदर मीनाओं का नीम का थाना सम्मेलन हुआ था नीम का थाना जो सम्मेलन हुआ अप्रेल 1944 के अंदर और उसके जो अध्यक्स थे ना अध्यक्स का नाम क्या था तो जेन मुनी मगन सागर क्या नाम था भई जेन मुनी मगन सागर जेन मुनी मगन सागर जो है ना ये अध्यक्स थे और जेन मुनी मगन सागर की एक पुस्तक है और इनकी जो किताब है उसका नाम है आपक और आपके टिका राम पालिवाल के प्रियासों से तो हिरालाल सास्त्री और आपके टिका राम पालिवाल के प्रियासों से जो है इन दोनों के प्रियासों से क्या हुआ था तो हिरालाल सास्त्री और टिका राम पालिवाल के प्रियासों से जो है यह आपका जराइम पैसा नाम या अधिनियम जो है न वो आपके समाप्त किया गया और मीना अंदोलन जो है वो आपके समाप्त हुआ ठीक है बई तो ये मीना अंदोलन की में में बात है जो आपको ध्यान रखनी है ठीक है चला लो भी अब अपन अगला टोपिक देखेंगे तो जो अगला जो आपके टोप तो किसान आंदोलन में सबसे पहले बिजो लिया देखो भी राजस्तान के अंदर जो है ना सर्व प्रतम किसान आंदोलन की पहल जो है ना सबसे पहले जो है सर्व प्रतम आंदोलन की सुरुवाज जो है वह आपके मेवाड क्षेतर के किसानों ने की थी तो मेवाड क्षेतर क किसानों दोरा राजस्तान के अंदर सबसे पहले अंदोलन परारम्ब किया चबने कि एग दोपन देखें गे इसकी आंज़ स्थिटि ती और फिर अपन बात करेंगे किक वर्तमान स्थिति क्या थी क्या है अब ध्यान से सुनना भई को सबसे पहले तो अपन बात करें तो यह जो बिजोलिया जो है ना यह आपके मेवाड रियासत का प्रत्म स्रेनी ठिकाना हुआ करता था किस रियासत का तो यह जो आपका बिजोलिया जो है ना वो आपके अच्छा निल्लू कुमारी देगर सर सिमा मेडम मैं भी बिलवाडा से हूँ अच्छा अच्छा के छलो कि अब मेवाड रियासत के बारे में अपन बात करें देखो भए-अब बात करें तो मेवाड रियासत जो एंध व侯 ने वह आपके प्रतम स्रथम ठीकानफे सब्स टुर्म स्रेनी का ठिकाना था और वर्तमान में आपके बीलवाड़ा जिल्ले में आता है और मेवाड का जो मानना सांगा थे ना तो सांगा जो थे ना सांगा ने उप्रमाल के अशोक परमार को जो है ना यह जागीर प्रदान की ती किसको भई अशोक परमार को तो बिजोलिया में पर परमार्वन्स का सासन था किसका था परमार्य या पमार्वन्स जो है ना उसका विजोलिया के अंदर जो है आपके सासन था ठीक नहीं तो यह ध्यान रखना आपको अब देखो भई मतलब असोग परमार को दिया था और जब आंदोलन्स हाँ जी तो अपन बात कर रहे थे आपके कभी के यह जो आपके बिजोलिया जो है ना यह महराना सांगा ने असोग परमार को दिया था और वर्तमान में बिलवडा जिल्ले के अंदर है और आंदोलन्स प्रारंब हुआ था ना तो जब यह आंदोलन्स प्रारंब हुआ उस समय अपन यदि बात करें तो एक तो अपन बात करेंगे मेवाड के महराना कौन थे और अपन बात करेंगे कि यहां का सामंत कौन था तो विजोलिया का सामंत कौन था तो जब आपका अंदोलन प्रारंब हुआ था ना उस समय अपन बात करेंगे जो मेवाड के जो महराना थे ना उनका तो नाम था फते सिंग क्या नाम था भई फते सिंग और विजोलिया का जो सामंत था उसका नाम था आपके राव कृष्ण सिंग कहते हैं कि विजोलिया किसान अंदोलन जो है न यह राजस्थान का भारत का पहला संगटित किसान अंदोलन माना जाता है और खास बात यह कि एक ऐसा किसान अंदोलन है जो 44 वर्स तक चला था और अहिंसक किसान अंदोलन तो विश्वका सबसे लंबा और आपके अहिंसक किसान आंदोलन ने तो भाई आपके जो और सबसे लंबा और अहिंसक इसान आंदोलन है 24 साल तक जो है यह आपके आंदोलन चलाँ था तो आंदोलन के जोँगें यहां के किसानों से सामंत वसूल रहा था कितने परकार के एक लोटेरी पद्दती वआ करती थी जिसको बूलते लाटा कुंता और इससे किसानों का बहुत सोषन हो रहा था और एक थी आपके बेगार प्रथा बेगार प्रथा अपना मतलब विक्राल रूप धारन कर चुकी थी और लोगों से जबर्दस्ति काम करवाया जाता था काम के बदले उनको दाम नहीं दिया जाता था तो एक जो नराइन पटेल थे किसान नराइन जी पटेल ने इसका क्या किया था विरोध कि यह दो तो इस वज़े से इनको डाल दिया था एक असश्र में बात करें बढ़ाई नज्व करन नथा चंवरीकर वो आपके 5 रुपे लगाया था तो ये लड़कियों की साधी पर 1903 में चमवरी कर लगाया था और अपन बात करें तलवार बंदाई कर तो ये जो आपका तलवार बंदाई कर जो है ना ये लगाया था आपके 1906 में कब लगाया 1906 के अंदर और जिस सामंत ने लगाया था उस 1903 और तलवार बंदाई परत्वी सिंग 1906 चलिए अब अपन बात करेंगे इस आंदोलन को तीन चरणों के अंदर जो है ना अपन डिवाइड करते हैं तो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे कि जैसे आपका पहला जो चरण है ना तो पहला चरण है आपके 1897 से लेकर के 1915 इस्वी तक कब से कब तक है 1897 से 1915 इस्वी तक है जो आपका जो दूसरा जो चरण है ना यह दूसरा चरण कब से कब तक है तो यह है आपके 1915 से लेकर के 1923 इस्वी तक है और जो तीसरा जो चरण है ना वो तीसरा चरण कब से कब तक है तो तीसरा चरण जो ह से जो महत्वपूर्ण जो चरण एना वो दूसरा है पहला चरण जो एना पहले चरण के अंदर क्या होता है एक तो आपके अंदोलन का प्रारंब होता है ठीक है तो इस अंदोलन का प्रारंब जो एना वो आपके गिर्दर पुरा गाउं से हुआ था और धाकर जाती के किसानो द्वारा किस जाती के किसानों द्वारा तो धाकर जाती के किसानों द्वारा और इसका नेत्रत्व किस ने किया था तो नेत्रत्व करने का काम किस ने किया था तो नेत्रत्व करने का काम किया था आपके सादू सिताराम दास ने किसने किया था भई सादू सिताराम दास ने इन्होंने नेत्रत्व करने का काम किया था तो यह चीज ज्यान रखोगे आप सादू सिताराम दास ने विजोलिया के अंदर मित्र मंदल की स्तापना की थी और विजोलिया के किसानों को संगटित करने का काम किया था और फिर अ स्योग की थे आपके जैसे प्रेमचंद भींगी और अपन बात करेंगे जैसे आपके फ़तेकरण चारण नर बात करेंगे जैसे आपके ब्रह्मदेव दाधीज ते कौन थे पू Tort ai उन को भैसारेएं अब अपन बात करें दूसरा चरण जो है ना दूसरा चरण सबसे महत्वपूर्ण चरण क्यूं है इसलिए है क्योंकि इस दूसरे चरण का नेत्रत्व कौन कर रहे हैं तो विजे सिंग पथिक नेत्रत्व कौन कर रहे हैं तो विजे सिंग पथिक जो है ना वो नेत्रत्व कर रखना है आपको और सबसे मेतोपूर्ण चरण यही है और तीसरे चरण के अंदर जो है ना अब देखो यह जो पतिक जो है ना Kansas 1916 में जुड़े आंदोलं से जो है ना साधू सीतरामदास के कहने पर कब जुड़े थे उनिससोड़ा में जो है आपके जुड़ गए थे साथु इतरामदास के कहने पर विजेई पथिक 1916 में जुड़े 1917 में अरियाली अमाउशा के दिन जो है बेरी साल नामक गाउं में किस गाउं के अंदर बेरी साल नामक गाउं के अंदर जो है ना बेरी साल नामक स्थान पर जो है इन्होंने किसकी स्थापना की थी तो बेरी साल में जो है ना हरियाली अमाउशा के दिन इन्होंने आपके बमबई में बापू की थी तो बंबई में गांदी जी से इन्होंने मिटिंग की थी और उसी का परिनाम देखिए कब नागपूर अधिवेशन के अंदर जो यह ना गांदी में जो एना विजोलया किसान अंदोलन को जो एना अपना आसिरवाद यानी की समर्थन प्रदान किया था वापूर में ठीक है तो यह चीज आपको ध्यान में रखना अब आपन बात करें तीसरे चरण में जो है में पतिक आंदोलन से अलग हो गए पतिक जो क्या हो गए थे पिर कुछ समय के लिए आपके बजाज आए थे फिर अपन बजाज जो एना इन्हों ने अरिबावी उपाद्याई को नियतिरत्म फिर जो मेवाड के प्रधान मंत्रि थे टी विजेई रागवाचार्य जो टी विजेई रागवाचार्य थे टी विजेई रागवाचार्य ने क्या किया था राजस्व मंत्री मोहन सिंग महता को बेजा था तो जो मोहन सिंग महता जो थे ना इन्होंने किसानों के साथ समझोता किया और 1941 में जो 44 वर्सों से चला आ र जाएगी यह जो आपका कॉंसेप्ट का जो टेलीग्राम चैनल है मैं थोड़ी देर में वह लगवा भी दूँगा आपके इस के अंदर कमेंड भी पिन करवा दूँगा तो वह जो कमेंड जो इस क्लास के उपर होगा वहां आपको मिल जाएगा ठीक है न है तो यह चीज द्य अदर है और इसका जो आपके संपादक उवा करते थे तो इस प्रताप के जो आपके संपादक थे उनका नाम क्या था गणे संकर विध्यारती क्या नाम था उनका गणे संकर विध्यारती अब देखो विजे सिंग पथिक जो है ना विजे सिंग पथिक ने जो है इनके पास सांदी की राखी बेजी थी तो देखो भई पतिक ने जो है ना पतिक ने विध्यारती को किसकी राखी बेजी थी तो पतिक ने जो है आपके विध्यारती को चांदी की राखी बेजी थी किसकी वाली राखी बेजी थी तो चांदी की राखी बेजी थी ठीक है ने तो चांदी लगटिए को चांदी की राखिए थी और प्रताब knees समकर पत्र ने तो प्तिक के प्रियासों से जो एकिन है ऍसमोन किसान अंदुरण को यह समने किस समाचार पत्र ने जो हग विजोलिया किसान अंदुरण को पूरे इंडिया में जो है ना फेमस कर दिया तो इस विजोलिया किसान अंदोलन को जो है ना पूरे भारत के अंदर जो है चर्चित कर दिया था तो यह पूरे भारत में चर्चित करने वाला जो है आपका न्यूज वेपर कौन सा था भई तो यह ध्यान रखना भई यह था आपके प पत्र भी लिखा तबाल गंगादर्तिलग मेवार के महारणा को पत्र भी लिखा था तो मुंसी प्रेमचंद जो है उनका remotely उपन्या से जो आपके किसके उपर आदारीत है तो मुंसी प्रेमचंद का एक उपन्या से जो आपके विजोलिया किसान अंदुलन के उपर आदारीत है ठीकन है और अपन बात करेंगे एक आपके संकर सहाई सक्षेना है तो संकर सहाई सक्षेना की जो है न एक आपके पुस्त पुस्तक है संकर सहाई सक्सेना जो है ना इनकी एक पुस्तक है जो भी आपके विजोलिया किसान अंदोलन पर आदारी थे तो मुंसी प्रेमचंद का रंग भूमी उपनियास विजोलिया किसान अंदोलन पर आदारी थे और आपके संकर सहाई सक्सेना की जो है ना एक किताब ह जिसका नाम आपके बिजोलिया किसान आंदोलन का इतिहास क्या नाम में किताब का बिजोलिया किसान आंदोलन का इतिहास तो ये किताब का नाम है बिजोलिया किसान आंदोलन का इतिहास एक देखो भई एक किताब आपके भगत आंदोलन हमने आंदोलन पढ़ा था ना उसके से किताब लिखी हुई बगत आंदोलन और भगतं नुना इस पुस्तक का ता लेखक कोण पड़ा पड़ ले लो भाई स्क्रीन सोट ले लिया चले आगे लो भाई अब जो है लो भाई अब अपन बात करेंगे आपके तो अंधोलन में भाग लेने वाली महिला एं कोन खुर तो एक तो अपन बात करेंगे जिसने नराइन देवी वर्मा थी रमा और दूसरी आपके नाम था उनका अंजना देवी चोद्री आपके अंजना देवी चोद्री है ना जेल भी गई थी कब गई थी 9031 के अंदर ठीक है बई और फिर अपन बात करेंगे आपके तो मेरा फोन उदर नीचे गिर गया हुआ कि दर से निकलोगे अब एक बात और याद रख लेते यहीं पर मैं आपको बता दूँ का अंदोलन के दोरान गए गेत अंदोलन के दोरान जो है ना कौन-कौन से गीत गए गए थे तो गीतों के अंदर अपन एक तो बात करेंगे कि जैसे मानिक के लाल वर्मा कौन सा गीत गा विजेज सिंग पथिक जो है ना इनका कौन सा गीत था फिर अपन बात करेंगे तो भावरलाल स्वर्णकार जो है ना इनका कौन सा गीत था भई तो लो भई सबसे पहले अपन गीतों की बात करें तो इनका मानिक के लाल वर्मा जो विजोलिया के किसानों को उत्साहित करने के लिए पंचीडा गीत गाते थे पतिक का जो गीत था वो था आपके पीडितों का पंचीडा कोंसा गीत था पई पीडितों का पंचीडा गीत था और स्वर्णकार जो भंवर्लाल स्वर्णकार थे ना वो गीत गाते थे तो ये आपके गीत और मानिक के लाल वर्मा वाला गीत अक्षर पुछा जाता है तो ये द्यान रखना ताकि आंदोलन बोरिंग नहीं हो क्योंकि अब इतना लंबा आंदोलन चलता है तो फिर इसलिए जो है ये आपके लोगों को थोड़ा सा मनुरंजन तो करना ही पड़ता है ना ठीक है परी चलो अब अपन बात करेंगे आपके बेगू किसान अंदोलन जो है ना 1921-25 तक चला था ऊपन बात करेंगे तो इसका प्रारंब जो है वह आपके कहा से वह सब्समार फिर अपन बात करेंगे कि इस आंदोलन का कारण गया था फिर अपन बात करेंगे कि बात कि वही क्या यह 13 जुलाई 1923 को हुआ था अगर हुआ था तो इसमें क्या हुआ था यह सारी बाते इस बेगु किसान अंदोलन में अपन देखेंगे देखो बैए यह बेगु जो है ना पहले तो आपके मेवाड रियासत के अंदर प्रतम स्रेणी का ठीकाना था और वर्तमान के अपके चित्तोडगड में आता है किसमें आता है और इसका प्रारंब जो है ना 1921 जो है ना मेनाल के बेरुकुंड नामकस्थान से हुआ था तो मेनाल के बेरुकुंड थोनोले नामक स्थान से यह आपके धाकड जाती किसानों द्वारा प्रारम्ब खिया गया किने प्रकार के करते घजञुवय और रामनाराइन चोधरि ज्यसंग Cette अधिक के निर्देशन में रामनाराइन चोधरी जो है इस आंदोलन का नेत्रत्व करते हैं इनकी धर्म पतनी अंजना देवी चोधरी भी इनके साथ कंदे से कंदा मिलाकर लड़ती है यहां पर अगर अपन बात करें तो गोविंदपुरा में किसानों की सभा चल रही थी उस सभा के उपर जो है ना फायरिंग किसने की थी तो उस सभा के अंदर जो है ना फायरिंग की थी एक आपका अंग्रेज दिकारी था उस अंग्रेज दिकारी का नाम था आपके ट्रेंच क्या नाम था भई ट्रेंच उस ट्रेंच ने फायरिंग की थी तो एक तो आपके जो पुखाना रखना आपके अधिटियूज के थिझता योग आया था ठीक है तो यह चीज ध्यान रखोगे वह चलना आगे लो पर अब आएगा आपके बुंदी किसान अंदोलन अब बिल्कुल अदि मीना स्वागत है आपका कि अब आपका कि अब आपका देखो यह चो बुंदी किसान अंदोलन चो एना बुंदी का चो पत्रिला एरिया एना बरड उस बरड क्षत्र में हुआ इसलिए इसको बरड किसान अंदोलन भी बोलते क्या बोलते इसको बरड किसान अंदोलन भी बोलते क्यों बोलते इसको बरड किसान अंदोलन क्यों बोल जो पत्रिला एरिया है ना उस पत्रिले एरिया में प्रारंब हुआ तो ब्रड किसान अंदोलन इसको बोलते ठीक है न अब अपन बात करेंगे आपके तो यह जो आपका अंदोलन जो है न सबसे पहले तो यहां पर जो है न यह आपके देखेंगे अपन एक तो कभई के यह आ और, आपन बात करेंगे.. के यह जो आपका जो डाबी अत्याकान्ड जो है महल ना ये डाबी अत्याकान्ड जो है यह कब हुआ था था तो भई ये भी अपने को ध्यान रखना है क्यों हुआ था क्या रहा था तो यह सारी बात śब Concept के अस किम तो पात किरेंगे यह दो उतन Vegered के में अपरेजी वोगा प्रारंब और जाती के किसानों कि लिए में 20 Transformative और तरफण प्रकार के और आपके बुंदी में 25 इस प्रकार के करते नेत्रत्व किया था आपके पंडित नेनुराम सर्माने किस ने किया था पंडित नेनुराम सर्माने तो मुख्य नेत्रत्व करता ये थे और इनके सयोगी जो थे एक तो थे आपके आपके क्या नाम नाराइन सिंग कौन थे भई नाराइन सिंग और कौन थ तो एक और थे आपके बहरलाल स्वर्नकार तो यह इनके सयोगी थे बाकि आपको एक नाम ही याद रख लेना है और किसका नाम याद रख लेना है तो नेनुराम सर्मा का नाम धंग से याद रख लेना पर ठीक है नेनुराम जो है वह आपके सर्मा जो है नेनुराम सर्मा का न जो है आपको ध्यान रख लेना है ठीक है अब बात करें तो हां डावी किसान पंचाइत के इस्ताफना जो है वह 1922 में सादूसिता रामदास में की थी ठीक है अब बात करें डावी इत्याकांड जो है यह दो अप्रेल 1923 को उवा था और इस डावी के अंदर अपन एक तो ची से बात करेंगे तो यहां पर फाइरिंग जो अब उन्धी के पुलीस अदिक सकते जिनका नाम था आपके इकराम हुसेन में फाइरिंग की थी दो किसान ऋबे एक तो आपके देविलाल या देवलाल गुजर सही दोए थे और एक वह थे आपके नानक्जी भील जब सही दोए थे ना उसमें जंडा गित गारे थे तो फिर मानिक केलाल वर्मा ने इनकी याद में कौन सा गित लिखा था तो मानिक के लाल वर्मा ने उनकी याद में आपके अर्जी गीत लिखा अब याद कैसे रखोगे तो गोविंद पुरा अत्या का अंट, तेरा जुलाई 1923 तो उसको याद रखो डापी का तो डापी दो तारीक को दो याद करलो, खिक न? और अप्रेल का आप तो डाबी दो आप तो गोविन तेरा जुल्ला डाबी दो आप और ये दोनों कब हुए तो गोविन तेरा जुल्ला और डाबी दो आप ये दोनों 1923 में हुई थी ये क्या हुई थी ये दोनों जो है 1923 के अंदर गटना है हुई थी चलिए बढ़े आगे सब्सक्रिंद्र लेट अब आपके निमूचना किषान अंदोलन जोए ना यह आपका अलवर रियासत का खिसान अंदोलन है और अलवर रियासत के अंदर जो आंदोलन हुए ना दो आंदोलन हुए और दोनों सुवर विरोधी आंदोलन थे ये जो दोनों आंदोलन जो थे ना वो आपके सुवर विरोधी आंदोलन थे ये सुवर विरोधी आंदोलन क्यों थे बई तो सुवर विरोधी आंदोलन इसलि लेकिन लेकिन खाने के बाद जब उसको मतलब उसका पेट भरता है ना तो उसको फिलिंग आती है और वो आहा करता है फिर लोट पोट होता है इतना लोटता है फसलों को तोड़ देता है लेकिन यहां सामंत यहां के राजाओं ने जो है वो क्या कर रखा है तो यहां के राज थाउ प्तिबंद लगा रखा था जो राजा था ना हमें अप्तिशेऊ апठाइब कीरुने सब्सक्राइब और आप जानते ही हो इंग्लेंड की ठंड कितनी बहेंकर होती है अब उस बहेंकर ठंड के अंदर सुबह सुबह गूम रहे थे 10-11 कोई बज रही होगी एक दम से इनकी नजर पड़ी सोरूम के तरफ सोरूम खुल चुका था इन्होंने सोचरे यार क्या गाड़ी दिख रही ह बहुत सारे लोग जो है उनके स्वागत सतकार में वहां पर खड़े हो जाते हैं राजा वहां पर आते हैं उनको स्वागत के साथ अंदर बिठाया जाता है और लोग पूछते हैं करमचारी पूछते हैं कभी कि क्या लोगे ठंडा गरम तो सीधा कहा कभी के गाड़ी का चलो ठीक है फिर गाड़ी उनको दिखाई का टोटल कितनी अर्ट वहां और जे सिंग ने कहा लावर इनको देमो दिखाओ और वहां पर खोब सारे नोटों के बोरे के बोरे उंडे ले गए कभलों को भडिया गया इतने पेसे वहां पर पटके गए तो फिर वह अंग्रेजों को लगा रहे यार इतना पेसे उनका सोरी सोरी गलती हो वह पर जिदनी भी गाडियां थी सारी खरीद ली लेकिन जैकान सिकडے का इक्दो आर्टो रखा था क्योंकि उन्होंने वो गाडी देने से पहले मना किया था तौल ने कहा कि अपने को गाडी पर बेटने invertion नहीं है तो इस प्रकार की जो है वो चीजे चलती रहती थी ठीक है अब आपन बात करेंगे निमुचना किसान आंदोलन के बारे में तो कारण तो आपको पता ही है और यह जो आपका आंदोलन जो है यह आंदोलन एक तो अपन बात करेंगे एक तो प्रारंब जो है यह कि शेत्र में फिर अपन बात करेंगे कि वह इसका जो आपके नेत्रत्व जो है ना वो किनके द्वरा किया गया ठीक है फिर इसके बाद अपन बात करेंगे ये जो आपका निमुचना अत्याकांड जो है वो आपके क्या था कब हुआ था क्या ये निमुचना अत्याकांड आपके 14 मई 1925 इ किसानों किया और नित्रत्व किसने किया था जैसे एक तो आपन बात करेंगे जिसे ऑपन बात करेंगे मादो सींग और कौन है और अपन बात करेंगे जैसे गोविंद सींग है और एक के आपके जिसले सित्ता देवी तो इन सबी ने इस अंधुलन को लीड किय किया था अब देखो भई निमूचना गाउं में 800 किसानों की सबा हो रही थी और उस यहां पर चाजू शिंग यहां चजू सिंग ने की थी जो चजू सिंग इसको क्या बोलते हैं राजस्तान का जनरल डायर बोलते हैं और यह जो फाइरिंग हुई थी उस फाइरिंग के अंदर ूटल कितने लोग सहीद हुए थे तो सहीदों की संख्या के बारे में ये अधि अपन बात करें सो फाइर शहाए ना मातमा गांधी ने यंग इंडिया के अंदर क्या कहा तो मातमा गांधी ने इसको कहा कभई के जलिया वाला बाग अत्याकांड से भी अधिक वीबत से तो जलिया वाला बाग अत्याकांड से अधिक वीबत से और इनोंने क्या कहा तो और इनोंने कहा कभई के दोहरी डायर साही क्या कहा इन्होंने दोहरी डायर साही तो दोहरी डायर साही और जलिया वाला पाग अठ्या कांट से भी अधिक विबत्स इन्होंने कहा यंग इंडिया के अंदर किसमें कहा था यंग इंडिया के अंदर अच्छारसर की लाटली कह रहे हैं कि आपकी मेरा थन की कुछी में मेरी माने गजर का अलवा पनाया क्या बात है तो हलवे के साथ लो एक धम से क्लास मस्ती के साथ चलिया वाला बाग अत्याकांड से भी अधिक खतरनाक कहा और दोहरी डायर साही बताया था ठीक है भी और रियासत समाचार पत्र था ना उसने क्या कहा और अपन बात करेंगे एक आपके तरून राजस्तान समाचार पत्र जो है ना इसने इस अत्याकांड के बारे में क्या कहा था देखो भी अपन बात करेंगे तो यह जो आपका रियासत समाचार पत्र जो है ना निमुचना अत् वाला बाग हत्याकांड से की थी और तरून राजस्तान जो समाचार पत्र है न इस समाचार पत्र ने 31 मई 1925 इसवी को कब 31 मई 1925 इस गटना को निमुचना अत्याकांड को जो एना इस गटना को सचित्र प्रकासित किया था निमुचना अत्याकांड को क्या किया था सचित्र प्रकासित किया तो ये चीज़े एक्जाम ओरियंटेड है इस निमुचना के सानांदुलन की जो आपको ध्यान रखनी है ठीक है बई तो स्क्रीन सोट लेना आओ तो जल्दी से ये स्क्रीन सोट आप ले लो बई हाँ जी बिलकुल डबल डायरीजम जो है वो इसको कहा गया चले अ कि अब आपन बात करेंगे आपके अगला जो किसान अंडुलन और यह किस रियाशत का बई अल्वर रियाशत का अंदर जब आंदोलन हुए थे ना उस समय राजा कौन थे वही तो जैसिंग थे तरी का सुवर्विरोदिय आंदोलन था अलवर के अंदर जो मेव मुसलमान जो थे ना मेव मुसलमानों को जागरू करने का काम किया एक संस्तान ने और उसका नाम था अंजुमन खादिम उल इसलाम क्या नाम था अंजुमन खादिम उल इसलाम तो यह जो आपका अंजुमन खादिम उल इसलाम जो है ना इसकी स्थापना 1932 इसवी के अंदर हुई थी और इसके जो संस्तापक्त है ना उनका नाम था आपक इसके इस्की स्थापना की थी तो इसने संगठित किया लवर और भरत पुर के मेव मुसलमानों को मुहमद हाभी के निटरत्व कौन करते हैं तो चोद्रायासेन खान 카ते हैं कौन करते हैं अंद्राया से किया चोदरी यासीन खान ने और ये चोदरी यासीन खान जो nieं को याद रे जाए तो वह भी घूब है ठीक है अब आपन बात करें ये तो इनका नित्रत था प्र निद्बर करेंगे तो यहां पर जो है ना हिन्दू मुस्लिम दगए यहां कि हिंदु मुस्लिम् जो दंगे हुए थे ना ये इंदु मुस्लिम दंगए कब हुए थे तो ये मेव मुसलिमानों और आपके अंदुओं के बीच में जो है न ये दंगे हुए थे आपके 1933 इसी के और जे सिंह को अठाकर इंगलेंड बेज दिया ये सिंह को अठाकर तो ये सिंह लिग दिया गधा और इस प्रकार से ऐस इसे किसान आंदर विए नहीं है तो से टिस प्रकार के करते हाँ पर इस वजे से आंद विए थे रे यहाँ पर उद्रासर किसान अंदोलन कौन सा है उद्रासर किसान अंदोलन और यह जो उद्रासर किसान अंदोलन जो है ना यह आपके कब हुआ था तो उद्रासर किसान अंदोलन हुआ अपन देखेंगे एक आपके महाजन किसान अंदोलन फिर अपन बात करेंगे भई दूद्वा खारा किसान अंदोलन कौन सा था भई दूद्वा खारा किसान अंदोलन तो यह जो आपके विकाने रियासत के जो आपके किसान अंदोलन जो एना इनके बारे में अपन बात कि साथ poopН बात करेंगे तो इसका जो ने तृष किया था तो चोधरी जीवन राम ने वह की साना अंधलन का को crispy नहीं ये दूधवा खारा जो एना 1924 इसवी के अंदर हुआ था और इसका नेत्रत्व किस ने किया था तो नेत्रत्व से पहले अपन देख लेते हैं कि यहां का सामन्त कौन था तो यहां का जो सामन्त था ना वो सामन्त का नाम क्या था सुरजमल सिंग था यहां के सामन्त का और फिर अपन बात करेंगे तो इसका नेत्रत्व किस ने किया था इस प्मान सिंह अर्य ते और जो हनुमान सिंह आर्य थे यूझे आपके 65 दिन भूर करताल की ति पर अपन बात करेंग तो एक तो इनके साथ और थी खेट्टु बाई और कॉन थी वही तो ओर थे आपके वेद्यम गार्मृ ठीके ने इन्हों यह अंदोलन आपके चलाया था एक और अपन बात करेंगे आपके तो और आपके कौन सा है बई तो और जो आपके अंदोलन जो है न वो जाएगा आपके कांगड किसान अंदोलन या पिर अपन बात करेंगे कांगड कांड तो कांगड किसान अंदोलन या फिर अपन उसको क्य कहे देगे कि कंगड कंड और यह कब हुआ था कांगड कंड 1946 में फिरच के अंदर है और कि उपसले खराब हो गई अगले साल ले लेना टेक्स लेगिन कांगड के सामंत ने जवर्दस्ती की और का कि इसी साल लेंगे कहते हैं कि कांगड के सामंत की सिकायत करने वहां के किसान जब विकानेर के महराजा के पास जा रहे थे तो कहते हैं कि उस कांगड के सामंत ने अपने लठेतो को बेज करके उनके परिवार के जो महिलाएं और बच्चे थे उनको कांगड किल्ले में ला करके रात भर उनके साथ दुर्व्योभार किया गया निर्ममता पूर्वक उन्हें पीटा गया था इतिहास के अंदर ये गटना कांगड कांड के नाम से कुख्या तो ठीक है भई य दिन रखना अभजा आपने बात करेंगे यह आपके मरवार जो ना मारवार के अंदर एक तो चलाथा आपके तो लांदोलन कहते नहीं तो तो लांदोलन जूंस जए ना यह चलाथा के विरोध में आंदोलन चला था माधा पसुओं की निकासी पर हटे प्रतिबंद के विरोध में प्रतिबंद के विरोध में अंदोलन तो इसका नेत्र तो किस ने किया था वो भी अपने को देख लेना है और फिर अपन बात करेंगे आपके तो अपन बात करेंगे जैसे आपके चंडावल गटना अपने को देखनी है 28 मार्च 1942 इसवी को और अपने को इस मारवाड के अंदर क्या देखना है तो और इसके अंदर अपने को देखना है डाबडाकांड क्या देखना है इसके अंदर अपने को डाबडाकांड और ये उवा आपके तेरा मार्च 1947 को ठीके ने ये ये बात है अ यह सबसे पहले तो अपन बात करेंगे तोल अंदोलन का नित्रत्व किया था के चांद या है और जय किसा इवह लो अब आगे बात करेंगे तो ऑगे हैं आपके शेकर का सामन्त कोन था फिर इसके बाद अगे बात करेंगे तो यह जो ना इस आंदोलन का जो है आपके नेतरत्व किस ने किया था इस आंदोलन का जो है नेतरत्व किस ने किया था फिर अपन बात करेंगे तो 1931 इस्वी में जो ना 1931 इस्वी में नेतरत्व किसमें किया था तो चलो भई एक बार अपन इतना देखते हैं प्रारंब जो है ना 1922 इस्वी के अंदर जो है ना 1922 इस्वी में शिकरक्षत्र के जाट किसानों द्वारा तो शिकरक्षत्र के जाट किसानों द्वारा जो है आपके यह आंदोलन प्र शिकर का सामन्त था आपके कल्यान सिंग कौन था भई शिकर का सामन्त कल्यान सिंग था अब आपन बात करेंगे नेत्रत्व किस ने किया था तो राम नाराइन चोदरी और हरी ब्रहम चारी ने किया था यह दोनों राजस्तान सेवासंग के क्या थे भई तो राजस्तान सेवास जो है ना उस राजस्तान सेवासंग के आपके सदश्य थे ठीक है अब आपन बात करेंगे अब आपन बात करेंगे तो ठाकुर देशराज 1931 में जो है ना भरतपुर के ठाकुर देशराज ने इस आंदोलन का नेत्रत्व किया हैना तो किसने नेत्रत्व किया तो भरतपुर के जो है ना भरतपूर के ठाकुर देशराज ने जो है ना वो नेत्रत्व किया था और अपन बात करेंगे तो ये जो आपका सिकर किसान अंदोलन है ना रामणाराइन चोधरी के प्रियासों से एक नूज बेपर हुआ करता था डेली हेराल्ड और यe डेली एराल्ट ये लंदन से प्रकसित होता था और इसके अंदर आपके सिक्कर आपके खबरें प्रकसित होती थी एक और अपन बात करें तो एक अंग्रेज सांसद हुए थे जिनका नाम था लोड़ पैथिक लोरेंस क्या नाम था उनका लोड़ पैथिक लोरेंस 1925 के अंदर जो है ना ब्रिटेन का जो House of Commons है जो ब्रिटेन का House of Commons है तो मतलब जो इंगलेंड की संसच जो है ना उसके अंदर सिकर किसान अंदुलन की मुद्दा उठाया सिकर किसान अंदुलन पर इन्होंने चर्चा की थी तो ये भी आपको द्यान में रखना है तो सिकर किसान अंदुलन के उपर चर्चा की थी इन्होंने लोड पेतिक लोरेंस ने जो की लोकसभा के सदश्य थे वहां का जो लोकसभा है वो क्या कहलाता है House of Commons कहलाता है ठीक है भई अब अपन बात करेंगे ये जो आपका सेखावाटी के अंदर थोड़ा सा ओर देख लेते हैं को यहां पर जो एना कुछ ऐसी बड़ी-बड़ी महतोपून गटनाय हुई थी तो उन गटनांओं के अंदर एक तो आपको याद रखना है कट्रातल सम्मेलन ये जो कट्राथल सम्मेलन जो है ना इस कट्राथल सम्मेलन का आयोजन हुआ आपके 25 अपरेल 1934 इस्वी को कब हुआ था 25 अपरेल 1934 इस्वी को हुआ था शीकर में जो कट्राथल जगे पड़ती है ना इस सम्मेलन की अध्यक्स कोन थी तो इस सम्मेलन की जो अधिक स्तिना उनका नाम था आपके किसोरी देवी क्या नाम था किसोरी देवी और ये महिलाओं का सम्मेलन था और इस सम्मेलन के अंदर जो है ना 10,000 से अधिक महिलाओं ने भाग लिया था कितनी महिलाओं ने भाग लिया था तो 10,000 महिलाओं ने जो ह वणा अत्याकांड है तो यह जो खुदन अत्याकांड हैPS 22 अप्रेL 1935 इस्वी को कब वह 25 अप्रेल 1935 इस्वी को वह था कुदन गाहों के अंदर अंग्रेज आए थे आपके टेक्स लेने के लेकिन एक डोक्री थी जिसका नाम था धापी देवी किया नाम था धापी देवी के कहने पर किसानों ने टेक्स देने से जो है मना कर दिया तो केपटन वेब ने जो एना फाइरिंग कर दी केप्टन वेब ने फाइरिंग कर दी तो उस फाइरिंग के अंदर जो एना कितने किसान सहीद होगे चार किसान जो एना वह सहीद होगे जो चार किसान यहाँ पर सहीद हुए थे तो एक का तो नाम था आपके चेतराम दूसरे का नाम था आपके टिकुराम तीसरे का नाम था आपके तुलचा राम और चोते का नाम था आपके आसा राम इन चारों का जो है राम नाम सत वहां पर क्या हो जाता है ठीक है ने और इन्हों ने टेक्स क्यों नहीं दिया तो इन्हों ने टेक्स इसलिए नहीं दिया क्योंकि वो जो धापी देव के कहने पर जो या तो धापी देवी द्वारा उत्साहित की जाने पर जो है ना उत्साहित चाहित गूंज वो आपके भीटेइन के हाउस ओफ कॉमन्स तक सुनाई दी थी तो इस अत्याकांड की गूंज मिन्स चर्चा इस अत्याकांड की चर्चा कहां पर हुई थी तो बिटें के यानी की इंगलेंड के हाउस ओफ कोमंस में ऊई थी तो ये चीज आप ध्sy हुआ पिदान में और देसों के अंदर भी चर्चा काविसे बना रहा था और आपको एक चीज थ्यान रखनी है यह आपका सेखावाटी किसान अंदुलन एना तो किस ने किया था तो इसे खावाटी जगात अंदॉलन का नेदरत्व किस ने किया था और ये नरोटतम लाल जोसी पिर बाद में राजस्थान विदान सभा के पहले अद्यक्स बने थे तो राजस्थान के पहले विदान सभा अज्यक्स भी फिर बाद में ये निरोत्तम लाल जोसी जो है वो आपके बने थे और इनका सम्मंद आपके सेखावाटी से रहा है 1949 में इन्होंने जकात आंदोलन का नेत्रत्व किया था और मेवाड का जाट किसान आंदोलन मात्री कुंडिया से प्रारंब हुआ था और ये मात्री कुंडिया आपके कहां पर है बही चितोड किडगे अंदर आता है और इसको मेवाड या राजस्थान का हरीद्वार केते क्या बोलते इसको मेवाड या फिर राजस्थान का जो है ना हरीद्वार कहा जाता है और यहां से 22880 किसानों ने आंदोलन प्रारंब कर दिया था लेकिन मेवाड महरणा ने किसानों की मांग को स्विकार कर लिया इस वज़े से जो है जल्दी से जो है फिर क्या हो गया यह आंदोलन समात हो गया था ठीक है तो यह द्यान रखना है जकात और फिर याद रखना है मातरी कुंडिया अब अपन बात करेंगे फिर इ का नित्रत्व न है तो यहीं आपको ध्यान में रखना लिए तो पोजी लंबरदार भरत-पूर और कुंवर नित्रत्व यह ऊजिए निया टॉपिक आपके मारत इन का इतिहास है तो मारवाड का इतिहास करवाने के लिए जो है हम पस्यवी राजस्तान के ही एक विश्व विख्यात सर को जो है आप सभी के बीच आमंत्रित करेंगे और वो सर आप सभी के लाडले अधित्यचारण सर हैं अधित्यचारण सर आप आएंगे और वो यह मारवाड का इतिहास करवाएंगे उसके बाद पुने मैं आऊंगा और जो बाकी के बच्चे हुए टोपिक्स जो है वो सारे करवाऊंगा ठीक है बई तो वेलकम सर जी पदारिये जैने बाद गुरुजी आप राम सुप्रिपर के चलो बच्छ नीचे आजाओं हाँ नमस्कार सभी को नीचे तो तार दिया गया है अच्छा चलो बई सभी लोग हाँ नमस्कार सभी को सर को थोड़ा आराम दे देते हैं आपन लंबे समय से चार बजे से सर लगे हुए हैं तो है टेस्ट में चल रहा है चलिए तो आओ भी सभी सुरू करते हैं आपन राज़्यस्तान में मुल रूप से राठोरों की तीन साखाएं थी मर्यास्तों की बात करूँ तो मतलब जो एक इकरण के समय उन्नी स्रियास्ते थी उनमें से मारवाड फिर मारवाड से एक अलग हुआ विकानेर और मारवाड से ही अलग हुआ एक किसंगड मारवाड के सासक राव जोदा के पुत्र विकाने विकानेर बसाया मारबार के सासक, मोटा राजा उदे सिंह के पुत्र, किसन सिंग ने किसन का जबसाया, ठीक है अब राठोड मूल रूप से यदी मैं बात करूं राठोडों की, तो राठोडों को लेकर दो मत्थ हैं, कि राठोड आये कहाँ से, इसको लेकर दो मत्थ है कि राठोड मूल रूप से आये कहां से थे एक मत तो कहता है कि राठोड जो थे वो कन्योज से आये थे कन्योज वैसे अपन बात करें तो तीन मत हैं कन्योज तूसरा कहता है यह दक्षिन भारत से आये थे दक्षिन भारत से आये थे यह जो कहते हैं यह कहते हैं कि यह कन्योज के गहडवाल है कन्योज के साथ जैचंद गहडवाल के वांसाज है तूसरा जो मत है वो यह कहता है कि यह दक्षिन भारत के राष्ट कुट है दक्षिन भारत के कोन है राष्ट कुट है यह राष्ट कुट से ही फिर नाम पड़ा राठोड राष्ट कुट से ही फिर नाम क्या लेकर उन मत को अपन देख लेते हैं कि राचोडों की उतपती के कौन-कौन से मत हैं. पहला जो मत है वह आपके पुस्तक हैं सिशननाम है राज रतनाकर जो कि सदासिव ने लिखी राज रत्मागर सदासीं यह जो राज रत्मागर की पुस्तक के सदासीं यह कहते है कि राठोड जो है वह हिर्णया कस्यप की सम्तान डूसरा जो मत है दूसरा जो मत है वो मुल रूप से नैनसी का है मोहनोत नैनसी का मत है जो मत है उस मत में कुछ लोग इनके समर्थक ओर हैं जिन्होंने इसका समर्थन किया है ये कहते हैं कि ये राठोड जो है ये कन्योज के साथ जैचंद गहडवाल के वनसज है किसके वनसज है जैचंद गहडवाल के वनसज है तो सेकिंड वाला जो मत्त है ये मानता है कि राठोड जो है ये जैचंद गहडवाल के वनसज है कन्योज का जो राजा था जैचंद जैचंदि के बंसा जाए अच्छा इस मत्क्या समर्थन करने वाले भी कुछ लोग है जैसे एक इतियासकार है जिनका नाम है पंडित विश्वेस्वरनाथ रेवू पंडित विश्वेस्वरनाथ रेवू जो पंडित विश्वेस्वरनाथ रेवू है वो इस मत्का समर्थन कर करते हैं दूसरे कौन समर्थन करते हैं इसका टोड़ बाबा इसमत का समर्थन करते हैं करनल जैम्स टोड़ इसमत का समर्थन करते हैं इसके अलावा जो आपका पर्थुराज रासो और जोदपुर राज्ये की ख्यात है उसमें भी यही माना गया है और इससे राठोडों को जोदपुर्राज्य की जो ख्यात है उसमें भी इसमें यही माना गया है जोदपुर्राज्य की ख्यात जो जोदपुर्राज्य की ख्यात है वो भी यही कहती है जोदपुर्राज्य की ख्यात है और यह सब राठोडों को सुरिय वंसी बताते हैं राठोडों को क्या बताते हैं सब राठोडों को सुरिय वंसी बताते हैं, सुरिय वंसी, ठीक है बई, तो दूसरा मती ये है, आप याद रख लेना, राज रतनाकर में ये कहा गया है, कि राठोड जो है, वो हिर्नाकस्यप की संतान है, दूसरा नैंसी का मुख्य रूप से मत है, कि ये कन्योज के सासक चंद गहडवाल के वंसज है, उसके अलावा, तीसरा जो मत है, वो दयालदास की ख्यात के नुसार है, तीसरा मत किस ने दिया है, दयालदासरी जो ख्यात है, दयालदासरी ख्यात, ये जो दयालदासरी ख्यात है, ये ये कहती है कि राठोड जो है, वो एक ब्रहमन है, जिन की संतान बताया गया ब्रहमन भल्राव की संतान बताया गया इसमें राठोडों को ब्रहमन भल्राव की संतान बताया गया उसके अलावा एक जो मत है वो डॉक्टर हारनली का है डॉक्टर हारनली और इस मत का समर्थन ओजा साब भी करते हैं यह कहते हैं राठोड जो है वो और ये जो डोक्टर हार नली है इनका समर्थन ओजा भी करते हैं गोरी संकर हिराजन ओजा ओजा भी इसका समर्थन करते हैं ओजा और ये दोनों क्या कहते हैं कि राठोड मूल रूप से कहां के हैं तो बदायू के हैं कहां के हैं बदायू के हैं ये उत्पति को लेकर मुख्य रूप से चार मत हैं बई उत्पती को लेकर मुख्य रूप से कितने मत हैं चार मत हैं हना जो भी होगा जैसे भी होगा मूल रूप से ये चार मत उत्पती को लेकर माने गए हैं अच्छा जो प्रोपर कहानिया चलती हैं जैसे मैंने आपको बताया जोदपुर राज जी की जो राव सीहा, अब मैं राव सीहा की दो चार बाते कर लेता हूँ, यह याद रख ले ना कन्योज वाली और यह आपकी राश्टरकुट वाली है ना, चलिए, राव सीहा, राव सीहा, राठोड वंस के या फिर मैं यह कहूँ कि राजस्तान के राठोडों के आदि पूरूस हैं, राजस्तान के राठोडों के क्या हैं, आदि पूरूस हैं, इन्होंने राजस्तान में राठोड राजबंस की इस्थापना किये, यह 1240 में किये बई, कब की है, 1240 में, 1240 में इन्होंने राजस्तान में राठोड राजबंस की इस्थापना किये, राव सीहा ने, अब देख था सेतराम उनके पिता है उनके पुत्र है सोरी राव सिहा तो राव सिहा के जो पिता है उनका नाम है सेतराम क्या नाम है सेतराम नहीं सेतराम सेतराम के सो संतान थी सेतराम के कितने संतान थी कुल सो संतान थी इनके सो पुत्र थे उनमें से एक थे सिहा उनमें से एक कौन थे उनमें से एक सिहा थे सिहा के बारे में कहा जाता है कि उननचास से उननचास से सिहा बड़ा और सिहा से बड़े 50, यानि सिहा कुल 51 में नंबर पे था, 49 से सिहा बड़ा, 49 से सिहा बड़ा, खुद सिहा, 49 से बड़ा, सिहा से बड़े 50, यानि 51 में नंबर पे सिहा, और इन से छोटे 49 हो रहें, तो इनके 100 संतान थी, अच्छा, ये माना जाता है, जब सिहा का जनम हुआ, जब सेत्राम के गर सिहा का जनम हुआ या आपके कन्नोज में उस समय मूल रूप से जोती सी जो थे उन्होंने जोती सी अच्छा होता क्या है आज के समय तो आपन बच्चे के जनम के बाद टाइम बगिरा पूरा नोट कर लेते हैं पहले के समय जो दाई हुआ करती थी वो सुरिय के अनुसार जमीन पर लकीर खीच दिया करती थी तो यहाँ पर भी यही हुआ अब वो दाई उस समय लकीर खीचना बूल गई उसके 10-15 मिनिट बाद में याद आया कि लकीर खीच नहीं है फिर उसने देखा कि क्या ही पता चलता है उसने उस समय जहाँ पर सुरिय था वाँ पर लकीर खीच दि फिर ब्रहमनों ने कुंडली वगेरा देखी तो ब्रहमनों ने कुंडली देखी जैसे ही देखी वो सारे चीजें देखी तो इसको सेतराम को यह कहा कि ये बच्चा आपके लिए खतरनाक है यदि आप इसका मुह देख लोगे तो आप इस दुनिया में नहीं रहोगे यानि पिता के लिए गातक है अब कोन ये चाहेगा कि खुद की मरत्यू हो तो तुरंत उन्होंने जलादों को बुलाया सेतराम ने और कहा कि इनको जंगल में छोड़िया हो सिया को कहा छोड़ दो जंगल में छोड़ दो और जंगल में छोड़ दो वहाँ पर ले जागे इसको मार दो अब वो जंगल में मारने के लिए गए वो जैसे ही मारने के लिए गए उन्होंने देखा भई इतने छोटे से बच्चे को मारा तो नहीं जाएगा एक काम करते हैं सेर की एक गुफा थी उस गुफा के अंदर छोड़ दिया कि अपन गुफा के अंदर छोड़ देते हैं जो भी होगा सेर अपने आप खालेगा अपने आःत से तो ये नई पाप औगा, ये नई मारा जाएगा, उसके बाद ने उस गुफा में छोड़ दिया, जब उन्होंने गुफा में छोड़ा, तो सेरनी को फिर ये लगा, थोड़े समय बाद, ये भी मेरा बच्चा है, उन्हीं के साथ रहने लगा, दीरे दीरे फि इनके कोई प्रोपर राजा नहीं था अब ये पालिवाल ब्रामन मुल रूप से व्यापारी थे व्यापार किया करते थे एक बार ये जा रहे थे कन्नूज की तरब जा रहे थे इन्होंने देखा कि जंगल में तीन सेर हैं और एक कोई बच्चा है जो कि जानवरों की तरह ही चल रहा है सेर के जैसा ही बरताव कर रहा है और वो उनके साथ बराबर लड़ रहा है उन सब को प्राजित कर रहा है उसके बाद में वो गए सेतराम के पास सेतराम को जाके बताया सेतराम को जब जाके बताया कि ऐसे ऐसे है और इस इस परकार से मामला है सेत्राम ने उसे बुलाया मंगवाया किसी से फिर वहाँ पर सेत्राम को समझ में नहीं आया कि मामला क्या वो जलाद वहाँ पर खड़े थे जलादों ने का कि यदि गुना माफ कर दो तो बता हम देंगे की मामला क्या है का सोगुना माप हैं, बताऊ क्या मामला है, उन्होंने का ऐसे ऐसे हम ऐसे ऐसे छोड़ कर आए थे, फिर पालिवाल ब्रामनों को सीतराम ने का कि आपका बहूत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे मेरे बच्चे से मिलवा दिया, ऐसे हो गया, वो हो गया, उसके बाद में पा भी ले जाओ, बुला नहीं, हमें तो यही चाहिए, और सेरों के साथ था इस कारण नाम हो गया सिहा, तो सिहा को ले आया, अब यह कहानी सच है या गलत, जो भी है, जैसा भी है, पर अपने को माननी पड़ेगी, एक बार के लिए मान लो, यूगो यूगो से यही कहानी चलती को, आगे चलकर इनकी मृत्यू भी यही पर हुई, राव सिहा की, राव सिहा की जो मृत्यू हुई, यूद लड़ते हुए, मुसलमानों से, जो आपके 1273 में, 1273 में, यही पर इनकी मृत्यू हो गई, याद रखना, इनकी जो छत्री है, वो बिठु पाली में इस्तीत है, यह दो तीन नोर्मल, नोर्मल सी जानकारी आप राव सिहा के बारे में याद रख लेना, राव सिहा के बाद में, आगे चलकर मारवार की जो सासक बने, वो बने आसनात, जब मैं पाबुजी आपको पढ़ाता हूँ, तब भी माँ आपको बताता हूँ, आसनात, आसनात के बारे में अपने को ज़्यादा कुछ नहीं याद रखना, नोर्मल याद रख लेना, इनके बाद में आसनात सासक बने, जो कि आपके 1273 से लेकर, 1291 तक राजा बने, आसनात के बाद में जो राजा बने, वो बने राव दूहड, राव दूहड, राव दूहड, इनको अपन राव दुलड भी कहते हैं राव दुहड के बारे में आपको ज़्यादा कुछ याद रखने क्या हो सकता नहीं है आप सिर्फ इतना सा याद रख लो जो कि अपन लोक देवियों में पढ़ते हैं इन्होंने अपनी कुल देवी नागनेची माता के मंदिर का निर्मान करवाया दक्षिन भारत से ये परतिमाले कराये थे जो कि मैं आपको अपने जब देवियां अपन पढ़ते हैं नागनेची माता जब अपन पढ़ते हैं तो मैं आपको पढ़ाता हूँ नागनेची माता के मंदिर का निर्मान करवाया नागाना में इन्होंने मंदिर का निर्मान करवाया नागाना वर्तमान में कहा पर है तो नागाना वर्तमान में बालोत्रा जिले में है कौन से जिले में है बालोत्रा जिले में है जाना नागाना बालोत्रा में इन्होंने अपनी कुल देवी नागनेची माता के मंदिर का निर्मान करवाया। जाना बालोत्रा में अपनी कुल देवी नागनेची माता के मंदिर का निर्मान करवाया। ठीक ठाक पढ़ना तो वो है राव चूडा जिनको आप राव चूडा भी कहते हो आना राव चूडा या फिर अपन कहते हैं राव चूडा इनके बारे में दो तीन चीज़ें अपने को याद रखनी है। सबसे पहले राव चूडा का कारियेकाल याद रहे बहुत अच्छी बात है वड़ना कोई बात नहीं है। राव चूडा का जो कारियेकाल है वो आपके 1384 से लेकर 1423 तक इनका कारियेकाल है। मंदोर को इन्होंने राजदानी बनाई और मंदोर इनको मिला दहेज में मंदोर में इंदा परतिहार थे परतिहारों की इंदा साखा थी इंदा परतिहारों ने अपनी पुत्री का विवा इनके साथ किया था और इन्होंने फिर मंदोर को राजदानी बना दी अच्छा इन कि इंदा को उपकार राठोड कभी नहीं बूलेंगे चुंडा को चंवरी पे बैठाया यानि अपनी बेटे के साधी की और मंदोर दहेज में दे दिया तो इन्होंने मंदोर को क्या बना दी इन्होंने मंदोर को राजदानी बना दी अच्छा इनके बारे में आपको दो तीन चीज़ें और याद रखनी है इनके जो मैन रानी है मैन जो रानी है वो दो है दो है जिनके बारे में अपने को थोड़ा बहुत याद रखना है दो रानी है कौन कौन सी है एक रानी है जिनका नाम है चांद कमरी एक रानी का क्या नाम है चांद कमरी ये जो चांद कमरी है इन इन्होंने चांद बावडी का निर्मान करवाया है मंदोर में कौन सी बावडी का निर्मान करवाया है तो मंदोर में इन्होंने चांद बावडी का निर्मान करवाया है कौन सी बावडी चांद बावडी का निर्मान करवाया है अच्छा ये जो आपके ये जो आपके चांद कमरी हैं इनके एक पुत्र था एक पुत्री थी चांद कमरी का जो पुत्र है उनका नाम है रनमल पुत्र का नाम क्या है रनमल और इनके जो पुत्री है उनका नाम है अंसाबाई पुत्री का नाम क्या है तो पुत्री का नाम है अंसाबाई अब यहां पर एक ठीक ठाक सी कहनी देखना भई इनके पुत्री का नाम है अंसा भाई अब आगे चलकर जो यह आपके राव चुड़ा है यह एक दूसरी रानी से साधी करते हैं जिनका नाम है किसोर कमरी किसोर कमरी से जब यह साधी करते हैं तो साधी इसी सर्थ पर करते हैं कि उत्पन पुत्र गद्धी का उत रनमल बनेगा पर अब यहां पर इनसे साधी इस सर्थ पर किये कि उत्पन पुत्र गदी का उत्रादी कारी होगा इसके बाद में यह जो किसोर कमरी है इनसे उत्पन पुत्र है उनका नाम है काना कौन है काना तो यहां पर थोड़ा सा आप याद रख ले ना उसके बाद में अब रनमल राजा नहीं बन पाएगा, राजा तो कौन बनेगा, हाँ वो चांदबावडी अलग है, ठीक है, वो चांदबावडी अलग है, अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर क्या हुआ, यह काना राजा बनेगा, तो इन्होंने काना को उत्रादिकारी गोसित कर दिया, क जोजावर की जागीर देदी रणमल को रणमल को कौन सी जागीर देदी रणमल को देदी जोदावर की जागीर अब जोजावर में रणमल चला गया रणमल अपने परिवार को ले गया अपनी मा को ले गया अपनी बहीन को ले गया अब ये जोजावर की जागीर से संतूस्त नहीं हुआ भई सीधी सी बात है जो वेक्ती राजा बनने का सपना देख रहा है उसको आपने जागीरदार बना दिया तो वो संतूस्त थो नहीं हो पाएगा ये थो वो वाली सी बात लग रही है मुझे की राहुल गांदी को विदायक बना दो वैसा सा ही मामला लग रहा है तो ये जोजावर की जागीर से संतुष्ण नहीं हुआ आगे चलकर रणमल चला गया मेवाड रणमल कहां चला गया मेवाड और इस समय मेवाड में जो सासक है वो है राना लाखा राना लक्से सिंग मेवाड में राजा कोन है इस समय मेवाड के जो राजा है वो है राना लाखा ये राना लाखा के पास चले गए उसके वाद में मतलब मेवाड चले गए मेवाड चले गए उस समय मेवाड के सासक है राना लाखा अब इनको अंसा भाई की साधी करनी थी, किसकी साधी करनी थी, अंसा भाई की साधी करनी थी, अब ये जो आपके राणा लाखा हैं, इनके एक पुत्र हैं, जिनका नाम है युवराद चुंडा, क्या नाम है, युवराद चुंडा, युवराद चुंडा, आपने मिवार में राना लाखा को ही कहेगा, यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर दूत गया रनमल की तरप से, मेवाड महराना राना लाखा के पास, और लाखा को जाकर कहा, कि मैं मेवाड राजकुमारी अंसाभाई का नारियल, मेवाड महराना लाखा के पुत्र युबराद चुंडा के लिए में चल रहा था, चुंडा ने कहा कि हाँ अब बुड़ापे में अमारे लिए तो कौन लाये, युब राज के लिए तो लाइन लगी पड़ी हैं, यदि अमारे लिए लाओ, तो पैचाने कि आप अमारे लिए लेकर आए हो, अब दूत क्या ही करे, दूत वापस चला गया, दूत ने वापस जाकर कहा, रनमल का दिमाग खराब हुआ, सब का दिमाग खराब हुआ, पर चांद कमरी का दिमाग खराब नहीं हुआ, चांद कमरी ने कहा कि कोई बात नहीं करदो साधी, पर सर्त वो ही रखो जो मारवाड में है, अब उसके बाद में दूबारा गया दूथ साम को, दूथ ने जाकर कहा कि मैं महरवाड राजकुमारी अंसाबाई का नारियल मेवाड महराना राना लाखा के लिए लेकर आया हूँ, मन में लड़ू फूटा, नया केरबरी डेरी मिल्क, ऐसा साही मामला हुआ, अब लाखा से साधी कर दी गई भी अंसाबाई की, और साधी इस सर्थ पर कर दी गई कि उत्पन पुत्र गद्धी का उत्रादिकारी होगा, साधी से पहले यूवराज चुंडा से पूछा गया, तो यूवराज चुंडा ने कहा मेरे बाप पहले आप, आप कर लो साधी, यूवराज कहा जाता है मेवाड का बिस्म पितामा कहा जाता है अब उसके बाद में क्या हुआ भई कि राना लाखा से साधी हो गई किसकी औनसाभाई की तो पुत्र उत्पन वांगा नाम है कि उत्र क्या नाम है मोकल अब सरुवाति संग्रक्षक बांगा यूराच थोड़े समयँ बाद यह जो आपके राना यह जो आपके रंड मल हैं इन्यों ने अपनी भहीं अन्सवाई को बैकाना चुरू किया और अन्सवाई को यह कहना चुरू किया कि यह मार देगा तो यह जो युवराद चुंडा उसके बाद में मांडू चले गए मांडू के जो सरदार थे उसंग सा मांडू के जो सुवेदार थे उसंग सा उनके पास चले गए तो यह आगबार आप यहां तक याद रख लेंगे ठीक है तो यहां पर फिर मेवाड में सासक बन गए मोकल और उसके ब रनमल है इनके बारे में एक चीज और याद रख लेना रनमल को चितोर दुर्ग में मारा गया यूव राद चुंड़ा फिर दुबारा मेवाड में आ गए एक बार रनमल अपने पुत्र जोदा के साथ मेवाड गया हुआ था किस के साथ गया हुआ था जोदा के साथ कहां गया हुआ था मेवाड गया हुआ था अच्छा मेवाड में जो अंसा भाई ये रणमल की बहीं उनकी एक दासी थी जिसका नाम है बारमली जिसका क्या नाम है बारमली ये जो वा था तो साम का समय था, बार्मली ने फोन करके बुलाया होगा, आना बार्मली ने फोन कीया रनमल को कि जल्दी आजाओ दो दिन बाद न्यू इर'' तो कल अपन इन्जोई करेंगे new year पे आप पाल्टी साल्टी करना और आप मेवाड आजाओ रनमल ने का भी ठीक है रनमल आ गया रनमल ने का ठीक है मैं छोरे को भी साथ लेकर आ रहा हूं तो रनमल जोदा को लेकर साथ आ गया new year इन्जोई करने के लिए अब रनमल बैठा हुआ था साम को बढ़िया पी रहा था बारमली पैक बना बना के दे रही थी थोड़े समय बाद पता नी रनमल की दिमाग में क्या ही हुआ जोदा को खाना वाना खिला के सुला दिया गया कि तू टाइम पर सोजा अब ये कहा कि मैं मारवाड की मारानी कैसे बनूँगी तो उसने का कि मैं बहुत जल्दी कुंबा को प्राजित करके कुंबा को मार के मेवाड पर अधिकार कर लूँगा बारमली के अंदर राष्टेता जगी कि राष्टेता बड़ी चीज है उसके बाद में बारमली युवराद चुंडा के पास गई उनको जाकर का चुंडा ने का कोई बात नहीं आप इसको थोड़ा बहुत और पिलाओ और फिर इसको बांध दो वहीं पर फिर मैं चुंडावत सरदारों को बेज रहा हूँ चुंडावत सरदारों को बेजा चुंडावत सरदारों ने उसके बाद में रणमल को वहीं पर मार दिया जोदा को भी नोने मारने का प्रियास किया उस समय एक नागची था नगाडा बजाने वाला उसने जोदा को बचा लिया नागची ने उस समय नगाडा बजाना शुरू किया और कहा तारो रनमल मारी हो जोदा बाग सके तो बाग कि आपके रनमल की मृत्यू हो चुकी है जोदा बाग सके तो बाग यहाँ पर बाग सकता है तो बाग जा अब जोदा वहाँ से निकल गया और जोदा ने आगे चलकर एक गाउं है जिसका नाम है कोहूनी कोहूनी गाउं है ये जो कोहूनी गाउं है ये वरत्मान में बिकानेर में है कोहूनी गाउं में सरन ले ली और कोहूनी गाउं कहां पर है बिकानेर में तो याद रखना रनमल क कोहुनी गाउं में सरन ले ली और यहां से इन्हों ने एक दो बार जीतने का प्रियास भी किया पर यह नहीं जीत पाए उसके बाद में एंड में हां एंड में जोदा ने क्या किया एंड में जोदा ने क्या किया यह जो मंडोर के आसपास वाला छेत्र था इस छेत्र पर अध बेटे दोनों साथ आये, और मैं क्या ही बता रहा हूं, जोदा का बेटा था, आपके रनमल का बेटा था, राव चुडा का बेटा रनमल, रनमल का बेटा जोदा, ठीक अभी, चलो, अब देखो, उसके बाद में जोदा ने क्या किया, जोदा ने क्या किया, उसके बाद में ज 1403 में, 1403 में, दो लोगों को प्राजित किया, जिनमें से एक आपके अक्का सिसोदिया, दूसरे आपके हाहाडा हिंगोला या हिंगलू आप जिसको कहते हो, हाहाडा हिंगोला, तो एक तो अक्का सिसोदिया, अक्का सिसोदिया, एक तो इन्होंने अक्का सिसोदिया को आहाडा हिंगोला इन दोनों को प्राजित कर दिया हिंगोला और इन दोनों को प्राजित करके आहाडा हिंगोला को प्राजित करके मंडोर के आसपास के छित्रों पर अधिकार कर लिया प्राजित करके मंडोर के आसपास के छित्रों पर अधिकार कर लिया आसपास के छित्रों पर अधिकार कर लिया, जोदा ने अधिकार कर लिया, फिर मेवाड और मारवाड के बीच एक संदी हुई, मेवाड और मारवाड के बीच जो संदी हुई वो संदी आप लोगों ने मेवाड में भी पड़ी होगी जिस संदी का नाम है आवल बावल की संदी संदी का नाम क्या है संदी का नाम है आवल बावल की संदी अगली एक संदी जिसका नाम है आवल बावल की संदी में हुई भई, कब हुई, 1453 में हुई, ठीक है? किसra इस्तान पर estaan पर हुई, तो यह स और लाज़ात में हुई थी भई, कहाँ पर हुई थी? सोज़त में हुई थी, तो यह जो संदी हुई, यह सोज़त में हुई, सोज़त, यहाँ पर दो पेड़ थे, एक तो आवला और एक बंबूल दोनों को मेवाड मारवाड की सिमा निरधारित की गई दोनों को मेवाड और मारवाड की सिमा बनाई गई तो इसी कारण इस संदी का नाम पड़ा आवल बावल की संदी कौन सी संदी आवल बावल की संदी और मारवार के जोदा मारवार के संधी। इसकी अद्देस्ता किस ने की तो इसकी अद्देस्ता आपके अंसा भाई ने की। इस संधी के तहट मेवाड और मारबार की सीमा निर्धारित हो गई उसके अलावा इस संदी के तहट जो आपके जोद्धा है उन्होंने अपनी पुत्री का विवा कुंबा के पुत्र से कर दिया हाना यह अपने मेवाड में पढ़ा होगा एक दो चीजे इसमें और याद रख लेना उस में आजा बएlot सौजत की महंदी परसीद है जोदा को मारवार में शामंदी पर था है मारवार की सामंती पर था मारवार की जो सामंती पर था है मारवार की जो कौन सी पर था है जो सामंत वादी पर था है या फिर मैं कहूं कि मारवार की जो सामंत पर था है मारवार की जो सामंत पर था है इसका वास्तविक संस्तापक माना जाता है सामंत पर था का वास् करते हैं अगले मुख्य मुख्य राजा ही लेंगे अगले राजा की बात करेंगे राव माल्देव राव माल्देव की बात करेंगे ठीक अगले राजा की रूप में बात करते हैं राव माल्देव राव माल्देव का जो सासनकाल है ये आपके 1531 से लेकर 1562 तक है 1531 से लेकर कहा तक है? 1572 तक इनका सासनकाल है. दो- तीन मैन मैनें चीजिए और याध रख लो. मालडेव का जो राज्जा बिसेक हुआ, पित्रहंता है, इननोंने अपने पिता गुमारा था? राज्जाविसेक, इनका जो राज्जाविसेक हुआ वो सोज़त में हुआ वह, मालदेव का राज्जाविसेक कहां पर हुआ, कई बार परसन आता है, मालदेव का राज्जाविसेक कहां पर हुआ, तो मालदेव का जो राज्जाविसेक है वो सोज़त में हुआ, अब मालदे उस समय इन्होंने सेना बेज कर सहायता की थी, जब विक्रमादित्ते मेवाड के सासक थे, अल्पवेस के सासक थे, उस समय जब आकिर्मन हुआ, जिसके बाद आगे चल कर 33 मेवाड सितोड का दूसरा साका संपन हुआ था, उस समय, तो एक तो आप ये याद रखना, 1532 में, के सुबेदार, गुजरात के सुबेदार, पहदूर साह के, पहदूर साह के, मेवाड आक्रमन के समय, मेवाड की साहिता के, आक्रमन के समय, पहदूर साह के, मेवाड, आक्रमन के समय के समय के समय मेवाड की साहिता की या मेवाड की सेनिक साहिता की सेना बेजकर साहिता की मेवाड की साहिता की मेवाड की सेनिक साहिता की ठीक है इसके बाद में एक आप यह याद रखना आगे चलकर बनवीर के विरुद इन्होंने उदै सिंग की साहिता भी की थी है ना तो बनवीर के विरुद उदै सिंग की साहिता की इन्होंने इन्होंने बनवीर के विरुद उदै सिंग की साहिता की इन्होंने बनवीर के विरुद उदै सिंग की साहिता की इन्होंने बनवीर के विरुद उदै सिंग की साहिता की इन्होंने बनवीर के विरुद उदै सिंग की साहिता की इसके बदले में उदै सिंग ने इनको एक तो ह पाथी बेजा जिसका नाम था बसंत राय बसंत राय नामक एक हाती बेजा और इनको फिरोजे पेस किया फिरोजे का मतलब होता नगीना एक नगीना पेस किया नगीना आपको पता है तो उदय सिंग ने सेर्चा सूरी को भी फिरोजे बेजा था और माल देव को भी फिरोजे बेजा था, तो ये और याद रखना, उदै सिंग ने इनको इसके बदले में क्या दिया, उदै सिंग ने इसके बदले, उदै सिंग ने एक हाती बेट किया, जिसका नाम क्या है, बसंत राए, ठीक है, बसंत राए, उदै सिंग ने, माल देव को, माल देव को, बसंत राए ना समक राथी तथा फिरोजे बेंट किये फिरोजे मतलब नगीना ठीक है फिरोजे बेंट किया याद रख ले आगई बाद समझ मैं उसके बाद में आगे चलकर माल देव ने क्या किया हाँ फिरोजा नहीं फिरोजे यह क्या हो रख चल फिर आजवागर फिर आगे दो ती चीजे और याद रख लो आगे चलकर 1532 में बद्राजून का एक सासक था जिसका नाम है वीरा सिंगल इन्होंने वीरा सिंगल को प्राजित किया और बद्राजून की जो जागीर थी वो इ इनका नाम है रतन से किसने किसने सोब्दी माल देव ने सोब्दी तो याद रखना 1532 में 1532 यह लगबग 1532 में 1535 में पद्राजून पद्राजून के सासक था पीरा सिंगल पद्राजून के सासक पीरा सिंगल को इन्होंने प्राजित किया पीरा सिंगल को बाद इन्होंने अपने पुत्र रतन सिंग को जागीर सौपती तो बद्राजून की जो जागीर थी वो अपने पुत्र रतन सिंग को सौपती मालदेव ने अपने पुत्र रतन सिंग को सौपती रतन सिंग को सौपती रतन सिंग को सौपती ठीक है बद्राजून की जो जागी जिसका नाम है हीरा बाड़ी का युद थे कौनसा युद लड़ा 1533 में मालदेवने एक युद लड़ा जिस युद का नाम है हीरा बाड़ी का युद हीरा बाड़ी का युद हीरा बाड़ी का युद ये जो हीरा बाड़ी का युद है ये इन्होंने लड़ा 1533 में लड़ा ये जो हीरा बाड़ी का युद्धा है ये किस-किस के मद्धे हुआ भई तो ये आप लोग याद रखेंगे ये आप लोग याद रखेंगे कि ये जो हीरा बाड़ी का युद्धा है ये मारबाड और नागोर के मद्धे हुआ किस किस के मद्दे हुआ यह जो युद्ध है यह मारवार वर्सेज नागोर है मारवार वर्सेज नागोर यह मारवार वर्सेज नागोर है मारवार और नागोर के मद्दे यह युद्ध हुआ है अच्छा इस समय मारवार के सासक कौन है तो नागोर के इस समय, नागोर के इस समय जो सासक है उनका नाम है दोलतखां। दूसरी बात, यह जो आपके मालदेव वो खुद नहीं था, इस समय मालदेव का इस युद में जो सेनापती था, वो वीरम मंगलयो। ता वीरम मंगलियोर्थ था तो इस समय वीरम मंगलियोर्थ यहां पर यह जो आपके दोलत खां है यह प्राजित हो गया उसके बाद में दोलत खां प्राजित हो गया और इधर है वीरम मांगलियोत विजय हो गया जैसे ही वीरम मांगलियोत जीता वीरम मांगलियोत को मालदेव ने नागोर का सुबेदार नुट कर दिया नागोर का क्या बना दिया तो याद रखना वही नागोर का सुबेदार बना दिया वीरम मांगलियोत को नागोर को क्या बना दिया सुबेदार बना दिया तो याद रखना इराबाडी का यूद। पिर इराबाडी का यूद जो कि 1533 में हुआ मारवाड वरसेश नागोर, मारवाड के साथ माल देव और नागोर के साथ दोलत खान वीरम मंगलियोत इस समय मुख्य से नापती था यहां पर माल देव का और वीरम मंगलियोत जीच जाता है उसके बाद में वीरम जो मंगलियोत बीरम जो मंगली होता है इसको यहां का क्या बना दिया जाता है। नागोर वाला इसका एक हाथी था। किसका हाथी था। दोलत खान का एक हाथी था, दोलत खान का जो हाथी है उसका नाम है दरिया जोज, क्या नाम है दरिया जोज, दोलत खान का जो हाथी था उसका क्या नाम है दरिया जोज, हाथी का नाम है दरिया जोज, दोलत खान का एक हाथी है जिसका नाम है दरिया जोज, इस हाथी को लेकर माल देव माल देव और आपके ये जो आपका वीरम मांगली होता है इन दोनों के मद्दे विवाद उत्पन हो गया माल देव और वीरम मांगली हो ये जो आपका वीरम मांगली होता है इनके मद्दे विवाद उत्पन हो गया वीरम मांगली होता है माल देव के मद्दे विवाद उत्पन हो गया था कौन से हती को लेकर कौन से हती को लेकर तो ये जो जरिया जो साती है इसको लेकर विवाद उत्पन हो गया आगे चलकर इन दोनों के मद्दे इन दोनों के मद्दे युद्धुवा माल देव ने 1535 में वीरम देव को प्राजित कर लिया और मेरता प्राधिकार कर लिया मेरता प्राधिकार कर लिया ये मुलूप से मेरता का जागिरदार था आगे चलकर इन्होंने वीरम देव से अजमेर भी छिन लिया फिर वीरम देव सेरसासूरी की सरण में चला गया किस कि सरण में चला गया था सेरसासूरी की सरण में चला गया तो याद रखना एक तो सेरसासूरी को ये उकसाएगा जाके एक तो सेरसासूरी को ये उकसाएगा तो याद रखना माल देव ने 1535 में 1535 में वीरम देव को प्राजित कर दिया इस वीरम मंगलियोत को प्राजित कर दिया वीरम को क्या कर दिया प्राजित कर दिया और प्राजित करके इनका जो मेड़ता था वो छीन लिया ये मेड़ता का जागिरदार था मेड़ता छीन लिया उस समय बाद इनके पास अजमेर भी था तो इनसे अजमेर भी छिन लिया गया आगे चलकर इनसे क्या छिन लिया गया अजमेर भी छिन लिया गया और ये जो आपके विरम मंगली होता है ये अब चला गया किस के पास सेरसा सूरी के पास तो अब तो सेरसा सूरी के एक ये जाकर ऐसे चूट के बरेगा चल माल देव को औरा फिर एक राव जेटसी का पुत्र जाएगा आगे अपन बात करेंगे तो ये सेरसा सूरी के पास चला गया भाईया फिर आगे चल कर सेरसा सूरी मुठी बरवाजरे के लिए इंदूस्तान की वादसाथ खोदूंगा वाला बात करेंगा ठीक है ये आप याद रखना उसके बाद में रूठी राणी वाले मामले में मुझे ज़्यादा बताने कि आओ सेकता नहीं है रूठी राणी रूठी राणी भरनाر लम्बा चोड़ा टाइम निकल जाएगा आप सब को पता है रूर्ठीरानी वाला मामला क्या था मुझे नहीं लगता कि सिवाना पर अभियान करेगा सिवाना पर अधिकार करेगा तो मालदेव का अगला जो अभियान है उसका नाम है सिवाना अभियान ये जो सिवाना अभियान है ये 1538 का है वई सिवाना अभियान कब का है तो ये याद रखना 1538 का है 1538 का है सिवाना अभियान ये जो सिवाना अभियान है इसका कारण देखो कितना खतरनाग है इतना इसका कारण कितना खतरनाग है ये देखो इसका कारण ये है कि सिवाना का एक सासक था जिसका नाम था डूंगर सिवाना का सासक था और सिवाना का जो सासक था उसका नाम है डूंगर सिवाना का जो सासक था जिसका नाम है डूंगर सिंग को नागोर अभियान के दोरान माल देव ने सूचना बेजी थी, फोन किया था माल देव ने, और माल देव ने फोन करके का कि सुन मेरी बात, नागोर पर आकरमन करने जा रहा है वीरम, वीरम मंगलियोत, मेरता बाला, तु उसकी साहिता करना बढ़ना तेरी खेर नहीं है इसने का कि ठीक हैसाब कर लूँगा अब इस बेटी के बाप ने फोन बंद कर लिया और फिर मालदेव को का कि मेरा फोन डिस्चार्ज हो गया था और मुझे लोकेशन आपने बेजी नहीं थी जाना का है मुझे पता नहीं मैं वीरम को फोन करकर क के ठक गया विरम का फोन लगनी रहा था मालदेव ने का तेकं फाल तु बात्ते करने के बिपास लिए ये पास टाइम यह ज्ञाद है मुझे सब बातों का पता है का पागल मत समझ ऐसे ही मैं पागल नहीं हूँ तो उस कारण से इस विवाद को लेकर मालदेव ने इस पर डुंगर सिंग पर आकर्मन कर दिया डुंगर सिंग को प्राजित कर दिया ठीक है और सिवाना पर भी मालदेव का अधिकार हो गया मालदेव का अधिकार हो गया मालदेव का अधिकार हो गया मालदेव का अधिकार तो सिवाना पर आकर्मन के आगई बाद समझ में अब आजाओ भई इसके बाद में मालदेव के समय सरुवाती दोर में मेवाड और मारवाड की सम्मंद अच्छे थे end में आगे चलकर end में आगे चलकर मेवाड और मारवाड के मद्देवी विवाद हो गया तो मेवाड और मारबाड विवाद मालडेव के समय मेवाड मारबाड विवाद क्या होता है उसकी भी अपन बात कर लेते हैं हुआ क्या बई ये जो आपके सर सिम जियो की सिम होगी जो भी सिम होगी ने ट्रक नहीं आया होगा जो भी प्रोब्लम होगी चलो जो भी चलता होगा रे X Y Z समझ रहे हो मैं कहना क्या चा रहा हूँ बावना समझो मेरी सब्दों पर क्यों जा रहे होगा आप लोग चलो देखो भी इस समय मेवाड का एक वेक्ति था मेवाड का एक वेक्ति था जिनका नाम है जाला सज्जा क्या नाम है जाला सज्जा ये जो जाला सज्जा है इनका पुत्र जाला सज्जा का पुत्र जिनका नाम है जेत सिंग ये जेत सिंग उदैपूर छोड़ के मारवार आगया उदैपूर मेवाड छोड़के जोदपुर आ गया मारवाड आ गया मारवाड के सासक वीरमदेव वीरमदेव ने इनको एक जागीर दे दी जेद सिंग को एक जागीर दे दी और जो जागीर दी उसका नाम है आपके खेरवा का पट्टा दे दिया कौन सा पट्टा दे दिया खेरवा का प सवरूप दे जिनका नाम है जाली-रानी कहेंगी दोनों को अपन जाली-राणी कहेंगी दोनों जेत सिंग ने, अब देखो भई, मालदेव को पता चला, मालदेव ससुराल गया, और मालदेव ने जाके कहा कि ये क्या किया आप लोगों ने, इस छोटे वाली की सगाई मेवाड क्यों की, उदे सिंग से क्यों की, मैंने आपको बैटर मेसेज कर रखे हैं वोडसप पे, आप ने समझाने का प्रियास किया, कि मानलो बड़े वाली दिदी आपको, छोटे वाली की भी आपसे ही कर दें साधी, ऐसा थोड़ी है, बोलो मैंने कह दिया ना, इसकी साधी मेरे से ही होगी, अब एंड में ये नहीं माने, साधी उदेख से कर ली, उदेख सिंग को मेसेज किय मेरे साधी से विवा तू नहीं करेगा, मेरे साधी से विवा तू नहीं करेगा, तो उसके बाद मैं उदेख सिंग नाराज़गी साथ दिखाई देगी, वैस विवाद उत्पन हुआ इस कारण था, पीर आजाओ पई, अब माल्देख से अधिकार कर वाथे हैं, विकानेर बिकानेर पर अधिकार करवाते हैं और इस समय जो युद्ध हुआ इसका नाम है साहेबा या पाहेबा का यूद कौन सा यूद है? साहेबा या पाहेबा का यूद पाहेबा कैदो या साहेबा कैदो पाहेबा या साहेबा का यूद पाहे बाया साहे बाका यूद पाहे बाया साहे बाका यूद कौन सा यूद है पाहे बाया साहे बाका यूद ठीक है हाँ अब जो भी होगा जैसा भी होगा पाहे बाया साहे बाका यूद पाहे बाया साहे बाका यूद ये जो पाहेबा या साहेबा का युद है ये कब हुआ तो ये 1549 में हुआ वही किस किस के मत दे हुआ तो ये युद मारवार वर्सेज बिकानेर मारवार वर्सेज बिकानेर मारवार वर्सेज बिकानेर मारवार और बिकानेर के मत दे हुआ इस समय मारवार का सासक कौन है तो बिकानेर के इस समय सा सक है राव जेटसी इस समय बिकानेर के सा सक है तो राव जेटसी इस समय बिकानेर के सा सक है ठीक है अब देखो यहाँ पर मालदेव का जो सेनापती है वो है कुमपा मालदेव का सेनापती कोन है कुमपा मालदेव का सेनापती है इधर राव जेटसी लगा कि मैं युद हार रहा हूं तो राव जेटसी का पुत्र है जिसका नाम है कल्यानमल पुत्र का क्या नाम है पुत्र का नाम है कल्यानमल और यह जो कल्यानमल है इसने सरुवात में सिर्सा में सरन ले ली अरियाना में सरन ले ली और उसके बाद में ये भी चला गया सेरसा सूरी के पास चला गया शेर सा सूरी के पास कौन चला गया कल्यानमल चला गया राव जेट सी इस युद में वीरगती को प्राप्त हुआ राव जेट सी इस युद में क्या हुआ तो राव जेट सी इस युद में वीरगती को प्राप्त हो गया वीरगती को प्राप्त हो गया तो जीत गया कौन? कुमपा जीत गया, जैसे ही कुमपा जीता, मालदेव ने तुरंत कुमपा को दो जागिने परदान कर दी, जिसमें एक तो था डीडवाना और ये सेखा बाटी वाला जो छेतर है, इस पर भी इस समय लगबग, मतलब सिर्षा तक मालदेव का अधिकार था, सिर्षा तक मालदेव का अधिकार था, तो एक तो डीडवाना और दूसरी जुन्जनू, डीडवाना और जुन्जनु वाला जो छेतर है, इसकी जागिर परदान कर दी, किसको कुमपा को परदान कर दी, तो कुमपा को डीडवाना और जो जुन्जनु वाला छेतर है, यहा च्छलो तो यह आप लोग याद रखले ना मेवाड और मारवाड और विकानित विदात साहबाया पाहवागा कायोत उसके बाद मैं आ जाओ भई अब लड़बा देते हें सेरसा-सूरी ना मैपfs से चूट का बर रहा है कोँ वीरम एक तरफ से सूट का बर रहा है कोँ कल्यानमल की उस मालदे उसे फुटकरा मिलवा दो यह परेसान कर रहा है सबको सब के सबको वहाँ से निकाल रहा है तो एंड में फिर आता है सेरसासूरी एक खड़ा हो कि बई चलता हूं और दोनों के मध्धे जो युद्ध होता है उसका नाम है गिरी सुमेल का युद्ध पाली में था, अभी ये ब्यावर में है तो ब्यावर का युद भी कहेंगे क्या अभी वर्तमान में ये ब्यावर जिले में है, जेतारन वाला छेतर तो वर्तमान में ये गिरी सुमेल वाला जो छेतर ये ब्यावर जिले में है, ये युद कब हुआ भई अपने बाई साब माल देव जी, माल देव, मारवाड, माल देव, और इधर है सेर सा सूरी, इधर कोन है, तो इधर है सेर सा सूरी, सेर सा सूरी, माल देव खुद भी है, पर माल देव के मुख्य दोनों सेनापती यहां पर हैं, जेता और कुमपा, दोनों के दोनों सेनापती और यहाँ पर सेरसा सूरी का जो सेनापती है, मुख्य सेनापती है, उसका नाम है जलाल खान जूलानी। जुलानी जलाल खा जुलानी इस समय सेरसा सूरी का सेना पती है अच्छा सेरसा सूरी ने ये जो युद्ध है ये जो युद्ध है ये धोखे से जीत लिया एक कोई मतलब गलत पत्र मालदेव के आस पास डाल दिया जिसमें ये था कि जेता और कुम्पा ने वो पत्र लिखाय जैसे जिसमें वो सेर सासूरी को ये कह रहे हैं कि आपको टेंशन लेने क्या आउसकता ही नहीं है कल जब युद्ध शुरू होगा उसके बाद मालदेव आपके हातों में कैद होगा और हम लेकर आएंगे मालदेव को लगा बिग गए दोनों और मालदेव ने युद मैदान छोड़ दिया सिवाना चले गए इसी कारण सिवाना मालदेव आपके मारवार की संकटकालीन राज़दा नहीं है उसके बाद में इधर जो है वो जेता और कुमपा को फिर लड़ना पड़ा जेता और कुमपा लड़े और लड़ते वे दोनों वीरगती को प्राप्त हुए उसके बाद में सेरसा सूरी ने इस युद के बाद कहा था कि मैं मुठी भरवाजरे के लिए हिंदूस्तान की बादसाहत खो देता सेरसा सूरी ने याँ पर मारवाड का या फिर मैं कहूं कि जोदपुर का जो परबंदन सोपा है वो खवास खां को सोपा है एक खवास खां एक आपके इसा खां है ख्वास खां और इसा खां को इन्होंने मारवार का क्या कर दिया परबंदन सोप दिया थोड़ा सा याद रख लेना तो इन्होंने ख्वास खां और इसा खां को मारवार का क्या कर दिया इसा खां निजामी वह ख्वास खां दोनों को मारवार का परबंदन सोप दिया इसा खा चलिए उसके बाद में इस यूद के प्रत्यादर सी इतियासकार का नाम याद रखना चाहो तो आप रख लगा ना सर्वानी जिनके पुस्तक का क्या नाम है तो जिनके पुस्तक का नाम है तारीक A. सेरसा की जाती है फिर मालदेव आस पास की शेतरों को दुबारा से जीत लेता है उसके बाद में आगे चलकर मैंने आपको जब मेवाड और मारवाड विवाद बताया था वहाँ पर मैंने कहा एक युद और होगा जिसका नाम हमाढ़ा नारा को सा हर्माढ़ा उते सी फार्माढा हम LE. ठीक है, 24 जनवरी 1557, 24 जनवरी 1557 है वो इसका समय है, इस समय हर्माडा का युद्धुवार, अच्छा, ये जो हर्माडा का युद्धा ये क्यों हुआ, एक वेस्या थी, जिसका नाम था रंगराय, रंगराय नामक वेस्या को लेकर ये युद्धुवा, इस वेस्या को लेकर तीन लोगों में विवाद था, एक तो मालदेव, एक तो मारवाड के मालदेव, एक आपके मेवाड के उदैसिंग, मेवाड के उदैसिंग, और एक अजमेर के सुभेदार थे, एक कहां के सुभेदार थे, अजमेर के सुभेदार थे, इन तीनों के मद्दे विवाद हुआ, और end में मालदेव ने साथ दिया अजमेर के सुबेदार का और अजमेर के जो सुबेदार हैं वो मालदेव की साहिता से इस दान के युद में जीत जाते हैं। उदैसिंग प्राजित हो जाते हैं। ये मुख्य रूप से मालदेव के कुछ विजय अभियान थे। उसके अलावा अब अपन बात कर लेते हैं मालदेव के उपनाम क्या क्या है। मालदेव के उपनाम क्या क्या है वो थोड़े से आप याद रख लो ठीक है भई हाँ वेरी गुड़ भई मालदेव के उपनाम क्या क्या है तो एक तो अपन मालदेव को क्या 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 है एक तो अपन मालदेव को क्या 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 है मालदेव को अपन क्या क इजामू ये जो कुछ पर्मुक फार्सी इतियासकार है इन्होंने मालदेव को हस्मत वाला बादसा का है तो याद रख ले ना हस्मत सब्द का अर्थ होता है एस्वर्य और वेभव का प्रतीक जो फार्सी इतियासकार है इन्होंने मालदेव को हस्मत वाला बादसा का है जिन आप यूँ कह सकते हो कि मालदेग के जो दरबारी साहित्यकार थे जितने भी थे उन सबने मालदेग को हिंदू बातसा का आ है इसके अलावा एक मालदेग को आ गया बारत का महन पूरुसार्थी राजकूमार बारत का महान पुरुसार्थी राजकुमार मालदेव को बारत का महान पुरुसार्थी राजकुमार कहने वाले जो वेखती है महान पुरुसार्थी राजकुमार कहने वाले जो वेखती है वो बदायूई है भई यह तो मैंने पहले ही बता दिया था भारत का महान पुरुसार्थी राजकुमार जो कहा है यह बदायूनी ने कहा है बदायूनी अब्दुलकादिर बदायूनी ने कहा है ठीक है इसके अलावा एक मालदेव का उपनाम और है जो है कि हिंदुस्तान का सबसे सक्तिसाली राजा हिंदुस्तान का सबसे सक्तिसाली राजा का गया मालदेव को और मालदेव को हिंदुस्तान का सबसे सक्तिसाली राजा कहने वाले जो व्यक्ति है जो सक्तिसाली राजा कहने वाले जो व्यक्ति है उनका नाम है फरिस्ता और एक मालदेव को बावन युद्वों का विजयता भी कहा गया है तो ये किस ने कहा है ये कहा है फ़रिस्थाने एक मालदेव बावन युद्वों के विजयता है उसके अलावा जो आपके इस्पेसली जहांगीर तू जूके जहांगरी जो घरंथ था उसमें इन्होंने मालदेव की जो तुलना की वो बड़े जागीड़ारों में मालदेव की तुलना की ये थोड़ा सा आप लोग याद रख लेना ठीक है ये मालदेव के कुछ उपनाम याद रख लेना उसके बाद में आ जाओ भी आगे आपन बात करते हैं मालदेव के कुछ निर्मान कारिये, मालदेव से समंदी 45 निर्मान कारिये, आप मुख्य रूप से याद रख लेना, मालदेव के परमुख निर्मान कारिये कोन-कोन से, ज्यादा याद रखने क्या हो सकता नहीं है, दो-चार मैन-मैन इनके निर्मान कारिये याद रख लो कि मालदेव ने कौन-कौन से मुख्य रूप से निर्मान कारिये करवाए निर्मान कारिये पांसाथ छोटे-छोटे दुर्गे हैं जिनका मालदेव निर्मान करवाया जैसे एक तो पोकरन का किला पोकरन का किला पोकरन का किला मालदेव ने बनवाया पोकरन के अलावा एक आपके मालकोट का किला है जो की मेड़ता में है मालकोट का किला मालदेव ने बनवाया था मालकोट का किला मालकोट का किला ये जो मालकोट का किला है ये कहां पर है तो ये मेड़ता में ये मालदेव ने बनवाया था इसके अलावा सोजत, सारन और रिया, इस परकार के कुछ दुर्ग माल देवने बनवाये थे, सोजत का दुर्ग बनवाया था, एक इन्होंने सारन का दुर्ग बनवाया था, एक इन्होंने रिया का दुर्ग बनवाया था, रिया का किल्ला बनवाया था, ये छोटे छोटे जोदपुर सहर का परकोटा, जोदपुर दुर्ग और जोदपुर सहर का परकोटा, उसका निर्वान म्देव ने करवाया था, उसके अलावा, यह जो आपका एक तो रानी सर का तालाब है, याद रखना रानी सर जो तालाब है उसका निर्मान जोदा की रानी ने करवाया था और कोणम देसर जो बावडी है उसका निर्मान जोदा की माता ने करवाया था तो यह जो आपका रानी सर तालाब और एक जो आपका नाडोल है इसके परकोटे का निर्मान करवाया था रान सोल का परकोटा यह कुछ निर्मान मालदेव ने करवाया था इसके अलावा एक दो चीजे नॉर्मली आप और याद सकते ओ एक आपके मंडौर में इन्हों ने अपने पिता राव गंगा की समारक बनवाया था राव गंगा की देवली बनवाई थी तो मंडौर में राव गट में रही थी तो तरागड में इन्होंने क्या किया था पानी के विवस्ता करवाई थी माल्देव ने उसके अलावा एक इनने नागोर दुर्ग का जिवनोदार भी करवाया था ये भी थोड़ा सा आप लोग याद रख लेना ठीक है बई तो ये मालदेव के कुछ निर्मानकारी है उसके बाद में मालदेव के जो दर्बारी साहित्यकार है उनकी अपनबात कर लेते हैं तो देखो बई मालदेव के जो दर्बारी साहित्यकार है हाँ सवरूपदे ने बनवाया था बिल्कुल बनवाया था जो दर्बारी साहित्यकार है उनमें एक तो है आसा बारत एक तो कोन है आसा बारत इनके दर्बारी साहित्यकार है उसके अलावा एक आपके मेहा मेहा बिठ्थू इनके समय के हैं मेहा बिठ्थू ठेक है इसके अलावा एक आपके अलू दान कविया अलू दान कविया कह दो या अलू नात कले या कविया कह दो अलू जी बाब जी जी इनको अपन कहते हैं अलू नात कविया अलू नात कविया उसके अलावा एक आपके जो है इसरदास बारट करनीदान रतनू इसरदास बारट इसरा परमेश्वरा इसरदास बारट बारट और एक करनीदान रतनू करनीदान रतनू आलागी साहिते कारतों अपन साहिते मी भी पढ़ लेते हैं करनीदान रतनू ठीक है यह अपने मोटी मोटी सी बातें किये माल देव के बारे में यह मोटी मोटी सी बातें किये किसके बारे में माल देव के बारे में हाँ आई बात समझ में चलिए तो यह अप एक गंटे ब्रेक लिया नीए आपने वैसे एक गंटां होगया एक गंटां होगया है आजी स्वागत एक बार पुनय आप सभी का राम राम चलो अभी दन्यवाद नहीं अभी तो वापस चलो भई तो अब जो ना तो यह तो देख चुके अपन कभई के हाँ तो यह आप जो है दर्वारी सहित्यकारों तक जो है वो देख चुके हो तो मालदेव जो है वो आपके तो स्वागत है आप सभी का एक बार व्हागत बार रही है तो देखो अमस्तार अपन बात करेंगे रांव चंदर सेन के नह्यां के बारे में तो जो राउचंद्रसेन के बारे में देखेंके इनका टाइम पीरियद सव्था सवसंकाल था पंदधा सो इक सठ्ट से लेकर के पंद्रा सो 166 तक जो वेरते आपके मारवाद के सारस है तो औ cycle आपने माल देओ पड़ा था तो मालदेव के बारे में यदि अपन बात करें ना तो यह जो आपके मालदेव जी थे ना मालदेव के तीन वाइब थी मालदेव के अंदर जो है ना मालदेव के जो तीन जो बैटे वाइब तो वैसे बहुत सारे थे लेकिन इनके जो जेश्ट पुत्र थे ना सबसे बड़ा जो स्वरूप संग्र का निर्मानान करवाया मंदोर के अंदर तो वह जो आपके स्वरूप दे जो थे ना तो जाली रानी स्वरूप दे के कहने पर इन दोनों को तो राजा जो है वो नहीं बनाया राजपत से इनको वंचित कर दिया और जाली रानी स्वरूप दे के कहने पर जो है ना किसको राजा बना दिया इसे क्या बना दिया राजा बना दिया अब भाई ये राजा बन गया अब ये राजा बन गया चंदरसेन तो ये जो भाई ये ना दोनों रूट करके चले गए अकबर के पास अब अकबर के पास चले गए थे अब अकबर के पास चले गए तो अकबर ने क्या किया इस राम की स साहीता के लिए जो है न पन्रा सो 64 हिस्वी में कब पन्रा सो Спारत करने के लिए जो है सेना बेजी कब 2 29, 16 crew में और किसके नेत्रत्व में उसें कुली खाया उसें कुली बेग तो देखましょう हुसेन कुली खां के नित्रतू में इन्होंने क्या बेज दी थी सेना बेज दी थी ठीकन अब देखो हुसेन कुली बेग के नित्रतू में सेना आई तो यह चंद्रसेन कहां चला गया तो चंद्रसेन जो है ना चंद्रसेन चला गया भाई बादराजून चंद्रसेन छोड़ करके यह आपके आ जाता है बादरा जून केते हैं कि महाभारत आपने देखी होगी महाभारत में आपने ये भी देखा होगा कि भई दुर्योधन था और भगवान स्रीकृष्ण के भाई बलराम थे बलराम से गधायुद जो है वो दुर्योधन ने सिखा था एक बार गुड रहे और चेला सक्कर हो जाए ना तब जाकर के जो है उनको मजा आता है तो अब देखिए अब उसने मतलब बड़े प्रसनता के साथ जो है वह आपके कहते हैं कि जीद गया दुर्योधन तो बलराम कहते हैं कि बोल दुर्योधन तुझे क्या चाहिए तो जो तो बहुत सारी राणिया थी तो बहुत सारी थी अपने चेवल के लोन बेटों देख रहे थे तो कहिए तीन देख रहे हैं क्योंकि अपने एक्जाम औरियंटेड हुई है बागी तो इसे देखने लग जाएं तो तो फिर तो बहुत सारे हो जाते हैं तो सिवाना के अंदर जो आपके कल्ला राठोड था ना वो कल्ला न तो वो कल्ला राही मलोत आपने देखा होगा तो उसके जो अब देखो दुर्योदन ऑकर सभता को बल्राम की तयारी कर लेना दुर्योदन के साथ फला तीथी को तेरा विवा है सुबद्रा दुर्योदन के साथ विवा नहीं करना चाहती थी, वो रूट करके भाग जाती है, तो वो रूट करके भाग जाती है, अपने उस कौप बहुन के अंदर, कृष्ण जब आते हैं और देखते हैं कि उनको उनकी छुटकी नहीं दिखाई देती है, बहुत समय बाद जब कृष्ण किसी से पूचते हैं पता चलता है कि वो तो कोप बहुन में रूट कर बेटी हुई तो वहाँ पर भगवान स्री किस्nost झाते हैं, बहन को मनाते हैं, बहन फूत पूत करके रूती है, फिर उसके बाद जो है वो उस बहन को कहते हैं कि तू क्या चाहती है, तो तो जो भी कहते हो में तो आपकी हर बास्विकार है तो फिर जो है भगवान स्री कृष्ण अर्जुन के पास जाते हैं और अर्जुन को कहते हैं कि अर्जुन तुझे मेरा एक काम करना है तो वो कहते है कि अच्छा क्या क्या काम करना है तो कहा काम ये करना है कि तू जो है मेर इसश्टर को लेकर भाग जा हूं तो अर्जुन सुबद्रा को लेकर भागता ए बल्राम के दर से ताकि नहीं पकड़ सके तो वह चुप करके एक स्थान पर रहते हैं तो सुबद्रा और अर्जुन जहां रहते हैं उसको बादरा कह देते क्या बोल देते बादराजून तो यह चीज आपको ध्यान में रखना ठीक है बादराजून आ जाता है यह फिर उसके बाद क्या होता है तो अपन बात करें तो उसके बाद जो है वह बादराजून के अंदर सासन कर रहा था इतने में अकबर जो है नागोर दरबार का करता है तो अकबर जो करता है नागोर दर्बार का कौन से दर्बार का अधर के बारे में एक तो पने किया था ये नागोर में जो दर्बार जो है ना आयोजित क्यों किया था इसका गोसित उद्धिश्य क्या था फिर अपन बात करेंगे कि वास्त्विक उद्धिश्य क्या था और अपन बात करेंगे क्या अकबर का जो वास्त्विक उद्धिश्य था उस उद्धिश्य में अक्बर ना नागोर दरबार का खर जॉदा बार को ए मोईनदिन च staff 예की जियारत की थी अजमेर आता था एक्बर जो falls às पूरे भारत का समराट बनना में चारता था तो अकबर ने पूछ हमकिहीं के सहीता लेनी पड़ी तो इस ने कहा आपको राजस्थान के रनबांकुरों की साहिता लेनी पड़ेगी राजे महराजे रजवाडे और युद्धा जो है ना यदि वो तेरे पक्स में हो गए तो जो है तू जीत जाएगा तो कहा कि चलो ठीक है कैसे पक्स में करूं कहा कि उनको बस मान सम्मान दे उनको जो है तो अगर अच्छे से उनके साथ व्यवहार करेगा मित्रता रखेगा तो वो अपना प्राण निकाल करके दे देंगे आपको जान भी दे देंगे कहते हैं कि अकबर जो है अनपढ़ था लेकिन बहुत बुद्धिमान था और अकबर ने जो है इस नागोर दरबार का आयोजन करवाया और इस नागोर दरबार के मद्यम से वो राजस्थान के राजाओं को जो है अपने पक्स में करना चाहता था राजस्थान के अंदर अकाल बहुत पड़ता है तो इसने क्या किया तो इसने कहा कि अपन अकाल राहत कारिय करवाएंगे क्योंकि लोगों को इंप्रेस करना था तो राजामाराजाओं को इंप्रेस करने के लिए इसने अकाल राहत कार्यक्रम जो है न ये चला दिया था और अकाल राहत कार्यक्रम के तहट नागोर के अंदर इसने एक आपके सुक्र तालाब का भी निर्मान करवाया नागोर के अंदर कोंसा तालाब बनाया इसने तो सुक भूलों की अर्थात श्यम की जो एंगा अधिनता सूज़ुकार करवाना प्रशेंटास विष में अब्जेक्टिव था यह बहाना क्या ना था अकाल रहतकार का फिर अधिनता सुज़ुकार भी की मुगलों की अधीनता स्विकार की थी इसी प्रकार से अपन बात करें तो ये जो मोटा राजा राव उदेश सिंग जो था ना ये मोटा राजा राव उदेश सिंग जो था ना ये मोटा राजा राव उदेश सिंग जो चंदर सेन का भाई था इसने भी इस मुगल दरबार के अंदर 1570 में जो है अकबर की अधिन्ता स्विकार की थी कहते हैं कि इस दर्बार के अंदर चंदरसेन को भी आमंत्रित किया गया था तो चंदरसेन भी वहाँ पर गया था लेकिन नागोर दर्बार में प्रवेश करने से पहली वो गेट से तक्टकी लगा कर देखता है अंदर उसको पता चलता है कि अकबर उसके भाई उदेशिंग और राम के साथ जो है बड़ी ठाक है मार मार कर गप्पे लड़ा रहा था पाते कर रहा उनकी बोंडिंग लगी उसे का बड़ी जोड़दार है तो इस वज़े से जो है उसको लगा कर अपनी डाल गळने वाली नहीं है तो वह नागोर दर्बार में भाग लेने आया था लेकिन बिना भाग लिये ही भाग लिया था अर्थात अकबर से बिना मिले ही चला गया इस वज़े से अकबर को गुस्सा आ गया था और फिर अकबर ने बादराजून पर अटेक किया तो चंद्रसेन कहां पर चला गया चंद्रसेन कहां पर चला गया तो चंद्रसेन भादराजून के बाद सिवाना को केंदर बना देता है और मुगलों से संगर्ष करता है यह सिवाना आपके मारवाड के राठोडों की सरनस्तिली कहलाता है शिवाना क्या कहलाता है मारवाड के राठोडों की जो है ना वो आपके सरनस्तली कहलाता है तो मारवाड के राठोडों की सरनस्तली जो है वो अपन सिवाना को कहते हैं और इसको सिवाना को जो है ना और क्या बोलते हैं जालोर दुर्ग की जो है कुंजी भी कहा जाता है क्या कहा जाता है जालोर दुर्ग की कुंजी भी कहा जाता है और इस सिवाना को क्या कहा जाता है अनखलो सिवानों भी इसको कहा जाता है क्या कहा जाता है अनखलो सिवानों पर आक्रमन करने के लिए जो है ना पंद्रा सो चमोतर इस्वी में राई सिंग को भेजता राई सिंग सोजत को तो जीत लेता है लेकिन ये राई सिंग जो है किसको नहीं जीत पाता है लेकिन राई सिंग जो है वो नहीं जीत पाता है इस आपके सिवाना को कहते हैं कि अकबर यह राइसिंग को जो जोदपूर का परसासक भी नियूग्ट किया था तो यह राइसिंग आपके जोदपूर का परसासक भी रहा था और यह जोदपूर का प्रसासक कब से कब तक रहा था तो 50 grac e3 154 इस्वी तक उफ तक जो एना टोटल अपन बात करें तीन वर्स ये जोदपूर का परसासक रहा था, कितने साल रहा था, तीन साल ये जोदपूर का परसासक रहा था, तो एक चीज तो ये ध्यान रखना है, फिर ये क्या करता है, तो 1576 इस्वी के अंदर मुगल सेनापती सहबाज खा को बेजता है, अकबर किसको बेजता है, सहब पर हदिकार कर लेता है अब अपन बात करें यह जो चंदरसेन जो है ना चंदरसेन के सहियों की कौन-कौन थे जब चंदरसेन मुगलों के खिलाप लड़ रहा था तो ऐसे कौन-कौन से उद्वट वीर थे से इसे कौन-कौन से युद्धा थे जो इस चंद्रसेन के साथ कंदे से कंदा मिला कर लड़ रहे थे तो एक तो था आपके सुजा और कौन था आपके देवी दास तो सुखराज, सुजा और देवी दास ये जो है ना ये चंदरसेन के क्या थे सहयोगी थे चंदरसेन जो है अपने संकट के समय में सरण लेने के लिए वो बासवडा आता है और बासवडा महरावल आसकरण जो है उन्होंने इनको सरण परदान की थी चंदरसेन को किसी ने i 끝 211 इस्वी को जो है याकर आप करें वह थे और अपन बात करें तो इसकी जो मृत्यूं वही थी ना इसकी मृत्यूं कहां तो सारण की पाहडियों में कहां पर हुई थी तो जो सारण की पाधियानं पाली के अंदर पालियंदर इनर आ सारण तो गाउं का नाम है आपके सिंचियाई क्या नाम है गाउं का सिंचियाई तो इस सिंचियाई नामक स्थान पर जो है ना क्या हो गई थी इसकी मृत्य हो गई थी कहां पर इसकी डेत हो गई थी तो यह चीज भी आपको ध्यान में रखना है ठीक है न तो एक बार स्क्रीन सोट लेना होना तो जल्दी से जो है आप स्क्रीन सोट ले लो फटा-फट से स्क्रीन सोट ले लो तो चंदर सेन जो है कहते हैं कि चंदर सेन जो है न इस चंदर सेन ने मुगलों के खिलाब अकबर के खिलाब संगर्स करने के लिए जो है इन्होंने क्या किया था तो इन्होंने अकबर के खिलाब संगर्स करने के लिए जब धन की कमी थी तो कहते हैं कि भई के तो इसने जो है उसे धन की कमी को पूरा करने के लिए जो है पहले तो अपने दुर्ग को बेंज दिया था किसको बेज दिया था पोकरन किले को बेज दिया था और इसके बाद अपन बात करें तो मारवाड ख्षत्र के लोगों से इस ने पैसे मांगे लेकिन मारवाड के लोग नहीं समझ पाए थे कि इसका objective क्या है उद्देश ये क्या है इस वजे से मारवाड के लोग इनको पैसे नहीं देते हैं मेवाड में तो मारणा प्रतार आपकी साहिता करते हैं लोग लेकिन छंद से इनकी वो साहिता नहीं वी थी चील है तो अब इनकी साहिता नहीं हुई थी तो इनसे जंता से ज़ये जर्फर्दünde फिर पैसे लिये थे अब आपनबाथ करें हाँ सब्सक्राइब करेंगे मेरी इंपोर्टेंट चंद्रसेन की उपादियां अक्सर एक्जाम के अंदर यही तो पूछी जाती है उपादियां तो चंद्रसेन को केंकिन नामों से जाना जाता है तो चंद्रसेन एक तो इनको कहा जाता है मारवाड का महरणा प्रताप क्या कहा जाता है तो इनको कहा जाता है मारवाड का प्रताप और मारवाड का प्रताप किसने कहा विश्वेश्वरनात रेवुन ने कहा और इनको क्या कहा जाता है तो इनको कहा जाता है प्रताप का अग मार्ग दर्सक क्या बोलते हैं इनको मार्ग दर्सक और इनको क्या कहा जाता है तो इनको और कहा जाता है विस्मृत नायक क्या कहा जाता है तो मारवाड का भूला विस्मृत नायक क्या कहा जाता है मारवाड का भूला विस्मृत नायक जो है वह इसे कहा जाता है तो मारवाड में मारना प्रताप ने किया वही काम मारवाड के अंदर चंदर सेन ने किया अर्थात मुगलों से संगर्थ किया था और अपन बात करें आपके तो मारना प्रताप का पत्र दर्सक अग्रगामी क्यूं कहा जाता है मार्ग दर्सक इसलिए कहा जाता है मारना प्रताप सासक बने प्द्रास वैस्वी में और ये सासक बनगे 1565 इस्वी में और यह उपादियां अक्सर एकजाम के अंदर पूछी जाती है, ठीक है भाई अब अगला जो सासक है वो आ गए आपके स्क्रीन के उपर जस्वन सींह सेंग्स बने थे इसलिए इनके जो सरंख्षक बने थे ना इनके सरंख्षक का नाम था आपके राज सिंग कुमपावत क्या नाम था इनके सरंख्षक का राज सिंग कुमपावत और इनकी चत्री प्रदान मंत्री की चत्री के नाम से जानी जाती है और इनकी जो चत्री है उसके बारे म वे और वयस्क वह और वएस्क होने के पस्चाट जो है इनको सासनकारिय स्पुर्थ करके वापस आसोभ चले गःते तो यह राज सिंह कुपावत जो है यह आपके आसोभ के ठाकुर थे कहां के ठाकुर थे आसोब के ठाकुर थे और प्रदान मंत्री रहे थे किसके प्रदान मंत्री रहे थे यह जस्वन सिंग के इसलिए इनकी छत्री को प्रदान मंत्री की चत्री भी कहा जाता कहते हैं कि जस्वन सिंग जो है कुछ समय पस्चात बिमार हो जाते है इतने बयंकर बिमार होते हैं कि तयारी नहीं होते हैं, सारे दवादारू कर लिए जाते हैं, सारी कोशिसे, लाग कोशिसों के बावजूत भी जब तबियत में सुधार नहीं होता है, तो अंतिम डोक्टर जो है, वो अपने इश्वर होते हैं, भगवान होते हैं, तो भगवा होगे उतने पाड़े कटवा देंगे तो कहा का नहीं पाड़े नहीं इसको इंसान की बली चाहिए कहते हैं कि उस जमाने के अंदर लोग जो है राजा महराजाओं के प्राणों की रक्षा करने के लिए अपना सर्वस्वन्योचावर कर अब तो अपना मरना ते है कहते हैं कि जब वो महलों के अंदर बिष्टर पकड़ करके चार पाई पर सो रहा था उस दोरान तबियत पूचने के लिए जब राज सिंग कुपावत आते हैं सारा हाल जानते हैं कहते हैं कि राज सिंग कुपावत सुच्छा से अपना वलिदान देते हैं अपने प्राणों की आहुती देते हैं स्वयम की जान की बाजी लगा जस्वन सिंग सेकंड के बारे में ध्यान रखना बही एक बार उवा आपके धर्मत का युद्ध कोन सा वड़ा युद्ध हुआ था MP के अंदर जो है ना उजेन के पास एक जगे पड़ती है आपके धर्मत तो उजेन के पास जो दर्मत जगे पड़ती है ना अप्रेल 1658 90 के अंदर जब यह युद्ध हुआ था ना इस धर्मत के युद्ध के अंदर जो एन यह जईस्वन सिंग हार जाता है जब जईस्वन सिंग हार कर वापस आता है के जईस्वन सिंग की जो ह abbiamo तो जोदपूर किले के महरांगड किले के दरवाजे बंद कर दिये थे सोयम सती होने की तैयारी करने लग गई थी जब इनसे पूछा गया तो इन्होंने कहा कि राजपूत युद के मैदान में या तो जीत कर लोटते या पिर वहीं पर रनखेती करते हैं रनखेती रजपूत की होती है कोई राजपूत युद के मैदान से हार कर गर वापसी नहीं करता यह तो जुद के मैदानमें काम आता यह फिर जीत के आता है ठीकरन प्रियांसी कह रहें कि जंता का धन लुटा था ये मैंने कहीं नहीं पड़ा साधिया अच्छा हां जी जंता के धन के बारे में बात करें ना महरवाड के लोगों से जबर्दस्ती पैसे लिए ने जैसे आपके काणूजा है पीपलूद वाला जो ख्यत्र है ना वहां से राव से वाला साहर के रहा कितना सोट क्यों बताते हो अरे वाई सोट नहीं बताऊंगा तो फिर तो ये आपको जो है कुछ मतलब महरवाड के अंदर ही अबने को जो है 15 गंटे लग जाएंगे सोट इसलिए बताना पड़ेगा ताकि पूरी जो में में एक्जाम औरियंटेट बा पूरा नहीं पड़ा रहे हैं और पूरा पड़ाना पोसिबल भी नहीं है ठीक है वहां बिल्कुल बिल्कुल इसलिए तो ये लोग प्री हो गए थे वेल्डन साधिया जी बहुत बढ़िया ठीक है तो जस्वन देने किल्ले के दरवाजे बंद कर दिये थे और सती होने की त्यारी करने लग गई थी यह जो हडिरानी जस्वन देनँ है नं वन्योजों आपके राइका वाग पैलेज का निरमान कर वाया था राघ का वाग पैलेज के अलावा बे आपन आगे बात करेंगे तो यह आपके काभूल का गवर्नर बना informação काभूल का गवर्नर बना का बना की तो मारवाड के अंदर किस यह अनार खेटी डेकर की तो मारवाड के अंदर जो है आनार की खेती की अच्छा आप तू बताएगा मुझे के युद्ट तो कम से कम बताओ फूरे गजब कर रहा है तू ज़्यादा समझदार है किया मतलब ज़्यादा ओशार हो गया क्या तू तुझे पढ़ना है तो पढ़ बाकी मस्ति से निगल जाए यहां से तू ज़्यादा जो है अपना यहां पर आप मत जाड़िये जो भी आपका ग्यान वो आपके पास रखिए मुझे पता है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के अंदर किन टोपिक्स पर ज़्यादा श्ट्रेस देना है कहां से प्रस्णे जो है वो ज़्यादा आएंगे ठीक है नही तो यह द장 रखना है कि काबूल का गवर्णर बणा और काबूल से जो है जस्मा सिख अनार के बीज ले कर कि आया और कागा उद्यान के अंदर यह आपके जो है इन्होंने फसल भी आपके प्रारंब कर दी थी खेती प्रारंब आपके काबूल के अंदर है अफगानिस्तान के अंदर है कहां पर हैं यह जम्रूद का थाना तो काबूल के अंदर है यह थाना आपके अफगानिस्तान के अंदर है और अपन बात करेंगे तो यह जो जम्रूद का थाना के बारे में यदि अपन बात करें तो यह जो इ dir लोट पर औरंग जयेब ने क्या दिया एक स्टेटमेंट दिया था और जमरूद का थाना मैं जप इनकी मृत्यू हली तो औरंगेब ने एक कुपर का दरवाजा तूट गया क्या कहा आज कुपर का दर्वाजा तूट गया तो यह चीज जो है ना यह ध्यान रखना है कि आज कुपर का दर्वाजा तूट गया क्या कहा इन्होंने आज कुपर का दर्वाजा जो है यह तूट गया तो यह स्टेटमेंट एक्जाम ओरियंटेड है तो इन में से एक तो य वह कहां पर हुई और कब हुई तो यह वाली बात जो है ना यह वेरी वेरी इंपोर्टेंट है तो यह चीज भी आपको ध्यान में रखनी है इनकी मृत्यू के उपर क्या कहा आज कुप्र का दरवाजा तूट गया है ठीक है भई चले लेना हो तो लेलो बई जल्दी से लेलो स्क्रिनसोट अगर आप चाहीए हो तो लो बई अब अपन बात करेंगे तो अब यह जो आपका जस्वंत सिंग जो बात करें तो इसने एक तो किताब लिखी थी आपके आनंद विलास कौनसी किताब लिखी थी आनंद विलास एक इसने किताब लिखी थी आपके भासा भूशन कौनसी किताब लिखी थी बासा भूशन और इसने कौनसी किताब लिखी थी आपके तो प्रबोध चंद्रोदे कौ के जस्वन सिंग ने लिखी थी तो यह किताब है आपके एक्जाम के पॉइंट ओफ यू से बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है तो यह चीज जो है ना यह चीज ध्यान रखना है हां वो जो समीरा खान जी आप बता रहे हो ना कभी का आज कुफर का जो आज कुफर का गड़ इ अमीर कुसरो का है और यह स्टेटमेंट औरंग जेब का था तब मैं दोनों को एक बार आपके जो है वो रिवाइज करवा दूंगा मस्त रहो आप अब ध्यान से सुनना भई यह तो हो गई आपके जस्वन सिंग की किताबें और इस जस्वन सिंग का दरबारी विद्वान क था किस पद पर कारिरत था यह दिवान के पद पर कारिरत था और इसकी किताबों के बारे में यदि अपन बात करें तो इसने कौन कौन सी किताबें लिखी थी तो इसने एक तो किताब लिखी थी आपके कौन सी वाड़ी तो एक तो किताब लिखी ती तो एक तो इसने और ये नेनसीरी ख्यात जो है ना ये आपके राजस्तान का पहला ख्यात ग्रंत माना जाता है क्या माना जाता है राजस्तान का पहला ख्यात ग्रंत माना जाता है वेरी वेरी इंपोर्टेंट राजस्तान का पहला ख्यात ग्रंत माना जाता है नेनसीरी ख्यात दूसरा आपन यदी बात करें ना तो दूसरा जो इनका क्रंत है वो है आपके मारवाड रा परगणारी विगत क्या नाम है उसका मारवाड रा परगणारी विगत और ये जो मारवाड रा परगणारी विगत जो है ना इस मारवाड रा परगणारी विगत को मारवाड का गज क्या कहते है इसको मारवाड का गजट या फिर मारवाड का राजपत्र और इस मारवाड रा प्रगणारी विगत से क्या जानकारी मिलती है अपने को तो जानकारियों के बारे में यदि अपन बात करे ना तो जानकारियां एक तो प्रसासनिक व्यवस्ता के बारे में जानकारी मिलती है तो एक तो आपके प्रसासनिक व्यवस्ता फिर अपन बात करेंगे दूसरी जानकारी किस प्रकार की मिलती है तो दूसरी जो जानकारी मिलती है ना कर व्यवस्ता के बारे में कभी कर टेक सिस्टम क्या था और तीसरी जो जानकारी मिलती है ना वो मिलती है आपके मुहनोत नेनसी को क्या कहा राज पुताने का अबूल फजल मुंसी देवी प्रसाद करके एक बहुत बड़े इतिहास कार हुए तो मुंसी देवी प्रसाद ने ध्यान से सुनना भै मुंसी देवी प्रसाद ने मुहनोत नेनसी को क्या कहा था तो यह चीज ध्यान रखना और नेनसी ने अपने भाई सुन्दर दास के साथ जेल में आत्म हत्या कर ली थी कहां पर की थी तो जेल के अंदर तो यह चीज भी आपको ध्यान रखना है, ठीकन है? हाँ जी, अब सुरत मिस्र है, बनारसी दास है, नरहरी दास है, ठीकन, यह सारे के सारे जो हैं, इनके दरबारी स्क्रिन सोट हो गया स्क्रिन सोट है अब अपन बात करेंगे आपके तो अगला जो है आपके दुर्गा दास राठोड देखो दुर्गा दास राठोड के बारे में यदि अपन बात करेंगे तो एक तो अपन बात करेंगे कि इनका जन्म कब हुआ था फिर इनके पिता का नाम क्या था फिर अपन बात करेंगे बई कर इनकी माता का नाम क्या था और इनको जो है ना आपके कौन सी जागीर दी गई थी ठीके ने और फिर अपन बात करेंगे तो उपादी आये ने तो पहले एक बार ये देखते हैं तो इनका जन्म हुआ आपके सालवा कला के अंदर ये सा था मातात का नेत्कवत इनके जो मातापिता थे अर्थाथ अपन बात करें लेगो राजपताने का अबुल्फजल इस लिए कहा जाता है स्जेशरमा जी वह दिक ये हैं के अबूल फजल जो है नIKBAR नाम लेखी थी आईने अकबरी या अकबर नामा का जो लेखा के ना उस अकबर नामा के अंदर जो है उसने जो दिल्ली के आसपास की जो जातियां थी जो जनसंक्या थी उस सब के बारे में जो है लिखा है तो जिस प्रकार से जनगर्णा के सम्मन्द में अबूल फजल ने जो है उस आईने किस से कर दी गई अबूल फजल से ठीक है अब इन दोनों के बीच पति-पतिनियों के बीच में नहीं बनती थी दोनों अलग-अलग हो गए थे तो कहते हैं कि इनको जागीर दे दी गई इनको जो जागीर दी गई थी ना वो दी गई आपके लूनेवा की कौनसी वाली जागी थे कुछ राइका वहां से उंट लेकर निकल रहे थे और उन राइकाओं को देखा तो वह खेतों के अंदर से उंटों को लेकर जा रहे थे तो इस दुर्गादास ने उन रायकाओं को का रहे है そうですね 1 मैनत करते हैं हमें यहां पर पसीना बाते हुए हो गया और तुम इस प्रकार से अपने उटों को खडी फसल से निकाल रहे हो जब कि भूस सारे रास्ते भी तो है तो इस प्रकार का कुकृत्य तुमें करते वे मतलब सरम नहीं आ रही है तो उन राइकाओं ने कहा कि यह साही उंट जस्वन सिंग के उंट तो फिर इस दुर्गादास नाम के बच्चे ने कहा कि जस्वन सिंग जिन आपको नहीं कहा कि इस प्रकार से किसानों की खडी फसल में से आप निकालो और उनकी फसलों को तोड़ो मैं तुम्हारी शिकाईत करूँगा और में तुम्हारी सिकाईट जाकर के जस्वन सिंग को करूँगा मैं गड में जा रही हूं मेहरान गड तो उस नंच से अधनिये से लड़के ने जो है एक ही प्रहार से एक ही जटके से उस दरका की गरदन जो है उसको धर्चBlue कर दिया था अब हाँ जी बिल्कुल सुरज मालविय जी नमस्ते राम राम स्वागत आपका तो अब जो है वो राइका को मारा दूसरा राइका बाग के गया जस्वन सिंग के पास जाकर का के लड़का था आपको भी बहुत गुंडी-बुंडी कालियां दे रहा था और वो जो लड़का है ना उसने मेरे साथी को भी मार दिया जस्वन सिंग को लगा रहे जो अपनी ठाली में का रहा है कोँ नैसा पकड़के लओस जाल को तूस लड़के नहीं कहते हैं यह कपूत है कपूत तो फिर कहते हैं कि जस्वन सिंग ने उस लड़के को पूछा कि मान लिया लाग गलती जो उस राइका की थी लेगिन बता तुन ने उस को मारा कैसे वो लड़का नीडर था बेडर था बेखौप था उसने सारी बाते बताई है और वह अभी उस राजा बनाने के लिए ये संगर्ष करते हैं 30 साल तक ये मुगलों से संगर्ष करते हैं औरंग जेब से लड़ते हैं औरंग जेब के चंगूल से सबसे पहले तो उसको दिल्ली की रूप सिंग राठोड की अवेली से नधरबन जहां कर रखा था वहां से अजीज सिंग को ले उपर वास शेल अनिसु सेख तो बाटी दुर्गादास तो कहते हैं कि यह चोईस के चोईस गंटे जो है मारवाड की रच्षा के खातर गोड़े पर ही सवार रहते थे और यह दुर्गादास जी जो है ना इनको खाना बनाने तक का टाइम नहीं था और बाटी अपने भाले क को रांपुरा का जो है ना आकिम नियुक्त किया जाता है कहां का तो रांपुरा का जो है ना हाकीम नियुक्त किया जाता है 500 रुपे प्रति दिन हाकीम के रूप में इनको सेलरी दी जाती है कहते हैं कि जो दुर्गादास जिसके बारे में कहा जाता है कि भई ये दुर्गादास नहीं होता तो ये मारवाड नहीं होता उस दुर्गादास के साथ इन्हों इस प्रवाड की तो यह फिर कुछ समय मेवाड रहता है विजेपुर्व के अंदर जागीर मिली थी इसको फिर रामपुरा का पिर उसके बाद यह मेवाड को छोड़ करके मालवा की तरफ निकलता है और उजेन चला जाता है और इसकी वहीं पर 1718 के अंदर मृति होती है इसकी छत्री जो है वह आपके उजेन के अंदर है जो कि आपके MP में है और यह छत्री है आपके शिप्रा नदी के तट पर किस नद दुर्गादास को राठोडों का यूलिसेज राठोडों का यूलिसेज जो है ना किसने कहा तो जेमस्टोड ने कहा था तो दुर्गादास को राठोडों का यूलिसेज जो है वह किसने कहा था तो जेमस्टोड ने कहा था तो एक तो इनको राठोडों का यूलिसेज कहा ज तो और दुर्गादास को कहा जाता है हमारे राज पुताने का गेरी बाल्डी क्या कहा जाता है इनको राज पुताने का गेरी बाल्डी क्या बोलते इनको राज पुताने का गेरी बाल्डी तो यह में में एक्जाम ओरियंटेड सारी बाते दुर्गादास की अपनने देख ल अब शंजे श्रमाजी के रहें मारवाड़ी भासा चोख्षी लागे अच्छ यहां एक एक अत्ती चोख्षी लागे एक था ने मारवाडी भासा अलो तो चला आगे चला आगे लो भई तो अब आजाओ आप अब आप अपन बात कराब नएओ टोपिक आगियों थाके और वो जो नेओ टोपीक हैं न वो नेओ टोपिक कुण्सों है तो वो है आपनो परजा मंडल अंदोलन सुचना साइक के लिए भी क्लास लाना सार अरे देखो अभी अपन लेकर के जिरूरा आये असिस्टेंट प्रोफेसर और जूनियर अकाउंटेंट के लिए बाकि ये सबी के लिए समान रूप से उप्योगी है ये सभी के लिए काम किये तो यह द्यान रखना अब देखो इससे पर जाम इए इसका सापधिक अर्थ क्या है सबसे पहले तो आप मुझे बताओ प्रजा मंदल अंदुलन टोपिक पढ़ रहे हैं इस प्रजा मंदल का सापधिक अर्थ क्या होता है तो द्यान से सुनना भई इस प्रजा मंदल के सापधिक अर्थ के बारे में यदि अपन पढ़े ना तो इ अब अपने बात करेंगे उद्दिश क्या है तो एक तो जो एना उत्तरदाई सासन की स्थापना करना एक ऐसी सरकार की एक एसी सासन व्यवस्ता की स्थापना करना कि बही जिसके अंदर राजा अपने कार्य के प्रति जो भी कार्य करे वो अपना कार्य करने के लिए जो है वो जनता के प्रति उत्तरदाई हो किसके लिए तो वो जनता के लिए जो है न वो उत्तरदाई हो तो उत्तरदाई सासन की स्थापना करना वो इनका उद्देश्य था तो एक तो उत्तरदाई सासन की स्थापना करना पहला उद्देश्य थो और दूसरा नागरिक अधिकार प्राप्त करना किस प्रकार के तो नागरिक अधिकार या फिर अपन यू कहे का भई के जो मूल अध अधिकार है न मूवश्य अधिकार तो fundamental right जो और वो प्राप्त करना तो इस प्रजा मंडल का जो उद्धिश्य जो था वो यही था भई और ठोओ कोंग्रेस पार्टी जहां जहां अंग्रेतिस एंडिया के अंदर अंग्रेजों को बाहर निकालने के लिए आंदोलन कर रही थी लेकिन जो 565 देशी रियास्ते थी जो राजे महराजे और रजवाडे थी उन्हें रजवाडों के अंदर जो है न किसी भी प्रकार से कोई कोंग्रेज जो है गतिविदी में लिप्त नहीं थी कोई हरीपूरा अदिवेशन कौन सा होता है कंग्रेज का होता है आपके हरीपूरा अदिवेशन होता है और तो 38 इस्वी के अंदर होता है और एक तो अपन बात करेंगे कि इस अधिवेशन के अध्यक्स कौन थे और फिर अपन बात करेंगे कि इस अधिवेशन के बारे में जो है न वह आपके विशेस बात क्या है तो अब ध्यान से सुनना भई यह जो आपके अधिवेशन होता है न इसका अध्यक्स जो है न, वो थे आपके बोसु कों थे भाई? बोसु अधिवेशन के अंदर जो है न, कोंग्रेस ने प्रजा मंदल आंदोलन को समर्थन परदान किया था तो कॉंग्रेस ने क्या किया था तो कॉंग्रेस ने प्रजा मंडल आंदोलन को क्या परदान किया तो प्रजा मंडल आंदोलन को समर्थन परदान किया था तो परजा मंदल आंदोलन को जो है ना कॉंग्रेस ने जो है कब जो है सपोर्ट किया था तो वो किया आपके 1938 के हरी पूरा अधिवेशन में कौन से वाले में हरी पूरा अधिवेशन के अंदर के जी एच गुलाब बासवाडा के रहे हैं कि सर जी आप मेरे से नाराज हो किया अरे नाम जी ना ऐसे कैसे नाराज हो जाएं किसी से भी नाराज नहीं हूँ हाँ भी बिल्कुल खुसी पालिवाल जी पूर्टिकल की थेयोरिटिकल मेराथन क्लास लगवा देना एक्जाम से चलो पूरी कोशिश करेंगे कि पूल्टिकल की जो है एक थेयोरिटिकल मेराथन क्लास जो है वो लगवा देंगे ठीक है नहीं चलें आगे अब आपन एक एक जो है प्रजामंडल को पड़ेंगे तो लो भई आपके सामने आ गया है जेपूर प्रजामंडल हैने राजस्तान का पहला प्रजामंडल ठीक है भई राजस्तान का जो आपका पहला प्रजामंडल जो है ना वो कौन सा है जेपूर प्रजामंडल ये जो राजस्तान का पहला प्रजा मंडल अब बात करेंगे में बातत हैं तो में में बात अगर अगर अपने प्रजा मंडल की देखे नाम susu पहले तो अपने को चैन का शुब फिसके जो तो इसको और कोन थे तो इसके से चीज आपको द्यान अंदर प्रजामंदल कोन बने थे सबसे पहले तो आपन देखेंगे संस्थापंग प्लीके पते अंदर और वह थैं आक सुख्याजर। और इनके जो सहयोगी थे उनका नाम था आप आपके करपूर चंद पाठनी क्या नाम था उनका तो करपूर चंद पाठनी जो है ना यह उनका नाम था और यह करपूर चंद पाठनी जो है ना यह आपके परजामंडल के जो है ना वह परत्थम अध्यक्स भी बने थे 1931 में जब राजस्थान के अंदर सबसे पहले प्रूबूर्फ्र प्रजाह मंदल के पहले ज़िक्स को बनाया गया कर पूर चर्फनद पाठण्य को बनाया गया था ठीके ने पूर गटन सब्छन प्रेपरोष्णम न्लाय बजाज नहीं किया था तो सब्छन में किया था जब था कि चिरंजी लाल मिस्र को किसको बनाया था तो अध्यक्स बनाया था आपके चिरंजी लाल मिस्र को तो जमनालाल बजाज ने पुनरगठन करते हुए अध्यक्स इसको बना दिया था चिरंजी लाल मिस्र को बनाया था ठीक है नहीं बिल्कुल प्रियांसी जी जेपूर के अभी तो राजस्थान के अंदर भी जन्जागरती के जनक माने जाते ठीक है चलो अब बात करें तो पहला दिवेशन जो है ना आठ और नो मई 1938 को हुआ था और ये जो आठ और नो मई 1938 इसवी को हुआ था ना ये कहां पर हुआ था तो ये वह था आपके नतमल का कटला कहां हुआ था नतमल का कटला और ये नतमल का कटला जो है ना वह आपके जेपूर के अंदर है और अध्यक्स कौन थे तो जमनलाल बजाज मुझना करें प्रजामंडल के अज्ठ परफुट्र उन्यट निच शो अड़ी स्क अंदर कर?", ऐससे व्यादा ना तरह थर्थर की आवाज आ रही है है। है कि ए तो स्पीकर की आवाज आ रही है बीच बीच में अब बताह 20 है माइक फ्रब्लम मैं बहुत सार बता रहें माइक प्रोब्लम बठा देना देखें अगर और ज्यादा आए प्रोब्लम तो मुझे बठा देना ठीक है अब कैसे क्या है अब मुझे एक बार वापस से बताओ देखें अब अपन बात करें तो 1945 के अंदर भारत छोड़ों आंदोलन के दोरान इरालाल सास्त्री जो एना वो आपके जेपूर परजामंडल के क्या बन गए थे अध्यक्स बन गए थे मैं अगर कोई प्रोब्लम मत्षर भूबू कर रहा है पास मैं ऐसे आवाज आ रहे अच्छा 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 कि अरे हलो मैं अभी बुला देता हूं और यह जो आपकी आवाज वाली जो प्रोब्लम है ना इसका अभी मैं सुल्यूशन करवा देता हूं ठीक है ना चलो देखें एक गाना गाते हैं नत्मल के कटले में आया करो जैसे रोज लाव अच्छा अवाज आ रहे है वफरिंग हो रहे हैं मीना पटेल जी कहे रहे हैं अच्छा निसा लबाना कहे रहे हैं आ रहे है आवाज तो चलो चुने के प्रतो करेंगे तो यह आपका जैपूर परजा मंदल जो है ना इस जैपूर परजा मंदल के बारे में ध्यान रखना भई एक हुआ आपके जैंटलमेन एग्रिमेंट कुन सा हुआ था बहई जैंटलमेन एग्रिमेंट यह जैंटलमेन एग्रिमेंट् यह gentleman agreement कब हुआ था तो यह हुआ था आपके 17 सितंबर 1942 को कब हुआ 17 सितंबर 1942 इस वी को हुआ था यह आपका gentleman agreement gentleman agreement किस किस के बीच में हुआ था तो यह जो gentleman agreement जो हुआ था ना तो यह जो आपका gentleman agreement एक तो हुआ था तो यह चो मिर्जा इसमाईल जो है ना यह मिर्जा इसमाईल आपके जेपुर के परदान मंत्री थे और इनको अदुनिक जेपुर का निर्माता माना जाता है और इस जेंटलमेन कि कारण जो है ना, इस समझोते के कारण क्या हुआ था, तो भी ध्यान से सुनना भ Queens, इस समझोते के कारण, जो है जेपूर परजा मन्डल ने भारत छोड़ो आंदूलन में भाग नहीं लिया था, बाग नहीं लिया था नहीं लिया था तो यह चीज दियान रखना है कि जैपूर परजा मंदल ने आपके भारत फोड़ी आंदुलन में भाग नहीं लिया था ठीक है तो यह चीज वेरी वेरी इंपोर्टेंट जेपुर परजा मंदल वारत सोड़ वांदलन में भाग नहीं लेता और अगर आप से पुछे का आजाद मोर्चा क्या था भई तो आजाद मोर्चे के बारे में भी ध्यान रखना यहां से भी अक्सर प्रस्ण पुछा जाता है 1942 के अंदर आजाद मोर्चे का गठन हुआ था और इस आजाद मोर्चे के जो आपके संस्ताफक थे ना उनका नाम क्या था तो जो संस्ताफक थे उनका नाम था बाबा हरी संद्र क्या नाम था बाबा हरी संद्र उनका नाम था और इनके जो आपके सयोगी थे ना बाबा ह बंडारी थे और आपके जो ए रामकरन जोसी थे कौन थे भई रामकरन जोसी थे एक आपके हंस डीराई थे और एक आपके गुलाब चंद कासलीवाल थे जो राजस्तान के पहले महादीवक्ता बने थे कौन गुलाब चंद कासलीवाल राजस्तान के क्या बने थे पहले महाद वक्ता बने थे अब देखिए भई ये जो आपका आजाद मोर्चे के बारे में यदि अपन बात करे ना तो आजाद मोर्चे ने जो एना बारत छोड़ो अंदोलन में भाग लिया था इस आजाद मोर्चे ने किसमें भाग लिया तो इस आजाद मोर्चे ने जो एना बारत छो जमाहरलाल नहरू के कहने पर जमाहरलाल नहरू के कहने पर जो है ना इसका जेपुर प्रजामंडल में पुने विले कर दिया गया तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है जेपुर प्रजामंडल के अंदर जो है ना पुने विले कर दिया गया था तो यह ध्यान रखना पई ठीक है ने तो याद रहेगा आजाद मोर्चा लेलो स्क्रिंसोट लेना है तो जल्दी से लेलो भई स्क्रिंसोट और देखो पांच अपरेल 1931 को जेपुर प्रजामंडल एक दिवस मनाया था और वो जो दिवस इनके द्वारा मनाया गया था वो दिवस कोन सा है आपके मोतिलाल तेजावत दिवस ठीक है बैए यह मोतिलाल तेजावत दिवस जो है ना यह बनाया गया था तो समीरा खांची कहे ना गुरुजी चाप पानी को इंतजाम करो नींद अब अपन अगले प्रजा मंडल की तरफ बढ़ेंगे तो जो अगला प्रजा मंडल है न वह आगया आपकी स्क्रीन के उपर अगला प्रजा मंडल अब बुंदी अच्छा अनुचोदरी कह रहे हैं का आज पूरी क्लास लेंगे ठक जाओगे आप थकोगे तो नहीं तो कि पूरी क्लास लोगे तो क्लास लेते लेते ठकान तो आपको आई जाएगी न अच्छा प्रतिहार मिना के रहे हैं कि बिल्कुल नहीं ठकेंगे क्या बात है अच्छा पूंदी प्रजा मंडल की स्टापना जो है ना पूंदी प्रजा मंडल की स्टापना हुई थी आपके 1931 इसवी के अंदर और इसके जो आपके संस्तापक थे ना वह संस्तापक कौन थे तो इसके संस्तापक थे आपके कांतिलाल कौन थे बई कांतिलाल थे और कौन थे बई तो एक थे आपके नित्यानंद नागर कौन थे बई नित्यानंद नागर थे और कौन थे तो आपके रिसीदत महता थे तो ये ध्यान रखना रिसीदत महता जो है ना इनका एक समाचार पत्र था इनका जो समाचार पत्र था ना उस समाचार पत्र का नाम क्या था राजस्थान और ये जो है ना एक प्रकार का जो है ना सापता एक समाचार पत्र था किस प्रकार का था भई सापता एक समाचार पत्र था वीकली समाचार पत्र था और इसका प्रकाशन जो है ना ब्यावर से होता था तो इसका प्रकाशन कहां से होता था तो ब्यावर से इस राजस्तान नामक वीकली न्यूज पेपर का प्रकाशन होता था और इसके अंदर जो एना हाडोतिक शत्र की खबरें छपती थी तो यह तो यह तो आप जो एना बस कानतीलाल का नाम याद रख लेना ज्यादा इसमें कोई लोड लेने वाली बात नहीं है तो फिर अपन बात करें तो अब है आपके मारवाड प्रजामंडल तो देखो भई मारवाड प्रजामंडल के बारे में अपन बात करेंगे तो मारवाड प्रजामंडल की स्ताफना होई थी 1934 इस्वी के अंदर और मारवाड प्रजामंडल के जो संसाफक थे ना वो संसाफक कौन थे भई तो संसाफक थे आपके जई नराइन व्यास कौन थे भई मारवाड प्रजामंदल के संसाफक आपके जई नराइन व्यास थे अब अपन बात करेंगे तो यह जो मारवाड प्रजामंदल जो है ना इस मारवाड प्रजामंदल के प्रथम अज्यक्स करें रहिवाय सर्रॉप सब्सक्राइब जोदपूर में जोदपूर में भारती जंदा पहराया था बिलकुल अब आपन बात करेंगे तो 1934 के अंदर जो है न, 1934 के अंदर जो है न, मारवार दर्बार पब्लिक सेप्टी ओर्डिनेंस जो है न, ये जारी किया गया था, तो मारवार दर्बार पब्लिक सेप्टी ओर्डिनेंस जो है न, ये कब जारी किया गया था, तो पब्लिक सेप्टी ओर्डिनेंस जो है न, और यह जरी किया गया था वे ज्यान से चुन माइश तो यह जरी किया गया 1931 कि अंदर किया गया घृटर चींग अब इंगे कि वह में एक Singapore लेना हो तो ले लिया होगा न स्किन सोट को आपने अब आपन बात करेंगे अब देखो अब यहां पर जो है ना एक और आपके फिर बाद में इस पर प्रतिबंद लगने की वज़े से जो है ना मारवाड प्रजा मंडल बंद हो जाता है तो फिर मारवाड लोक परिशद की स्थापना होत उननीच सो अड़ीस इसवी में कब होती है उननीच सो अड़ीस इसवी के अंदर होती है और अपन बात करेंगे इस मारवाड लोग परिशद के जो आपके संस्तापक थे ना यह मारवाड लोग परिशद के संस्तापक थे वह मारवाड लोग परिशद के संस्तापक थे आप मारवाड लोग परिश्द के जोא embaixo यह ना वह आपके अद्यक्स क irgendwas को बनाया था तो एक तो अपन बात करेंगे वह कि एक ड हुप ant 辉प कोण में पर थै तो मारवाड परिश्द के कहने थे तो मारवाड लोग परिश्द के अद्यक्स बने थे weil रनचोड़ दास गटानी कौन बने थे भई तो रनचोड़ दास गटानी की अध्यक्सता में जो है ना वह आपके इस मारवाड लोग परिशद की सापना की थी जैनराइन व्यास ने 138 में और इसके अन्य सदश्यों में एक तो थे आपके मतुरादास माथूर कौन थे भई मतुरादास माथूर और कौन थे भई तो गणेसी लाल व्यास उस्ताद कौन थे भई गणेसी लाल व्यास उस्ताद तो यह जो है ना यह कौन थे गणेसी लाल व्यास उस्ताद और यह आपके मत्हुरा जाष्ध मात्हुर और एक और कौन थे भई तो बाल-मुकंद विश्धा कौनते भई बाल-मुकंद विश्धा अब अब आपने बात करेंगे तो ये दोनों जो है ना बारतफोडो अंदुलन के दुरान जालो और जेल में नज़र बन्ध रहे तें जालोऔर दुर्ग में यस ना जिया आपके नज़र बन्ध रहे थे भारतफोड़ो आंदुलन एным उसा उननीज भूइयालीस को जो जोदपुर जेल में भूगरताल के दोरान जो है क्या हो गए थे तो जोदपुर जेल के अंदर जो है ना भोगरताल के दोरान जो है ना ये आपके क्या हो गए थे तो सहीद हो गए थे ठीक है और अपन बात करें तो इनका अन्य नाम क्या है तो ये जो है ना इनका अन्य नाम यदि अपन देखे ना तो अन्य नाम जो है वह इनका क्या है राजस्थान का जतिंदास क्या है इनका अन्य नाम राजस्थान का जतिंदास तो यह चीज़ ज्यान रखना है इनको क्या कहा जाता है राजस्थान का जतिंदास कहा जाता है तो लो बैस्क्रीन सोट लेना हो तो जल्दी से ले लो भई और ये जो जेनराइन व्यास जो है ना इनको भारत छोड़ो अंदोलन के दोरान जो कहा नदर बंद रखा गया था इनको जो है ना आपके शिवाना दुर्प के अंदर जो है ना वो आपके नजर बंद रखा गया था जैनराइन व्यास के जो है ना इनकी पुस्तके कौन कौन सी है जैनराइन व्यास की जो किताबे है ना एक तो अपन बात करेंगे तो इनकी किताब है जैसे मारवाड की अवस्था कौन सी है भई तो मारवाड की अवस्था एक बात करेंगे अपन पौपा भाई की पोल ये दो किताबे जो है ना ये जो है बड़ी फेमस है बाकी तो और भी किताबे हैं जैसे भई उत्तरदाई सास पेपर कौन कौन से थे तो बताओ देखे भई इनके जो आपके समाचार पत्र जो एना समाचार पत्र कौन कौन से हैं तो एक तो अपन बात करेंगे जैसे भई अखंड भारत ये समाचार पत्र निकालते थे और अखंड भारत निकालते थे यह बंबे से और यह निकालते थे आपके हिंदी में ठीके न है और अपन बात करेंगे तो एक यह निकालते थे जैसे आपके पीप और यह पीप अंग्रेजी में निकालते थे यह आपके दिल्ली से इसी प्रकार से एक समाचार प पत्र कौनसा था पई अगी बाद एक इनका और न्यूजवर पर था जो आप व्यावर सबयाद में का त्रून 1927 के हमें व्यावर से इन्हों पूनर प्रकाशन कीया था मिलकुल काजल राधी जी राजस्थान का एकिकरण जो है वह पढ़ाूंगाबी आ है दोए गंटे बात जो है न राजयस्तान का एक यकरेंड भी आयेगा, ठीके न, दो गंटे तक अगर बोर्ड भी चलता रहा, और में भी चलता रहा, तो राजयस्तान का एक यकरेंड अब अपन बात करेंगे देखो और अपन बात करें तोड़ी सी इंपोर्टेंट बातें और रह गई है कि एक तो यह जो आपका मारवार प्रजा मंदल जो है तो मारवार प्रजा मंदल द्वार जो दिवस मनए गए थे एक तो अपन बात करेंगे जी सिक्सा दिवस ठीक है एक तो आपन कौनसा दिवस मुन maps ben है जोदपूर कृष्णादीवस और यह जो क्रश्णा दीवस जो है रहना आपके कहां पर मनाया गया था बॉंबे दिवस था उत्तरदाई सासन दिवस यह आपके कब मनाया गया था और एक अपने को याद रखना है मारवाड सत्याग्रे दिवस तो मारवाड सत्याग्रे दिवस यह आपके कब सेलिब्रेट किया गया था इनके के बारे में जो है ना अपने को देखना है तो अब देखो भई शिक्सा दिवस और यह आपके कृष्णा दिवस जो है ना यह दोनों से लिब्रेट किए गे 1936 में उत्तरदाइस आसन दिवस मनाया गया आपके 28 मार्च 1941 को कब 28 मार्च 1941 इस्वी को और मारवार सत्यागरे दिवस मनाया गया आपके 26 जुलाई 1942 को कब 26 जुलाई 1942 इस्वी को तो यह याद रखना है 26 जुलाई 1942 को फुल पर किलाएं दिखे तो लो भई तो आजाओ भई यह हो गए आपके दिवस अच्छा आप बताओ महिलाएं कौन कौन सी थी जिन्होंने भाग लिया था जल्दी से बताओ देखें बताओ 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 हाँ बिल्कुल प्रतिहार मिना जी बिल्कुल चाय आ गई है आप भी पता रहो स्वागत है हो हो क्या बात है हाँ जी बिल्कुल समाय राजी पदा रहो चाय पीलो अचा गन्नु बेनिवाल कह रहे हैं कि क्ला कक्सा तो पूरी लेंगे चाय कुछ भी हो जाए क्या बात है वाह अच्छा अन्नु देवी ने अन्नु ने एक तो नाम बता दिया महिमा देवी किनकर बहुत बढ़िया कि और बताओ देखें भई कि मिनाक से पठेल के रहे हैं मसाले वाली महिमा देवी चाह रमा देवी व्यास और बिल्कुल अनिता जी पदारो ए ये लो दो चार चीटे नहीं पूरी आपके ही है प्रजा मंडल के बाद क्या पता जो भी स्लाइड लगी होई होगी न तो वो पड़ा नहीं है तो लो भई हाडोती प्रजा मंडल की तरफ आगे लो हाडोती प्रजा मंडल बताओ देखें आपने को क्या याद रखना इस आडोती प्रजा मंडल का संस्तापक कौन था और दूसरा अपने को क्या याद रखना है कभई इस हाडोती प्रजा मंडल पहला अड्यक्स कौन था बस यह दो बात के याद रखने को संसतापक क मुझे और अपने को क्या याद रखना है लो पई चला आगे लो बई आगलो प्रजामंडल यो अग्यों थाकी स्क्रीन पे फटा फट बता दो भई अच्छा सवीता कुमारी कह रहा है कि सर मुझे तो इस्ट्री नहा हुए बिल्कुल अरे आजाई दीरे-दीरे सब आजाई दीरे-दीरे आई एकदम थोड़ना हुए पेड़ो आप तो दीरे-दीरे सब समझ में आ जाए लो भी बिकानेयर प्रजामंडल बिकानेयर प्रजामंडल के बारे में अपन बात करें ना तो बिकानेयर प्रजामंडल की स्थापना हुई थी 1936 इसवी के अंदर और इस बिकानेयर प्रजामंडल की एक तो अपन बात क कौन थे एक तो च्टापना और दूसरा आपन बात करेंंगे संस्तापक कौन थे तो स्थापना जो है न मुझी अब तर न lavender का पर गट्ता भी आचार्य थी और कौन थे बई तो और थे आपके भिक्सालाल बहरा आपके भिक्सालाल बहरा थे एक थे बाबु मुक्ता प्रशाद कौन थे बई तो बाबु मुक्ता प्रशाद बिक्सालाल बहरा थे एक थे आपके बाबु मुक्ता प्रशाद और कौन थे तो रगुवर दयाल गोयल थे कौन थे भई रगवर दयाल गोयल थे पहले अजयक्स वेद्यमगाराम संसापक वेद्यमगाराम और पहली मैला अजयक्स लक्षमी देवी आचारी देखो कहते हैं कि इस बिकानेयर प्रजामंडल की स्थापना 1936 में बिकानेयर के अंदर उई थी लेकिन जैसे लिए कहा जाता कि अडरल का शयासो काल में ही दमन कर दिया गया था और बिकानर परजांबंडल के जो कार्य करता था झो सदश्य थे इनको बिकान से निर्वाशित कर दिया इनके परवेशच्स पर्प्रतिबंदüs लगा दिया अब वो विकानेर के अंदर नहीं रह सकते थे इसलिए वो विकानेर छोड़ करके आउट ओव राजस्तान निकलते हैं चलते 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 कोई राज्ये इनको सरण नहीं देता फिर अंतरते ये बंगाल पहुंसते हैं बंगाल और बंगाल के अंदर जो है ना वो कॉलकाता के अंदर जो है इसकी 1937 में वापस से पुनर स्थापना करते हैं तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है ठीक है न भी तो ध्यान रखोगे भई आप तो यह चीज आपको ध्यान रखना है कलकत्ता के अंदर जो है इसकी इस प्रकार से जो है स्थापना हो गई थी और अपन बात करें आपके तो देखो एक चीज और याद रखना भई अगर आप से पूछे के बिकानेर रज्य स्थाफित होई थी और इस विद्टा परीशद के संस्ताफण होगा इसके संस्ताफण उनका नाम क्या था नहीं धे एक रगुवर कई दयाल गोयल क्या नाम था तो रगुवर दयाल गोयल तो विकानेर रज्य परजा परिशत के संसापक थे रगुवर दयाल गोयल विकानेर परजा मंडल द्वारा कौन-कौन से दिवस मनाये गए थे तो दिवस जो है ना विकानेर परजा मंडल से जो मनाये गए थे तो ध्यान से सुनना वही एक तो इन्हों एक इन्होंने और कौन सा दिवस मनाया था तो नेताजी दिवस के अलावा जो इन्होंने दिवस मनाया था ना विकानेर दमन विरोधी दिवस मनाया था तो विकानेर दमन विरोधी दिवस मनाया था तो विकानेर दमन विरोधी दिवस जो है ना वो मनाया इन्होंने जो है बीरबल दिवस जो है ना इन्होंने मनाया था तो जो सहीद बीरबल दिवस जो है ना सहीद बीरबल दिवस जो है वो भी इनके द्वारा मनाया गया था और यह जो सहीद बीरबल दिवस जो है ना यह मनाया गया आपके 17 जुलाई 1946 को कब 17 जुलाई 1946 इस्वी को और यहां पर जो है ना कौन-कौन से दो कांड हुए थे एक तो वह विकानेर के अंदर आपके राइसिंग नगर अत्या कांड अनूपगड के अंदर आता अभी तो तो राइसिंग नगर अत्या कांड हुआ था इसमें एक सहीद वीरबल सिंग जो है ना वह आपके काम आगे थे देश के लिए और यह वह था आपके एक जुलाई 1946 को ठीकन है तो एक तो यह याद रखना है और एक और कौन सा कांड हुआ था तो यहां पर कांड कांड हुआ था उनिस सो ची अलीस के अंदर तो यह है आपके विकानेर प्रजामंडल से स स्क्रिंसोट लेलो लेलिया वे अवाज किस के आरही है इदर से अपनी देखलो वो कुछ स्टुटेंड पहले बोल भी रहे थे ना अचा बिल्कुल नित्तु यादव जी के रहें कर चाय कोफी कूछ लेलो अरे बिल्कुल बिल्कुल चाय तो लेली ना कीर्थी जी के रहें सर आप अपनी तवियत का भी ज्यान रखेगा आप बहुत मैनत कर रहे हैं हमारे लिए बहुत बहुत धन्यवाद कीर्थी जी और आप मतलब अभी तक भी इस परकार से क्लास से जुड़े हुए हो तो तवियत ख्राब होने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है क्योंकि आप को देखकर ही तो हमें जोस आता है जब तक आप हो तब तक क्लास चलती रहेगी तो मस्ति से पढ़ते रहो और आप ठक जाओ तो कोई बात नहीं सोजाना क्योंकि आप तो कल भी देख सकते हो तो देखो रेष्ट भी जरूरी है अच्छा समीरा कान कह रहे हैं कि गुरू जी सुटर फेर लो अरे ये स्टूडियो के अंदर जो ना ठंड नहीं लगती है ना इस वज़े से हाँ जी सवीता नागर जी बिलकुल हडोती से क्या बात है चलो भई हाँ जी काजल दादीज जी बहुत बहुत दिन्यवाद लो भई अब अपन बात करेंगे अगला प्रजामंडल देखेंगे अपन तो अगला जो प्रजामंडल देखेंगे ने अपन वो कौन सा है भई तो अगला प्रजामंडल है आपके धोलपूर प्रजामंडल तो पुर्प्रजामनल के संस्तापक जो एना एक तो थे आपके कृष्णदत पालिवाल कौन थे बई कृष्णदत पालिवाल और कौन थे आपके तो ज्वालाप्रसाद जिग्यासु तो कृष्णदत पालिवाल और ज्वालाप्रसाद जिग्यासु जो एना ये थे आपके संस्त अपके तो यहां पर जो है ना एक कांड वह था और वह था आपके तसीमों कांड कौन सा कांड वह था तसीमों कांड का समंद जो है वह आपके धोलपूर परजामनदल से है यह बहुत इंपोर्टेंट है एक्जाम औरियंटेड है और तशीमों कांड जो है ना इसके अंदर फाइरिंग की गई थी पुलीस के अंदर और इस फाइरिंग के अंदर जो है ना तशीमों के अंदर जो है कितने किसान सहीद हुए थे तो दो किसान सहीद हुए थे ना तो एक का तो ना उस्थापना वह चालना यह बोहुत बहुत जादा इंपर्टेंट है चला आगे लोगए अगला प्रजामनदल आ चुका है आपके तो तो मेवाड प्रजामनदल के बारे में अपन बात करेंगे इसकी स्थापना हुई थी आपके 24 अप्रेल 1938 इस्वी को कब हुई थी 24 अप्रेल 1938 इस्वी को इसकी स्थापना हुई थी तो एक तो इस मेवाड प्रजामंडल के बारे में देखना है कि इसकी स्थापना जो है न वह आपके जो है कब हुई थी कहां हुई थी फिर अपन बात क करेंगे कि इसके संसापक कौन थे फिर अपने को देखना है कि इस मेवाड प्रजामंडल के जो एना वह आपके पहले अध्यक्स कौन थे पहले अध्यक्स के बाद अपने को ये भी ध्यान रखना है कि इस मेवाड प्रजामंडल के आपके उपाद्यक्स कौन थे उपाद्यक् तो पहले अपन यह वाली बात सबसे पहले देखेंगे तो यह जो आपका मेवाड प्रजामंडर ना इसकी स्तापना ओई थी उदेपूर के अंदर कहां पर उदेपूर के अंदर तो उदेपूर में जो है ना बल्वंद सिंग महता के घर अरपके साहित्य कुटिर उनका जो गर तो इंका जो गर उस साहित्य कुटिर के अंदर उस साहित्य कुटिर में जो इना यह ध्यान्र रखना उद्ग पूर में संस्तापक कोन थे इसके जो संस्तापक थे उनका नाम क्या था तो इसके जो संस्तापक थे उनका नाम वेल्डन बहुत बढ़िया मानिक के लाल वर्मा था क्या नाम था संस्तापक का तो मानिक के लाल वर्मा जो है न वो इसके आपके संस्तापक हुआ करते थे मानिक के लाल वर्मा के बारे में यदि अपन बात करे तो इन्होंने किताब लिखी अजमेर में रहते हुए मेवाड का वर्तमान सासन कौन सी किताब लिखी थी तो मेवाड का वर्तमान सासन करके एक किताब लिखी थी और ये किताब इनोंने लिखी अजमेर में कहां पर लिखी तो अजमेर में जो है न ये किताब इनोंने लिखी थी और पहला अध्यक्स किसको बना दिया था तो इसका जो पहला अध्यक्स बनाया था वो पहले अध्यक् पर सबसे पहले अस्ताक्सर करने वाले सदिश्य थे वही बलवन सिंग मैता जिनों ने प्रताब सभा की स्थापना की थी ठीक है उपादिक्स जो है ना बूरे लाल बयां को बनाया गया इसको बनाया गया था तो बूरे लाल बयां को बनाया गया था महामंत्री मानिक्यलाल वर्मा बने थे तो महामंत्री जो है ना वह आपके कौन बने थे मानिक्यलाल वर्मा बने थे और अपन बात करें ऐस थाई मुख्याले या कार्यले जो है जल्दी से एक बार स्क्रीन सोट लेना हो तो ले लो भई फटा फट से ले लो है तो ले लिया स्क्रीन सोट चला आगे है चलो भई अब अब बात करेंगे आपके आगे देखो बैई इस मेवाड प्रजा मंडल के बारे में जो है न और अपन बात करें तो इस मेवाड प्रजामंडल के अन्य के अंदर कहां कहां पर थे तो इस मेवाड प्रजामंडल के दो और अन्य के अंदर थे तो एक तो अपन बात करेंगे जैसे अपने नाथ द्वारा ये जो नाथ द्वारा जो एना नाथ द्वारा के अंदर जो एना महिलाओं का नेत्रत्व किस किसने किया था गंगा बाई या फिर कजोड देवी ने जो है ना महिलाओं का नित्रत्व किया था कहां पर नाथ द्वारा के अंदर तो यह बात ध्यान रखना है भई कहां पर तो नाथ द्वारा के अंदर गंगा बाई या कजोड देवी जो है ना इनका संबंद आपके कहां से हैं नाथ द्वारा से हैं फिर अपन बात करेंगे जो दूसरा जो अदर सेंटर है ना वो है आपका भील वाड़ा और भील वाड़ा के अंदर जो आपके मुख्य करांती कारी थे ना यहां जो नित्रत्व करता थे उनका नाम था आपके रमेश संद्र व्यास जो आर्ची व मेवाड प्रजा मंडल के जो है ना पहले सत्या ग्रही कोन थे तो मेवाड प्रजा मंडल के पहले सत्या ग्रही आर्ची व्यास थे फिर अपन बात करेंगे तो मेवाड प्रजा मंडल का जो है ना प्रत्म अधिवेशन जो है ना यह आपके कब हुआ था तो इस मेवाड प् 26 नवंबर 1941 को हुआ था और यह अधिवेशन हुआ था आपके उदेपूर के अंदर और अपन बात करेंगे कभई इसका उद्गातन किस ने किया था और इसके अध्यक्स कौन थे तो यह दो बाते जो है ना याद रखनी यह मेवार प्रजामडल की स्थापना 1938 में हुई थी लेकिन पहला अधिवेशन 1941 में वह था और इसका आचारी एजहीन रखर लानि बच कर भी क्रपलानी न उद्गाटन किया था और इसके अध्यक्स 1941 में मानिक के लाल वर्मा बने थे कौन बने थे बई मानिक के लाल वर्मा बने थे तो यह चीज ध्यान रखना है कि मानिक के लाल वर्मा जो है ना वो इसके अध्यक्ष बने थे ठीके बई तो यह ध्यान रखोगे चला आगे लेलो एक बार स्क्रिंसोट लो भी लेलो लेलो जल्दी लेलो स्किन सोट लेलो हाँ भई ले लिया होगा आपने स्किन सोट अब आपन बात करेंगे तो मेवाड प्रजा मंडल के बारे में और क्या है मैं बात तो देखो भई मेवाड प्रजा मंडल के बारे में जो है ना एक चीज और ध्यान रखना भई आप ये जो आपका मेवाड प्रजा मंडल है इस मेवाड प्रजा मंडल के भारत छोडो आंदोलन में जो है ना भाग लिया था उस भारत छोडो आंदोलन के दोरां जो है ना भार 10 अगस्त 49्व को जो आप आपके जोएम जेल गए ते कहा गए थे जेल गए थे तो कुछ कार leagues करता जो जेल गए थे ने में एक तो अपन बात करेंगे जैसे आपके मौहनलाल सखा जिया थे यह भी आपके जोड़ गए। और अपन बात करें आपके तो हम बात करेंगे भई यहां पर जो है ना आपके बूरे लाल बयां जो है ना वो भी जेल गए थे और बूरे लाल का काला पानी क्या कहते है इसको मेवाड का काला पानी कहते हैं और यदि अपन बात करें तो मानिक के लाल वर्मा भी थे जो आपके जेल के अंदर गए थे कौन गए थे मानिक के लाल वर्मा भी जेल में गए थे हम बात करेंगे तो इनकी धर्म पतनी थी नराइनी देवी वर् के सने लता थी जैसे आपके सने लता थी उसी प्रकार से अपन बात करें तो आपके जो भगवति देवी विस्णोई जो थी न यह भी मेवारण प्रजामंडल की ही एक कार्य करता थी और यह भी भारत छोड़ो अंदोलन के दोरां जो है ना आपके जेल गई थी इनके बारे मे भी आपको ध्यान में रखना है चलें आगे बढ़ें अब आगे चलो ले लो स्क्रीन सोट इसका जल्दी से अब आपन बात करेंगे अगला जो प्रजा मंडल है ना अगला प्रजा मंडल है सापुरा इसकी सापना 1938 इस्वी के अंदर हुई थी और यह जो सापुरा प्रजा मं के जैंडल ना इसके जो संस्तापक थे ना उनका नाम क्या था तो उनका नाम था एक तो अपन बात करेंगे जैसे आपके लादू-आम भ्यास थे और और कौन्ध राम उजला था ध्यां yhte और मैंस जूर बात करेंगे आपके तो जल्हमienced और व्यास थे शित्श्श्व कौन जो ना यह जो फो इनका सम्मंध के कहां से था तो इन सम्मंद साहपुरा मंदल तैसे था जौशे एक हो और अपन बात करें आपके तो देखो विचेस क्या उसापुरा प्रजामंदल के बारे नहींतों साम्म पॏरामदल की जो इस पेशल बात थी तो राजस्तान में सबसे पहले जो एक उत्तरदाई सासन की स्थापना कहां पर हुई थी तो उत्तरदाई सासन की स्थापना आपके सापुरा रियासत में हुई थी ठीक है भी सापुरा के जो राजा थे उनका नाम क्या था तो उनका जो नाम था वो क्या था सापुरा के राजा का सूदरसन देव तब से पहले उत्रदाई सासन की स्थापना होई थी वैल डण क्या बात हैं बहुत बढ़िया उत्तर दे रहे हो वैल डण रेंदर सर्मा प्रतिहार मीना बहुत बढ़िया अच्छा रक्जिल कुमार जी कह रहे हैं annoyed क्या बात है नीन आ रही है क्या चारूची का जी के रहे हैं एलो गूरूजी कैसे हो सर लातर गया एव अभी तो अभी वैसे थकान आई तो नहीं है और आएगी थोड़ी बहुत धेर माइगी तो देख लेंगे थकान वकान का तो इसा कुछी भी नहीं है आप ठक जाओगे लेकिन हम नहीं ठकेंगे आप पढ़ते पढ़ते ठक जाओगे लेकिन हम पढ़ते पढ़ते नहीं ठकेंगे ठीक है भई तो चंद्रकला मेल जी बिल्कुल अब अपना जाते हैं अलवर के उपर तो अलवर का जो है ना इसकी स्थापना भी कब हुई थी 1938 मे प्रटम justification वह रहे तो प्रत्म अधिवेशन जोए ना वह आपके जो है कब वह था और तो यह की अध्यक्ता के अंदर हूअ उसके बारे में जानना है अब सबसे पहले तो अपन बात करेंगे यह इसका संस्तापक कोंग है इसका संस्तापक ہے आपके पंडित हरी नरायन सर्मा और को अनके सयोगी तो कुंझ पिछारीलाल मोदी है और उनके सयोगी थे किसकी भइ तो एस प्रशता निवारन संग की जो ए न इनो ने क्या की थी? निवारन संग की ते र्शापन की थी? तो एक आपके आधिवासी संग की स्थापना की थी? ठीक है ने, और इन्हों ने किसकी स्थापना की ती, पहला अधिवेशन 1944 में हुआ था और अध्यक्स कौन थे, तो इसके जो अध्यक्स जो थे ना, उनका नाम था आपके ब़वानी संकर सरमा, क्या नाम था अध्यक्स का? तो अज्यक्स का जो नाम था ना वो था आपके बवानी संकर सर्मा ठीक है भई तो बिल्कुल रूचिगा जी बिल्कुल ऐसे ही पढ़ना है सविता कुमारी कह रहे हैं कि सर मैं कमेंट ने करूं अच्छा ठेने करो कमेंट कोई बात नहीं करो ना कमेंट नींद आ जाएगी व तो लिए ना चले आगे लो भई अब जो है ना अब आगया है आपके भरतपूर प्रजाम मंडल ठीक है अब भरतपूर प्रजाम मंडल की साफना कब हुई थी तो बताओ क्या उननीच सो अड़तीस इस्वी में हुई थी तो बिल्कुल सही बात है अब इस भरतपूर प्रजाम मंडल के बारे में अपन बात करेंगे कई एक तो अपन देखेंगे कि इसकी स्थाफना जो है न वो आपके कब हुई थी और कहां पर वही थी फिर बात करेंगे कि इसके संस्तापक कौन थे और फिर अपन बात करेंगे कि इसके जो एना आपके पर्थम अध्यक्स कौन थे ठीक न और फिर इसके बाद अपन बात करेंगे कि इसके जो एना आपके उपाध्यक्स जो एना वो कौन कौन थे और फिर इसके बाद अपन बात क करेंगे इस सबसे पहले तो आपन बात करेंगे आपके इसकी स्थाप्ن जोशी किसनलालài तुपीलाल यादो जो इना वो झेक्स्कों बने था तो दो लोगों को उपाध्यक्स बनाया था कितने दो एक तुब बात करेंगे रहोतिसरन सर्मा या रहरोतिस अरण उपाध्याई under और अपन बात करेंगे ठाकुर देश राज को जो एना बना दिया था अपन बात करेंगे अन्य सदेश्यों के अंदर जो एना एक तो जुगल की सोर चतुरवेदी जिनको क्या बोलते हैं और अपन बात करेंगे मास्टर अधी तेंदर और मास्टर फकीर चंद ये सारे जो एना वो सदिश्यों थे भरतपूर प्रजामंडल जो है ना इसका पंजी करन जो है ना वो किस नाम से हुआ था तो भरतपूर प्रजामंडल के बारे में यदि अपन बात करेंगे ना तो भरतपूर प्रजामंडल का जो आपके पंजी करन जो हुआ ना वो पंजी करन हुआ आपके भरतपूर परिशद के नाम से जो है ना वो इसका पंजीकरन हुआ था तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है और अपन बात करें तो देखो वह एक और आपके आता है वह नाम अक्सर आपको घट्चा खिला जाता है कभी के भरतपुर प्रजा परिशद या फिर भरतपुर राज्य प प्रजा परिशद जो है ना इसकी स्थापना कब हुई थी इसकी स्थापना हुई थी आपके 1928 में कब हुई थी तो भरतपुर राज्य प्रजा परिशद की स्थापना जो है ना इसकी स्थापना हुई 1928 इस वी के अंदर और इसका जो है ना आपके अध्यक्स कौन था और सचिव कौन था तो भरतपुर राज्य परजा परिशद का अध्यक्स और सचिव यदी अपन देखे ना तो भई इसके अध्यक्स और सचिव के बारे में यदी अपन डिसकस करें तो इसके जो आपके अध्यक्स जो थे ना वो अध्यक्स कौन बने थे तो वो बने आपके तो यह आपके अपन बात करें तो यह याद रख लेना है ठाकुर्देश राज और दीवस जो एना इस भरतपूर परजा मंडल के द्वारा कौन सा किया गया था तो दीवस के बारे में यह अपन बात करें न तो दीवस जो ना इनके द्वारा जो है वह आपके भेगार वीरोधी दिवस जो है ना यह बेगारवी दिवस इन्हों dragons परफ फरवरी 1947 इस वी को पाच फरवरी 1947 इस वी को जो आपके रमेज स्वामी थे कौन थे बई रमेज स्वामी जो थे ना रमेज स्वामी के बारे में यदि अपन बात करें तो इनकी बस से कुचल करके जो है हत्या कर दी गई थी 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 बाए चलो चलो तो यह आपके भरतपूर का जो है न यह स्रींचोट ले लो भरतपूर की सारी मेन मेन बाते जो है वो हमने देख ले ज़री अब चलते हैं बही आगे तो अगला प्रजा मंडल पर आ जाओ देखें भई देख लो बोर्ड भीज बहुत स्लो गया है लो बई करोली प्रजा मंडल आ गया है तो आपके करोली प्रजा मंडल की साफना कब हुई थी तो करोली प्रजामंडल की साफना 1938 के अंदर हुई थी कब हुई थी 1938 में हुई थी और अपन बात करेंगे इसके जो आपके संस्ताफक जो थे न वो आपके संस्ताफक कौन थे ठीक है न तो संस्ताफक के बारे में भी अपन बात करेंगे तो भई अब आपन बात करेंगे इस करोली प्रजामंडल के जो संस्तापक जो थे ना वो कौन-कौन थे तो वो जो संस्तापक जो थे ना संस्तापक के बारे में अगर आपन बात करें तो संस्तापक जो है वो आपके कौन थे तो संस्तापक थे आपके त्रिलोग चंद माथुर कौन थे भई तो संस्तापक थे आपके मुंसी त्रिलोग चंद माथुर कौन थे भई मुंसी त्रिलोग चंद माथुर इसके संस्तापक थे और कौन थे भई आपके तो चिरंजी ला से और कौन थे बहुत चिरंजी लाल सरमा के अलावा कुमर मदं सिंग को यह वही कुमर मदंसिंग यह वहीं नहीं की कि सानांदौलन का नेत्र प्रिया था तो ली कि सानांदौलन चलाया था reminds 1927 तो करोली किसान अंदुलन का नेत्रत्व किया था उन्होंने नेत्रत्व किया था किश्व नाम याद राखो तिर लोग चन माथुर को नाम याद राख जिए बहुत इंपोर्टेंट है और हर बार एक्जाम का महिने आवे यो ठीक है चला आगे हाँ करोली किसान अंदोलन है बहुत छोटों सो अंदोलन है लेकिर प्रस्ण बहुत बढ़ों बन जावे लो बै सुबह देख लेना देखो जिन जिन को नींद आ रही है वो सो सकते हो अनु चोदरी कह रहे हैं कि में वाड़ी में जड़ा हो जाएगा ना फिर लो भी अब आजाओ वही तुझा कुमारी गुजर कह रहे हैं कैसे सो जाए सर बिता होगा कल हमारी याद में हैं और आने वाल यूध के अंदर मानलो अगर अपने उपर अटेक हो रहा है तो अथियार तो अपने अपने पड़े का चाहिए कुछ भी ओ लेगिन यदी आपन बिना युदो के भी इस प्रकार से अथियार चलाते और तैयारी करते हैं तो फिर यूद के अंदर अथियार चलाने में अपन you bleed in battle मतलब आप प्रेक्टिस के अंदर जितना पसीना बहाओगे ना आपको उतना ही जो है बात में कम प्रियाक करना पड़ेगा बाद में आपको जो है सुकून मिलेगा ठीक है और अपन बात करें नहीं खाना जो है क्लास पूरी होने के बाद खाऊंगा मैं और अपन बात कर लग करे पर खड़े को अगर समुद्र को देखते न तो उसे आइस समुद्र को देखने से जो है वो लांग नहीं सब्सक्राइब के 5 और उतनेज़ना समद्र के साहतर का ही हमारे साहस से बढ़ा नहीं है इसलिए जितना हो सके ना साहस रखना हमत रखना में कभी नहीं आना हम दो ne रागर अपन और घ्пис संग अ मुझे तो आराम करना है, सोना है, खाना, पिना, घूमना है, तो उस comfortable zone में आने के बाद जो है कभी आपको सफलता प्राप्त नहीं होगी, कहते हैंने का भई के सूरज की तेरे यदी चमकना है तो उसके तेरे जलना भी सीखो, देखिए जो लोग जितने मतलब आज आप उनको successful देखते होना, वास्तों में उन लोगों का संगर्स जो है वो बहुत ही अधिक होता है, आज जितने भी बड़े teachers देखलो, tutors देखलो, educators देखलो, students देखलो, government servant देखलो, politicians देखलो, बड़े business टाइकून देखलो, वो जो है बहुत जादा मैनत करते हैं, इस वज़े से उतन मुझे बहुत अच्छा लग रहा, मुझे बहुत खुशी हो रही है, कि अभी I think जो है, 12 बजने को आ रही है, और अभी 20-60 प्लस students जो है न, वो अपनी class के अंदर live चल रहे हैं, क्या बात है वई, सांत माहोल के अंदर पढ़ता हूं, नरेंदर सर्मा जी कह रहे हैं, बिल् बिल्कुल एकदम से छांदार मजा आ रहा है, तैयारी करो एकदम से लो भी आजाओ, कोटा प्रजामंडल की तरफ, तो कोटा प्रजामंडल की साफना हुई थी आपके कोटा प्रजामंडल की साफना हुई थी और ये जो आपका कोटा प्रजामंडल है ना, इस कोटा प्रजामंडल के संस्ताफक कोन थे, तो इस कोटा प्रजामंडल के जो आपके संस्ताफक थे ना, उनके बारे में यदि अपन बात करें, तो कोटा प्रजामंडल के संस्ताफ तो पंडित नेनुराम सरमा और अपना बात करेंगे तो और थै आपके अभिन्हरी ने सही और अंपना हरी और Apply तंसुकलाल मिझत्त सब्सक्राइब को ट्रैत विसक श्राषा को हिसे है और अपना बात करें तो अब ये चो कोटा प्रजा मंडल है न? भारत छोड़ों अंदुलनग के दुराज जो है कोटा प्रजा मंडलू के कारिय करताओं ने कोटा सहर पर एदिकार करे लिया था कोटा कोलेज तो है तो इसी होती है हमारी नारी सकती हमारी महिला सकती तो यह याद रखना है और कोटा प्रजामानल के तीनी दो नाम ज्यादा पूछते हैं ठीक है ना यह दोनों नाम आपको धंग से याद रखने ठीक है चला अच्छा रीट का पीडित बिरती के रहा कि तंसुक लाल रीट में यहां मैंने का न यह तंसुक और बिन अरी जो है न यह अक्सर आते रहते हैं तो लो भई अब आपन बात करेंगे किसंगड प्रजा मंडल तो यह जो आपका किसंगड प्रजा मंडल जो है ना इस किसंगड प्रजा मंडल के संस्ताफक को ने बई तो इस किसंगड प्रजा मंडल के जो संस्ताफक है ना वह आपके कांती चंचो थानी को ने बई कांती चंचो थानी किसंगड प्रजा मंडल की कांति चंचो ठाणी जो हैना इनका एक संगठन भी था और उस अगठन का नाम junior किया था उपकारक मंडल जो उसकी तरी स्वें अपना कांति चंचो धानी ने की थी ये उपकारक मंडल जो भी निरास्री थे अनाद थे बे सहारा थे ऐसे लोग जिनका कोई नहीं था अनाद थे पीडित थे वंचित थे सोसित थे दलित थे गरीब थे उनकी रच्सा करने का काम ये उनकी सुरक्सा का काम उनको सयोग देने का काम उनका विकास करने का काम उनके कल्यान करने का काम कर रहा थ ठीक है तो कांती चंद चोथानी और पहला अध्यक्स बना दिया था आपके जमाल सा को कौन थे भई जमाल सा सीरोई प्रजामंडल के बारे में अगर अपन बात करें तो सीरोई प्रजामंडल की स्थापना हुई 1949 इसवी के अंदर और इसकी स्थापना कहां पर की गई थी तो और अपन बात करेंगे तो इस सीरोई प्रजामंडल के जो संस्थापक थे नाम वो संस्थापक कोन है तो इस सीरोई प्रजामंडल के जो संस्थापक है ना उनका नाम क्या है तो गोकुल भाई बट क्या नाम है उनका गोकुल भाई बट गोकुल भाई बट जिनका हैपी ब रखना है आपको और इनके साथ जैसे आपके वर्दी संकर भी थे भीम संकर सर्मा थे वह आपके समर्थ मल थे बहुत सारे लोग थे तो यह गोकुल भाई बट वही है जिनकी कोशिसों से जिनके प्रियासों से जो है हमारे राजस्थान के अंदर जो है ना अजमेर मेरवाडा के अंदर आबु देलवाडा का विले हुआ था चिरोई रियासत का पूर्ण विलेई जो है इनी के परियासों से हुआ था तो ये वी धियान रखना तो आव ठाकव राजस्तान के बाहर जो है ना किलिकिन परजामंडलों की साफना होती है तो भी कानेर परजामंडल की साफना कलकता में होती है भरतपूर परजामंडल की साफना रेवाडी में होती है इस शीरोई परजामंडल की साफना बंबई में होती है एक अपन अभी देखेंगे आपके जोदपूर में होती है जोदपूर है राजस्तान में लेकिन रियास्त के तो बाहर है ना क्योंकि जेसल मेर परजामंडल की स्टापना उदर हो रही है ठीक है भई तो यह चीज जो है आपको ध्यान रखना चला आगे है हलो भाई अब आजाओ अब आपन बात करें कि कुसलगर प्रजामंडल ये तो आपको विसे आता है कुसलगर प्रजामंडल की स्थापना जो है ना 1942 के अंदर हुई थी और इसका जो संस्ताफक था ना ये और भूपेंद्रनात त्रिवेदी आपको बस एक नाम याद रख लेना है उपेंद्रेनात त्रिवेदी बाकी तो अपन बात करें तो मनी संकर नागर भी थे कौन कौन थे भई तो मनी संकर नागर थे और अपन बात करेंगे धूल जी भाई बावसार थे कौन थे भई धूल जी भई भावसार थे तो मनि संकर नागर थे और आपके धूल जी भई भावसार थे यह जो धूल जी भावसार जो है ना इनकी धर्म पतनी थी विजिया भहिन भावसार और विजिया भहिन भावसार ने बासवाडा के अंदर महिला मंडल की स्थापना की किसके इस्थापना की थी महिला मंडल की स्थापना की थी तो हमें आपको ज्योonton यहाँ पर यह याद रखना है उपने यह सीन्सूर्ट लेना हो तो ले, इसमें इंपोर्टेंट यह भुपेंद्र-नत्रीवेधी、 है चला. अब अपन बात करेंगे तो भई डूंगरपुर परजा मंदल बारे में पढ़ेंगे किसके बारे में पढ़ेंगे अपन, तो अब अपन पढ़ेंगे आपके डुंगरपूर परजामंदल के बारे में तो ये लो भी आपका डुंगरपूर परजामंदल आ गया इस वज़े से यहां से थोड़े प्रस्न जो है वो पूछ लेते है तो इसके जो संसापक जो थे नाम उनका नाम क्या था भई तो भोगिलाल पाइंडिया जिनको क्या बोलते है वागड का गांदी बोलते है तो यह आपके पाइंडिया साथ जो है नाम वागड के गांदी क्य कर देते हैं तो वागड के गांदी आपके डूंगरपूर प्रजामनल की स्टापना करते हैं पोगिलाल पांडिया के साथ थे आपके अरीदेव जोसी कौन थे भई तो अरीदेव जोसी जो है ना असम के रज्यपाल थे और फिर बाद में तो यह आपके क्या बने थे तो यह द्यान रखना भी यह थोड़ा एक बाट काफी टाइम होगे इसलिए बात अभी तक भी अपने स्टुडेंट नहीं ठके हैं देखो सारे के सारे स्टुडेंट जो हैं अभी भी चल रहे हैं वेल डम तो अरीदेव जोसी है और अपन बात करें बोगिलाल पाइंडिया हो गए अरीदेव जोसी हो गए और कौन थे तो आपके गोरी संकर उपाद्याई थ अबकार अब भात करेंगे शिवलाल कोटिडीया कोंते वैस ये वह अबके किस्तवी का समंद्द आपके बच्छा मंदल से जैसा ब्चामंदल ता जिसके द्यान यात्राओं का sworn किया जाता अबर आपन बात करें तो यहां डूंगरपूर् जो कांड जो होता है ना वो कांड कौन सा होता है भई रास्ता पाल कांड होता है कौन सा होता है भई तो रास्ता पाल कांड होता है कौन सा कांड होता है रास्ता पाल गटना होती है तो आपके जो रास्ता पाल गटना जो है ना यह होती है आपके उनीस जून उनीस सो से ताली किद जो होते हैं उनके बारे में यदि अपन बात करें तो एक तो होते हैं आपके नाना भाई खाट कौन होते हैं सहीद तो एक तो होते हैं आपके नाना भाई खाट यह नाना भाई खाट सहीद होते हैं और दूसरे और कौन सहीद होते हैं तो नाना भाई खाट के अलावा अ तो तेरा वर्षी ये बील वाली का थी ये भी सहीद हो गई थी अपने गुरू की जान बचाने के लिए स्वयम के प्राण जो है नियोच्छावर कर दिये थे कर दिये थे लो गई थे रहशने के लिए स्वयम कि जाव प्राण में वाली खी वेवं तो बचाने के लिए तो बने है स्वयम के लिए स्वयम के लिए बील बचाने के लिए हुआ है 13 वर्ची भीलबाली का काली बाई क्या हो गही थी तो तेरा वर्चि भील बालिका काली बाई जो है न वो सहीद हो गई और बालिका शिक्षा के ख्षतर कें अंदर काली बाई भील मैदावी छातरा कुटी वित्रन योजना के तहत जो है उन होशार लड़कियों को पुरुसकार भी प्रदान किया जाता है और अपन बात करें तो ये जो आपकी काली बाई जो है ना काली बाई की मूर्ती कहां पर है तो काली बाई जो है ना इनकी जो मूर्ती है वो आपके है गेब सागर कहां पर है भई गेब सागर और ये गेब सागर जो है ना ये कहां पर है आपके तो ये आपके डुंगरपूर के अंदर है इस Ghaesar के आंपास किनारे पर जो है ना वीर बाला काली भाइद मुर्ति लगी हूई है और एग जो आपके अध्यापक थे वह गये थे गाल लुए थे समाल जायल को हो गये थे उनका नाम थे उनका कुमारी जी कह रहे हैं मुझे स्कूटी मिली है काली योधिना से क्या बात है तब तो मजा गया आपको तो कि तर दस मिनिट का अंतराल करके खाना अरे नहीं नहीं खाना तो खालेंगे कि अइंग खाने के लिए तो क्या लाएं मेरी स्कुठी को को रोना खा गया अच्छा क्या बात है लो भई अब अपन बात करें लो भई अब आपके परताफ गड़ परजा मंडल तो कब हुई थी परताफ गड़ परजा मंडल की इस आपना नाइंटी फोट्टी फाइब और इसके जो संसापक जो थे न वो कौन थे तो एक तो अपन बात करें अम्रत्लाल फायक थे कौन थे तो अम्रूत लाल फायक यह जो अंब और उनके पाठक वर्ड़ भी लिखा ऊगा आ करेंगे आपके अच्छा नेट खतम बहुत बहुत धन्यवाद हाडोती से सर गुड़नाइट कोई बात नहीं सरीता नागर जी गुड़नाइट स्वेट ड्रिम्स अराम से सो कल पड़ लेंगे अपन लोबे जैसल मेर परजामंडल के बारे में अपन बात करेंगे तो यह जो संस्तापक कोन था ठीकन है तो संस्तापक के बारे में ध्यान रखना पहले यह दो बात देक लेते दो बात अपन देखेंगे तो शबसे पहले तो अपन बात करेंगे इसकी स्ऴड़ना में वोई ती कहां पर हुई करते हैं इसकी स्थापना करते हैं अब अपन बात करेंगे तो यहाँ पर जो यह थे Whatsत pasture का महेशवरी नो युवक मंडल यह जैसलमेर के युवाओं को जो ना को करांति के लिए प्रेरित करता है महेस्वरी नौ युवक मंडल जो एक इसकी स्थापना 1932 इस वी के अंदर जो है ना रगुनाद सिंग महेश्वरी के द्वारा की जाती है किसके द्वारा की जाती है तो इसके जो संसापक थे ना उनका नाम था आपके रगुनाद सिंग महेश्वरी क्या नाम था उनका तो रगुनाद सिंग महेश्वरी जो है ना वो इसके संसाप का नाम था तो इसके संसाफक का जो नाम है वो रगुनाज सिंग महस्वरी था ठीक है भी अब अपन बात करेंगे जैसल मेर रियासत का पहला न्यूज पेपर था आपके वीजे और जैसल मेर के अंदर जो है ना एक प्रसिद्ध क्रांटिकारी हुए थे जिनका नाम था आपक के अंदर जैसल मेर के महरावल जवार सिंग के कहने पर जेलर गुमान सिंग ने तीन अप्रेल उनिस सो च्यालीस को मिट्टी का तेल चिड़क करके जो है इनको जिन्दा जला दिया था बड़ी निर्ममता पूर्वक इनकी हत्या कर दी गई कहते हैं कि इनकी पूरी चमड़ तो इनकी जो पूस्तके हैं अक्सर एक्जाम में पूछी जाती है तो एक तो इनकी किताब है जिसका नाम आपके जैसल मेर का गुंडाराज क्या नाम है भई जैसल मेर का गुंडाराज ठीक है ने जैसल मेर का गुंडाराज जैसल मेर का गुंडाराज जैसल मेर का गुंडा लिखी थी आपके रगुनाज सिंग महेश्वरी का मुकदमा किताब का नाम क्या है तो रगुनाज सिंग महेश्वरी का मुकदमा कहते हैं कि इनकी हत्या के बाद जो है जनता के दवाव में आकर के एक आयोग का गठन किया गया था तो जो आयोग का गठन किया गया उस आयोग का नाम था गोपाल स्वरूप पाठक आयोग क्या नाम था गोपाल स्वरूप पाठक आयोग यह जो आपका गोपाल स्वरूप पाठक आयोग जो था ना इस गोपाल स्वरूप पाठक आयोग ने जो है पक्सपात पूर्वक जो है अपना अपनी सिफारी जो है प्रस्तुत की जाकर कोन देरा माचिस कोन देरा इस प्रकार जो है गोपाल स्वरु पाठक आयोग जूट मूट करके लिपापोति कर देती है ठीक है इसी प्रकार से इक टेलर आयोग था वह आपके किस्ते समंदित था तो टेलर आयोग जो है ना वो कुसाल सिंग चापावस्ते समन्दित था चला आगे लेलो स्क्रीन सोट लेनो एव तो ठीक है भी लो भी अब आपा चला आगे तो देखो अब आपन बात करेंगे तो जालावाड परजा मंडल की स्थापना हुई इस जालावाड परजा मंडल की स्थापना हुई इस कौन थे भई तो जालावाड परजा मंडल के जो संसापक थे उनके बारे में यदी अपन बात करेंगे तो एक तो ठहर आपके जैसे कनयाल और एक तो थे आपके नसे Спत diabetes एक थे आपके मदन गोपाल और एक थे आपके रतनलाल तो इन सभी ने जो है ना इस आपके जालावार परजामंडल की स्थापना की थी तो जालावार परजामंडल जो है ना इस जालावार परजामंडल के बारे में खास बात क्या है तो इस परजामंडल को राज गराने का सर प्राप्त नहीं था जालावार को छोड़ करके जालावार के जो राज राना थे अरीज चंद्र उन्हों ने इस प्रजामंदल को स्वाइब कर रखा था जीग है तो यह चीज आपको ध्यान रखना तो यह प्रजामंदल जो हैं अपने खतम होते हैं चलिए अगला टोपिक क् आपकी स्कीन पर आ रहा है चोहान वंस तो अगला जो टोपिक है ना वह आ रहा है आपकी स्कीन के उपर चोहान वंस तो लो भई आजाओ देखे भई तो चोहानों के बारे में तो देखो यह जो आपका चोहान वंस जो है ना चोहान वंस के बारे में बात करें तो यह जो व और आदी पुरूस बहुंदेडेंगे सबी चौह कि अंदर बादे पुरी पुरूस किसी बढाना सननों सब्सया हैं चौह कांब पुरूस है और आप करन चैंब इसके अंदर पाइंत्धेr California सांबर को कि न कीती विजौलिया सिला लेख के अनुसार जो है ना इसने आपके सांबर जील का निर्मान करवाया सांबर जील का निर्माता कौन था भई तो यह आपके वासुदेव चोहान था पॉर ऐसा किसमें कहा गया तो 1170 इस्वी के उस तो विजोलिया सिला लेक के अंदर कहा गया था अब आपन बात करेंगे भाइज क्या हो रहा है यहां से नहीं आ रही है तो स्टुडेंट भी सोच रहे होंगे कि बोर्ड जवाब दे गया लेकिन अभी जो है तो हाँ बेलकुल गुनबद्र क्या बात है तो देखो भी कुछ नहीं हुआ वो तो अपन देख रहे हैं कि ये बोर्ड को वुखार वुखार तो नहीं आए कि उन्ना तो नहीं बढ़ रहा है ये तो उन्ना उन्ना तो एक दमसे ठंड़ ये बोर्ड तो चलो भई अब अपन बात करें तो देखो दो ये चोहानों में संस्ताफकों के बारे में अगर बात करें अपन बात करेंगे जैसे अपने नाडोल के अंदर चोहानों का संस्ताफक कोन है फिर अपन देखेंगे बाई कि जैसे आपके ये जो बुंदी जो है ना इस बुंदी के अंदर जो है बुंदी के अंदर जो है अब अपन देखेंगे आपके तो ये जो आपके जैसे बुंदी है यहाँ पर चोहानों का संस्ताफक कोन है कोटा रनथमभूर के अंदर कौन है तो रनथमभूर के अंदर जहेंना हो है आपके गोविंदराज कौन था फिर अपन बात करें आपके नाडोल के अंदर लक्षमन सिंग था चोहानवंस का संस्ता पर कौन था लक्षमन सिंग जिसको क्या बोलते हैं अपन लाखंसी क्या केते हैं लाखंसी तो लाखंसी था बुंदी के अंदर जो है ना वो कौन था भई तो भई बुंदी के अंदर जो है ना वो आपके जो जेता मीना था ना उस जेता मीना को हरात इस प्रकार से होती है अब अपन बढेंगे अगले वाले राजा की तरफ अगले वाले राजा की तिरफ अपन देखेंगे वह तो गूवक प्रफिम जो ना ये आपके पहला स्वतंत्र चोहान सासक है ये जो आपका गुवक प्रत्म जो है ना ये आपके पहला स्वतंत्र चोहान सासक है इसका मतलब चोहान पहले जो है वो स्वतंत्र नहीं थे तो बिल्कुल नहीं थे ये जो प्रतिहार थे ना उनके सामन्त थे प्रतिहारों के क् करें तो प्रतिहार सासक नागपट जो है ना उसे नागपट की अधिनता स्विकार करने से जो है ना मना कर दिया अधिनता स्विकार करने से जो है ना इनकार कर दिया अधिनता स्विकार करने से जो है ना इसने क्या कर दिया तो इनकार कर दिया था और इसने जो एना एक मंदिर का निर्मान करवाया था और इसने जो एना जो मंदिर बनवाया था वो हर सनात मंदिर का निर्मान करवाया किस मंदिर का तो भगवान सिव का मंदिर बनवाया था और उसको क्या बोलते हैं हर सनात मंदिर बोलते क्या बोलते उसको हर सनात मंदिर उसको बोलते तो हर सनात मंदिर का इसने निर्मान करवाया था तो यह चीज आप ज्यान में रखना भई ठीक है न लो भई अब अपन बात करेंगे तो अगले चोहान सासक के बारे में अगला चोहान सासक है वेरी वेरी अजे राज को ने भई अजे राज अजे राज के बारे में अपन बात करेंगे तो इस अजे राज का सासनकाल जो है ग्यारा सो पांस ते ग्यारा सो ते तीस इस भी तक रहा था सबसे पहले तो अपन बात करेंगे इस अजे राज के जो डेडी थे ना इसके डेडी का क्या ना निर्मान करodka ज Will उसरह प्रही राजप्रतम का सामन पर आप बात करेंगे तो यह इस आपके प्र topliner शवी के अंदर जो है ना 1113 इस्वी के अंदर जो है इसने आपके अजमेर सहर की स्थापना की थी तो अजमेर सहर की जो है ना अजमेर सहर की स्थापना की थी और इस अजमेर को क्या बना दिया तो अजमेर सहर की ये बोर्ड चल रहा है तो इस वज़े से बोर्ड थोड़ी सी दिक्कत कर रहा है कोशिस तो मैं पूरी कर रहा हूं सेट करने की सेट करने की जब तक चल रहा है बोर्ड तक तो मैं भी चलता रहूंगा हम नहीं ठकेंगे बोर्ड ठक सकता देखो हमें देखे मसीन ठक रही है ल केवल और केवल आपके लिए हमें हिम्मत जो है वह आप से ही मिलती है तो इस प्रकार से जो है आपका प्यार सने और विश्वास जो दिख रहा है ना इससे जो है बहुत ही अच्छा मैसूस हो रहा है तो चलो भई अब अपन बात करें तो अजमेर की स्थापना हुई 1113 में औ तब तक चल रहा है तब तक तो आपन भी चलेंगे इसको राजदानी बनाया था और यह जो आपके अजयराज जो है ना इन्हों ने सख्के चलाए थे अजयराज-ने क्या dip मैने गासे लिखें नने सख्को क मैनगने क्या collect लाजखें प्रियेदरम नामक जो है वह सख्राइय तो अस 우eln नाम के सामल्वती का नाम लिखा हुआ ओभ दना उस वह सब्राइवस्ब्रम्ती होता किसका नाम लिखा नहीं जो है आपके सब्राइवर्किन का आपके नाम लिखा होता था तो यह चीज आपको द्यान में रखना है कि इसके उपर सुमलवती का लिखा हुआ होता था और एजय राज अपने जीवन के अंतिम डिनों में राज कारिय से सासिंकारिय से सर्मयास लेते हैं और अपने पुत्र अरनो से लग रहा देखो हम भी ऐसे कोई मतलब ना तो सहदे हुए ना ही बविश्य वक्ता है लेकिन अभी का माहोल देख रहे हैं उसके अकोर्डिंग लग रहा है कि फर्स्ट और सेकंड ग्रेड की जो बंपर वेकेंसी है वो अभी आएगी और फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड क रहे है क्योंकि नहीं सरकार आई है महीं एक जोगो हमें नहीं सोचल इब भर्ति अभी आ रही है च्टमंगनी कर की भर सकती है हमें अपने आपको प्रिपर कर रखना कहना अपने आपको इतना तयार रहना है ह pronouns यतना ओना से यह और RPSC के डाइरेक्टर या RSSB के डाइरेक्टर को कहे के ले भई पेपर ले कहे वो के अभी तो 6 महीने बाकी एकम केल नहीं आज पेपर लो इतना confidence होना चाहिए देखो भई ये जो है ना ये होसलों की लड़ाई है और इस होसलों की लड़ाई को आप कब तक किताबों के सहारे जीतोगे तो देखिए ये competition exam चो है ना ये खुद की खुद से लड़ाई है और इस खुद की खुद से लड़ाई है मैं खुद कोई खुद से जीतना पड़ता है तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ आपको का हम मान लेंगे तो हारे और ठान लेंगे तो जीते तो डर के आगे जीते हिमते मरदा तो मददे खुदा तो हिमत रखिए और बस अपना कर्म करते रहिए कर्मन्ये वा फलेसू मा फलेसू कदाचन हमारे हक में, हमारे हाथ में, हमारे अधिकार में केवल कर्म करना है फल हमारे हाथ के अंदर नहीं है तो जो होगा परिनाम वो देखा जाएगा परिनाम निर्पेक्स हो करके तैयारी कीजिए भई मैं बाते इसलिए कर रहा हूं ताकि थोड़ा ठीक हो जाए लो भई तो यह ध्यान रखना भई यह हो गया भई अजय अजय राज के बारे में यह दो चीजें जो है ना यह इंपोर्टेंट एक्जाम औरियंटेंड जो यह वही बाते हैं तो कौन-कौन सी बाते हैं उनके बारे में वही है जो मैं आपको बता चुका हूँ ठीक है लो भई अब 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 अपन जो हैं अगले राजा की तरब बढ़ेंगे तो लो भई अगले वाड़े राजा आगे अगले वाड़े जो राजा है ना वो आपकी स्कीन के उपर आएंगे हाँ हाँ बिल्कुल नहीं होती देखो भरती आने के बाद जो है वो तैयारी कभी नहीं होती है तो इसलिए अभी से पूरे अपने आपको जो है वो तैयार करके रखो और देखो competition तो है competition है तो अपने को तैयारी करनी पड़ेगी मैं कहता हूँ कोई भी काम करो मन से करो दिल से करो चाये पढ़ने का करो चाये और कोई धंदा करो चाये पकोड़ी बेचो चाये चाये बेचो चाये केड़े बेचो फ्रूट बेचो अगर हम कोई काम अगर दिल से कर रहे हैं मन से कर रहे हैं महनत कर रहे हैं और उस काम के बारे में हम सोच रहे हैं हमारे अंदर पॉजिटिविटी है तो परिणाम सकारात्मक होगा ठीक है नहीं तो यह परिणाम सकारात्मक कब अर्णोराज के बारे में अपन बात करेंगे तो अर्णोराज जो एना ग्यारा सो तेतीस से ग्यारा सो पच्पन इस्वी तक जो एना ये सासक रहते हैं अर्णोराज के बारे में अपन बात करें ना तो अर्णोराज ने जो एना इन आपके तुरकों को हराया था अर्णोराज जो ना तुरकों को औराया 1135 इसरी के आझ पास कैते हैं कि तुरकों और अरणोराच के बीच में इतना भेंकर युदु हुआ था कि उस युदु के अंदर इनों तुरकों में इस प्रकार की मार काट मताई थी कहते हैं कि वहाँ जो युद्ध का मेदान था जो रन स्थल था जो युद्ध स्थल था वो रक्त स्थल में तबदील हो गया था चार और लासों का डेर बिचा हुआ था अंबार लगा हुआ था इस प्रकार से जो है पूरा का पूरा रन भूमी जो है रक्त भूमी में तबदील हो चुका था कहते ह कि पूरी की पूरी जो मिटी थी वो रक्त से लाल हो गई थी कहते हैं कि रिशी मुनियों के द्वारा और समझदार लोगों के द्वारा कहने पर विद्वानों के कहने पर जो है उस दूसित रक्त से पवित्र हुई भूमी को वापस से पुने पवित्र करने के लिए जो है वो इन्होंने आपके तुर्कों को अराया और तुर्कों के दूसित रक्त को जो है धोने के लिए आना सागर जील का निर्मान करवाया तो आना सागर जील का जो है ना इन्होंने निर्मान करवाया था इन्होंने मालवा का जो सासक था उसका नाम था आपके नरवर्मन उस मालवा कारिय भी करवाया था तो इन्होंने आपके निर्मान आना सागर के अलावा जो है ना उसकर के अंदर वरा मंदिर का निर्मान करवाया था तो किस मंदिर का निर्मान करवाया और ये वरा मंदिर इन्होंने कहां पर निर्मित करवाया तो इस वरा मंदिर का निर्मान इन्होंन के लिपान विद्वान थे एक का तो नाम था आप के देव को आ देव को र्वाच और दूसरे का नाम था धर्मगोथ mov और लूबध 120म tut ये दोनों रणोराज के दर्वारी विद्वान थे अर्णोराज अपने समय का एक बहुती महत्वा कांग सी और बहुती सक्ति साली सासक उआ था लेकिन कहते हैं कि अर्णो राज की हत्या इसी के पुत्र जगदेव ने कर दी थी इस वज़े से जगदेव चोहान वंस का पित्र हंता सासक कहलाता था तो यह चीज द्यान रखना है तो इसकी हत कि आना वहत्या किसी नहीं कि इसी के पूत्रिने कि प्रकानाम था यह första ऌव यह क्या कहलता है difficult हान वंस का पित्रहंता सासक कहलाता है तो चोहान वंस का आता सक पित्रहंता सासक कहलाता है ठीक तो यह द्यान रखना जग्देव को ठीक है तो फिर इसके बाद 1156-1185 तक यह यह जग्देव पूंसाशक बनता ज़ेगे ने और गजनिवियों को हराया था तुरकोς को नर्वाके अर्वरोरमन को भी इने अर्वर्या व्युवा किया था तो चलो भई आगे बढ़े अपन कि आओ बहुत इंपोर्टेन्ट राजा आये हैं विग्रे राज चतुर्त चलो विग्रे राज चतुर्त का जो टाइम पीरियड है सासन काल जो आप वह आपके हैं ग्यारा सो अठावन से लेकर ग्यारा सो तरसटी स्वी तक ठीक है विग्रे राज चतुर्त जो एना इनके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखना यह बहुत ही इंपोर्टेंट है ठीक है अच्छा जनने ट्रेंड के रहें कि कोचिंग करनी है मुझे ओफलाइन बिल्कुल पदारो आप उदेपूर कॉंसेप्ट पर पदारो और आप जो है अराम से तैयारी करो और तैयारी तो ओफलाइन के अंतर ओनलाइन से कहीं गुना अच्छी होती है मैं तो फिर भी मानता ह खर करको के तैयारी होनी चाहिए अपने अपका विग्रे राज चतुर्थ के बारे में सबसे पहले तो कभेई इसकी उपादियां यह जो आपका विग्रेराद चतुर्त जो है ना विग्रेराद चतुर्त की उपादियां क्या क्या है तो एक तो इसको क्या कहा जाता है कभी बंदू कहा जाता है या फिर इसको क्या बोल सकते हैं कभी बंदू कह सकते हैं कभी बंदू कह सकते हो या फिर इसको क्या बोल सकते ह हो यह विद्वानों का आसरे दाता था सहुने की वज़े से कहते हैं कटी बंदु है कविता सब्सक्राइब करें कि सर मेरी बेश्टी आरके क्यूट गर्ल फाइप के का बड़े हैं उसे आसिरवाद दो तो बिलकुल आरके क्यूट गर्ल फैप जो है है एपी बड़े टू यू और बगवान जो हैं आपको लंबी उम्र परदान के करें और हजार साल की उम्र हो आपकी और उम्र से भी ज़्यादा जो हैं आपको जीवन में अगला बड़ाँ 2020 यह हाँ बिल्कुल मिनाक्षी जी के रहे हैं कि अजार साल की अमर हाँ बिल्कुल हैपी बड़ आप जी ओ अजारों साल और साल के दिन हो दस अजार नहीं अब दस अजार पर आगे अपन तो लो भई चान नेट मिल गया कि अगले जिनका हो गया गया बारा बज़ गई ओ तेरी तो बारा बज़ करके जो है दो तीन मिनट भी हो गए दिखे चलो भई तब तो ठीक है तो और तो देखो विद्वानों क्या से जाता हो होने की वज़े से इनको यह कहते हैं और फिर उसके बाद अपन आगे बात करें तो और इनको क्या कहते हैं तो देखो इनको और क्या कहते हैं तो और जो है ना इनको बोलते हैं आपके 20 सल देव तो यह ध्यान रखना भई तो इनको और जो है ना भी सल देव कहते हैं ठीक है बारे मैं अगर बात करें अपन तो बिग्रै राद चतूर्थ का जो सासंकाल, क्या स्टेटमेंट दिया जाता है तो इसके साशंकाल को जो आज्मेर के चोहनों का स्वाण قाल माना जाता है तो सपाद लक्स या अजमेर के चोहनों का स्वर्ण काल जो है ना वो मना जाता है इसका सासन काल जो है ना वो अजमेर के चोहनों का क्या मना जाता है तो अजमेर के चोहनों का स्वर्ण काल मना जाता है क्या मना जाता है तो अजमेर के चोहनों का स्वर्ण काल मना जाता है और ये स्वर्ण काल कौन बताते हैं तो दसरत सर्मा ठीक है ने तो ये कौन बताते हैं तो ऐसा कहते हैं आपके दसरत सर्मा तो दसरत सर्मा जो है ना आपके अजमेर के चोहानों का स्वर्ण काल किसके सासनकाल को मानते हैं तो वो मानते हैं आपके इस विग्रे राज चतूर् बिल्कुल आरकी क्यूट कर बिल्कुल आसिरवाद भी हमेशा बना रहेगा और दुआएं भी हमेशा साथ रहेगी का आप जीवन के अंदर खुब उचाईयों को छुए सिखर तक जाए आप जीवन में खुब तरक्य करें खुब आगे बढ़े एक चीज अमेशा ध्यान रख है जीवन में महनत करो अगया बढ़ो तो बहुत-बहुत बहुत-बहुत-बधाईया और आ जो है झीवन में नातक लिखा था उपन बात करेंगे इसकी भासा क्या है भई ठीकन है और फिर उसके बाद मैं अगे वाली बाते देखेंगे और यह बारी के किरातार जुनियम पर आधारित है जो बारवी का जो किरातार जुनियम जो है ना उस बारवी के किरातार जुनियम पर आधारित है किसके उपर आधारित है तो बारवी के किरातार जुनियम पर जो है ना आधारित है क्या है बारवी के किरातार जुनियम पर आधारित है तो उस जूत क्रीडा के अंदर दुरोपदी का अपमान होता है कहते हैं कि पांडव उस अपमान का बदला लेने के लिए उस क्रीडा के अंदर उस दरबार के अंदर प्रतिग्याएं लेते हैं फिर उनको जो है वनवास और अग्यातवास होता है जब पांडव वनवास के अंदर तब एक एक दिन जो हैं गिन गिन कर निकाल रहे थे बड़ी मुश्किल से निकलना था एक एक सेकंड क्योंकि उनको बद्ला लेना था उनकी आखों के सामने उनकी पांचाली का अपमान जो हुआ था तो कहते हैं कि जब वो इस प्रकार से युद्ध की तैयारियां कर रहे थे तो अरजुन ने विभिन्न प्रकार के हतियार अस्तर सस्तर जुटा लिये थे अब एक बार की बात है उनके पास मदूसुदन जाते हैं स्रीकृष्ण अरजुन को जाकर कहते हैं कि अरजुन युद्ध होगा ऐसा युद्ध होगा कि भूतों ने भविशती तो उस युद्ध के अंदर यदि तु जीत प्राप्ट करना चाहता है तो तुझे और हतियार प सव्यसाची है अरजुन तुमारे धनूस के अंदर अभी भी एक बान वो कम है और वो है पासुपतास्तर तो तुझा और पासुपतास्तर महादेव से प्राप्ट कर क्योंकि ये युद्ध ऐसा होगा इस युद्ध के अंदर तुझे इस हतियार की सक्ष जरुत रहेगी कह हैं कि अरजुन भगवान स्री किस्न के कहे अनुसार जंगल के अंदर जाकर के तपश्या करता है और तपश्या करने के बाद जो है जब उसकी तपश्या चल रही होती है उस तपश्या के दोरान एक विगन आता है एक सूवर आता है और एकदम से उसके पास आवाज करता है अरजुन की तपश्यात उसकी तंद्रा उसका ध्यान उसका जो एकागरपन था वो भंग होता है अरजुन के मन में जो स्वया हुआ जो शक्त्रिय था वो शक्त्रिय जाग उड़ता है और एक शत्री ये जो है वो जागते ही एकदम से वो गांडी उठाता है और उसके पिछे तोड़ता है कि एक बार इसका सिकार करते है जब वो उसके पिछे दोड़ता है ना तब एकदम से वो देखता है का भई के वो भाग रहा आगे आगे तो अरजुन तीर चलाता है और व के बीच में लड़ाई हुई तो अर्जुन ने का तु मुझे जानता नहीं मैं कौन हूँ मैं जो है अस्टिनापूर के होने वाले समराट का ब्रो हूँ ब्रो मेरे से ढंग से बात कर तो फिर इसके कारण जो है वो कहता है कि अब युद्ध होगा तो अब दोनों के बीच में युद्ध प्रारंब होता है अर्जुन पहले तो उसको किराज समझता है तुछ मानों समझता है उसको तेदर मरमरा जाएगा भाग जा लेकिन वो नहीं भागता है फिर युद्ध होता है ऐसा भीशन युद्ध होता है कि किराज जो है अपने इस प्रकार से अस्तर चलाता है जब वो तीर को निकालता तूनीर से और धनुत पर संधान करता कब वो तीर निकलता और कब वो अरजुन के आकर लगता कुछ अता-पता नहीं चल पा रहा था अरजुन को ऐसा लग रहा था कि मानो साक्षात युद्ध के मेदान में जो है महादेव खड़े हो गए हो उसक कर दो करकार से आज जिन तक जो है कोई नहीं जो है पराजित कर सकता था कहते हैं कि महादेव जो है वो उस रूप में उससे युद्ध कर रहे थे मुस्कुराते हुए अर्जुन पूरा चिंद बिन्न और गायल हो जाता है अर्जुन हिम्मत नहीं आरता अर्जुन उस किराद को कहता है कि मुझे मुझे मौका दे मैं एक बार मेरे महादेव की अरादना करूंगा और फिर तेरे से लड़ूंगा वो अरादना करता है और वो पुस्प अर्पित करता है लेकिन आज का दिन ही अर्जुन के लिए वीपरीद था पता नहीं क्या हो रहा वो पुस्प सीव वो सारे के सारे पुस्प जो उसने भगवान सरी संकर को अर्पित किये थे वो उसके चरणों में थे अरजुन को समझते देर नहीं लगी अरजुन वहाँ पर जाता है अरजुन मा भी मांगता है बोले अपने रूप में आते हैं आसुतो प्रसन्न होते हैं और अरजुन को पासु पतास्त्र देते हैं तो ये सारी कहानी जो है न वो सारी कहानी इस हरी केली के अंदर भी जो है न ये इसके अंदर आ गई थी मिलकुल वो अरजुन में गमंड आ गया था तो आरजुन के गमंड को भी जो है न, उन्होंने तोड़ दिया था, थीक तो ये भारवी के किरातार अरजुनियम पर आदारित है, विगरे राज ने जो है न, थीक है, तो इसकी पंक्तियां जो है न, इसकी जो हैं वो संस्कृत पाठ साला की दिवारों पर लिखाई थी, त तो यह द्यान रखना भई तो इसकी पंग्तिया संस्कृत पाट साला की जो एना दिवारों पर लिखवाई थी तो यह द्यान रखना कहां पर लिखवाई थी तो संस्कृत पाट साला की दिवारों पर लिखवाई थी चलें भई आगे बढ़ें अपन लो भई अब विद्वान का जो नाम था वो था आपके सौम्देव क्या नाम था उस दर्बारी विद्वान का तो दर्बारी विद्वान का नाम था आपके सौम्देव यह जो आपका सौम्देव था ना इस सौम्देव को कुछ-कुछ जगे पर सौमेंदर भी कह देते हैं क्या बोल देते तो कुछ-कुछ जगे पर इसको सौमेंदर भी बोल देते हैं तो ये सौमदेव या सौमेंदर वही है और इस सौमदेव ने एक किताब लिखी थी तो इसके द्वारा जो किताब लिखी गई थी आपके किताब का क्या नाम है तो उस किताब का नाम है आपके ललित विग्रे राज क्या नाम है उस किताब का ललित विग्रे राज तो ये जो ललित विग्रे राज किताब जो है न वो किस ने लिखी थी आपके इस सौमदेव ने लिखी थी तो ये बहुत important है फिर इसके बाद अपन बात करेंगे तो ये जो आपका जो विग्रे राज चतुर्त जो है न युद्ध अभियान के बारे में अगर बात करें तो इसके युद्ध अभियान कौन कौन से थे तो युद्ध अभियानों में एक तो ध्यान रखना भई इसके य दिलीका जो है ना उस दिलीका के तोमर राजाओं को पराजित किया था जो डिलीका थी ना डिलीका उस दिलीका के तोमर राजाओं को जो है ना इसमें हरा दिया था तो तोमर राजाओं को क्या किया था तो तोमर राजाओं को जो है ना हराया था तो यह बात आपको ध्यान र तो पहले चोहानसाता तो पहला जो दिल्ली को जीतने वाला पहला चोहान सक्ग्छ तो और और क्यां किया था तो और जो एना क्या हुआ कोई बात है नहीं कि कमेंट भी चलने हैं तो थोड़ी सी ? वोइस प्रोब्लम हो रही है यह ज्यादा हो रही है नहीं एपने बोड़ वाली तो उस पूड़ वाली प्रोड़ा ठीक करने का जुघार बिठा रहे हैं कोशिस कर रहे हैं देखें तो भई क्या होता है यह क्या हुआ देव बाबू करें अभी जो है ना सही किया जा रहा बोर्ड को उसिस्तों करें देखें परफेक्शन करें ग्रेट वर्क सार बहुत-बहुत धन्यवाद परफेक्शन जी अब भी तो पार्टी सुरू हुई है इचा पर बहुत ज्यादा गरम हो गया लगे ना गरम तो नहीं हुआ लेकिन पता नहीं क्या हो गया इसको अब ठीचे वह कहोई एक हुआ चलो कोई बात नहीं अब अपन बात करें तो और इसने जोए ना आपके घजनी के खुसरों साको हराया था कोई फर्ख नहीं पढ़ा है तो ऐसा का इसा ही ठीगह ने तो वह जम तो चल रहा है तब तक तो पढ़ाएंगे तो इसने जोए ना गजनी के खुसरो सा को औराया था किसको कुटा था तो गजनी के खुसरो सा को औराया किसने औराया गजनी के खुसरो सा को तो गजनी के खुसरो सा को औराया था आपके इस सौमदेव ने सौमदेव ने और क्या किया था सौमदेव का नाम आ गया कजली के खुसरोसा को अराया था और अपन बात करेंगे गुजरात के कुमार पाल चालुक्य को अराया था तो गुजरात के कुमार पाल चालुक्य को अराया और इससे जालोर पाली और नागोर वाला क्षेतर चीन लिया था तो कुमार पाल सालुक्य को हरा कर जो है उससे क्या जो है उससे जो है आपके जालोर पाली और नागोर जो है वो छीन लिया तो एक तो छीन लिया आपके जालोर और क्या छीन लिया भई तो जालोर के अलावा अपन बात करें तो पाली और क्या छीन लिया तो जालोर पाली और नागोर है ने नागोर पर अधिकार कर लिया ठीक है इन climate मुझे गजर्ब है और और अचा सर एक सबस्क्राइव इनहों पर अधिकार कर लीerdकर रॉक्षे हैं अब देखो तो जालोर पाली और नागोर पर अधिकार कर लिया था और इन्होंने क्या कर लिया था और किसके उपर जो है इन्होंने अधिकार किया था बताओ देखे जल्दी से बताओ फटाओ देखे बई तो यह जो है ना इन्होंने और किसको जीत लिया था विग्रे राज चतूत ने फट फट बताओ देखे आप मुझे जल्दी से अनसर दो देखें इनोंने क्या किया था देखो वह इनोंने जो आपके जो मलेश थे न भाहरी आकरामता थे उनको प्राजित किया था अब अपने बात करेंगे तो यह देखो इनके निर्मानकार्य और देख लेते हैं तो विग्रे राद चतूर्त जो है इनके निर्मान कार्य देख लेते हैं तो विग्रे राद चतूर्त के जो है ना निर्मान कार्य देख लेते हैं निर्मान कार्यों से अक्सर प्रश्णा आता है तो इनके निर्मान कार्यों के अंदर एक तो अपन बात दिल्ली जीतने के बाद जो है ना इन्होंने दिल्ली सिवाली कस्तंब का निर्मान करवाया तो एक तो इन्होंने आपके दिल्ली सिवाली कस्तंब का निर्मान करवाया था दिल्ली जीत की याद में तो दिल्ली जीत की याद में जो है इन्होंने दिल्ली सिवाली कस्तंब का के अंदर यह गोशना करते हैं कि मैंने आर्या वर्त मलेचों को स्माप्त कर दिया है और मैं अपने उत्रादिकारियों को यह आदेश देता हूं कि वह इन्हें अतक तक सिमित रखे और कहते हैं कि इस आपके विग्राद चतुर्त ने अपने सक्ति और साहस से जो है आर्या वर्त को जो है सचमुच में अर्य भूमी बना दिया था जो विदेशी थे जो मलेच थे उन मलेचों का दमन कर दिया था एसी गोशना यह दिल्ली सीवाली के स्तंब के अंदर करवाता है इसके अलावा अगर अपन बात करें तो दिल्ली सीवाली के अंदर यह गोशना करवाता है और कि हाज देखो और कोशिस कर रहे हैं देखे प्रोब्लम को खतम करने की थोड़ा जल्दी करो तो क्या है कि मैं भी फ़ी फास्ट फास्ट बढ़ा दूँ हाज जे अले जाओ अपने केवल पढ़ने वाले स्टुडेंट सीए गलत कमेंड करने वाले स्टुडेंट एक भी अपने को नहीं रखने हैं ठीकानि अपने को आप आउट करते हैं इसे गलत कमेंड करते हैं उनको आप आउट करदे कि इस चल रही है यह नूट है चलो और देखो कोशिश्च कर रहे हैं तो भी इस बार जो है और समूथ करने की कोशिश कर रहे है जरूब को पर आउट कर आउट को आउट सोगे नहीं क्या सविता जी अरे सो भी देया करो रेश्ट भी प्रोपर है जरूदी है रेश्ट भी करना है नहीं हां तो देखो और बताओ खाना वाना तो जीम लिया आप सभी ने और तबियत वेपद कैसे क्या है आप सभी की अब देखो एक तो तबियत वेपद का ज्यान रखना है खाने पीने के ऊपर पूरा ज्यान रखना है देखो नहीं भूके पेट बजन ने होई गोपाला एले तेरे कंठी माला कि अधि यह बोर्ड में तकना टाइम लेगे लेगे आज चाब चाब आब भई नेंद नहीं आ रही किसी को गाजर का लुआ यह बेचारा बोर्ड भी ठक गया ठक गया ना इसको बुखार हो रखिये बैसा बहंदर जै गोगा जिमाराज़ी नेंद नहीं आती है बाईवा बड़ी अबाद है कल वैसे छूटी भी है आप भी राम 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 सर हम नहीं ठके आप कैसे ठको यह आप तो ठकते ही नहीं हो वैसे भी ठकना है भी नहीं वैसे क्यों हिमत ही की किमत है बिन हिमत किमत नहीं बिन हिमत किमत होई रदी का गज्यू राजिया तो हिमत तो ही आप सभी में तब ही लगे वे हो चालो साहिरी आने तो कहां से आने दें साहिरी आं कितनी कलाओं साहिरी ener MAND देखो सर कैसे कैसे हैं एक मिनुट की भी क्लास ने थोड़ी है हा वो गई है से वह हो गई है क्या बात अब इसको तोड़ा साथ आ जाएगा अब लगा ना, यह NICK वोर्ड को दे रहे हैं परासेटामोल वोर्ड को परासेटामोल दे दिया सब यह ब यह क्यां घर देखू, यह लगाूआ न परासेटामोल इंजेक्शन दिया इसको, परासेटामोल से क्या ही होगा इसको चाला बस एक मिनट में बैने एक सु एक सर्चेगिन में हो जाएगा गुलकोज पिलाओ बोल्ड को इसको पिलाओ न थोड़ा इसमें है तो गुलकोजी गया पक्का इसमें गुलकोज या और कुछ है हाँ यह देखु क्या करें हाँ सर्फ लग नहीं रही है कि गुलकोज है हाँ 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 है नकारात्मकता अभी होती है वैसे हमेशा है कि वहीं चलेगा जो था वहीं चलेगा बनी अजन्य पारत्मकता आप तो था विशन सर्फ था था पर फूर दिख्टा करा आता है ब्लकूल नहीं है अज मुझे लग रहा है सर लगे रहेंगे चार बजे तक बज़ जाएंगे चार नहीं कि तो तीन तो बजी जाएंगे अगया प्लक्टा कॉएंग मुज़ लग यह बट्रे पलाई किया है मैं तो इस तो गड़ बड़ है बोतल में यह देखो कुछ तो है दया पी के ट्राई करूँगे मैं देखता हूं गुलकोजी है गुलकोजी है और कुछ नहीं बजा देंगे चार भी बिलकुल बीच में दुवारा आ रहा हूं मा गंटे बर क्यों है टेंशन ले रहे हो यह लोगा यह लोगा यह लोगा यह लोगा यह लोगा अब यह अब यह वो तो सेव होगे यह अब यह इससे पीछे इससे पीछे थागे अब यह अब यह अब अब अमीर देव सोवान आ रहा है अब यह यह अब अब हर में आपको यह करना पड़ेगा देखो अब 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 यह अब रहें देख रहें थे आज कल बच्छे बड़े नोटी ओर अच्छा पर नोटी मत ओ हो एसे , अब आपन बात करेंगे आपके तो विग्रे राद चतुर्थ के कुछ अपन निर्मान कारिय देख रहे थे साध मुझे लगता है यहीज लग्ता है यहीं आपन कारिय देख रहे थ है अपनी विग्रेराई चत्व 1972 के उनमें निर्माण करवाया था इन्हों निर्माण करवाया है अपने उत्रादिकारियों को यह आदेश देता हूं कि वे इन्हें अटक तक सिमित रखे और कहा जाता है कि वही के इस विग्रेराज चतुर्त ने अपनी सक्ति और साहस से अर्या वरत को सचमुच में अर्य भूमी बना दिया था किते हैं कि इन्होंने आपके बिसलपूर बसाया था कौन सा कस्भा बसाया था यहां पर जो है ना एक बांद या फिर जील या तालाब का भी निर्मान करवाया था और यहां पर बांद या जील या फिर तालाब का भी निर्मान करवाया था और इसके अलावा इन्होंने यहां पर क्या किया था तो ध्यान से सुनना भई इन्होंने जो है ना यहां प पर अपन बात करें तो एक गो करने स्वर्श्यू मंदिर का भी निर्मान करवाया था ठीक है और इन्हों ने क्या किया था तो और इन्हों ने जो इना आपके सरस्वती कंठा वरण संस्कृत पाट साला का निर्मान करवाया तो जो आपके सरस्वती कंठा वरण संस्कृत पाट साला की दिवार पर जो है हरी केली और अपने जो दरबारी विद्वान था सौम्दे उसके ललित विग्रे राथ की पंक्तिया जो है वो उत्किर्ण करवाई थी कहते हैं कि इस सरस्वती कंठापर संस्कृत पाट साला जो है ना इसके उपर आकरमन करता है तो यारा सो अ इबक ने जो है क्या कर दिया था तो कुतुबुदीन एबक ने जो है ना इसे मस्जिद में बदल दिया था इसे किस में बदल दिया था तो इसे मस्जिद के अंदर जो है ना किसने बदल दिया था तो कुतुबुदीन एबक ने बदल दिया था और जिसे इसको जिस मस्जि बात कि रहेंगे कि भाई इसको भटा कोют कと思います इतियासकार कर एक यल запाल काुए को आपका संक्रतप पार्ट साला था पार्ट साला औरिक अफिजिव.. यहां पर जोए ना वह आपके धायदिन का उर्स लगता है तो सुपी संद पंजाब साह का यहां पर को देखने का दियान पणिखना यहां पर फंजाब जैयरी चो है cylinders करें दिए जिसलों के को हैं एक दीक पर प्रतिबंध लगा दिया था किस ने उपर पर उपतिबंध लगा दिया था पसूवद ऊपर प्रतिबंद लगा दिया था चले भई लो बहुत तो ये एक बार स्क्रिंसोट कुछ लेना हो लेना अब बात करेंगे आपके तो इस विग्रे राज के बारे में और अपन क्या देखें तो इस विग्रे राज के बारे में तो अपन देख चुके लगबग लगबग आय अभी अब थो यूर्ण के बारे में अपन बात करेंगे ना इनके बारे में अपन बात करेंगे लो भई रातaram के बारे देखना भई सबसे पहले बहुत इंपोर्टेंट सा सके तो एक तो अपने को याद रखना है कि इनका हैपी बड़े कब हुआ था कहां पर हुआ था फिर अपन बात करेंगे इनके डेडी कौन थे फिर अपन बात करेंगे कि इनकी माता कौन थी और अपन बात करेंगे भई तो तो मुक्य मंतरी कौन था और अपन देखेंगे कि इनके सेनाज्यक्स कौन थे और अपन देखेंगे अन्य मंतरी कौन थे तो देखिए भई यह जो आपके पर्थुराज चोहां जो है ना इनको अपन क्या बोलते हैं तो पर्थुराज थाइड बोलते हैं इनको अपन क्या बो पर इनका जन्म हुआ था 1266 नवी के अंदर और यह जो आग开 की सी kissing परिद लrien के सिर से अपने पिता का अुट गया था तो सोमेश्वर जो मैं आ जो एक साया उट गया था इसलिए जो नहान यह जो सोमेस्वर ना इनकी उपादी के बारे में द्रगलेक में यह उपादी इनको किस अभिलेक में कहा गया इस विजोलिया सिलालेक के अंदर जो है ना प्रताप लंकेश्वर कहा गया यह वही भी जोलिया सिलाले के जिसमें चोहानों को जो है वत्स गोतरी भामन बताया गया है हम बात करेंगे तो अब देखो पिता का सया उठ गया 11 साल की उमर में राजा बहें तो 11 साल का बच्चा इस वरकार से शासनकारिय के मास को क्या बोल देते हैं कडंबवास या फिर कीम भवास भी इनको जो उना अपन कह सकते है उनके जो सेनापती थे वह थे आपके भूवन मलग अन्य मंत्री थे इनके एक agarते पुगंए मंत्री ते यह आधर मंत्री जो याद रखना मता सरंगशी कौन थी जो याद रखना पर कितने साल की अंदर यह आपके सासक बन गए थे यह बात भी याद रखना बम फिर आगे बढ़ते हैं पर अब आपन देखते हैं आपके आगे तो ये जो आपके परत्वी राज जो है ना इसको अपने चाचा नागार्जुन और अपरगाईंगे के विद्रो का जो एना वो सामना करना पड़ा तो इसने सबसे पहले तो है ना नागारजुन और अपर गांगे जो है ना इन दोनों के विद्रों का जो है ना दबन किया था एक तो नागारजुन और दूसरा जो है आपके अपर गांगे इन दोनों के विद्रों का क्या किया था दमन किया था एक तो नागारजुन कर दो ब कोई दिक्त वाली बात करें एपके तो और अपन बात करेंगे तो गयारासटबर्यासी के अंदर जोह ना परत्वी राज सोहन क्या करते हैग्ण जंजाती के विद्रो का दमन करते हैं तो भंधानक की विद्रो का दमन किया था यह जो कि बंडानभ जंजाती नो कि नुम अनुट किसी चोवान सासक ने किया था कोई चोषां सासक सफल हुआ था तो वो कों था की पर्थवीराद सोहान था, यहारा सो बर्यासी इसवी के अंदर जो है ना, इन होने किया था, क्या आप बात है निसा जी कह रहेंगे, जब तक आप पढ़ाओगे, तब तक पढ़ेंगे, क्या बात है, तो लो भई, अब आपन बात करें आपके, तो देखो, अब एक आपके य तुमुल, और यह तुमुल का युद होता है, आपके ग्यारा सो बर्यासी इसवी में कब होता है, ग्यारा सो बर्यासी इसवी के अंदर होता है, और यह युद किस-किस के बीच में होता है, तो यह जो तुमुल का जो युद होता है ना, यह होता है, जैसे अपन बात तो नपार्र क Warum आदए आपके परमारदी देव कर देज़ आपके महुबा का साक था ये महुबा उस्तरपर्दि, 91 के अंदर एक सासक सर्ष के आपके आपके परमार्दी देव चंदेल यह जौआ प्रमारदी देव चंदेल के जो सेना पती थे ना वो सेना पती कौन थे भी इस युद के अंदर तो इस युद में सेना पती थे एक तो था आपके आला और दूसरा कौन था आपके उदल तो आला और उदल जो है ना इनके सेना पती थे और दोनों जो है ना लड़ते हुए मा गए तो दोनों इस युद में लड़ते हुए मरे गए थे परत्वी राद चोहान जीत गया इस युद के अंदर जो है ना परत्वी राद चोहान जीत गया और इन्होंने जो है ना पंजुन राई या पंजवन राई को किसको पंजुन राई या फिर पंजवन राई को जो है पंजुन राई या पंजवन राई को जो है ना महोबा का प्रसासक निवत किया कहा का तो महोबा का प्रसासक निवत किया किसे प्रसासक निवत किया पंजुन राई जो आमेर का सासक हुआ करता था तो उस आमेर के पंजुन राई को महोबा का प्रसासक निवत किया पंजवन काई भी इनको कह देते हैं तो यह तुमुल कायुद भी एक्जाम में पूछते हैं और इसके बाद अपन बात करें यह बंडानक जंजाती का विज्रो यह दोनों चीजे जो एना एक्जाम के अंदर बहुत ज्यादा पूछते हैं तो एक बार स्क्रिंसोट ले लो भई फिर अ आगे बढ़ते हैं ठीक है नहीं कि अब अब आपन बात करेंगे तो अभी अपने को पेज लेना पड़ेगा तो देखो भी पर्थ्वी राज के समय जो है ना पर्थ्वी राज के समय जो है आपके क्या क्या हुआ था पर्थ्वी राज के समय जो है अब अगला जो युद्ध ना अपने तो वह आपके नागोर का युद्ध कोन सा वाला युद्ध है भई तो नागोर का युद्ध अपन देखेंगे तो यह जो आपका नागोर का यूद जो है नागोर का यूद कब हुआ था तो ये यूद कर दिया यह एकुन धर चलुक को सा सक था इन दोनों के बीच में जो है न यह युद्ध हुआ था और यह चीज आपको ध्यान में रखना है अब बात करेंगे अब कि राजकुमारी इछनी देवी से विवा को लेकर जो एना ये युद्ध हुआ था अब अपन बात करेंगे इस युद्ध का परिणाम क्या रहा तो इस युद्ध का परिणाम जो एना वो ये रहा कभई के ये परत्वी राज चोहान और इन दोनों के बीच में संदी हो जाती हिम्देवसेकंड का जो मंत्री था आपके जंग्र ओ उसस्ध देव ने क्या कर दिया था तो जंग्धुने इस ल हे ना उसस्धदेवनے क्या कर दिया था उसस जंगदेवने इसके साथ संदी करनी थीnhों और अब इसके był अ creation के युद्ध हुए थें हैं दो दोए और तराइन जो है ना तराइन के बारे में यदि अपन बात करें तो करनाल हरियना के अंदर हैं और तराइन के अंदर जो है ना आपके दो युद्ध हुए थे तो जो तराइन का पहला युद्ध हुआ था ना वो हुआ था आपके 1101 में इसी में और ये जो पहला जो युद् कर परजाए होती है और मौम्म्मद गोई जो है ना बिल्ली कह प inc related जीद गए थे कौन जीद गए थे परतिराच्वांज जीद गए थे और बिल्ली का एक सामंद था तो Quit अविंद्र अलिए तोमर ने इसे गहल कर दिया था तो दिल्ली के सामंद τपा नाम थाफ। के emoc Ne तो ये ध्यान रखना है कि दिल्ली के गुविंद राय तोमर ने इसको गाहिल कर दिया था तो ये ध्यान रखना आपके इस मुहमद गोरी को भगा दिया था मुहमद गोरी को तो ये चीज जो है आपको पता रखनी है ध्यान में रखना है फिर इसके बाद अपन बात करें तो वास्तों में यूध तो वही नहीं था, कैवल धोका हुआ था, ये यूध पर्थुराज और गोरी के बीच में हुआ था, गोरी इस यूध के अंदर धोका करता है और गोरी की तरफ परतुराद चोहान का एक सेनिक था मंतरी था और उसका नाम था आपके सोमेस्वर ये भी मुहमद गोरी से मिल जाता है किसे मिल जाता है गोरी से मिल जाता है तो ये भी आपको ज्यान रखना है ठीक है अब आपन बात करेंगे आपके तो सोमेस्वर जो है य मेर बात करेंगे कि अपन बात करेंगे कि ले जाए गया ता और अपन बात करते हैं कि यह जो आपका पर्थवी राज जो है ना इस पर्थवी राज चोहान के दर्बारी विद्वान कौन कौन है इस पर्थवी राज चोहान के दर्बारी विद्वान अगर अपन बात करें ना तो दर्बारी विद्वानों के अंदर एक तो अपन ने दे की ती क्या इस चन्वरदाइका जो और नाम झाल परत्विवडी भड़ था लाहोर के अंदर इसका जनम उवा प्रत्विवे رाज चोहान का ये बेस्ट फ्रेंड था इसने परत्विराज रासों की रतना की थी और ये जो आपका प्रत्व राज रासों जो जलहन ने इसे पूरा किया था और इसी पर्तुराज रासों के अंदर लिखा हुआ है कि चार बाज चोवीस गज अंगूल ऐश्ट प्रमांसता उपर गोरी खड़ा मतचू के चोहान कि भई के हे चोहान चार बाज चोवीस गज और आठ अंगूल पर जो है तुमारा सत्रु खड़ा हुआ है ऐसा सुनते ही परत्वी राज चोहां सब्द भेदी बान लगाता है और मुहमद गोरी को वहीं स्माप्त कर देता है तो ये बात जो है इस किताब के अंदर अपने को देखने को मिलती है ठीक अभी तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है और परत्वी राज रासो जो है ये पिंगल के अंदर लिखी गई ये किसमें लिखी गई पिंगल के अंदर लिखी गई और हिंदी साहित्य का जो है एक बहुत बड़ा गरंत जो है इसको माना जाता है अपन बात करेंगे आपके तो और अपन बात करेंगे जैसे जयानक बट थे कौन थे बई तो जयानक बट थे और जयानक बट ने किताब लिखी थी उसका नाम आपके पृत्वी राज वीजे क्या नाम में किताब का तो जयानक बट ने जो किताब लिखी थी उसकिताब का नाम में पृत्वी राज वीजे ठ और अपन बात करेंगे जैसे आपके आशाधर है विश्व रूप है जैसे अपन बात करेंगे भई आशाधर है जैसे अपन बात करेंगे विद्यापति गोड है यह सारे के सारे जो एना परतिराज चोहान के दरबारी विद्वान थे इस पर्तुराज चोहान के अगर अगर आपन देखे न तो एक तो इन्हों ने निर्मान कारी देखे ना एक तो इन्होंने जो है ना आपके पिथोरा गड़ का निर्मान करवाया दिल्ली के अंदर जो है ना जो आपका पिथोरा गड़ है ना उसका निर्मान करवाया और एक इन्होंने जो है ना अजमेर में आर्ट एंड कल्टर जो है ना डिपार्टमेंट की स्थापना की थी किस परत्वी राच चौहान राए पिठोरा क् penn मत July Jenk这么 जाता ओर एन्हों करोया था नितो Matale तो एक तो इनको कहा है डाइट किया काइट और राइट पिठोरा और क्या कहा जाताँ राइँ पिथए तो प्थी निर्भक निडर योदा थे इसलिए इनको दल पंगल भी कहा जाता था डल पंगल कहा जाटा था तक पर्तूराच चोहान विस्व विजेता थे ठीक है वह घया अपके पर्तूराच चोहां गोविंद राज जो एना यह तो अपन देख चुके हैं कब गोविंद राज जो एना यह तो आपके क्या है तो रन्थंबोर के अंदर जो एना चोहान वंस के संस्थापक है तो यह तो अपन देख चुके हैं आपके रन्थंबोर में जो एना चोहान वंस के संस्थापक है और करेंगता हैं तो जो साथन जो सोप्रांट कुई तक तुन को 1024 सो दूरान नको यह परफ्वी राज Čंटें का नांप खाए इसक नांप खाए? तो जो अजमयर के थे ना तो इनका यह पुत्र था तो यह अजमयर से गए ते कहां गये थे तो अजमेर से यह गए थे आपके रफ थंबोर और वहां जाकर चोहान वंस की ठाफना करत पर 10 अब इस रफ थंबोर के अगले सासक के बारे में अपन पढ़े फडिए तो लो झालो बहिं आपका अगला जा सेथ हैं हमीर देव चोहान के नाव हमीर के चोहान के बारे में बात करें तो 12801 से लेकर के त्यरा सो एक इस्वी तक जो है ना रन्थंबोर के सासक रहे थे रन्थंबोर के सभी राजानों में सबसे सक्ति सालिय यदि कोई राजा हुआ तो वो कुन था आपका हमीर देव चोहान था अब अपन बात करेंगे तो अब निति झो थे ना वह के फोलो की ती तो इन्हों ने किसको और आया था एक तो तो समरसंग आपि क हां को सक्काव तो इसे पीवाड को राया सूस्टे science एंगे वर्याओ्ध कोरे था और अरजुन को राया था जो कि भीमरस का शाशच ठाए नवरिमरस जो आपके यूपी का है ने चो भीमरस यूपी के जो सा सक थे अरजुन उसको औराया था और इसने जो ना आपके भोज को औरा दिया था और ये भोज जो ना वो आपके धार का था और ये धार आपके MP के अंदर है इसने जो ना माउंट अबू के प्रताब सिंग को औराया था किसको औराया था प्रताब सिंग को औराया था तो इसने दिग्विजे को रहाया था बहिं यह चीज आपको द्यान रखना ठीकनााया तो अब देखिए भी इसमे विभनिक ख्षत्रों को जीतलिया था और इससे दिग्विजहे की निति के बाद जो है इसने कोटी एग्य का आयोजन करवाया तो यह कोटी एग्य का अयोजन है ठीकन तो अभ द देखिए भी अभी इसने विभनिक्षट्रों को जीत लिया था और इस दिःविछे की निती के बाद जो है इस दिःविचे की निती के बाद जो है इसने कोती यग्या का आ दिल्ली को स्पर्स कर रही थी किसको चू रही थी दिल्ली को चू रही थी चीगा भई तो अब अपन बात करेंगे भई हां बिलकुल इस अमेर की किताब का नाम आगे देखेंगे अपन अब देखिए भई लिटा हो गया यह बडाइके नहीं हो रहा है एक नहीं दो अच्छा क्लास अथा करेंगे एक या क्या करन हो रहा है अटकने का मेरी क्लास क्यों अटकर ही था अब सबक्रास अटकर ही है क्या हुआ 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 है यह यह बड़ा क्यों नहीं हो रहा है क्लास अटकर ही है और यह बड़ा भी नहीं हो रहा है इसमसे श्टोप हो रहा है इस धूब रहा है रहा हुआ है इस प्रविड़ा क्यों नहीं स्टोप हुआ है कि तरिवां जी के रहे कि नहीं मेरी यह तेगरी यह अच्छा रहे से मरे जगा हूँ नहीं नहीं बोर ठीक हो गया अरहा ने ट्वर्क का हो किसा है अच्छा बात करेंगे आपके तो अपन क्या पढ़ रहे थे तो अभी जो अपन पढ़ रहे थे ना वो पढ़ रहे थे आपके अच्छा हमीर देव चोहान पढ़ रहे थे ठीक है न चलो भी अब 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 देखो भी अलावदिन खिल जी जो है ना चुकि हमीर देव चोहान के राज्य की सिमाएं जो है वो दिल्ली को सपर्स कर रही थी तो एकदम से दिल्ली का जो सुल्तान था जलालो दिन खिल जी को एकदम से डर होता है उसके मन में डर पेदा होता है और डर पेदा होना लाज़्िमी भी है क्योंकि हमारे हमीर की सिमाएं जो है वो दिल्ली तक चा रही थी कहते हैं कि वो सेना लेकर के आता है और आक्रमन करता है कौन करता है जलालोदीन खिल जी अब अपन बात करेंगे भई यह जो आपका जलालोदीन खिल जी के बारे में अपन बात करेंगे तो जलालोदीन खिल जी का जो है रन्थंबोर पर अपन बात करेंगे भई यो जलालोगीन कहिंजी का रन Wandoor पर जो है ना सबसे पहले तो अपन क्या देखेंगे भाई पहला आकरमाण यह पहला आकरमाण कब हुआ था यह पहला आकरमाण हुआ था आपके 1290 इस्वी में कब हुआ था 1290 इस्वी के अदर हुआ था और इसने क्या किया जाइन के उपर अधिकार कर लिया था जाइन जिसको रनतंबोर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है तो इस रनतंबोर दुर्ग की कुंजी जाइन को जीत लिया था इसने और इस युद के अंदर जो है ना हमीर का सेना पती जो है ना इस दोरां जो है ना इस तो इस यूद में जो है ना इस यूद में हमीर का एक सेना पती जो है फिर से कब करता है तो इसका जो आपके दूसरा अक्रमन होता है ना इसका दूसरा अक्रमन होता है आपके 1200 तो बर्रान में जीट पाता है यह कहता है कि एसे दस किलों भी अब क्या करें कभी के ने नो मन तेलोगा नाराजा नाचेगी या पिर यूं भी कह सकते हैं अपन कभई के अंगूर तो खटे हैं क्योंकि ग्रेप्स आर आउट ओफ रीच देन आर सावर अंगूर तो खटे हैं तो इस दोरान जो है ना इसने क्या कहा था तो ऐसे दस किलों को में मुसलमान के एक बाल के बराबर भी नहीं समस्ता ठीक है ने तो बाल एक बाल के बराबर भी नहीं समस्ता ठीक है ने तो यह चीज जो है ना अपने को ध्यान में रखनी है तो बाल के बराबर भी नहीं समस्ता ऐसा जो है यह स्टेटमेंट देता है ठी बिलकुल सेलेज्ज जोसी सारीमा बिलकुल बिलकुल अच्छा अलावजिंस होगे है अब अपन बात करेंगे आपके तो देखो भई अब अपन देखेंगे कि अब भी कानर देव नहीं देख सकते हैं ना करता है तो अब जोएना अलाओदिन खिल जी अटेक करता है किसके ऊपर अटेक करता है वह थुसिपाइ harina आट identities करता है बात क्लbad सबसे पहले तो अपन बात करेंगे ये जो आपके रंधंबोर आक्रमन कर रहा था उस आक्रमन का कारण क्या था क्यूं कर रहा था अक्रमन कर रहा था कभी के हमीर द्वारा जो है ना हमीर द्वारा जो है वो आपके इस अलावदीन के सत्रू है ने तो अलावदीन के सत्रू हो जो आपका एक का नाम था मीर मुहमद सा क्या नाम था मीर मुहमद सा एक का तो नाम था मीर मुहमद सा और दूसरे का नाम था आपके कहबरू तो मुह मुहमद साह और कहबरू को क्या देना तो मुहमद साह और कहबरू को जो है ना सरन प्रदान करना तो यह जो है ना आपके मुहमद साह और कहबरू को सरन प्रदान करना चाहते थे ठीक है तो इसलिए जो है यह जो है आपको ध्यान में रखना कभी का अमीर अलावदिन खिल जी के सत्रू अमीर मुहमत सा और कैवरू को सरण परदान कर रहा था इस वज़े से ठीक है भई हाँ बिलकुल कंप्यूटर बाई क्रिस्ट अधिरी जी बिलकुल कल देखना अराम से मस्ती से तो अब अपन बात करें तो अब देखो अलावदीन जो एना अलावदीन की तरफ से से सेनापति कौन था भई सभी अपन बात करेंगे तो एके के सेनापति कोन थ搬्ड़े युद्ध के इंदर और मित बात करेंगे दूनों के सेनापति in युद्ध के अंदर फे डियर रहा फापन बात करेंगे ऑलावदीन की तरफzes यह ना एक तो था आपके उलूप क्या था विरिख त्हुर्ण के अलब्क और एक आपके क्या था नुसरत था यह पूर बबहुत बड़ा बाटा पट्का था और बेटे पर चतपता कर दिया था तो यह चीजा ज्यान रखना है हमीर के सेनापती जो है ना वो आपके धर्म सिंग और आपके भीम सिंग थे कौन थे भई धर्म सिंग और भीम सिंग थे अब देखो अलाओ दिन खिलजी पूरी कोशिश करने के बावदूद भी रंधंबोर को नहीं जीत पाता है ना तो अब क्या करता है रतिपाल जो है ना यह हमीर से क्या करते हैं दोखा करते हैं विश्वास गात करते हैं इस वज़े से रंधंबोर के अंदर साका होता है तेरा सो एक इस्वी के अंदर जो हर होता है राजस्थान का जो हर होता है पहला जल जो हर भी है कहते हैं उसको राजस्थान का पहला जो होता है तो लो भी अब अपन बात करेंगे आपके तो अब अपन बात करेंगे तो ग्यारा जुलाई 301 इस्वी को जो है ना आपके रंधंबोर के अंदर जो है ना रंधंबोर में क्या होता है आपके तो रंधंबोर में जो है ना रन थंबोर में साका होता है और ये होता है आपके ग्यारा जुलाई तेरा सो एक इस्वी को कब होता है ग्यारा जुलाई तेरा सो एक इस्वी को होता है रन थंबोर में साका और ये जो है ना ये आपके राजस्तान का पहला जोहर है ने दूसरा क्या होता इसके अंदर केसरिया जोहर तो विरांगनाएं करती हैं तो जोहर किसके नित्रतु में किया गया था तो रानी रंग देवी के नित्रतु में तो जोहर किया गया था और केसरिया किसके नित्रतु में किया गया था तो हमीर देव चोहान के नित्रतु में किया गया था आपके के सिरीयाग किया गया था अब देखिए भई Αपके इस्परानी रंग देवी और हमीर की भी तीना देवल डेव देवल दे जो नेशने आपके पदमतालाव में कूद कर जो एन आत्मोज सर्ग किया था इन्हों सोंता त्रकिया था, इस वज़े से जो एना Ow perceptions किया, इस वज़े से जो एना, इतिहास कारिस को क्या बोल देते हैं? Jalzihoher बोल देते हैं. क्या बोल देते हैं जalzihoher बोल देते हैं. ठीक है भerी, अब आपन बात करेंगे. तो इसके बारे में अपने को जो जानकारी किसे मिलती है तो अमीर खुसरो की खजाइन उल्फुतु है से मिलती है किसे मिलती है तो इस पहले साके के बारे में अगर आप से कोई पूछे तो जानकारी जो है अमीर खुसरो की किताब है जिसका नाम में खजाइन उल्फुतु है यह जो खजाइन उल्फुतु है जो है ना इस खजाइन उल्फुतु है किताब को ही तारीक ऐघ इसको कहते हैं इस तारीक ऐघ गाता नहीं जाते हैं कि आगने अस्तर का प्रियोग तो नहीं कर रहें लेकि अंदर जाते तब पता चलता है कि किल्ले के अंदर विरांगनाओं ने अपने सील सतित्व स्वाभिवान और इज्जत की रक्सा करने के लिए जो हर रत का अनुष्ठान कर लिया है वो जजकती धजकती हुई जौला के अंदर जो है उन्होंने अपने आपको सुपुर्द कर दिया है तो इस वज़े से जो है इस किताब के अंदर लिखता है जिसे हल्दी गाटी युद के बारे में यदि अपन बात करें तो हल्दी गाटी युद्ध के बारे में अपने को जानकारी किस्ते मिलती है तो हल्दी गाटी युद्ध के बारे में अपने को जानकारी एक किताब देती है मुन्तखब उत्तवारी बंदायुनी की किताब है मुन्तखब उत्तवारी उससे मिलती है खजाइन अल्प फुटुए से अलाओ दिन खिलजी न जितने भी अटेक किये, उन सबी अटेकust के बारे में अपने को कूरी पूरी जानकारी मिल जाती है, ठीक है न है, तो ये चीज आपको जहान में राकनी है, और अपने बात करें हैं, आपके तो अलाओ दिन खिलजी ने इसलाम का गड़ हो गया क्या बोलते हैं कुपर का गड़ इसलाम का गड़ हो गया तो अमीर खुसरो एक स्टेटमेंट देता है और वह क्या कहता है कि कुपर का गड़ जो है ना कुपर का गड़ इसलाम का गड़ हो गया कुपर का गड़ जो है वह किसका गड़ हो गया इसलाम का गर हो गया यहाण जुलाई तेराइस सो एक समी को ऑलावदिन खिल फ्र अका परसाहक तरमीन करता यह खार्भादर फ्रेकल सिए जी जान रखना उर्म जसवन सिंग के समय कहा ठाओं कभई के जसवन सिंग के समय मेन आपको क्या कहा था कभई के उस समय है that Eными में था लत उग struggled всем così होती है 1688çek हिस्वी में तो वो क्या केता है तो वो केता है कि आज जो है आज सुमय के कुप्र का आज मट्रऻ क्या कहता है उस समय तो उस्समें जो है अपर चुप्र का दर्वाजा तूट गया है तो यह बात जो है ना वहां पर उन्हों ने कही थी ठीक है भई यह चीज ज्यान रखना है चलो भई यह दोनों बाते याद रहेगी आपको स्क्रिंसोट लेना हो तो ले लो भई ठीक है अब अपन बात करेंगे आपके देखो भई यह जो आपके एक तो अपन को देखना है कि हमीर जो है ना हमीर की एक तो पुस्तक देखनी है और फिर अपन बात करेंगे तो वह इसके जो इना दर्बारी विद्वान देखने ठीकन दर्बारी विद्वान देखने और फिर इसके बाद अपन बात करेंगे तो इसके द्वारा जो इना निर्मान कार्य बहुत सारे किये लेकिन एक इसका निर्मान कार्य देख लेंगे और इस हमीर ने जो एना कुल युद कितने लड़े थे और अपन बात करेंगे आपके तो हमीर से समंदित पुस्त के ठीकन है तो हमीर से समंदित जो है ना वो आपके किताबे देख लेंगे तो हमीर से समंदित जो है ना वो अपन पुस्त के देख लेंगे तो लो भाई ये चोटी-चोटी सारी बाते जो है ना एक साथ अपन करते तो हमीर की पुस्तक जो है ना उसका नाम है आपके स्रंगार हार क्या नाम है स्रं सब्सक्राइब जाता था और हमीर जाना जाता था अपने हट के लिए यह घटी हमीर था किस प्रकार का अमीर था हटी अमीर था इसके बारे में कहा जाता है सिंग गमन सत्पूरस वचन कदली फलत एक बार तीरिया तेल हमीर हट चड़े ने दूजी बार ठीक है तो यह चीज ज्यान रखना है और हमीर से समंदित पुस्तकों के अंदर अपन बात करेंगे तो एक तो अपन बात करेंगे तो आपके जो है नाम एक तो नयन किताब का क्या नाम है फिर अपन बात करेंगे तो और अपन किताब देखेंगे अमीर से समंदित तो एक तो अपन देखेंगे आपके सारंगदर की किताब एक अपन देखेंगे आपके जोधराज की किताब ठीक है ना भई सारंगदर की किताब देखेंगे एक अपन देखे अमरित के लास की जो है ना वो किताब देखेंगे भई ठीक है सबसे पहले तो अपन बात करेंगे इसने तो लिखी आपके हमीर महा काव्य कौन से किताब लिखी थी हमीर महा काव्य गंत जो है इसने लिखा नयन चंडर सूरी ने सारंगदर ने जो है ना इसने किसकी रतना की थी तो अमीर रासों की रतना की थी और इसी प्रकार से जो है ना जोदराज ने भी अमीर रासों की रतना की थी अपन बात करेंगे भांडव व्यास ने आपके अमीर आयन की रतना की थी ठीकर अमरत के लास ने अमीर बंदन की रत पूछी जाती है तो यह सारंगदर जो हैं इसकी अमीर रास्त संस्क्रित में है जोद्राज कि अमीर रासमेवाति के अंदर है ठीक है बैस कि आपको ध्यांद में रखना आए ठीक है न चला आगे बढ़ा बढ़ी अब तो यह स्क्रीम सोट ले लो यह पके हमेर खतम अब उस हमेर के बाद अपन बात करेंगे कानड़ देव चोहान तो ये जो आपके कानड़ देव चोहान जो है आपके कहां का सा सकता भई ये जो आपका कानड़ देव चोहान जो है ये कानड़ देव चोहान जो है ये आपके कहां का सा सकता तो कानड़ देव चोहां जो है ना ये आपके जालोर का सा सकता कहां का सा सकता भी जालोर का सा सकता देखो अलाओदिन खिल जालोर के उपर पहला आटेक कब करता है तेरा सो पांट इसी में जिस वर्थ ये कानड़ देव राजा बनता है और ये बेशता है एन उल मुल्क मुल बुजाकर दिल्ली ले जाता है और दिल्ली ले जाकर के जो है वहां पर उसको जो है सम्मान पूर्वक रखता है कहते हैं कि इस कानर देव का बेटा था जिसका नाम था वीरम देव वीरम देव के बारे में यदि अपन बात करें न तो यह जो आपका वीरम देव था उस समय का चोकलेटी बोई हुआ करता था उस समय का हैंसम हंक हुआ करता था और कहते हैं कि जैसे ही दिल्ली गया और उसके जाने से पहले उसकी सुंदता के चर्चे पूरी दिल्ली में फेल गए थे दिल्ली के अंदर प्रतेक लड़की जो है वो इनको जो है पाना चाहती थी हर लड़की का सपना था वीरम देव लेगिन वीरम देव वास्तों में सबका सपना ही रहा था विरम देव बहुती सुंदर था विरम देव दिखने में बहुत अच्छा था कहते हैं कि अलावदिन खिलजी की पुत्री फिरोजा को जो है इसे वन साइडेड लव हो गया था एक तरपा प्यार हो गया था लेकिन वो फिरोजा को जो है स्विकार नहीं करता है अन्त में जब फिरोजा की एक नहीं सुनता है वो तो फिरोजा अपने डेडी को जा करके कहती है हम मुझे वीरम चाहिए किसी भी सिपी में कहते हैं कि अलावदिन खिलजी दरवार के अंदर कानर देव को इस रिष्टे के बारे में कहते हैं तो वो जो है मना नहीं कर सकते हैं दरवार के अंदर थे तो फिर उनसे पैसे टके लेते हैं दस्तूर के और उसके बाद वहां से निकलते हैं किते हैं कि वो वहाँ चले जाते हैं जालोर तो चले जाते हैं और जाकर उन पैसों से किले का जिर्णोदार भी करवा देते हैं लेगिन उस समय जो है वो साधी करने के लिए नहीं आते हैं क्या करने के लिए नहीं आते हैं साधी करने के लिए नहीं आते हैं तो जब साधी करन मैं समझाओंगी मैं मेरे वीरु को लेकर के कानदेव के कहने पर वीरम उसे मिलता है कि वीरम मिलता तो है वह ना तो उसका चहरा देखता है और ना ना ही अपना चहरा उसको दिखने देता है तो वो फिरोजा कहती है कि वीरम तुम मेरी तरफ देखना क्यों नहीं चाहता एक बार तुम मुझे देख ले तू और मुझसे विवा कर ले मैं तेरे बिना नहीं रह सकती हूं मेरे में क्या कमी है क्या मैं संदर नहीं हूँ क्या मैं गुड लुकिंग गर्ल नहीं हूँ क्या मैं अच्छी नहीं दिखती हूँ कमी क्या है तो फिर वो वीरम कहता है कि कोई मामो लाजे भाटियार कुल लाजे चवान जे मैं परनू तुर्कडी उल्टो उगेबान कहा कि मैं जो है तेरे से इसलिए नहीं कर सकता हूँ क्योंकि तु मुसल्मान है क्योंकि तु विधर्मी है मैं हिंदू हूँ तु मुसलमान है अपन दोनों का धर्म जो है वो अलग अलग है इसलिए ये समभव नहीं है ठीकर फिर इसके बाद जो है जब वो नहीं मानता है और फिरोजा को यहां से भेज देता है इस वज़े से फिरोजा यहां से चली जाती है फिरोजा जाकर काम करने में तो तेरा डढ़ी एकशक है पहले क्येदाती नहीं कर देखे अब अला व अलाओ दिन वो अपनी सेना बेचता है ऐलाुदी खिलदी की trembी कि सेना आ रही है अटे करने की लिए खूंच कि यह सुन्दू मेना के रहें कि नींद आ रही है अब देखिए प्रकार से जाइन को रणतंबॉर दूर्ग की कुंजी कहा जाता था उसी प्रकार से शीवाना को क्या कहा जाता था तो उसी प्रकार से सिवाना को क्या कहा जाता था जालोर दूर की कुंजी अब देखो भई सिवाना पर आकरमन करता है अलावदीन खिल जी और सिवाना पर आकरमन होता है तेरा सो आट इस्वी के अंदर और इस समय होता है आपके सिवाना के अंदर साका सिवाना का क्या होता है पहला साका होता है तो सिवाना का आपके पहला साका होता है तेरा सो आट इस वी के अंदर तो सिवाना का आपके पहला साका होता है वरतमान में ये जो आपका सिवाना है ये अब कहां चला गया है तो वर्तमान में ये सिवाना जो है न ये अब आपके बालोतरा में चला गया है तो ये जो साका जो होता है न ये किसके नितरतू में होता है तो ये जो आपका साका होता है न ये होता है आपके सितल देओ किसके नित्रतु में होता है सीतल देव जिसको सातल भी बोलते हैं ठीक है तो सीतल देव यानि कि सातल और सौम के नित्रतु में किसके नित्रतु में होता है तो सातल और सौम के नित्रतु में जो है न ये आपके साका होता है और इस सिवाना को जीत लेता है और सिवाना का परस प्रसासक बना देता है वो आपके कमालुदीन गुर्ग को किसको बना देता है कमालुदीन गुर्ग को कमालुदीन गुर्ग यहां का प्रसासक बनता है और अपन बात करें तो शीवाना का नाम बदल कर क्या कर देता है तो शीवाना का क्या कर देता है तो शीवाना का नाम तो ये शilton के अंदर हो गया फिर शिवाना के युद युद के अंदर जो है न ये इसलिए हुआ था क्योंकि शिवाना के अंदर जो एना विस्वास गात हुआ था अलाओदिन खिल जी यहां जो एना यहां पर भी जो वीरता से नहीं जीता था यहां से भी वो थल से जीता था और यहां पर जो एना बाइला पवार से निकने जो एना वो विस्वास गात किया था और यहां कि तालाब को जो है ना दूसित कर दिया था बांडे लाओ तालाब को क्या कर दिया था तो दूसित कर दिया तो यह चीज आपको ज्यान रखना है किस वारे तालाब को दूसित कर दिया था तो बांडे लाओ तालाब को जो है ना वो दूसित कर दिया था तो यह चीज जान रखो अब अपन बात करेंगे तो अब क्या हुआ देखो अब जालोर पर अटेग करता है अलाउदिन खिल जी तो जालोर पर जो अटेग होता है ना तो जालोर पर अकरमन कब होता है तो अलाउदिन खिल जी के बारे में अगर अपन बात करें तो अलाउदिन खिल जी का जो है आपके जालोर पर अकरमन कब होता है तो जालोर पर अकरमन कब होता है तेरा सो ग्यारा इस्वी में कब होता है तेरा सो ग्यारा इस्वी के अंदर ज तो जालोर पर आक्रमन कब होता है? तो जालोर के उपर आक्रमन होता है चैनपति उआना अपन देखेंगे बही का बही अलाओदिन खिललगी का कौन था और अक्राणवदीन और और अजनोrió यख़ चैन देखेंगे coilsक्सितुन अलाउद्दीन का जो सेनापति था ना वो था कमालुद्दीन गुर्ग कॉम था भई कमालुद्दीन गुर्ग था वो सेनापति और इ emba HE लिटर जो आपके था सेना पती हो कानण ने किसने किया था तो उस्विकादया जो न चेलिए होई की जो और हीरा देने क्या कर दी थी हट्या कर दी थी ठीक है भई अब अपन बात करेंगे तो देखिए भई अलाउदिन खिलजी जो है ना जालोर पर आकरमन करके जो है ना जालोर का नाम बदल कर क्या कर देता है तो जालोर का नाम जो है ना वो बदल देता है और जालोर का नाम जो खाना मजजिद का निर्मान करवाता है यहां एक मलिक सापीर की दरगा का भी निर्मान करवाता है तो मलिक सा की दरगा का भी निर्मान करवाता है अलाईया तो खाना मजजिद का भी यहां पर यह निर्मान करवाता है ठीक है भई तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है फि यह तो है आपके कानड़ दे प्रबंध कोंछी हैं और इन्होंने कोंसी किताब लिकी थी तो कानड़ दे प्रबंध के अलावा इन्होंने लिखी थी आपके वीरम दे सोनगरारी वात पाइब के नीं तोनगरारी वात ये दो किताबे जो है ना इन्होंने लिखी और इन से अपने को जो है ना इनके बारे में पूरी जानकारी मिलती है ठीक है भई तो यह हो गया भई आपके अलावदिन खिल जी का जालोर पर आक्रमन्ती के नहीं अब आपन बढ़ते हैं अगे अब आगे आपके राजस्थान का एकी करन्त बहुत बढ़िया टोपिक है अब अपन क्या पढ़ेंगे अपने राजस्थान का जो है ना वो एकी करन्त देखेंगे ठीक है अब आपन बात करेंगे देखो राजस्थान का एकी करन्त तो मतलब राजस्थान पहले एक नहीं था आज जो वरतमान राजस्थान अपन देख रहे हैं क्या पहले इस परका इसकी इंडिया के वारे में यदि अपन बात करे तो ध्यान से सुनना भई ये जो इंडिया आप जो अभी जो देखते हो ना ये जो इंडिया अभी देखते हो ये तो अभी का भारत है अखंड भारत है पहले खंड खंड भारत हुआ करता था पहले देखो परी, 11 तो आपके ज्ञेना ग्यारा तो थे आपके प्रान्ट और चार थे ऐपके कंदर सासित प्रदेस यहां पर किन का इसा सासन सता आपके अंगरेजों का ठीक जे ने और 505 थी आपके देसी रियाथ बप पाकिस्तान वाला इसके अंदर आपके आता था अब देखिए वर्तमान राजस्तान का निर्मान जो है वह कैसे किया गया तो 19 रियास्तों को मिला करके किया गया था तो वर्तमान राजस्तान का निर्मान जो है ना देखो भई 19 तो आपके देशी रियास्ते कितनी रियास्ते देशी रियास्ते थी और एक था आपके अपन बात करेंगे जो केंदर सासित परदेश जो था ना वो आपके कौन सा था भई तो जो एक आपके केंदर सासित कितने थे ठीकने तीन जो ठीकने थे जो थीकने से थे अब से ते यह तो तो थाब के लावा एक था आपके निम्राना और एक था आपके कुशल गड़ तो इनको मिला करके जो है ना क्या बना दिया गया वर्तमान राजस्थान का निर्मान जो है ना वो किया गया था तो लावा का जो सासक था न उसका नाम था आपके बंस प्रदीब सिंग तो यह जो यह न आपके तीन ठікाने थे तो द्यान से सुनना उननीस देसी रियास्त एक के अंदर सासित प्रदेश और तीन ठीकानों को मिला कर वर्तमान राजस्थान का निर्मान किया गया और यह जो अपन बात करें वर्तमान राजस्थान की नाम तो यह जो वर्तमान राजस्थान अस्तित्तु में आया था ये साथ चरणों के अंदर अस्तितुम आया था और समय कितना लगा था तो आट वर साथ माँ और चौदा दिन है ने तो आट वर साथ माँ और चौदा दिन का जो है ना वो समय लगा था ठीक है पर इन सभी रियास्तों के अंदर राजस्तान की सबसे प्राचीन रियासत में व तो सापुरा जनसंग्या और दोनों द्रश्टी से सबसे छोटी रियासत थी ठीकन अब आपन बात करेंगे आपके तो देखो भई अब यह जो आपके रियास्ते जो थी ना इन रियास्तों का विले करना था तो हमारे जो एना भारत सरकार जो एना नहीं नया देश आजाद वो कौन सी आई भई तो वो समझ्या आई थी आपके रियास्तों का एकी करन कैसे किया जाए यह रियास्ते एक होने के लिए तैयारी नहीं थी मेवाड के मालवा और गुजरात की रियास्तों को मिलाकर राजबुताना यूनियन बनाने की सोच रहे थे और इसके लिए जो है उन्होंने 25 और 26 दुन 1946 को उदेपूर में सम्मेलन भी बुला लिया था इसी प्रकार से बासवड़ा महरावल जो है डूंगरपूर बासवड़ा परताबगड़ और कुसलगड़ को मिलाकर वागर संग बनाने की सोच रहे थे कोटा के बीम सिंग इस प्रकार से कोटा बुंदी और जलावाड को मिलाकर हडोती संग बनाने की कलपना कर रहे थे क्योंकि जब अंग्रेज गए थे तो दारा आठ के तहट वो केके गए थे कभी के देशी रियास्ते चाहे तो भारत में सामिल हो सकती है चाहे तो पाकिस्तान में सामिल हो सकती है और चाहे तो अपने आपको स्वतंत्र रख सकती है इसलिए देशी रियास्ते चाहे छोटी भी क्यों ना हो रियास्ति सची वाले का रियास्ति सची वाले के बारे में अपन बात करेंगे न इसका गठन किया गया आपके पाच जुलाई को कम किया गया था तो पाच जुलाई 1947 को किया गया था और अपन बात करेंगे कभी के इस रियास्ती विभाग या रियास्ती सची वाले के अज्यक्स कोन थे भई फिर अपन बात करेंगे सच्यू कोन थे भई तो सबसे पहले तो अपन बात करेंगे इसके अज्यक्स थे आपके सरदार वल्लब भाई पटेल कोन थे भई तो सरदार वल्लब भाई पटेल थ और इसके सचीव थे आपके वीपी मैनन कौन थे पर इसके सचीव वीपी मैनन जो है ना इसके सचीव थे इन्होंने एक सिफारिश दी और इन्होंने क्या सिफारिश दी कभी के वे रियास्ते जिनकी जनसंक्या जो है ना वो कितनी होनी चाहिए तो इन्होंने सिफारिश दी क वही कि जन संक्या जो है ना वह 10 लाग से अधिक होनी चाहिए और वार्चिक आई से जो है वह एक रोड़ से अधिक होनी चाहिए अपने आपको क्या रख सकती है स्वतंद्र रख सकती है इत में का अंग करें हाँ झाल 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 तो देखो इन्होंने क्या सिफारिस की थी एसी रियाखते जिनकी जनसंक्या कितनी हो तो जनसंक्या जो है न वो 10 लाक से अधिक हो कितनी हो दस लाग से अधिक हो और वार्सिक आई जो है ना एक करोड से अधिक हो ठीकन है तो धन संक्या और ये जो है ना ये अधिक हो तो ऐसी रियास्ते जो है ना अपने आपको जो क्या रख सकती है स्वतंतर है तो ऐसी रियास्ते जो है ना उस समय राजस्तान के अंदर चार थी कि चोटी अपन बात करेंगे जैसे आपके बिकाने यह चार ही एसी रियास्ते थी जिनकी वार्षी का एक रोड से अधिक थी और जिनकी जनसंक्या जो है दस लाग से अधिक थी यह अपने आपको जो है जीवित रख सकती थी अपने आपको स्वतंत्र राज्य के रूप में स्थ आजाओ सभी चाई पिलो इवर कमेंड चलो गरोने यार क्या बात है चिंटु मीनाजी आप प्रस्न पोतरे थे किस चरन के अंदर राजस्तान सब्ड का प्रसम बार प्रियोग हुआ युँ अक्सर आप गच्चा खा जाते हों कि दूसरे चरण के अंदर जो है राजस्तान संग या पूरू राजस्तान सब्द का प्रियोग किया जाता है लेकिन देखिए हमारा सविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को इसलिए हम विदिवत रूप से कहते हैं कि 26 जनवरी 1950 को हमारे प्रदेश के लिए जो है ना पहली बार राजस्तान सब्द का प्रियोग हुआ तो चलो अब आपन बात करेंगे आपके तो एक इकरन का अपन देखेंगे अब पहला सब्सक्षाब करेंगे हैं मर्च 181 क को शंपन उवा था और पहले चरन के अंदर जो आपकी राजस्तान की 4 रियास्ते और पाँज जो ई और टोटल थी पाच इकाईयां, कितनी इकाईयां थी? पाच इकाईयां थी, इन पाच इकाईयों को मिला कर पहले चरण के अंदर मतश्य संका गठन किया था, वो जो आपकी पाच इकाईयां थी, एक तो था आपके अलवर, दूसरा था आपके भरतपुर, तीसरा था अपन ब कि तो याद रख लेना तो आप इनको प स्टाइब किसे बनाया अलवर Select αυτा का कुनी कि यहां पर कर दिया गया दू प्रयाट कि से किया तो एन वी गाडगिल ने किया था इन वी गाडगिल ने उद्धगाटन किया था कौन धाउं ये तो ये था आपके केंदरी ए खनीज और विधुत मंतरी था और इसने उद्धगाटन किया था पहले चरण का और अपन बात करें तो दोलपूर जो है ना यहां के सासक थे उदेवांसिंग उस उदेवांसिंग को क्या बना दिया राजपरमुग बना दिया तो राजपरमुग किसे बना दिया था तो उदेवांसिंग को किसको बना दिया था भई उदेवांसिंग को बना भी इनको याद रखना आपको मतस्य संग है जो यह ना इस नहैं किस Ils ने किया था यह महाजशन पद का भाग हुआ करता था जो आपके सोड़ा महाजनपत थे अंग मगद कासी कोसल वत्स चेदी उनमें एक मतश्य जनपत भी था उस मतश्य महाजनपत की राजदानी जो विराच नगर बेराठ हमकाथिन सब्विताओं में भी पड़ते हैं उस चत्र के अंदर ये जो अलवर भरतपूर करोली दोलवर का बहुत सारा भुबाग आता है तो चुकि इसका एतिहासिक जुडाव रहा है इस शत्र से इस वज़े से जो है कनया लाल मनिक के लाल मुंसी ने जो है इसका नाम जो है वो मतश्य संग रखा है ठीक है भी तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है भई अब अपन बा आपको किसको बना दिया गया था एक तो अपन बात करेंगे इस मतश्य संग का जो है ना वह प्रदान मंत्री किसे बनाया गया था फिर अपन बात करेंगे मतश्य संग के जो है ना वह अन्य मंत्री कौन-कौन थे भई ठीक है और फिर उसके बाद अपन बात करेंगे इस परदान मंत्री बनाया सोवाराम कुमावत को अन्य मंत्री जो है ना उनके बारे में अपन बात करें तो एक तो थे जैसे आपके डोक्टर मंगल सिंग एक थे आपके गोपिलाल यादो कौन थे बई गोपिलाल यादो थे और कौन थे बई मास्टर बोलानात थे तो मास्टर ब उपई जो यह ना इस छत्र की वार्शी का थी यह वागत के एकी किरन का पहला चरंग अब आपन बात करेंगे भई एकी करन के दूसरे चरंग राजस्थान का एकी करन का दूसरा चरंग कम शंपन होता है तो यह संपन होता आपके 25 मार्च 1948 को और इस 25 मार्च 1948 को जब संपन होता है ना तो अपन बात करें भई तो इस दूसरे चरण के अंदर जो है ना इस दूसरे चरण के अंदर जो है ना अपन बात करें तो 9 प्लस एक बरापर अपन बात करेंगे 10 इकाईयां टोटल थी कितनी इकाईय को याद करना हैं तो कैसे याद नाट याद करना लिकी किसन को जाडू प्रशाटव एक को कैसे याद करना है तो कुसल से तो आपको याद करना है जैसे कुसल गड़ जो की एक ठीका ना था ना कुसल गड़ बास से आपको याद रख लेना है जैसे बासवाड़ा कौन सा भई बासवाड़ा और बू से आपको याद रख लेना है बूंदी किसन से आपको क्या याद रख लेना है किसन गड़ को से आपको याद रखना है कोटा फिर अपन बात करेंगे भई जा से आपको याद रखना है जालावार क्या याद रखना है जालावार दू से आपको याद रखना है डूंगरपूर क्या याद रखना है डूंगरपूर और अपन बात करेंगे प्र साथ से आपको याद रखना है सहापूरा और टो से आपको याद रखना है टोक तो इनको मिला करके क्या बना दिया तो इनको मिला कर बनाया आपके राजस्थान संग या फिर पूर्व राजस्थान अब यहां पर जो राजस्थान सब्द आता है ना अपन गच्चा खा जाते और अपन कह देते हैं कभी के राजस्थान का निर्मान हो गया तो यह नहीं है तो यह ध्यान रखना भई ठीक है नहीं यह राजस्थान आपके नहीं है तो ध्यान रखोगे नहीं यह चीज ठीक है तो यह चीज जो है आपको ध्यान में रखना है और अब आपन बात करेंगे कहां बळाथ करेंगे यह बाता और फिर अपन बात करेंगे यह आपके परधान मंत्री जो project को बना दिया गया था तो यह कुछ मेन मेन बात अपन देखते हैं तो उद गाटन जो एना इसे दूशरे चरन्ज़ का किस ने किया था तो N.V. गाडगिल ने किया था और अपनबात करेंगे राज परमुग जो है ना कोटा के महराओ भीम सिंह सेकंड को जो है ना वो बना बना दिया गया प्रधान मंत्री बना दिया कोन बन गए प्रधान मंत्री गोकुलाल असावा बन गए थे तो गोकुलाल असावा को क्या बना दिया गया था प्रधान मंत्री बना दिया गया था ठीक है अचा सविता कुमारी करेगा सर्मारों प्रताफ गड़ आगो क्या बात ह तो यह जो एंत आपको याद रखना है अब देखिए भैई अब आपन बात किरें तो वरिष्ट उपराजपर्मुंग इसे बनाए था कि अगर आपको पूच ले इपाराज पर मुग किसे बनाया था फीर अगर आप यह ध्यान रखना आप आपके वरिष्ट उपराज पर मुग जेना वह तो कौन बने थे कैं बहधुर सिंग llamado और अपर चंद्रवीर शिंग ने कहा था किस ने कहा था बहास्वाडा महारावल चंद्रवीर सिंग ने कहा था कवरी के मैं अपने डेत वारंट के उपर अस्ताक्षर कर रहा हूं क्या कहा था मैं अपने डेत वारंट के उपर अस्ताक्षर कर रहा हूं तो ये चीज जो है ना ये आपको ध्यान में रिखनी है ठीक है भी तो ये डेत वैप फेगरन का तीसरा चरन जो यह आगे आपके सामने भी हुलो भी एक और का तीसरा चरन अपन देखेंगे तीसरे चरन चे अंदर क्या होता है तो भी देखो भी अछा दूसरे तरहें तो दूसरे चरण वाले और तीसरे चरण वाले जाता होते हैं अब देखो भई तीसरे चरण के अंदर क्या किया था अठरा अपरेल 1948 को जो है न देखो भी अब तक किसका गठन हो चुका था तो दूसरे चरण के अंदर आपके जो है राजस्तान संग या फिर पूर्व राजस्तान जो है न इसका गठन हो चुका था इसके अंदर इन्होंने किसको मिला दिया उदेपूर को और इन्होंने किसक सफ राजस्थान क्या पोलते तो युनायटेज स्टेट्स ओफ राजस्थान अपन इसको बोलते ठीकिन अब बात करेंगे एक तो अपन देखेंगे बहुरी कि इसका वरीष्ट उपराज परमुग जो ना वह आपके को और अपन बात करेंगे तो इसके आपके कनिष्ट उपराज प्रमुग जो है ना वो दो लोग कौन-कौन थे नहीं तो कनिश्ट उपराज पॊर्मुख जो एना वो आपके कौन थे और फिर इसके बादवपन वे बात करेंगे आगे कब यहां के जो आपके परधानमंत्री के बादवन बात करेंगे कि यहां अन्य मंत्री जो है ना वो कौन-कौन थे भई है ना पहले ये वाली बाते देखते हैं उद्गाटन जो है ना तीसरे चलन का उद्गाटन किस ने किया था तो ये किया था जवाहरलाल नहरू ने ठीक है ने उदेपूर में किया था 18 अप्रेल 1948 इसमी को ठीक है भई राज उपराज प्रमुग कोटा के बहिंद सिंग को बना दिया गया था थिर अपन बात करें कनिष्ट उपराज प्रमुग जो है ना दो लोगों को बनाया था जो दो लोग बने थे एक तो आपके बहादुर सिंग जो आपके बुंदी के थे वो बने थे और एक आपके महरावाल लक्षमन सींग जो कि आपके डुंगरपूर के थे ये भी बने थे प्रदान मंत्री कोन बने थे तो मानिक्यलाल वर्मा बने थे कोन बने थे बई मानिक्यलाल वर्मा जो है ना ये आपके प्रदान मंत्री बने थे मंत्री कोन बने थे तो मंत्री जो है ना एक तो बने आपके म ओर अपन बात करेंगे प्रेम नरायन मात्थूर और कौन थे आपके भोगी लाल पंडिया और कौन थे आपके अबिन हरी और कौन थे आपके तो ब्रज सुंदर सर्मा ठीक है ने ये सारे लोग जो ये बन गए थे आपके मंत्री इस आपके तीसरे चरण के अंदर जो ये ना मेवाड महराना नभीस लाग प्रिवी पर्ष की मांग की इनको दस लाग प्रिवी पर्ष पांच लाग राजपरमुक्का वेतन और पांच लाग धार्मिक अनुदान क के रूप में दिये गए थे और अपन बात करें तो इस तीसरे चरण के दोरां जो है ना अपन बात करें कि इनकी वार्षिक आई कितनी थी देखो भी पहले चरण में अपन ने देखी तो उनकी जो वार्षिक आई जो है ना वो कितनी थी एक सो चुरिया सी लाग थी दूसर तीसरे चरन में लगबग 2 क्रोर रूपे इनकी वार्सिक आई थी ठीक है बहुद अपने बात कर रहे हैं आपके तीसरे तरह दो एनके अंदर इनकी जो वार्सिक आई जो आप वो कितनी थी आपके तो वार्चिक आई थी आपके तीजन सोडा लाक रुपे कितने थी तो तीजन सोडा लाक रुपे जो है न वो इनकी वार्चिक आई थी फिर राम मनोहर लोहिया जो है न उन्होंने किसकी स्थापना की थी तो राम मनोहर लोहिया ने राजस्तान आंदोलन समिती की स्थापना की थी तो राजस्तान आंदोलन समिती की स्थापना की थी आपके राम मनोहर लोहिया ने ठीक है और सेस्वची रियास्तों के जल्दी विले की मांग की थी ठीक है भई ये चीज भी आपको ध्यान में रखना है तो ये तो आप स्क्रिन सोट ले लो भी इस तीसरे वाड़े चरण का मेन मेन बाते जो है ना वो यही होती है एक तो परदान मंतरी याद रखना होता है राजदानी याद रखना होता है पहले चरण के अंदर राजधानी अलवर है तूसरे चरण में राजधानी कोटा है और तीसरे चरण के अंदर राजधानी पुछे ना तो तीसरे चरण के अंदर आपके राजधानी कहां पर है तो राजधानी जो है ना वो है आपके उदियापूर और कहा कि एक अधिवेशन साल में कोटा में होगा और कोटा के विकास के लिए विशेश प्रियास किये जाएंगे ठीक है भई तो चलो बड़े आगे अब अपन बात करेंगे तो अब आयेगा आपके एगी गरण का चोथा चरण कौन सा वाला चरण आएगा एगी गरण का आपके तीसरे चरण तक कर चुके थे और चोथे चरण के अंदर राजस्तान की चार बड़ी रियास्ते जो है ना उसके अंदर मिलाई गई थी कौन कौन सी चार बड़ी रियास्ते एक तो आपके जेपूर एक आपके जोदपूर एक आपके जेसलमेर और एक आपके बिकान ये जो चार राजस्तान की जो बड़ी रियास्ते है ना इनका विले किया गया था और इसके बाद किसका निर्मान किया था तो इसके बाद निर्मान किया आपके वरहत राजस्तान का किसका वरहत राजस्तान का ठीक है ने और इस वरहत राजस्तान के बारे में यदि अपन बा विया था तो जेपुरß में जो है अओड़ गातन किया था ठीक है बही इस दिन जो है राजस्थान की जो है इकरन हो चुका था ठीगन तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है तीस मार्स को राजस्थान दिवस जो है अपन सेलिबेट करते हैं अब देखिए भई अब अपन बात करेंगे तो देखो भई अब अपन देखेंगे कभई के उद्गाटन हो गया और उद्गाटन के बाद अपन धार मंट्री को बने थे ही राज़कर्मुक क्या देखेंगे बाई राज़ परामुक है महराज पर्मुक के वहिए राज बने महराज सीं है और अपके मेवार के सास्थक, वो बने थे राज पर्मुक कॉन बने थे सवाई मांच सिंग सेकंड जो है ना यह आपके क्या बन गए थे राजप्रमुक बन गए थे अब आपन बात करें तो यह चीज ज्यान रखना है चारो चरणों के अंदर जो है ना चारो चरणों के अंदर यदि आप से पूछ लिया जाए कभी के मुख्यमंत्री कौन थे तो चारो चरणों के अगर मुख्यमंत्री को याद रखना है ना तो याद रख लेना सो गोमाही क्या याद होके सो Go Mahi सो से सववालाल से याद रखोगे उद्गाटन करने वालों के अगर नाम पूछे ना तो आप याद रखना कभई के गा गाने पटेल गा गा से गाडगिन ने से नहरू पटेल से सरदार वल्लबाई पटेल फिर अपन से आप से पूछ ले कभई के राजप्रमुक ठीकन है तो राजप्रमुक पूछे तो आपको क्या याद रखना है उभी भू मान ठीकन है उभी भू मान उसे आप याद रख लोगे उदेबान सिंग भी से आप याद रख लोगे भीम सिंग भू से याद रख लोगे आप बुपाल सिंग ठीक है और मान से याद रख लोगे मान सिंग ठीकन है तो इ राजदानी जो है ना देखो भी पहली जो है ना वो राजदानी है आपके अलवर और दूसरी है आपके कोटा ठीगे ने तो अपन याद कैसे रखेंगे जैसे ए के फिर अपन जो है ना तीसरी राजदानी जो है ना एके और यू जा तो एके बोले तो अलाव दिन खिल जी त एके यूजा ऐसे याद रख लेना भई ठीक है ने तो यह चीजे जो है अक्सर एक्जाम में पुछी जाती है और यह सीम के नाम बहुत ज़्यदा पूछते हैं उद्गाटन करताओं के पूछते हैं और राजप्रमुक को पूछते हैं और फिर राजधानी को भी पूछते है ठीक है भी तो यह चीज जो है आपको याद रखना है ठीक है ने तो यह याद रखोगे ने आप तो सोगो माही गागाने पटेल उभी भूमान एके यूजा एके यूजा एके यूजा ऐसे अलवर कैसे कोटा यूसे उदेपूर जासे जेपूर ठीक है भी तो यह चीज ना राजदानी को लेकर के विवाद हो गया था तो क्या विवाद हुआ था राजदानी को लेकर विवाद हुआ था आपके छोत्हे चरण के अंदर अब देखो एक समीती का गठन किया गया हल के लिए जो एना एक समीति का गठन किया गया था जो समीति गठित की गई थी उसका नाम था आपके पटेल समीति क्या नाम था पटेल समीति तो समीति के अंदर जो एना एक तो आपके थे बी आर पटेल कौन थे भई पटेल समीति है न तो उसके लिए समाधान के लिए जो ना कौन सी समीति गठित की गई थी तो पटेल समीति का जो ना गठन किया गया था तो पटेल समीति का जो गठन किया गया था ना उस पटेल समीति के अंदर अपन बात करेंगे एक तो थे आपके बी आर पटेल कौन थे भई बी आर पटेल तो भी आर पटेल इस समीत समीति के अज्यक्त थे इसलिए समीति का नाम पटेल समीति है और अपन बात करेंगे तो आपके टी सी पूरी थे कौन थे पूरी थे और एक और कौन थे SP सिनहा थे तो पटेल पूरी और सिनहा तो ये ध्यान रखना भई आप पटेल पूरी और सिनहा किस समीती का गठन किया गया था किस समीती का पटेल पूरी और सिनहा समीती का गठन किया और इस समीती की सिफारिस के आधार पर अपन बात करेंगे भई कभी कर राजधानी किसको वना दिया था वे थिर अपन बात करेंगे बाई कशन को दिया था पिर सत्य अग्शारी विभाग ज्यों कि इसको दे दिया था फिर अपन भाट करेंगे खनीज विभाग जो plains ये और किसको दिया था तो तो बैशार एक्जाम में परत्शन पूछे जाते हैं देखो भई हम बात करेंगे राजदानी तो है ना वो किसको बना दिया बई जेपुर को बना दिया हाई कोड़ जोदपूर वालों को कि तुम करो रहे नहीं और का कि बिकानेर वालों को कभी उधर खेती वेती होती नहीं तो आप पड़ो एक सावी बाग आपका बरतपू अपको ध्यान में रखनी है फिर अपन बात करें तो प्रीवी पर्स के बारे में यदि अपन बात करेंगे जैसे आपके जेपूर को कितना दिया गया था फिर अपन बात करेंगे जैसे आपके जोदपूर को कितना प्रीवी पर्स दिया गया था फिर अपन बात करेंगे जै दिखेंगे आपके तो जेसल मेर को कितना प्रिवी परिवी पर्स दिया गया था Décr एए के राजाओं को जो है'ना प्रिवी पर्स के रूप मैं अठारा लाइव के राजा को दिए गए थे हम बात करेंगे 379 नाफ जो है'd सत्रा लाक रूपे जो है ना वो बिकानेर के सासक को दिये गए थे और अपन बात करेंगे दो लाक असी अजार रूपे जो है ना दो लाक असी अजार रूपे जो है वो जैसलमेर के सासक को दिये गए थे ठीक है भई तो यह चीज जो है ना आपको ध्यान रखना है चलें लेलिया स्क्रीन सोट वाँ अब आपन बढ़ेंगे आपके अगले चरण की तरफ तो अगला जो चरण है ना आपका वो कौन सा है भई तो अगला जो चरण है वो है आपके पांचवा चरण यह जो आपका पांचवा जो चरण है यह 15 मैं उनिछ सो घठन हो रखा ता किसका ओ रखा था तो मतश्यसंग को का गया था तो अपको यह तो यूपी में मिलाएंगे या फिर राजस्थान में लेकिर पंदरा मई को जो है इस मतश्यसंग का विले कर दिया गया किसके अंदर आपके वरहत राजस्थान के अंदर किसमें विले कर दिया तो वरहत राजस्थान में विले कर दिया था और क्या बना दिया तो इन्होंने बना दिया आपक संकर्राव देव समीटि की सिफारिण पर चेकंड अब घर मीति के अन्दर आपन बात करेंगे तो डोक्ट्र संकर्राव देव पर ये थे आपके समीति के अध्यक्स थे क्या थे बई समीति के अध्यक्स थे और अपन बात करेंगे तो संकर राल देव तो इस समीति के अध्यक्स थे और कौन थे तो और थे आपके आर के सिद्वा कौन थे बई आर के सिद्वा थे तो आर के सिद्वा जो है वो भी इसके सदश्य थे और आपके कौन सदश्य थे तो प्रभू दयाल थे कौन थे भई प्रभू दयाल थे बाकी देखो यह जैसे टोंक और जोदपूर पाकिस्तान में मिलना चाहती थी उसी प्रकार से दोलपूर जो है ना वो भी आपके यूपी के अंदर सामिल होना चाहती थी लेकि फिर जन बयां तो व्रहत राजस्थान के बारे में यदि अपन बात करें तो उसे राजस्थान के विले कर दिया गया तो उस वरहत राजस्तान के बारे में यदि अपन बात करें ना तो उस वरहत राजस्तान के अंदर सिरोई रियासत का विले किया गया था देखो भी यह जो सिरोई जो है ना अंतराज्जी विवाद का कारण बनी थी अंतराज्जी विवाद का कारण जो है वह कौनसी रियासत बनी थी तो सीरो कॉनसी रियासत बनी थी सीरो और यह जो आपकी सीरोई रियासत जो है न इसको दो भागों में तोड़ दिया था, देख tuleeू, इसको दो भागों में तोड़ा था तो एक तो आपके आबू Cambod peripheral और प्लस नेवसी गां ये तो मिला लिये इन्होंने गुजरात के अंदर ठीक है ने ये तो किसमे मिला लिये गुजरात के अंदर मतलब ततकालिन बंबई प्रांथ था सोरी ने बंबई प्रांथ में मिला लिये और जो आपका सेंज सिरोई जो था ना, वो सेंज सिरोई किसके अंदर मिला लिया था, तो सेंज सिरोई मिला लिया था आपके राजस्थान के अंदर, किसमें राजस्थान के अंदर, ठीक है न, अब देखिए, ये कर लिया गया था, और हमारे परदेश का नाम जो राजस्थ और डी यानि कि के खे गे इस परकार से चार स्रेनिया थी तो हम जो है ना वो भी स्रेनी के रज्जे थे ठीक है ने तो हमारा राजस्तान सविधान के अनुसार जो है ना किस स्रेनी का रज्जे था खे स्रेनी का रज्जे था और अब क्या किया प्रदान मंत्री का जो पद था पहले निर्वाचित मुख्य मंत्री जो है ना वो कौन बने थे तो निर्वाचित मुख्य मंत्री जो है ना वो कौन बने थे तो निर्वाचित मुख्य मंत्री तो आपके टिका राम पालिवाल बने थे तो टिका राम पालिवाल जो है ना वो आपके पहले निर्वाचित करेंगे तो बिलकुल करेंगे थीगह पर एक समिति जो है ना उसका गठन किया गया था उसका नाम था आपके राज्य पुनर गठन आयोग या फजल अली आयोग इसका गठन किया गया था राज्य पुनर गठन आयोग या फजल अली आयोग जो है ना इसके अंदर जो है दो तीन सदिश्य थे तो इसका जो है आपके फ वहां थो क्या थे इस आयोग के अद्यक्स थे रखा नहीं कि तो एक आप के अध्यक्स थे और अपन बात करेंगे को सधिश्य के उपर जो क्या किया गया था तो के आम पणनी कर जो एधार अधार पर अपन यदी बात करे ना जैसे यह से आप के अबु देलवाडा है ठीक है अजमेर मेरवाडा और अबु देलवाडा जो राजस्थान के दो नेत्र थे यह दो नेत्रों का विलेई जो है वो आपके जो है इस समीति की सिफारिश पर राजस्थान के अंदर हो रहा है तो देखो सिरोई रियासत अंतराजी विवाद का यह सिरोज जो एना यह आपके राजस्थान का इस्सा था देखो भी में तेनों का तो है ना इन किसमें विलेही कर दिया गया था इनका किसमें विलेही कर दिया गया था यह बात आपको ध्यान रखना जब ek san पूरा हुआ था उस समय राजस्तान के जो मुख्य मंत्री थे वो कौन थे उस समय राजस्तान के मुख्य मंत्री थे हमारे मोहनलाज सुखाडिया जो राजस्तान के सबसे युवा मुख्य मंत्री थे जो राजस्तान में चार बार मुख्य मंत्री रहे थे वो मोहनलाज सुखा एक देखो एक ठिकाना जो है ना आपका प्रश्न होगा कि से उस तो एक लौवर ढ़ाजिक ऐने का क्या हुआ था तो आपके लावा ठिकाने के बारे में यदि अपन बात करें यह था आपके केंदर सासित प्रदेश क्या था और यहां की जो आपके विदान सभा किया कहलाती थी तो यहां की विदान सभा को बोलते थे धारा सभा क्या बोलते थे धारा सभा और इस धारा सभा के अंदर जो है ना टोटल सब्सक्राइब करते हैं मुख्य मंत्री अजमेर मेंए वाड़ाध के अग proportion तो अजमेर और जेपुर राजधानी विवाद हुआ था तो आपके जो जेपुर अजमेर राजधानी विवाद हुआ था ना इस राजधानी विवाद का हल करने के लिए जो है ना क्या करिया किया गया था जो आपके सत्य नराइन राव समीती का जो गठन किया गया था ना इस सत्य नराइन राव समीती के बारे में यदि अपन बात करें तो इस सत्य नराइन राव समीती के अंदर और भी सदश्य था एक तो था आपके वी विश्वनाथन कौन था बई सदश्य वी विश्वनाथन था और एक और कौन था बई तो वी के गुपता थे इन तीनों ने जो एना सिफारिस दी थी और इस सिफारिस के अधार पर जो एना राजदानी किसको रखा गया था तो जेपूर को ही रखा गया अजमेर को राजी करने के लिए कौन सा विभाग दे दिया राजस्तु विभाग दे दिया कौन सा विभाग दे दिया राजस्तु विभाग से सभी विभाग यथावत रखे गए थे ठीक है अब आपन बात करें तो देखो हमारे सविधान के अंदर जो है न एक तो आपके संस थे उन्हें भेधवाव को समाप्त कर दिए गया और दूसरा जो हमारे उसक Sense अंदर जो है एक आपके राज प्रमक फद हुआ तॉस राज प्रमक पद को जो है समाप्त कर दिया गया था ठीक आ तो नक्तर है तो रज्जों के पीच चो आपके जो बेदवाव था उस बेदवाव बेदवाव के साथ साथ जो एना बेदवाव वे राज परमुग पद को क्या कर दिया गया तो राज परमुग पद को जो एना वो स्माप्त कर दिया गया था तो ये ध्यान रखना राजस्तान के प्रतम वे एक मातर राज परमुग सवाइमान सिंह सेकंड टी कभी और पिर अपन बात करेंगे जो आपका 26 सवीदान संसोदण अदीनियम 1929 था उसके द्वारा जो आपके राजा महराजाओं को प्रिवी पर्ष दिया जाता था उस प्रिवी पर्स को क्या कर दिया गया था तो उस प्रिवी पर्स को जो है ना उसको समाप्त कर दिया गया किसको समाप्त कर दिया गया था ठीक है बई तो ये चीज जो है ना वो आपको ध्यान में रखना है तो ये एकी करण और इसके विभिन्य चरण होते हैं तो अब जो ह अधित्य सर आपके बीच में भिगानेर का इतिहास लेकर के आ रहे हैं तो वेलकम सर जी वंस अगेन वेलकम वेरी वेलकम धन्यवाद गुरुदी दस गंटे की क्लास होती है लगातार दस गंटे की करें सुरू कितने बज़े तक है इस वर इच्छा तक है पूछो इमत जितनी देर तक चलेगी उतनी देर तक चलेगी हाँ वे चलिए अब अपन बात करेंगे बिकानेर की किसकी बात करेंगे बिकानेर की बात करेंगे तो देखाए अब इच्छा पड़ा हो गया है है यह यहां तक चला था लाग्ष्ग्रूजी ने यह तक बताया था यही ठाग है पेपर चलीए यहां से अपन सुरू कर देते हैं और अपन अब बात कर लेते हैं किसकी हाँ गुलकोजी है वे गुलकोजी है त्राइ कर लिया मैंने गुलकोजी है और यदि और कुछ भी है तो मैं भी पार्टनर बन गया ये मान लो यदि और कुछ है तो भी मैं पार्टनर बन गया चलिए भई र रियासत का नामें विकानेर अगली जो रियासत है वो रियासत कोंची है भी अगली जो रियासत है उस रियासत का नामें विकानेर अपन बात कर लेते हैं विकानेर रियासत देखो भी मैंने आपको बताया था कि राजस्तान में राठवडों की तीन रियासत मारवाड मारवाड के संस्तापक राव सिहा दूसरा मारवाड के सासक राव जोदा के पुत्र बिका ने बिकानेर बसाया मारवाड के सासक मोटा राजा उदै सिंग के पुत्र किसंग ने किसंगड बसाया अब देखो भी यह जो विकानेर है अभी मैंने आपको बताया कि इसकी स्तापना करने वाले कोन है तो राव विका है याद रखना यह जो विकानेर वाला छेत्र है यह जो विकानेर वाला छेत्र है इसको अपन पहले जांगल परदेश कहा करते कौन सा परदेश कहा करते थे इसको जांगल परदेश कहा करते थे जांगल परदेश कहा करते थे और यह जो विकानेर वाला चेतर इसको जांगल परदेश की साथ में राती गाटी का चेतर भी कहा जाता था क्या कहा जाता था राती गाटी भी इसको कहा जाता था इसको राती बार नोर्मली दरबार में बैठे थे जोदा जागिरों का बटवारा कर रहा था उस समय विका बेठा था विका के पास में विका का चाचा बेठा था जिसका नाम था कांदल क्या नाम था कांदल और दोनों चाचा बतीजा आपस में बात कर रहे थे जोदा को बुरा लगा कि म यागिर मामलों में एह संतुष्ट थे नराज हुए और उसके बाद में कहते यह हैं कि यह जो आपका विका नेर वाला चेतर था इसमें इन्होंने स्तापना कर दी यहां पर जाटों का कुछ अदिकार था जाटों का कुछ अधिकार था नेरा कुछ नेराजाड इसके नाम पर इनका दोनों के नाम पर इसका नाम फिर बिका नेर पड़ा इन दोनों के नाम पर नाम क्या पड़ा बिका नेर पड़ा ठीक है बई बिका ने जो इस छित्र में राठोड राजवन्स की जो इस्थापना की राठोड राजवन्स की इस्थापना की वो बिका ने कब की, तो वो की 1465 में, 1465 इस्वी में इस सित्र में राठोण राजवन्स की बिका ने क्या कर दी, स्थापना कर दी, सरुवात में सबसे पहले बिका जो आया था, वो कोणम देसर आया था, बई कहाँ पर आया था तो सबसे पहले याद रखना विका सरुवात में जो आया था सरुवात में जो विका आया था वो कोणम देसर आया था 1465 और विका आया था कोणम देसर कोणम देसर जब विका आया वो अपने साथ एक बैरूजी की परतीमा लेकर आया था तो यहाँ पर कोणम देशर ने विका ने बहरूजी के मंदिर का निर्मान करवाया सरवात में इन्होंने अपनी जो राजदानी बनाई वो कोणम देशर कोई बनाई या फिर मैं ये कहूं कि सरवात में इन्हों ने अपना जो क्यंद्र बनाया वो कोणम दे सर कोई बनाया ठीक है बैई कोणम दे सर कोई बनाया कोणम दे सर बावडी की आपने बात की थी मारवाडी के समय बात की थी रणमल की रानी कोणमदे ने जिसकी स्थापना की थी उसके बाद में आगे चलकर इन्हों ने क्या किया आगे चलकर इन्हों ने क्या किया एक पुंगल के राजा थे जिनका नाम था सेखा जी जब आपने करनी माता पड़ा तब भी बात की थी की करनी माता ने सेखा जी को मुलतान कहट से मुफ़ करवाया ये जो सेखा जी है इनकी पुत्री रंग दे से भीका ने विवा किया था हाना उस पुंगल गड़ के हैं पुंगल के हैं सेखा जी पुंगल या पुंगल गड़ पुंगल पुंगल के सेखा जी की पुत्री रंगदे से विवा किया पुंगल के सेखा जी की पुत्री रंगदे से इन्होंने विवा किया किस से विवा किया पुंगल के सेखा जी की पुत्री है जिनका नाम है रंगदे रंगदे से विका ने क्या कर लिया था विवा कर लिया था ये भी आप थोड़ा सा याद रख लेंगे उसके बाद में इन्होंने एक दुर्ग बनवाया जिसका नाम दिया बिका की टेकरी बिका जी की टेकरी ये जो बिका जी की टेकरी है इस दुर्क का निर्मान करवाया और इसका निर्मान इन्होंने करवाया 1485 में 1485 में 1485 में इसमें दुर्क का निर्मान करवाया बिका जी की टेकरी का आगे चलकर इन्होंने बिकानेर सहर बसाया करनी माता के असिरवाद से इन्होंने बिकानेर की स्थापना की और बिकानेर की जो इन्होंने स्थापना की वो 1488 में की कबकी 1488 में 13 अपरेल 1488 को तो इन्होंने बिकानेर की स्थापना की किसकी स्थापना की बिकानेर की स्थापना की बिकानेर की स्थापना की और यह जो विकानेर की इस्थापना इन्होंने की यह 1488 में की है ना 13 अपरेल 1488 13 अपरेल 1488 1488 विकानेर की जो इस्थापना हुई है वो विकरम समवत 1545 में हुई है थावर बीज थरपियो विको विकानेर तो विक्रम समवत चवदा सो विक्रम समवत पंदरा सो पेंटालिस वेसाक सुधी सुमेर वेसाक मा के सुकल पक्स की दिवित्या थावर वीज थरपियो सनिवार का दिन था विको विकानेर हलांकि विकानेर इस्तापना दिवस के रूप में वेसाग सुकला तरतिया को मनाया जाता है आखातीज को मनाया जाता है तो विकानेर इस्तापना दिवस अपन आखातीज वाले दिन मनाते हैं कौन से दिन मनाते हैं? आखातीज वाले दिन मनाते हैं ठीक है, वेसाथ सुकला तरतिया को विकाने रिस्तापना दिवस के रूप में मनाया जाता है, आखातीज को विकाने रिस्तापना दिवस के रूप में मनाया जाता है, आग्ये चक्र 504 में विका की म्रत्यू हो गई, 504 में विका की क्या हो गई, म्रत्यू हो गई, विका के बा ये तीन-चार महीने का राजा है नरा के बाद में जो वेक्ती राजा बना उनका नाम है राव लूनकरन ये भी विका काई बेटा है राव लूनकरन विकानेर का राजा बना राव लूनकरन जो विकानेर का राजा बना ये पंद्रासो चार में बना और 1504 से लेकर 1526 तक राव लूनकरन भी कानिर कर आ जा रहा है 1504 से लेकर 1526 तक याद रखना ये जो लूनकरन है इसके समकालीन जो मेवाड के सासक है वो राना सांगा है मेवाड के सासक कोन है राना सांगा है इनके समकाली मेवाड के जो सासक है वो आपके राना सांगा है ये मेवाड के सासक राना सांगा के समकाली ने कौन लूनकरन उसके अलावा लूनकरन के बारे में आपको एक चीज और याद रखनी है लूनकरन की पुत्री है जिनका नाम है बालाबाई पुत्री का क्या नाम है बाला बाई ये जो बाला बाई है इनको अपन आमेर की मीरा कहते हैं और इन्होंने क्या किया बाला बाई का विबा आमेर किया आमेर के साथ पर्थिराज कछवा के साथ बाला बाई का विबा किया पर्तिराज कछवा, और ये जो बाला बाई है, इनको अमेर की मीरा कहते हैं, ये विकानेर के राजा, लून करण की बेटी है, आगे बात समझे हैं, उसके बाद में इन्हों ने क्या किया, आगे चल कर, आगे चल कर आपके लून करण ने क्या किया, पंद्रा सो नो में पंद्रा सो नो इस्वी में एक आपके रुद्रेवा का एक राजा है जिनका नाम है मान सिंग उनको प्राजित किया तो रुद्रेवा की राजा मान सिंग को प्राजित किया किसको प्राजित किया मान सिंग को इन्होंने प्राजित किया मान सिंग को इन्होंने हरा दिया रुद्रेवा की राजा मान सिंग को इन्होंने प्राजित कर दिया 1509 में फिर आपके इन्होंने 1522 में ये जो आपका फतेपुर सेखावाटी वाला छेतर है जो सिक्कर दिले में है फतेपुर सेखावाटी यहाँ पर कायम खानियों का अधिकार था अपन जब लोग देवता गोगाजी पढ़ते हैं तब भी बात करते हैं कि कायम खानी गोगाजी के बनसद से कायम खानियों का अधिकार था और यहाँ पर इन्होंने कायम खानियों को प्राजित कर दिया, तो 1512 में इन्होंने फतेपूर पर अधिकार कर लिया, और यह फतेपूर सेखा बाटी, जो की वर्तमान में कौन से जिले में, सिकर जिले में, फतेपूर पर अधिकार कर लिया, कायम खानियों को प्राजित करके किसको प्राजित करके कायम खानियों को प्राजित करके इन्होंने इस सितर पर अधिकार कर लिया और याद रखना इस समय कायन खानियों के जो लोग थे जिनको इन्होंने प्राजित किया था उनका नाम है दोलत खा और रंग खा दो लोग थे जिनको इन्होंने क्या कर दिया था प्राजित कर दिया था ठीक है आगे चलकर कायम खानियों ने इनके साथ संदी कर ली थी और उस संदी के तैट कायम खानियों ने लगबग 120 गाउं लूनकरन को दे दिये थे किसको दे दिये थे लून करन को दे दिये थे 120 गाउन तो याद रखना आगे चलकर काइम खानियों ने इनके साथ संदी भी कर ली थी और लगबग 120 गाउन इनको दे दिये थे फिर इन्होंने 1513 में एक नागोर के सासक थे नागोर के सुबेदार थे जिनका नाम है महमुद खा उनको प्राजित किया तो 1513 में नागोर और नागोर के जो सुबेदार है नागोर के जो सासक है उनका नाम है महम्मद खा नागोर के एक सासक है मुहम्मद इखा जिनको इन्होंने क्या कर दिया प्राजित कर दिया आगे चलकर इन्होंने जेसलमेर के जेक्षी को भी प्राजित किया और फिर आगे चलकर एक युद्ध हुआ जिसका नाम है डोसी का युद्ध जो की आपके 1526 में हुआ था कौनचा युद्ध है ये जो युद्ध है जो आपके दोसी का युद्ध है 1526 में हुआ है ये नारनोल और बिकानेर के मद्दे हुआ है नारनोल के इस समय जो आपके परमुख है उनका नाम है सेख अभीमीरा सेख अभीमीरा इस समय नारनोल के परमुख थे नारनोल आपके कौन सा अर अभी मीरा सेख अभी मीरा यह जो सेख अभी मीरा है इनके साथ इन्होंने युद्ध लड़ा और यह जो युद्ध है इस युद्ध में लूनकरन मारे गए नार्नोर में जो डोसी का युद्ध है इसमें लूनकरन वीरगती को प्राप्त होगे लूनकरन वीरगती को प्राप क्लियर है कोई दिकत नी है यहां तख अब देख़ो लून करन की एक दो चीजे और याद रहला एक्ट दिक है लक्षमी नरायन जी का मंदिर इन्होंने बनवाया है उसके अलावा एक आपके गरंथ है जिसका नाम है करमचंद वंसोत कीर्थन कव्यम जो कि जैसोम ने लिखा है करमचंद वंसोत कीर्थन कव्यम जो कि किस ने लिखा है जैसोम ने लिखा है यह जो आपका गरंथ करमचंद कि तुलना करण से की गई है, थोड़ा सा ध्यान में रख लेना, किस से की गई है, करण से की गई है, उसके अलावा जो बिठु सुजा है, बिठु सुजा जिनके करण क्या नाम है, राव जेत सिराचंद, बिठु सुजा ने इनको कल्यूप का करण का है, लून करण को, बिठ परкंद तो नको सुझा ने इनको कल्यूक का करन का आ कलूक का करन को न सब्सक्राइब कर लूण करन है जैस॓ं का जो गरंठ ना में वन्सौंत पनर्फ कीरतन का व्यम्ट जो कि जैसौम ने लिखा इनकी तुद्दान की तुलना किस से साथ की गई है किसके साथ की गई है तो वह आप लोग याद रख लेंगे करन के साथ की गई है यह दो तीन चीजे इनके बारे में और याद रख लेना उसके बाद में अगले आपके जो राजा आते हैं दो तीन बाते उनके बारे में अपने देख लेते हैं राव जेटसी तो अगले जो आपके राजा है उनका नाम है राव जेटसी ये जो आपके राव जेटसी है 1526 से लेकर 1542 तक ये सासक रहे थे 1526 से लेकर 1542 तक लूनकरण के पुत्र थे ये किसके पुत्र थे भई लूनकरण के पुत्र थे अच्छा इनके बारे में जो साहेबा और पाहेबा का युद्ध है वो अपनने माल देऊ के समय पढ़ लिया था कि साहिबा और पाहिबा का युद्ध लड़ा जिस युद्ध में ये वीरगती को प्राप्त हुए इससे पहले इनके बारे में दो तिन चीजें और याद रख लो इन्होंने 1527 में बटनेर पर अधिकार कर लिया इससे पहले बटनेर पर बाटियों का अधिकार था बटनेर पर अधिकार इन्होंने 1527 में बटनेर पर अधिकार कर लिया था इससे पूरवा बटनेर पर जो अधिकार था वो किसका था बाटियों का अधिकार था एक चीज और याद रखना ये जो आपका बटनेर है इस पर पंदरा सो चोंती समय बाबर का जो पुत्र है जिसका नाम है कामरान कामरान ने आकर्मन किया था बटनेर पर पंदरा सो चोंती समय पंदरा सो चोंती समय इस समय बटनेर का जो सा सकता वो खेटसी था खेटसी आपके जो कांदल है कांदल है जो की जोदा कब आई था कांदल का पोता है कौन खेटसी खेटसी इस समय आंका सा सकता अब बटनेर पर कामरान ने अधिकार कर लिया आगे चलकर कामरान ने 1534 में ही बिकानेर पर भी आकर्मन किया पर यहाँ पर राव जेटसी ने कामरान को प्राजित कर दिया तो एक चीज और याद रखना कि राव जेटसी न तो इन्होंने 1534 में कामरान को प्राजित कर दिया ये थोड़ा सा आप लोग याद रख लेंगे आगई बात समझ बहुत कोई दिकत नहीं है अच्छा ये जो युद्धन है कामरान वाला इसका वर्णन बिठु सुजा ने अपने गरंथ में दिया राव जेट्सी का जो चंद है विठु सुजा का उसमें इन्होंने आपके युद्ध का वर्णन किया है ठीक है बई? कोई दिकत नहीं है उसके बाद में वाज़ा हो भी अगले जो आपके राजा हैं साहिबा पाहिबा का युद्धन पढ़ी चुके हैं पहले अगले अपने जो राजा हैं उनका नाम है राव कल्यानमल ये जो राव कल्यानमल है इनके बादे में अपने कोछ ज़दा चीज़ें याद रखने की आउसकता नहीं है सासंकाल थोड़ा सा आप याद रख लो ये 1544 1544 और 1624 से लेकर 1612 तक राजा बने पूरी बात बताई सेरसा सूरी की साहिता से ये विकानेर के सासक बने फिर जो आपके गिरी सुमेल का युद था सुमेल गिरी का युद था उसमें इन्होंने सेरसा सूरी की साहिता की उसमें इन्होंने किसकी साहिता की सेरसा सूरी की साहिता की फिर आगे आगे आपने नागो दरबार के सुत्रदार कौन थे बारमल का छुआ थे तो ये सारी चीजें आपने वहाँ पर बात कर ली अच्छा अब इनके दो बेटे जो कि मुगल दरबार में जा शुके थे नागोर दरबार के बाद एक पर्थिराज राठोड और एक आपके राइसिंग पर्थिराज राइसिंग की बात कर लेते हैं ना मोटी मोटी अपने को मैन जो विकानेर में बात करनी है वो राइसिंग जी की ही करनी है गंगा सिंग जी को अपन थोड़ा बहुत आधुनिक में पढ़ लेते हैं तो मैन विकानेर में यदि किसी राजा को पढ़ना होता है तो वो राइस महाराजा राई सिंग राई सिंग जी की बात कर ले महाराजा राई सिंग राई सिंग देखो भी राई सिंग जी का सासनकाल कब से कब तक है सासनकाल इनका कब से कब तक है ये भई पंद्रा सो चुमारी से देकर फिर ये अपने कहा तक कर दिया 1612 तक कर दिया यह 1514 से 14 है फिर 14 में यह फिर यह 1612 है 1612 तक राइसिंग है 1514 से 1612 चलिए तो राइसिंग के बारे में मोटी मोटी जो चीजें वो अपन देख लेते हैं ठीक है बई? देखो यह मैंने आपको बता दिया कि नागोर दरबार के बाद यह अकबर के साथ चले गए आगे चलकर जब राउट संद्रसेन की मरत्यू के बाद अकबर को मारवाड ने खालसा गोसित किया उस समय आपके जो मारवाड का कहूं या जोदपूर का जो परसासक नुट किया वो किसको नुट किया तो वो राई सिंग को नुट किया वहाँ पर यह राई सिंग बिकानेरी के नाम से जाने गए एक तो यह याद रखना मारवाड के परसासक रहे लगबख तीन साल तक मारवाड के परसासक रहे मारवाड के यह क्या रहे परसासक रहे की 1573 की इनसे समंदी दो मैन गटनाए है जो कि आप याद रख लो एक तो इन्होंने 1573 में क्या किया एक युद लड़ा जिसका नाम है काठोली का युद का नाम है काठोली का युद ये जो काठोली का युद है इसमें इन्होंने नागोर के इबराहिम मिर्जा को प्राजित क किसको इबराहिम मिर्जा को प्राजित किया तो नागोर के इबराहिम मिर्जा को इन्होंने प्राजित किया इबराहिम मिर्जा इबराहिम मिर्जा नागोर के इबराहिम मिर्जा को इन्होंने प्राजित किया नागोर के इबराहिम मिर्जा को इन्होंने क्या कर दिया प्राज किया अकबर के साथ गुजरात में इस समय एक वेक्ति थी जिनका नाम है मिर्जा या फिर आपके मुहम्मद हुसेन मिर्जा उनको इन्होंने प्राजित किया अकबर के साथ मिलकर तो पंद्रा सो तेतर में इन्होंने अकबर के साथ मिलकर गुजरात के मुहम्मद मिर्जा मुहम्मद मिर्जा जो आपके हुसेन है या मुहम्मद हुसेन मिर्जा है उनको प्राज़ित दिया तो अकबर के साथ अकबर के साथ गुजरात में मुहम्मद हुसेन मिर्जा को प्राजित किया चीक है बई एक आप 1513 का ये याद रख लोगे अच्छा उसके बाद में 1574 में इनका राज्या भी सेख हुआ जब इनका राज्या भी सेख हुआ उस समय अकबर ने इनको एक तो महराजा की उपादी दी कौन सी उपादी दी महराजा की उपादी दी महराजा की उपादी दी याद रखना ये बिकानेर के पहले राजा थे जिनको महराजा की उपादी दी गई थी ये बिकानेर के पर्थम सा सकते जिनको महराजा की उपादी दी तो एक तो इनको महराजा की उपादी दी इसके अ के राव सुर्तान देवडा है जिनको आप राव सूर्तान देवडा कहते हैं और जालोर के एक सासक जिनका नाम है ताज खा इन दोनों को मुगला दिंता स्विकार करवाने तू बाद्धे करने वाले जो बेखती है वो भी विकानेर के राय सिंग है एक तो सिरोई के राव सुर्तान देवडा एक तो कहा के सिरोई के कौन राव सुर्तान देवडा राव सुर्तान देवडा इसके अलावा जा जालोर के ताज खा जालोर के ताज खा इन दोनों को मुगल अदिनता स्विकार करने वाले जो विख्ती इसके अलावा एक दो चीज और आप लोग याद रख लेना राई सिंग ने आगे चलकर मतलब मैंने आपको कहा कि सिरोई वाला फिर वह आपको पुरा विवाद पता है जो आपके दतानी का युद्ध दुवा उसका भी आपको थोड़ा बुद पता आपने पढ़ा है तो ये थोड़ा सा इसके बारे में आप लोग याद रख लेना आगे चल विवाद हो गया इस विवाद का फाइदा उठाकर राय सिंग ने जो विजा देवडा है उसको प्राजित कर दिया और जो आदा सिरोई है उस पर अधिकार कर लिया जिस आदा सिरोई पर इन्होंने अधिकार किया यानि वो मुगला दिंता में आ गया आगे चलकर अकबर न अपन आगे बात करते हैं क्लियर तो ये शिरूई वाला आपको ध्यान में रह जाएगा हाँ भी आपको अजया थाएगा है जहंगीर ने क्या किया जब ये सब अकबर के समय भी दो चार गटना है फिर जहंगीर ने क्या किया जहंगीर ने इनको दक्षिन बारत का सुभेदार बना दिया कहा का सुभेदार बना दिया दक्षिन बारत का सुभेदार बना दिया और 1612 में कब 1612 इस्वी में 1612 इस्वी में एक जगह है जिसका नाम है बुर्हानपूर बुर्हानपूर में राई सिंग जी के मरत्यू हो गई हाना बुर्हानपूर में राई सिंग की क्या हो गई मरत्यू हो गई तो 1612 में इनकी मरत्यू हो गई और इनकी मरत्यू कहां पर हो गई, तो इनकी मरत्यू बुरहानपुर में हो गई, बुरहानपुर में हो गई, यह नॉर्मल सी जानकारी आप याद रखोगे, राई सिंग जी के बारे में, इसके बारे में याद रखोगे, राई सिंग जी के बारे में याद रखोगे, तो यह अपनी class का जो target था रतन सर की class का जो target था वो था 10 गंटे का बट ये target 10 गंटे 35 मिनट पर पहुंच गया तो रतन सर एक बार last में आ जाओ 2 मिनट और फिर class को end कर देते हैं क्यों आप लोग भी अब सोई है राम से सर भी ठके होंगे सर भी अब अराम करें लीज ये सब तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद की रात की मतलब धाई बजगे हैं लेकिन फिर भी आप अभी तक भी जग रहे हो तो आपके इस होसले की वज़े से ही हम अभी तक भी यहाँ पर खड़े हुए हैं तो बहुत बहुत अभार बहुत धन्यवाद इसी प्रकार से अपना प्यार अपना स्ने जो हैं हमारे उपर बनाए रखे अपना विश्वास बनाए रखे ठीक है भी तो भाविक पाटिदार जी कंप्यूटर बाई क्रिस चोधरी आरेसर की लाडली प्रियंका गमेती तरून दादीच सभी का स्वागत है अगली वाली क्लासों के अंदर भी जैसे मतलब दो तारीक से वापस से आपके क्लासे चलू हो जाएगी जैसे दो तारीक को जो है वो कल्चर की क्लास रहेगी तीन तारीक को वापस आपके जोगरोफी की क्लास है चार तारीक को एकोनोमिक्स की क्लास है और एक तारीक को जो है आपके हिंदी की क्लास है तो आपको सभी क्लास से अटेंड करनी है और अच्छे से पढ़ना है और जो है अपने जीवन के अंदर जो हैं नहीं उचाईयों को छोगे तो सभी को बहुत बहुत धन्यवाद इसी प्रकार से जुड़े रहे आज का सेशन अपन यहीं पर समाप्त करते सभी को राम राम जै स्री कृष्णा राधे राधे जै जोहर सुब रात्री गुड़ नाइट बाइ बाइ जै हिंग